तो नमस्कार सारे व्यूअर्स से और जुड़ गए हैं इस लाइव मैच में। Dambulla Giants versus Colombo Stars का ये मुकाबला है। Lanka Premier League LPL T twenty tournament, Lanka Premier League का ये पांचवा मुकाबला है। एक तरफ होंगे दसुन शनाका, एक तरफ होंगे यहाँ पर जो है एंजेलो मैथ्यूज। दोनों टीमें अपना पहला मुकाबला जो है वो हार चुकी हैं इस टूर्नामेंट का। एक मौका है एक जीत दर्ज करने का। देखते हैं कौन सी टीम किस पर भारी पड़ती है। Dambulla Giants versus Colombo Star का ये यहाँ पर पांचवा मुकाबला है इस टूर्नामेंट का और देखने वाला देखने वाली बात होगी कौन जीतता है इस मुकाबले को। तो आप सबका स्वागत करेंगे अपने इस यूट्यूब चैनल पर cricket live हिंदी पर। तो लाइव हिंदी Commentary है cricket live हिंदी पर स्टार्ट हो, हो चुकी है। तो लाइक करिए आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ जाइए हमारे साथ इस मुकाबले में। मेरा नाम है दिवाकर मिश्रा, मैं हूं दिल्ली से आपके लिए Commentary लेके आया हूं इस मुकाबले की। अब बात करेंगे कि कौन सी टीम ज़्यादा स्ट्रांग है, कौन सी टीम किस पर भारी पड़ेगी, पिच किस तरीके से रहेगा, ग्राउंड किस तरीके से रहेगा और मौसम यहां पर किस तरीके से रहेगा इस मुकाबले में। पांचवा मुकाबला है lanka premier league का। चार मुक-, चार मुकाबले हम देख चुके हैं। थोड़ा सा गेंदबाजी के लिए ये पिच अनुकूल रहती है, बल्लेबाजी करना डिफिकल्ट है, मगर कैंडी के बल्लेबाज जो है, कैंडी फैल्कन के बल्लेबाज जो है इस पिच को समझ चुके हैं। आप देखना होगा दोनों टीमें जो है पहला मुकाबला बहुत ही बुरी तरीके से हारी थी, आज देखना होगा किस टीम को यहाँ पर जीत मिलती है। तो आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए और जुड़ जाइएगा, जुड़ जाइएगा Deltin 7 ऐप के साथ भी। Deltin 7 ऐप पे जुड़ जाइए, लिंक है डिस्क्रिप्शन में है, लाइक चैनल पे पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। मिनिमम बेट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। तो सौ रुपये डिपॉजिट करके आप यहाँ पर खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक चैनल में पिन कर दिया है। यहाँ पर विड्रॉल जो है पंद्रह मिनट के अंदर आपको मिल जाता है बैंक अकाउंट के अंदर। ये मैं नहीं, हमारे व्यूअर्स खुद कहते हैं कि यहाँ पर पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है मिल जाता है। साथ साथ में आप डिपॉजिट कर सकते हैं, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप के साथ, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक चैनल में पिन कर दिया। उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है। यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। तो खेलिए और जीतिए, टोटली एक्सचेंज है, लॉस कट बुक सेट कर सकते हैं, दोनों टीम पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, मैच से पहले ही अपना प्रॉफिट जो है वो निकाल सकते हैं Deltin 7 ऐप पे। यहाँ पर जाइए, खेलिए और जीतिए और एंजॉय करिए मुकाबले। तो आप यहाँ पर पांचवा मुकाबला है, अपना प्री शो जो है शुरू करेंगे। यहाँ पर Dambulla Giants versus Colombo Star का। दोनों टीमें अच्छी लग रही हैं, दोनों टीमों के पास बड़े बड़े खिलाड़ी जरूर है, मगर अपना पहला मुकाबला बहुत ही बुरी तरीके से दोनों टीमें यहाँ पर हारी थी। सबसे पहले जान लेते हैं मौसम, मौसम किस तरीके से रहेगा आज के इस मुकाबले में, क्योंकि मौसम यहाँ पर कई बार जो है खराब हो जाता है। तो यहाँ पर उनतीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। मोस्टली थोड़ा सा क्लाउडी क्लाउडी वेदर है, हल्की फुल्की हो सकता है धूप खिले, मगर ज्यादातर यहां पर धूप बादल जो है वो छाए रहेंगे। बारिश होने की संभावनाएं कम है, पांच परसेंट चांसेस हैं यहां पर बारिश होंगे और चौवालीस परसेंट ह्यूमिडिटी है। आ, देखा जाए तो मौसम अभी तक चार मुकाबलों में दिन के दिन का मैच है ये, और कहीं ना कहीं दिन में ये तीन बजे शुरू होगा मुकाबला। उससे पहले टॉस और यहाँ पर प्लेइंग इलेवन के बारे में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर अगर बात की जाए तो मौसम चारों मैचों में ठीक रहा है, बारिश अभी तक हुई नहीं है किसी भी मुकाबले में। और उनतीस उनतीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर काफी अच्छा यहाँ पर टेम्परेचर है। बात करें यहाँ पर बादल की तो देखिए ग्राउंड पर बादल जो है वो लगातार चार मुकाबले जो पिछले हुए हैं उन सब में बादल जो है वो छाए रहे थे, मगर मुकाबला जो है पूरे चालीस ओवर देखने को मिला है यहाँ पर। उम्मीद करेंगे कि आज भी हमें चालीस ओवर का खेल जो है वो देखने को यहाँ पर मिल जाए और एक जबरदस्त खेल यहाँ पर हो। पांचवा ही मुकाबला है, दिन का ये मुकाबला है। आज सिर्फ एक मुकाबला है, शाम को कोई मुकाबला नहीं है। दिन का मुकाबला है, दिन के मुकाबले में काफी हद तक गेंद जो है वो टर्न होती है, हल्की फुल्की धूप है तो हो सकता है कि यहां पर टर्न भी हो और तेज गेंदबाजों को तेज गेंदबाजों को यहां पर मदद जरूर मिल रही है। तो मौसम बिल्कुल क्लियर है और पूरे चालीस ओवर खेल जो है हमें देखने को मिल जाएगा। कुछ ही देर में यहां पर टॉस होगा और तीन बजे जो है मुकाबला शुरू होगा। तो जुड़ जाइए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। अब चलते हैं, जरा बात कर लेते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड की। मौसम के बारे में जानकारी मैंने आपको दे दी है। अब बात करते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड की। देखिए स्क्वाड तो काफी अच्छा है, मगर परफॉर्मेंस जो है वो दोनों टीमों की कुछ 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 खास रही नहीं है यहाँ पर। अब बात करते हैं सबसे पहले Colombo Stars की। तो कोलंबो स्टार की टीम के कप्तान है एंजेलो मैथ्यूज। पिछले मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी की थी, बस साथी बल्लेबाज इनका साथ नहीं दे पाए थे। अगर यहाँ पर ओवरसीज प्लेयर की बात करें, बाहर के खिलाड़ियों की बात करें तो बैनी होवल इस टीम के अंदर है, रोमारियो शेफर्ड है, डोमिनिक डार्केस है, रवि बोपारा है, नवीन उल हक है और करीम जन्नत है। देखिए अगर मैं बात करूं यहां पर टूर्नामेंट के तो नवीन उल हक और करीम जन्नत दोनों जो है अभी टी टेन लीग खेल रहे थे, बढ़िया प्रदर्शन कर रहे थे। करीम जन्नत की टीम भी काफी बेहतरीन प्रदर्शन कर रही थी, क्वालिफाइंग राउंड खेली जरूर थी, मगर वहां पर उनका परफॉर्मेंस अच्छा था कि वहां पर टी टेन में ओपन कर रहे थे। तो क्या यहां पर भी शायद थोड़ा बहुत ओपन कर सकते हैं क्या, क्योंकि तेज गति से गेंद बल्ले की तरफ आ रही है। यहां पर ऐसा बल्लेबाज चाहिए जो स्पीड के साथ गेंद को जो है काउंटर कर सके, ऐसा बल्लेबाज चाहिए जो शुरुआत से हमला जो है वो बोलता हुआ नजर आए। अब देखना होगा आज किस तरीके से खेल चलता है, क्या करीम जन्नत मिड ऑर्डर में खेलेंगे गेंदबाजी, और तो नवीन उल हक और करीम जन्नत ने टी टेन टूर्नामेंट के अंदर काफी बेहतरीन की थी। बस ये शुरुआती मुकाबला था जहां पर एंड्रू फ्लेचर की जो पारी थी वहां पर सारे गेंदबाज जो है वो उड़ गए थे। यहां पर Colombo Stars के कुछ खास कर नहीं पाए थे। साथ ही साथ यहां बात करें इस टीम की बैनी होवल है, बैनी होवल एक बढ़िया ऑलराउंडर है, तेज मीडियम पेस गेंदबाजी करते हैं प्लस बल्लेबाजी करते हैं। इस टीम की मैंने जब बैटिंग ऑर्डर देखा तो काफी लंबा बैटिंग ऑर्डर है, मगर लंबे बैटिंग ऑर्डर से कोई फायदा नहीं है कि आपका जो एक्सपीरियंस खिलाड़ी है उनको अगर ऊपर रखा जाए तो शायद बेटर था। करीम जन्नत नंबर चार पर बैटिंग कर सकते हैं, नंबर तीन पर बैटिंग कर सकते हैं, जो आपके लिए एक कहते हैं ना टी ट्वेंटी के अंदर जो कैपिटलाइज करना हो, रन रेट को कंट्रोल रखना हो या रन रेट को बढ़ाना हो, तो करीम जन्नत एक ऐसा फिनिशर को रोल भी निभा सकते हैं। यहाँ पर तो हो सकता है फिनिशर रोल निभाए, मगर यहाँ पर अब आज देखना होगा किस तरीके से खेलते हैं। साथ में डोमिनिक डार्केस हैं, बढ़िया गेंदबाजी की थी। मेरे को ये शॉक्ड हो गया था कि नंबर आठ पे बल्लेबाजी करने Colombo Stars से डोमिनिक डार्केस आए थे। अमूमन टी के अंदर देखा था नंबर पांच या नंबर छह पे बल्लेबाजी कर रहे थे। साथ में रोमारियो शेफर्ड है, रोमारियो शेफर्ड क्या कर सकते हैं, तेज गति के गेंदबाज हैं और प्लस बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। यहाँ पर साथ में अब देखना रवि बोपारा भी है, एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, नंबर चार पे खेल रहे हैं। अब आज देखना होगा किस तरीके से परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस रहता है। स्क्वाड के अंदर अगर लोकल प्लेयर्स की बात करें तो एंजेलो मैथ्यूज कप्तान रहेंगे, चरिता असलंका इस टीम के अंदर है और निशान डिक्वेला इस टीम के अंदर है, धनंजय लक्षणा इस टीम के अंदर है, दिनेश चंडीमल भी इस टीम के अंदर है, शगुगा प्रसन्ना है, जेफरी वेंडरसे इस टीम के अंदर है, निशान मधुशंका इस टीम के अंदर है, मदिता लक्षणा इस टीम के अंदर है, लशीता मंगसिंघा इस टीम के अंदर है, केविन कौथीगोड़ा इस टीम के अंदर है, चतुरंगा कुमारा इस टीम के अंदर है, नवद प्रवलेथना इस टीम के अंदर है, चमोद बटंगे इस टीम के अंदर है, सुरंगा लखमल है और कसुन रजिता इस टीम के अंदर है। देखिए लोकल प्लेयर की अगर बात करें तो नुकसान डिक्वेला इस टीम के अंदर बड़े जबरदस्त खिलाड़ी हैं। साथ में यहाँ पर दिनेश चंडीमल इस टीम के अंदर है, धनंजय लक्षणा इस टीम के अंदर, चरिता असलंका जो टी ट्वेंटी cricket को खेल रहे हैं, चरिता असलंका भी बड़े जबरदस्त बल्लेबाजी करते हैं, ये भी इस टीम के अंदर है। तो टीम में बल्लेबाजी की कोई कमी नहीं है। अगर बल्लेबाजी का बैटिंग ऑर्डर देखा जाए तो इस टीम के अंदर Colombo Stars के अंदर बल्लेबाजी में कोई कमी नहीं है, अच्छी टीम लग रही है ये टीम, मगर यहाँ पर परफॉर्मेंस करना होगा, बिना परफॉर्मेंस करे काम चलेगा नहीं, क्योंकि जिस तरीके से टीम खेली है पहले मुकाबले की, क्योंकि आपके टॉप ऑर्डर बिल्कुल बिखर गया, जिसकी टीम की बैटिंग ऑर्डर लंबा होता है वो टीम अगर इस तरीके से बल्लेबाजी करेगी 200 रन के चेज में तो कहीं ना कहीं आपके मोराल जो है वो डाउन होता है। अब देखते हैं नीचे गिरने के बाद किस तरीके से ये टीम उठती है। टीम बहुत अच्छी लग रही है, बल्लेबाज इनके पास है, गेंदबाज इनके पास है। आज का परफॉर्मेंस देखना होगा कि पांचवें मुकाबले में किस तरीके से परफॉर्मेंस करेंगे। यहां पर दोनों टीमें अच्छी है, एक पुराने कप्तान श्रीलंका के, एक नए कप्तान श्रीलंका के, और आमने सामने दोनों की टीमें हैं और देखने में मजा आएगा। तो ये Colombo Stars का पूरा स्क्वाड, अच्छे प्लेयर्स हैं, बाकी अब डिपेंड करता है, आज देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर दूसरी टीम की। दूसरी टीम की अगर बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर है दाम्बुला। दाम्बुला की टीम, दाम्बुला की टीम में कप्तानी कर रहे हैं दसुन शनाका। दसुन शनाका अभी भी हालिया में एशिया कप जिताया अपनी टीम को और अब यहाँ पर कप्तानी कर रहे हैं। और, और दाम्बुला का यहाँ पर इस टीम की अगर ओवरसीज की बात की जाए तो सिकंदर रजा इस टीम के अंदर है, नूर अहमद है, टॉम एबल इस टीम के अंदर, जॉर्डन कॉक्स है, हैदर अली है, पॉल वैन मैक्रीन इस टीम के अंदर है। अगर बात करें जॉर्डन कॉक्स की तो पहले मुकाबले में जो कल खेला गया दिन के मुकाबला था, सिर्फ जॉर्डन कॉक्स ही एक मात्र बल्लेबाज थे जो एकदम सेट लग रहे थे इस पिच के ऊपर, अच्छी बल्लेबाजी करते थे, पैंतालीस रन की एक पारी जरूर खेली थी उन्होंने, मगर टीम का स्कोर जो है एक सौ उन्नीस तक ही बन पाया। थोड़ा सा मिड ऑर्डर में संभल के बल्लेबाजी करने हुई, खासकर मिड ऑर्डर की बल्लेबाजी के लिए दसुन शनाका जैसे बल्लेबाज आपके पास है। आपको वो याद होगा वो पारी जब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उन्होंने एक सिंगल हैंडेडली अपनी पारी से ही मैच जिता दिया था। तो टी ट्वेंटी के काफी एक्सपीरियंस है दसुन शनाका को, बस थोड़ा सा बैलेंस करना होगा इस टीम के अंदर। आपको बड़े बड़े खिलाड़ी मिल जाते हैं। सिकंदर रजा भी हालिया में टी ट्वेंटी खेल रहे थे, टॉम यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स भी परफॉर्मेंस अच्छा करते हैं, हैदर अली भी हैं, टॉम एबल है। तो इस टीम की बल्लेबाजी में, इस टीम की बल्लेबाजी भी कमजोर नहीं है, काफी स्ट्रांग बल्लेबाजी है, मगर टीम फिर 119 बना के सोचती है हम डिफेंड कर लेंगे, डिफेंड में गेंदबाजी भी उस तरीके से नहीं हुई है। यहाँ पर कल जाफना किंग से सामने जो है वो घुटने टेक दिए थे दाम्बुला ने, और जाफना किंग दो मुकाबले जीत चुकी है और साथ में कैंडी फैल्कॉन जो है वो दो मुकाबले जीत चुकी है। पिछले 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 सीजन की डिफेंडिंग चैंपियन आगे चल रही है और पिछले पिछले टीम पिछली बार की फिसड्डी टीम भी आगे चल रही है। तो कैंडी और जाफना की टीम काफी स्ट्रांग लग रही है। अब दोनों टीमों का जब मुकाबला होगा तो देखना होगा क्या होता है, मगर आज मुकाबला है दाम्बुला वर्सेस कोलंबो का। यहां से उम्मीद करेंगे कि एक बेहतरीन परफॉर्मेंस जो है वो हमें देखने को यहां पर मिल जाए। अगर बात करें यहां पर इस टीम की तो बल्लेबाजी में भानुका राजपक्षा है, दसुन शनाका है, सिकंदर रजा इस टीम के अंदर है, जॉर्डन कॉक्स है, टॉम एबल है। आज देखना होगा ये बल्लेबाजी क्या यहां पर टीम का स्कोर जो है बड़ा बड़ा स्कोर ले जा पाएंगे कि नहीं। ये दोनों टीमों का स्क्वाड है, तो आप सब लोग जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। दोनों टीमों का स्क्वाड मैंने आपको बता दिया है, तो आप सब लोग बिल्कुल जुड़ रही है इस मुकाबले में। मुकाबला काफी बढ़िया। और Deltin 7 ऐप पे जाना मत भूलिएगा यार, Deltin 7 ऐप पे जाके आईडी क्रिएट कर लीजिए। आप, अगर आपको आ, मैच में कोई भी जीते और कोई भी हारे, आपको अगर जीतना तो Deltin 7 ऐप को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। मिनिमम बेट सिर्फ दस रुपए है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपए का है। पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है। डिपॉजिट करना बहुत आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं। तो जाइए खेलिए और जीते Deltin 7 ऐप पे। मुकाबला बहुत बढ़िया होने की उम्मीद रहेगी क्योंकि दोनों जो है फिसड्डी टीमें हैं, अपना पहला पहला मुकाबला यहां पर हार चुकी है और उम्मीद है कि आज अपना जो है कोई कोई एक टीम अपनी जीत जो है जो है दर्ज कर लेगी। एक तरफ जो है युवा कप्तान इस, इस टीम के रिसेंट कप्तान है, एक पुराने कप्तान है श्रीलंकन टीम के, तो देखते हैं कौन सी टीम किस पर भारी पड़ती है। मौसम की हमने बात कर ली है यहां पर, अब बात करते हैं हेड टू हेड परफॉर्मेंस की। भाई हेड टू हेड परफॉर्मेंस में कौन सी टीम किस पे भारी पड़ती है। अगर बात करें यहां पर हेड टू हेड परफॉर्मेंस की तो देखिए दाम्बुला की टीम, दाम्बुला जायंट्स की टीम हमेशा भारी पड़ती है Colombo Stars के ऊपर। पिछले रिसेंटली अगर देखा जाए तो जो पिछले पांच मुकाबले खेले गए हैं इन दोनों टीमों के बीच, तो दाम्बुला जायंट्स जो है वो चार बार जीती है और Colombo Stars सिर्फ एक बार जीती है। ये थोड़ा सा कंसर्न की, टेंशन की बात है Colombo Stars के लिए, क्योंकि जब भी हेड टू हेड परफॉर्मेंस होता है तो दाम्बुला जायंट्स जो है बाजी मार लेती है और चार एक से आ गया। तो देखिए भारी पड़ रही है यहाँ पर हेड टू हेड परफॉर्मेंस में। और मैं ये भी कहूंगी दाम्बुला जायंट्स की जो कप्तान है वो भी काफी एक्सपीरियंस है, श्रीलंकन टीम के कप्तान भी है, युवा कप्तान भी, टीम अच्छी है, मगर आप Colombo Stars को भी हल्के में नहीं आ सकते क्योंकि उनके पास प्लेयर जो है वो काफी अच्छे हैं। डिक्वेला इस टीम के अंदर है, एंजेलो मैथ्यूज इस टीम के अंदर है, साथ साथ में आपको यहाँ पर बैनी होवल दिख जाते हैं। तो देखिए टीम अच्छी है, टीम अच्छी है, बस परफॉर्मेंस करना है। यहाँ पर Colombo Stars जो है टफ फाइट देते नजर आएगी दाम्बुला जायंट्स को। अब देखना होगा आज किस तरीके से खेल चलता है। हेड टू हेड परफॉर्मेंस में यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स जो है वो काफी हद तक भारी पड़ रही है, चार एक से आगे नजर आ रही है यहाँ पर। अब बात करते हैं यहाँ पर अब रिसेंट परफॉर्मेंस की। भाई रिसेंट परफॉर्मेंस जो है वो किस तरीके से रहेगा।
इन दोनों टीमों का। देखिए रिसेंट परफॉर्मेंस देखा जाए तो दोनों टीमों का कुछ अप एंड डाउन रहा है। इस सीजन की शुरुआत जो है वो दोनों टीमों की हार से हुई है और अगर पिछले पांच मुकाबले देखे, देखे जाए दाम्बुला जायंट्स के तो पिछले पांच मुकाबलों में से सिर्फ एक मुकाबला जीत पाए हैं, वो भी पिछले सीजन के अंदर। और अगर बात करें Colombo Stars की, कोलंबो स्टार भी पिछले पांच मुकाबले में अगर दो मुकाबले जीती है वो भी पिछले सीजन में। तो इस सीजन की शुरुआत दोनों टीमों की हार से हुई है, जहां पर देखा जाए दाम्बुला जायंट्स जो है पहले बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ 119 रन बना पाई थी और दूसरी जो बात करें यहां पर कोलंबो स्टार की, तो कोलंबो स्टार यहां पर चेज करते हुए 199 रन दे दिए थे और 199 रन बनाए थे कैंडी फैल्कॉन ने, उसको चेज नहीं कर पाए थे। तो दोनों टीमों की कंडीशन जो है इस टाइम पे सेम है। कल हमने गाले गाले ग्लैडिएटर को भी देखा कि एक पहला मुकाबला एकदम लग रहा था जीत जाएंगे हार जाएंगे, मगर दूसरा मुकाबला एक तरफा मुकाबला हो गया वहां पर। और आज देखना होगा दो कमजोर टीमों की लड़ाई हो रही है। मैं कमजोर इसलिए कह रहा हूं क्योंकि दोनों टीमें अपना पहला मुकाबला हार गई और हारी इस तरीके से है, बिल्कुल बुरी तरीके से हारे हैं। तो देखिए अब किसकी टीम, कौन सी टीम एकजुट हो एकजुट होकर यहां पर गेम को आगे लेके जाएगी। अगर बात करें यहां पर रिसेंट परफॉर्मेंस की तो दोनों दोनों टीमों की परफॉर्मेंस सेम ही है और डिपेंड करता है अब आज किस तरीके से खेलेंगे। यहां पर लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी Commentary में cricket live Hindi के साथ। Lanka Premier League का ये पांचवा मुकाबला है। अभी तक पॉइंट्स टेबल की अगर बात की जाए तो दाम्बुला जायंट्स और Colombo Stars दोनों जो है वो नीचे लगी हुई है। अब देखना होगा आज किस तरीके से खेल चलता है। टोटल पांच टीमें हैं यहाँ पर, हर टीम को दो दो मुकाबले खेलने हैं दूसरी टीमों से। टॉप फोर में रहने की कोशिश रहेगी यहाँ पर, क्योंकि एक टीम यहाँ से एलिमिनेट होगी। इस लीग में सिर्फ एक ही टीम एलिमिनेट होगी, टॉप चार में रहने की कोशिश रहेगी दोनों टीमों की। और ज़्यादा बड़ी टीमें हैं नहीं, मगर एलिमिनेशन जो है सिर्फ एक ही टीम का होगा, बाकी चार टीमें यहाँ पर जो है प्लेऑफ्स खेलते हुए नजर आएंगी पांच टीमों में से। तो कोशिश यही रहेगी हर कप्तान की कि भाई टॉप टू में रहा जाए, क्योंकि अगर टॉप टू में आप रहेंगे तो टॉप टू में रहने से आपको फायदा ये है कि आप पहला क्वालिफायर खेलेंगे और पहले क्वालिफायर अगर खेलते हैं तो अगर आप जीत भी जाते हैं तो वहां पर फाइनल में जा सकते हैं। तो यहां पर कैंडी फैल्कॉन की टीम जो है वो दो मुकाबले खेले, दोनों जीते हैं, चार अंक के साथ पहले पायदान बनी हुई है। जाफना किंग्स दो मुकाबले खेले हैं, दोनों जीते हैं, वो चार अंक के साथ वो दूसरे पायदान बनी हुई है। नेट रन रेट अच्छा है कैंडी फैल्कॉन का। यहां पर अगर गाले ग्लैडिएटर की बात की तो दो मुकाबले खेले, दोनों ही हारे हैं, मगर तीसरे पायदान पर, क्योंकि नेट रन रेट जो है वो वो यहां पर दाम्बुला जायंट्स और कोलंबो स्टार से बढ़िया। मगर ध्यान रखिएगा आज जो भी टीम जीतती है वो नंबर तीन के पायदान पर पहुंच जाएगी। अब देखते हैं दाम्बुला जायंट्स नंबर चार पे है, कोलंबो स्टार पांचवें नंबर पे। कोलंबो स्टार का नेट रन रेट काफी माइनस में है, minus five point four five zero है। तो कोलंबो स्टार चाहेगा कि भाई मैच को जीता जाए, अगर मैच को जीतेंगे तभी टॉप फोर में क्वालिफाई कर पाएंगे। अब देखना होगा क्या आज दाम्बुला जायंट्स के ऊपर जो है भारी पड़ती है कोलंबो स्टार की टीम। अब बात करते हैं यहां पर पिच की, भाई ग्राउंड किस तरीके से रहेगा यहां पर आप सब लोग देख लीजिएगा ग्राउंड किस तरीके से रहेगा। अगर बात करें पिछले चार मुकाबलों की, देखिए पिछले चार मुकाबलों में दो मुकाबले डिफेंड हुए हैं, दो मुकाबले यहां पर चेज हुए हैं। अगर बात करें यहां पर पहले दिन की, तो पहले जब टूर्नामेंट शुरू हुआ था, तीन बजे मैच शुरू हुआ था, तो वहां पर पहले बल्लेबाजी करते हुए जाफना किंग्स ने एक रन बनाए थे, एक रन बनाए थे, वहां पर उसको डिफेंड किया था। दूसरे मुकाबले में कोलंबो स्टार के सामने दो सौ रन बनाए थे कैंडी फैल्कॉन ने, वो भी डिफेंड किया था। सेकंड डे इसके अपोजिट हुआ, सेकंड डे एक सौ बीस, एक सौ उन्नीस बने, वो चेज हो गए, एक सौ इक्कीस रन बने, वो चेज हो गए। तो यहां पर दो मुकाबले चेज हुए हैं और दो मुकाबले यहां पर डिफेंड हुए हैं। परसेंटेज विनिंग फर्स्ट और बैटिंग बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग चेजिंग में 50-50% है। यहाँ पर फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर 144 है, सेकंड इनिंग एवरेज स्कोर 112 है। अगर देखिए कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करती है, अगर वो 150, 140, 150 रन से प्लस बनाती है स्कोर, तो एक अच्छा टोटल रहेगा इस पिच के ऊपर डिफेंड करने के लिए। क्या आज 140, 150 रन बनते नजर आएंगे? क्योंकि अमूमन देख रहे हैं जो टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, कैंडी फैल्कन को छोड़ के जो भी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है उसके लिए आसान नहीं हो रहा है यहां पर बल्लेबाजी करना। तेज गेंदबाज जो है वो शुरुआत में ही पावर प्ले के अंदर एक या दो विकेट चटका रहे हैं और प्रेशर बना रहे हैं दूसरी टीम के ऊपर। तो हमेशा आज, आज भी कप्तान की सोच यही रहेगी कि टॉस जीता जाए, टॉस को जीता जाए और पहले जो है वो चेस किया जाए, दूसरी टीम को बल्लेबाजी पे लाया जाए और शुरुआत में विकेटें चटकाई जाए और टीम का स्कोर 120, 130 तक रोका जाए, उसको टोटल को चेस किया जाए। मगर ध्यान रखिएगा चेस करना भी आसान नहीं हो रहा है यहाँ पर। ऐसा नहीं कि आपने 120 पर रोक दिया और आते ही आप, आप बड़े शॉट खेलना शुरू करेंगे, क्योंकि पिच जो है जिस तरीके से यहाँ पर मूवमेंट मिल रही है, तेज गेंदबाजों को गेंद पड़ने के बाद उछाल ले रही है, और ऐसा नहीं कि शुरुआत में उछाल ले रही है, शुरू के छह ओवर में आप पूरे चालीस ओवर देके गेंद पड़ने के बाद बिल्कुल उछाल ले रही है। विकेट कीपर जो है अपने चेस्ट हाइट पे या चेहरे की हाइट पे गेंद को पकड़ रहे हैं, तो इस पिच पे उछाल है, तेज गेंदबाजों के लिए मदद है, स्पिनर गेंदबाजों के लिए भी काफी हद तक गेंद पड़ने के बाद स्किट हो रही है, टर्न भी हो रही है, तो यहां पर गेंदबाजों का बोलबाला है इस पिच के ऊपर। तो यहां पर महिंदा राजपक्षे स्टेडियम जो है ये कहीं ना कहीं गेंदबाजों को मदद कर रहा है। आज देखना होगा किस तरीके से यहां पर गेंदबाजी होती है और किस तरीके से मुकाबला यहां पर चलता है। तो कुछ ही देर में यहां पर टॉस होगा, तो आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। यहां पर विनिंग परसेंटेज, परसेंटेज जो है अभी तक इक्वल है दोनों टीमों का। यहां पर चेस करते हुए जो है 50% मैचेस जीते गए हैं और डिफेंड करते हुए 50% मैचेस जो हैं वो जीते गए हैं। मगर आज सोच यही होगी कप्तान की कि टॉस जीता जाए और चेस किया जाए, क्योंकि चेस करना काफी हद तक थोड़ा सा आसान हो रहा है। अगर 140, 150 रन, 150 प्लस का आंकड़ा अगर छू लिया किसी टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए, तो दूसरी टीम के लिए भी चेस करना आसान नहीं होगा, चाहे आपके पास कितनी बड़ी भी बल्लेबाजी हो यहाँ पर, क्योंकि पिच आपको उस तरीके की बल्लेबाजी करने का मौका नहीं देता। तो यहाँ पर आपको फ्री फ्लोइंग बल्लेबाजी करनी होगी, खुल के खेलना होगा, बॉल की पिच तक आना होगा, तभी आप यहां पर रन बना सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि ये एक श्रीलंका की पुरानी पिच है जहां पर हमने पिछले सीजन में देखा था कि 170 180 रन आसानी से बन रहे थे, 200 200 रन बन रहे थे, वहां पर चेज भी हो रहे थे, तो वो वाली पिच नहीं है, ये दूसरी पिच है। कहीं ना कहीं आज इस बार पिच को काफी हार्ड रखा गया है कि गेंदबाजों को काफी हद तक मदद मिल रहा है, ज्यादा स्कोर बनने की उम्मीदें जो है वो कम हो रही है, इसलिए इस टूर्नामेंट में मजा नहीं आ रहा है, क्योंकि गेंदबाजों के लिए अगर यहां पर 150 रन कोई टीम बनाती है तब आप देखिएगा कि किस तरीके से यहां पर चेज करना कितना मुश्किल हो जाता है यहां पर। तो ये पूरा यहां पर मैच का ब्यौरा कि भाई किस तरीके से रहेगा। बात करते हैं पिच की। पिच की वैसे बातें हमने कर ली है, मगर फिर से बता दूं आपको, यहां पर तेज गेंदबाजों को सत्तावन परसेंट विकेटें मिलती हैं, ध्यान रखिएगा सत्तावन परसेंट विकेटें जो है वो तेज गेंदबाजों को मिल रही हैं। स्पिनर गेंदबाजों को तैंतालीस परसेंट विकेटें मिल रही हैं, तिरपन विकेट चटकाए हैं स्पिनर गेंदबाज ने, इकहत्तर विकेट चटकाए हैं तेज गेंदबाज ने। अगर मैं बात करूं पहले मुकाबले की, पहले मुकाबले की अगर बात की जाए तो पहले मुकाबले में जिस तरीके से जाफना किंग्स के दो स्पिनरों ने अपना कमाल दिखाया था इस पिच के ऊपर, मगर वो दिन का मुकाबला था। दिन के मुकाबले में और शाम के मुकाबले में फर्क यह है कि दिन के मुकाबले में ज्यादा स्पिनर गेंदबाज जो है वो कामयाब रह रहे हैं, परसेंटेज बढ़ जाता है वहां पर। वहां पर ये रेशियो जो है कम से कम फिफ्टी फिफ्टी का हो जाता है, क्योंकि तेज गेंदबाज सुबह मॉइस्चर होती है तो तेज गेंदबाज उससे विकेट चटकाते हैं, मगर मिडिल ओवर्स में भी फिर स्पिनर गेंदबाज अगर आपके क्वालिटी अच्छे स्पिनर गेंदबाज है तो आसान नहीं होगा वहां पर रन बनाना आपके लिए। पिच ओवरऑल जैसे मैंने बताया कि तेज गेंदबाजों को थोड़ी ज्यादा मदद कर रही है, बल्लेबाजी करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा है। इनफैक्ट श्रीलंका के लोकल खिलाड़ियों के लिए भी है इस पिच के ऊपर बल्लेबाजी करना डिफिकल्ट हो रहा है। तो आप समझ जाइए कि तो जो बाहर के खिलाड़ी, ओवरसीज खिलाड़ी हैं, उनके लिए कितना डिफिकल्ट रहेगा यहाँ पर। यहाँ पर अगर बात करें कुछ ही खिलाड़ी जो कैंडी के बल्लेबाज हैं वही जो है कुछ हद तक यहाँ पर इस पिच के ऊपर रन बनाना में कामयाब रह रहे हैं, चाहे कमांडो मेंडिस हो या फिर प्रथम निशंका हो, एंड्रू फ्लेचर हो, उन्हीं के पास जो है वो कैपेबिलिटी लग रही है। जिस तरीके से अगर वो बल्लेबाजी कर रहे हैं उस तरीके से अगर बाकी टीमों के बल्लेबाज बल्लेबाजी करने लग जाए तो ये टूर्नामेंट जो है वो और ओपन हो जाएगा और और मजा आएगा इस टूर्नामेंट के अंदर बल्लेबाजी और गेंदबाजी देखने में। तो यहां पर ओवरऑल तेज गेंदबाज अपनी टीम के अंदर रखिएगा, तीन तेज गेंदबाज आप टीम, टीम के अंदर रख सकते हैं, दो स्पिनर गेंदबाज रखिएगा क्योंकि दिन का ये मुकाबला है, दो स्पिनर गेंदबाज तो आप रखेंगे क्योंकि दिन के मुकाबले में कई बार गेंदें जो है वो टर्न करती है और स्पिन भी शार्प टर्न हो रहा है। ऐसा नहीं कि गेंद पड़ने के बाद से थोड़ी टर्न, कभी कई बार तो ऐसे होता है कि गेंद शार्प टर्न कर रही है, पड़ने के बाद टर्न भी हो रही है और बाउंस भी मिल रहा है, बाउंसी विकेट लग रही है। ऐसा लग रहा है कि हम महेंद्र राज, राजपक्षा में मैच नहीं देख रहे, हम देख रहे हैं पर्थ की पिचों पर। इस तरीके की ऑस्ट्रेलियन पिच बना दी है बिल्कुल यहाँ पर जो है महेंद्र राजपक्षा स्टेडियम के अंदर। बाकी अब डिपेंड करता है आज किस तरीके से खेलती है दोनों टीमें, तैयार होके आएंगी, प्रिपेयर्ड होके आएंगे। जानते हैं पिच भाई आसान नहीं है बल्लेबाजी करने के लिए। अगर आप शुरुआत के छह ओवर बैलेंस होकर चले, आप शुरुआत के छह ओवर छत्तीस या अड़तीस रन बनाए, विकेट ना दे, तो अगले चौदह ओवर जो है आपके लिए मुकाबला जो है वो खुल जाएगा यहां पर। तो ये रहा पूरा ब्यौरा ग्राउंड का और पूरी पिच का। अब आप डिपेंड करता है, आप देखते हैं क्या प्लेइंग इलेवन उतारी जाएगी। देखिए प्लेइंग इलेवन जानना बहुत जरूरी है कि किस तरीके से यहां पर प्लेइंग इलेवन उतारी जाएगी। मुकाबला शुरू होने में भी कुछ समय है, टॉस होने में बस कुछ ही मिनट्स यहां पे बचे हैं। उससे पहले जांच लेते हैं कि क्या क्या चेंजेस जो है दोनों टीमें यहां पर करना चाहेंगे। उससे पहले आप सब लोग जो है Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। मिनिमम बेट सिर्फ दस रुपए है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपए का है। तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, रेफर कोड डालने की जरूरत नहीं है। यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। और साथ साथ यहाँ पर विड्रॉल जो है पंद्रह मिनट के अंदर आपको मिल जाता है और डिपॉजिट करना बहुत आसान है। गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप डिपॉजिट कर सकते हैं। टू साइड बेट अवेलेबल है, लॉस कट बुक सेट कर सकते हैं, टोटली एक्सचेंज है, दोनों तरफ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। कोई भी जीते कोई भी हारे, आप जरूर जीतेंगे यहाँ पर इस मुकाबले में। तो जाइए खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। cricket, फुटबॉल, टेनिस, सारे स्पोर्ट्स गेम आप यहाँ पर खेल सकते हैं और जीत सकते हैं। तो जाइए खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे, इंजॉय करिए मुकाबले को यहाँ पर। अब बात करते हैं सबसे पहले एक और डाटा की, एक और एनालिसिस लेके आए हैं आपके लिए। यहां पर दोनों टीमों दस दस मुकाबले खेल चुकी है। दोनों टीमें दाम्बुला जायंट्स और कोलंबो स्टार दोनों जो है वो दस दस मुकाबले यहां पर खेल चुकी है। विनिंग परसेंटेज अगर देखा जाए तो दाम्बुला जायंट्स के ज्यादा है, पचास परसेंट, पचास परसेंट विनिंग रहता है इस ग्राउंड के अंदर। और साथ ही बात करें कोलंबो स्टार का तो सिर्फ चालीस परसेंट विनिंग यहाँ पर परसेंटेज रहता है। एवरेज स्कोर दोनों टीमों का एक है, एक टीम का एक है दाम्बुला जायंट्स का और Colombo Stars का एक है यहाँ पर। मगर ये पिच एक सौ साठ, एक सौ चौवन वाली है नहीं। ये पिच अगर बात की जाए तो पिछले पिछले सीजन में, पिछले सीजन के अंदर पिच अलग थी, वहां पर रन ज्यादा बन रहे थे, मगर इस सीजन के अंदर विकेटें ज्यादा गिर रही हैं। अगर आप ओवरऑल देखेंगे, रन्स को कैलकुलेट करेंगे तो विकेटें बहुत ज्यादा गिरी हैं, टीमें ऑल आउट हो रही हैं, रन बनाना काफी आसान नहीं हो रहा है। तो यहां पर अगर आप एंट्री एंट्री लेते हैं तो छोटे में एंट्री लीजिएगा, क्योंकि छोटी एंट्री लेना ही सेफ रहेगा, क्योंकि बड़ी एंट्री कमाल जो है वो बन नहीं रहा है। यहाँ पर आप बात करें हाईएस्ट स्कोर की दोनों टीमों की दो सौ तीन जो है हाईएस्ट स्कोर दाम्बुला जायंट्स का है और दो सौ उन्नीस यहाँ पर Colombo Stars का है। लोएस्ट स्कोर एक सौ इक्कीस है और लोएस्ट स्कोर जो है वो नब्बे है, जो कि पिछले मैच में Colombo Stars ने बनाया था कैंडी फैल्कन के खिलाफ। तो यहां पर अगर मैं विनिंग टोटल की बात करूं तो एक सौ चालीस, एक सौ, एक सौ पचास रन एक विनिंग टोटल हो सकता है। पहली बल्लेबाजी करते हुए, चेस करते हुए आप चाहेंगे कि एक सौ बीस, एक सौ तीस रन के अंदर अंदर जो है दूसरी टीम को रोका जाए और गेम को आगे बढ़ाया जाए। यहां पर बात करें यहां पर अब दोनों टीमों के एक्सपेक्टेड प्ले इलेवन की, देखिए एक्सपेक्टेड प्ले इलेवन आपके सबको स्क्रीन के सामने है। मैं चाहूंगा नहीं कि दोनों टीमें कुछ ज्यादा चेंज करें। परफॉर्मेंस ठीक था, परफॉर्मेंस ठीक था यहाँ पर। अगर बात करें सबसे पहले आपकी बाईं बाईं तरफ जो है वो दाम्बुला जायंट्स की टीम है, जहां पर आपको शेवॉन डैनियल आपको देखने को मिले थे, जॉर्डन कॉक्स आपको देखने को मिले थे, बाजू भानुका राजपक्षा थे, दसुन शनाका थे, रमेश मेंडिस इस टीम के अंदर थे, लहरुआ मधुशंका मधुशंका इस टीम के अंदर थे, सिकंदर रजा थे, लहरुआ कुमार थे, चतुरंगा डिसिल्वा थे, नूर अहमद थे और पॉल वैन मैक्रीन इस टीम के अंदर थे। देखा जाए बल्लेबाजी तो ठीक ठाक लग रही है। देखिए दाम्बुला जायंट्स की बल्लेबाजी हमें ठीक ठाक लग रही है। इसमें सेवन डैनियल और Jordan Jordan Cox Jordan Cox wicket keeping पे कर रहे हैं। पिछले मुकाबले जब खेले थे तो पैंतालीस रन जोड़े थे दिन के मुकाबले में। साथ में नीचे अगर बल्लेबाजी की जिम्मेदारी दी जाए तो रमेश मेंडिस, दसुन शनाका और भानुका राजपक्षा पर जिम्मेदारी रहती है कि अपनी टीम की पार्टनरशिप को आगे लेके जाएं और टीम का स्कोर जो है वो आगे बढ़ाए। मगर ये ये जो भानुका भानुका राजपक्षा और दसुन शनाका और रमेश मेंडिस की जो तिकड़ी थी, ये तिकड़ी जो है वो फेल हो गई थी, इसलिए पहले मुकाबले में सिर्फ एक सौ उन्नीस रन ही बना पाई थी यहां पर दाम्बुला जायंट्स की टीम। साथ में इस टीम के अंदर लहरुआ मधुशंका है, साथ में सिकंदर रजा है। सिकंदर रजा को हम जानते हैं बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं सिकंदर रजा। क्या यहां पर सिकंदर रजा का बैटिंग ऑर्डर चेंज करना चाहिए? मेरे हिसाब से देखिए अगर यहां पर देखा जाए सेवन डेनियल के साथ जॉर्डन कॉक्स ओपन कर रहे हैं आप नंबर तीन पर अगर भानुका राजपक्षा खेल रहे हैं, नंबर चार पे यहां पर सिकंदर रजा खेल सकते हैं, नंबर पांच पे आप रमेश मेंडिस और नंबर छह पे आप दसुन शनाका रख सकते हैं। तो दसुन शनाका जो है अपने आप को हमेशा टी ट्वेंटी के अंदर बैटिंग ऑर्डर में नीचे रखते हैं और ऐसा फिनिशर का रोल निभा सकते हैं। दसुन शनाका एज ए कप्तान भी है और एज ए फिनिशर का रोल यहां पर निभा सकते हैं। बाकी ओवरऑल टीम अच्छी लग रही है यहाँ पर और बाकी आज उम्मीद करते हैं अच्छा खासे रन यहाँ बनाए। अगर बात करें यहाँ पर हम दूसरी टीम के दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर Colombo Stars, तो Colombo Stars में क्या नहीं है, मैं ये पूछना चाहता हूँ क्या नहीं है इनके पास। इनके पास एंजेलो मैथ्यूज है, यहाँ पर निशान निशान डिकवाला इस टीम के अंदर है, चरिता असलंका है, रवि बोपारा है, मधुता लक्षणा इस टीम के अंदर है, दिनेश चंडीमल है, बैनी होवल है, सेकुगा प्रसन्ना है, डोमिनिक डार्केस है, सुरंगा लकमल भी इस टीम के अंदर है और कीमो पॉल भी इस टीम के अंदर। तो बल्लेबाजी आप देखेंगे तो बहुत बड़ी बल्लेबाजी है, मगर यहां पर थोड़ा सा मिक्स करना होगा इसको, इसको मिक्स करना होगा क्योंकि एंजेलो मैथ्यूज ओपन कर रहे हैं डिकवेला डिकवेला के साथ, तो ये अच्छी जोड़ी है, ठीक है। एंजेलो मैथ्यूज ओपन कर रहे हैं, ठीक है, वो अपने आप को जो है ऊपर रख के बड़े बड़े शॉट लगाना चाहते हैं, मगर देखिए ओपनिंग करने आए तो सिर्फ मन में ये होना चाहिए एंजेलो मैथ्यूज की पावर प्ले को पूरा यूटिलाइज करें, जो पावर फील्ड जो है ओपन हुई है उसको पूरा यूटिलाइज करें, टीम को अपने जो है जो शुरुआत के छह ओवर होते हैं उसके अंदर अपनी टीम का स्कोर बिना विकेट पे चालीस पैंतालीस रन बना के दें। उसके बाद नीचे के जो बल्लेबाज है वो आपका सपोर्ट कर सकते हैं, खासकर चरिता असलंका, रवि भोपारा, दिनेश चंडीमल, ठीक है, इस टीम के अंदर है। ये तीन बल्लेबाज जो है नीचे की बैट बैटिंग संभाल रहे हैं। मधुतता लक्षणा इस टीम के अंदर है। अगर देखा जाए तो डोमिनिक डार्केस ने भी पिछले मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी की थी, बैनी होवल ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर सकते हैं, साथ में कीमो पॉल भी है। यहां पर अगर आप थोड़ा बहुत कीमो पॉल को थोड़ा सा ऊपर बल्लेबाजी करें तो कीमो पॉल स्पिन गेंदबाज और तेज गेंदबाज दोनों की तरफ जो है बड़े शॉट लगा सकते हैं। आज देखना होगा किस तरीके से खेलते हैं। गेंदबाजी पर थोड़ा सा कोलंबो स्टार को अपनी गेंदबाजी पर नजर रखनी होगी क्योंकि ऑलराउंडर्स बहुत खेल रहे हैं इस टीम के अंदर। डोमिनिक डार्केस इस टीम के अंदर ऑलराउंडर की भूमिका में है, कीमो पॉल है और बैनी होवल है, तो तीन ऑलराउंडर आपकी टीम के अंदर है। आपने बैट्समैन भी खिला रखे हैं टॉप ऑर्डर के अंदर, एंजेलो मैथ्यूज खुद भी एक ऑलराउंडर की भूमिका निभा रहे हैं, तो चार ऑलराउंडर हैं, मगर बैटिंग ऑर्डर आपका नंबर आठ तक जा रहा है। इस बैटिंग ऑर्डर को थोड़ा सा मिक्स करना होगा आपको, जो आपके पुराने खिलाड़ी हैं उनके साथ साथ युवा खिलाड़ियों को भी आगे रखना होगा, खासकर जैसे कीमो पॉल। कीमो पॉल आपके लिए बड़े बड़े शॉट लगा सकते हैं, तो आपके लिए सात से लेकर पंद्रह ओवर के बीच में शायद वो मतलब पंद्रह से लेकर बीस ओवर के बीच में वो कामयाब रह सकते हैं। साथ में दिनेश चंडीमल है जो गेम को बिल्ड कर सकते हैं। तो बैटिंग ऑर्डर इस तरीके से रहा, एंजेलो मैथ्यूज और रिक्शन डिकवेला जो है वो ओपन करें और तीन नंबर चरिता असलंका, चार पर दिनेश चंडीमल, पांच पर रवि भोपारा रहे तो बेटर रहेगा। छह पे आप बैनी होवल खिला सकते हैं, छह पे आपको बैनी होवल को खिलाना पड़ेगा। बैनी होवल एज अ बल्लेबाज भी खेलते हैं, अपने बैटिंग ऑर्डर को नंबर छह या सात पर रखते हैं और छह नंबर छह और सात में खेलेंगे तो आपके लिए बड़े बड़े शॉट लगा सकते हैं। थोड़ा सा स्टार्ट अच्छा करना होगा इस टीम को, कोलंबो स्टार को फोकस करना होगा अपनी गेंदबाजी के ऊपर। गेंदबाजी कोलंबो स्टार नहीं, दाम्बुला जायंट्स को भी अपनी इस बैटिंग ऑर्डर पर फोकस करना होगा। मेरे हिसाब से कोई ज्यादा चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, या तो हो सकता है कि थोड़ा सा कोलंबो स्टार जो है एक और तेज गेंदबाज जो है अपने साथ जोड़े, एक ऑलराउंडर को ड्रॉप करे। किसको ड्रॉप कर सकते हैं वो देखना होगा। मेरे हिसाब से शायद डोमिनिक डार्कस को वो ड्रॉप कर सकते हैं या फिर कीमो पॉल को। इन दोनों में से कीमो पॉल को तो नहीं करेंगे क्योंकि कीमो पॉल बल्लेबाजी करना जानते हैं। हो तो डोमिनिक डार्कस को ब्लॉक ड्रॉप करें, एक गेंदबाज खिलाएं, क्योंकि इतने बल्लेबाज आपकी बैटिंग आ रही है, इतने बल्लेबाज अपनी टीम के अंदर रखें तो एक चेंज करना होगा। यहां पर अगर बात करें यहां पर तो यहां पर कुछ ज़्यादा चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। कोलंबो को पहला दाम्बुला जायंट्स को पहला मुकाबला था, हार गए थे, कोई दिक्कत नहीं, पहला मुकाबला था, पहले मुकाबले में आपने टीम एडजस्टमेंट किया होगा। मगर फिर से मैं कहूंगा दाम्बुला जायंट्स को कि भानुका राजपक्षा, धनुष शनाका और रमेश मेंडिस, ये तीन जो है तिकड़ी है, और सिकंदर रजा, ये चारों प्लेयर जो है वो मिडल ऑर्डर को प्रेजेंट कर रहे हैं। अगर यहां से धनुष शनाका अपने बैटिंग ऑर्डर को या तो ऊपर कर लें या तो ऊपर कर लें, नंबर चार पे आए, टिक के खेलें, आखिर तक गेम को लेके जाए, क्योंकि एक बल्लेबाज आपको चाहिए होगा कि वो आखिर तक बल्लेबाजी करे, गेम को आगे लेके जाए। बस कुछ ही देर में यहां पर टॉस होने वाला है, तो आप सब लोग जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। एक बार मैं फिर से आपको एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन जो है दोनों टीमों को दिखा देता हूं, जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि कौन कौन से खिलाड़ी यहां पर खेल सकते हैं आज। यहां पर आपकी सेवन सामने टीम है दाम्बुला जायंट्स की, तो इस टीम के अंदर आपको शेवन डैनियल देखने को मिल सकते हैं, जॉर्डन कॉक्स देखने को मिल सकते हैं, भानुका राजपक्षे आपको देखने को मिल सकते हैं, दसुन शनाका आपको देखने को मिल सकते हैं, रमेश मेंडिस आपको देखने को मिल सकते हैं, लहरुआ मधुशंका इस टीम के अंदर देखने को मिल सकते हैं आपको, साथ में सिकंदर रजा, लहरुआ कुमारा, चरिता चतुरंगा डिसिल्वा, नूर अहमद और पॉल वैन मैकरीन इस टीम के अंदर देखने को मिल सकते हैं यहाँ पर। तो ये हो सकती है पूरी प्लेइंग इलेवन यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स की। अब देखना होगा आज किस तरीके से प्रदर्शन रहता है। पहला मुकाबला तो बहुत ही खराब तरीके से खेला था, मुझे लगता है कि आज के मुकाबले में कुछ बेहतर प्रदर्शन जो है वो देखने को मिल सकता है यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स से। अगर बात करें कोलंबो की, कोलंबो की प्लेइंग इलेवन जो है वो क्या रह सकती है, कोलंबो की प्लेइंग इलेवन यहाँ पर क्या रह सकती है। देखिए कोलंबो की प्लेइंग इलेवन दिखाई दिया मैंने आपको, अब बता देते हैं भाई कि क्या प्लेइंग इलेवन रह सकती है इस टीम की। इस टीम के अंदर ओपनिंग जोड़ी रहेगी यहाँ पर मैथ्यूज, एंजेलो मैथ्यूज और निशान निरोशन, यार नाम बड़ा जबरदस्त है इनका, निशान डिकवेला का, और साथ में चरिता श्रीलंका। चरिता श्रीलंका आपको पता है टी ट्वेंटी में श्रीलंका टीम में खेल भी रहे हैं, नंबर तीन बल्लेबाजी का तो नंबर तीन स्पॉट इनका ही रहेगा। चार नंबर पर अभी बोपारा है, पांच में मधु मधुदत्ता मधुदत्ता लक्षणा है इस टीम के अंदर, साथ में दिनेश चंडीमल है इस टीम के अंदर। और बात करें यहाँ पर अगर आ, नीचे की बल्लेबाजी की तो बैनी होवल है, शकू का प्रसन्ना है, डोमिनिक डार्केस इस टीम के अंदर है, यहाँ पर सुरंगा लखमल है, कीमो पॉल है। सुरंगा लखमल टीम में है, बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, मगर यही है कि शुरुआत में विकेट चटकाने की जिम्मेदारी जो है वो सुरंगा लखमल के ऊपर है। अगर यहाँ पर अगर आप चेस कर रहे हैं तो आप चाहेंगे कि पावर प्ले के अंदर एक या दो विकेट, कम कम यहाँ तो दो विकेट तो चटकाने पड़ेंगे पावर प्ले के अंदर, जिससे दूसरी टीम पर आप दबाव बना पाए। क्या आज सुरंगा लखमल का गेंदबाजी चलेगी? मुझे लगता है कि आज सुरंगा लखमल जो है वो चल सकते हैं, बढ़िया गेंदबाजी कर सकते हैं। तो आप सब लोग जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। ये हमारा प्री शो है, मैं बता दिया आपको भाई पूरा क्या क्या खिलाड़ी आज खेल सकते हैं, कौन कौन से खिलाड़ी हमारी टीम के अंदर रह सकते हैं। बस कुछ ही देर में यहाँ पर टॉस होने वाला है, तो आप सब लोग जो है Deltin 7 आपके साथ जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लास्ट में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। मिनिमम बैट से दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। तो जाइए खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। अब बात करें यहाँ पर फैंटेसी टीम की, तो भाई फैंटेसी टीम में हम किस किस खिलाड़ी को रख सकते हैं? हम रोमारियो शेफर्ड को रख सकते हैं, नवीन उल हक को रख सकते हैं टीम के अंदर, टॉम एबल भी हो सकता है आज खेलते नजर आ सकते हैं। यहाँ पर मधुतिता लक्षणा इस टीम के अंदर खेल खेलते नजर आ सकते हैं, एंजेलो मैथ्यू, सिकंदर रजा, टीम बहुत अच्छी है, नूर अहमद और लहरुआ कुमारा, जॉर्डन कॉक्स और धनंजय डिसिल्वा। जॉर्डन कॉक्स ने पिछले मुकाबले में बाईस गेंदों में तैंतालीस रन बनाए थे। धनंजय धनंजय लक्षणा ने भी चौबीस रन देकर cricket चटकाया था पिछले पिछले मैच में। बाकी रवि बोपारा पर नजरें होंगी आज, चंडीमल पर नजरें होंगी, क्या आज दोनों जो है परफॉर्म कर पाएंगे, यहाँ पर देखना होगा। बस कुछ ही देर में, कुछ ही देर में यहाँ पर टॉस होने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ। यहां पर बस टॉस के लिए दोनों कप्तान तैयार है, तो कुछ ही देर में यहाँ पर टॉस के लिए दोनों कप्तान तैयार हैं। बस टॉस करते नजर आएंगे। हम्बनटोटा स्टेडियम में खेला जा रहा है मुकाबला, महिंद्रा राजपक्षा इंटरनेशनल स्टेडियम में पांचवा मुकाबला है लंका प्रीमियर लीग का। शुरुआत कुछ मुकाबले जो हैं, पहला मुकाबले छोड़ के जो पिछले तीन मुकाबले हुए हैं ज़्यादा कुछ खास हुए नहीं हैं। उम्मीद कर रहे हैं उम्मीद कर रहे हैं कि आज का मुकाबला जो है वो ज़बरदस्त तरीके से, बस टॉस का इंतजार है, जैसे ही टॉस होता है तुरंत जो है बताते हैं आपको। यहाँ पर दाम्बुला भाई Dambulla Colombo star won the toss. Okay bro, आपने बता दिया कि कोलंबो स्टार जो है वो टॉस जीत चुकी है। चलिए चेक कर लेते हैं एक बार यहाँ पर टॉस के लिए। अभी टॉस के लिए अपडेट आई नहीं है, जैसी टॉस की अपडेट आ जाती है तुरंत मैं आपको बता दूंगा। एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। मैं देख रहा हूँ काफ़ी लोगों ने लाइक नहीं किया है स्ट्रीम को, एक बार स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। पांचवा मुकाबला है दाम्बुला वर्सेस कोलंबो का ये मुकाबला है। देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पर भारी पड़ती है। पहले मुकाबले में दाम्बुला कल दिन का मुकाबला खेला था जहां पर सिर्फ 119 रन बना पाई थी। अच्छी बात है कि जॉर्डन कॉक्स ने जॉर्डन कॉक्स ने वहां पर तिरतालीस रन की पारी खेली थी बाईस गेंदों के अंदर। मिड ऑर्डर जो है वो कुछ काम कर नहीं पाए यहाँ पर दाम्बुला की टीम का। और बस टॉस का इंतजार है, जैसे ही टॉस हो जाता है तुरंत आपके स्क्रीन के सामने जो है टॉस के लिए फ्लैश हो जाएगी आपकी स्क्रीन यहाँ पर। तो जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में। बस एक से दो मिनट बचे हैं टॉस होने के लिए। कौन जीतेगा सचिन भाई? देखिए उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर टॉस के बाद जो है अपनी टीम दे, और उम्मीद है कि आज हो सकता है दिन के मुकाबले में डिफेंड होता हुआ नजर आ जाए। जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी उसको पकड़ने की कोशिश रहेगी हमारी। बाकी यहाँ पर प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल हो रहा है यहाँ पर। चलिए टॉस हो चुका है, टॉस जीत लिया है कोलंबो स्टार ने, पहले बल्लेबाजी करने निर्णय लिया। तो कोलंबो स्टार यहां पर कर रही है बल्लेबाजी, तो टॉस हो चुका है इस मुकाबले में। कोलंबो स्टार है won toss, decided to bat first. तो यहां पर बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है कोलंबो स्टार ने। हो सकता है कि शायद पहले मुकाबले में जिस तरीके से यहां पर चेस करने गए थे पूरी टीम जो है वो कोलैप्स हो गई थी, तो इसीलिए आज यहाँ पर कोलंबो स्टार के कप्तान एंजेलो मैथ्यूज ने सोचा है कि भैया कि यहाँ से जो है आज कोशिश करते हैं पहले बल्लेबाजी करें और एक बड़ा स्कोर खड़ा करें। देखिए यहाँ पर 140, 145 या 150 रन का स्कोर जो है वो काफ़ी बेहतर रहेगा अगर टीमें यहाँ पर खेलेंगी तो। बाकी अब डिपेंड करता है किस तरीके से बल्लेबाजी होती है। यहाँ पर टॉस हो चुका है, टॉस जीता है कोलंबो ने, पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। लंका प्रीमियर लीग का ये पांचवा मुकाबला कौन किस पे भारी पड़ेगा तो समय बताएगा यहाँ पर कौन किस तरीके से खेलेगा। यहाँ पर मेरे हिसाब से एक ज़बरदस्त मुकाबला होने की उम्मीद है, क्योंकि दोनों टीमें अपना पहला पहला मुकाबला हारी है। निश्चित तौर पर आज जो टीम जीतेगी वो नंबर तीन के पायदान पे आ जाएगी। तो टॉस हो चुका है, जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर बस कुछ ही देर में अभी प्लेइंग इलेवन जो है वो आते हुए नजर आएगी। यहाँ पर आज दाम्बुला वन होगी भाई, देखते हैं भाई दाम्बुला वन होगी या कौन सी टीम जीतेगी। मेरी तरफ से तो भाई आ, मैं सपोर्ट करूंगा यहाँ पर आज कोलंबो को, कोलंबो को सपोर्ट करूंगा। कोलंबो के पास एक लंबी चौड़ी बैटिंग लाइनअप है, मुझे लगता है कि अच्छा खासा स्कोर खड़ा करेगी यहाँ पर। जॉर्डन कॉक्स ने कल अच्छा जरूर खेला था, मगर अब देखना होगा एंजेलो मैथ्यूज आज किस तरीके से परफॉर्मेंस करते हैं, क्योंकि ओपनिंग पे निशान डिकवेला और एंजेलो मैथ्यूज ही आते हैं। मेरे हिसाब से दोनों टीमों को ज़्यादा चेंजेस करेगी नहीं, एक दो चेंजेस हमें देखने को मिल जाएंगे। बढ़िया मजा रजा को कप बना कैप्टन बना दिया भाई, सिकंदर रजा को बोल रहे हैं भाई। देखो बना भी सकते हैं सिकंदर रजा को, मगर बैटिंग ऑर्डर देखना पड़ेगा ना किस नंबर बैटिंग करने आते हैं। छह ओवर में कितना होगा भाई?
रुबल हुसैन भाई देखिए छः ओवर में ज़्यादा रन बन नहीं रहे हैं मेरे हिसाब से, यहाँ से छत्तीस से अड़तीस रन बनने की उम्मीद रहेगी अगर विकेट नहीं गया तो। अगर विकेट गया तो फिर और कम हो जाएगा, क्योंकि जैसा हम देख रहे हैं मुकाबलों में तो ज़्यादा रन बन नहीं रहे हैं, चालीस के आसपास नीचे रहता है पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का स्कोर। तो उम्मीद करेंगे कि आज भी उतना ही स्कोर यहाँ पर रहे भाई। आ, आज जैकपॉट होगा भाई कि नहीं भाई? उम्मीद तो यही है नैना भाई कि उम्मीद तो यही है कि आज जैकपॉट हो जाए। मैं खुद उम्मीद करके बैठा हूँ कि आज जैकपॉट मुकाबला हो जाए, एक ज़बरदस्त खेल देखने को मिल जाए, क्योंकि लगातार यार चार मुकाबले हो गए, चार में से सिर्फ एक ही मैच, शुरुआत का पहला मुकाबला जो है वो काफ़ी बढ़िया रहा था, उसके बाद ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस हुई नहीं थी और उम्मीद करते हैं कि आज अच्छा खेल हो जाए। बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार है, जैसे ही प्लेइंग इलेवन आपकी स्क्रीन के सामने आती है तो करते हैं यहाँ पर। चलिए यहाँ पर बता दिया है we have back our self will bowl first. तो चलिए यहाँ पर ये कुछ कंफ्यूजन है यार। चलिए यहाँ पर दाम्बुला है, हाँ जी हाँ, will bat first wicket हम ठीक है। यहाँ पर बोल दिया है कि एंजेलो मैथ्यूज ने कि भाई फ्रेश विकेट है, तो उम्मीद करेंगे कि यहाँ पर जो है पहले बल्लेबाजी करके एक बड़ा स्कोर खड़ा करें। बाकी यहाँ पर धनुष धनुष शनाका ने बोला था कि हम भी हम चेस करना चाहते थे और हमें चेजिंग के लिए मिल गया है यहाँ पर। Mendis miss out as well. अच्छा चलिए यहाँ पर Tom Abell comes in for Paul van Meekeren. तो मैकरेन आज नहीं खेल रहे हैं, टॉम एबल को मौका मिला है। मेंडिस मिस आउट हो चुके हैं, बैटर निया टू प्ले, निया to play more responsibility. चलिए देखते हैं क्या होता है आज मुकाबले में। बाकी चेंजेस पता लग गए हैं धनुष शनाका की टीम के, दाम्बुला की टीम का, दाम्बुला जायंट्स की टीम का। तो देखिए यहाँ पर एक चेंज किया है आज, टॉम एबल नहीं खेल रहे हैं, उनकी टॉम एबल आज खेलेंगे। Comes in for Paul van Meekeren. Paul van Meekeren जो है वो नहीं खेलेंगे आज। We just have to bounce back. चलिए यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज कह रहे हैं कि बाउंस बैक करना चाहते हैं। अरे बाउंस बैक होगा कैसे? यहाँ पर आपको डेढ़ सौ रन बनाने पड़ेंगे तभी आप बाउंस बैक कर सकते हैं, उसके अलावा कुछ हो नहीं पाएगा भाई। आ, भाई पिच बैटिंग पिच की बॉलिंग पिच है भाई कैसी रहेगी? आ, भाई देखिए यहाँ पर अखलक भाई पिच वही है दाम्बुला की पिच में ज़्यादा चेंजेस आपको मिलेंगे नहीं। बाउंसी विकेट है और स्पिन स्पिन हल्का फुल्का हो जाएगा दिन के मुकाबले में। और यहाँ पर बल्लेबाजी करना थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा अगर आज जहाँ पर एंड्रू फ्लेचर जैसे बल्लेबाजी कर दी जाए दोनों टीमों से तो एक अच्छा खासा फाइटिंग देखने को मिलेगा। मगर डेढ़ सौ रन मुझे लगता है कि एक एवरेज स्कोर रहेगा डिफेंड करने के लिए। बाकी अब डिपेंड करते हैं किस तरीके से खेलते हैं। बस कुछ ही देर में यहाँ पर प्लेइंग इलेवन जो है वो आने वाली है, तुरंत आप सबको प्लेइंग इलेवन जो है दिखाएंगे यहाँ पर। तो जुड़ जाइए हमारे साथ इस मुकाबले में, मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को। आज दिन में सिर्फ एक मुकाबला है, दिन में सिर्फ एक मुकाबला है, आज तीन बजे खेला जाएगा, शाम को कोई मुकाबला नहीं है। तो उम्मीद यही है कि ज़बरदस्त खेल जो है वो देखने को मिल जाए यहाँ पर। We have got a few changes. चलिए यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर बोल दिया जुले मैथ्यूज ने भी कुछ, उन्होंने भी चेंजेस करे हैं टीम के अंदर, तो क्या चेंजेस रहेंगे वो देखने वाली बात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। बस यहाँ पर आप प्लेइंग इलेवन का इंतजार कर रहे हैं, इंतजार है बस प्लेइंग इलेवन का। जैसे ही हमारे स्क्रीन के सामने प्लेइंग इलेवन आती है तो तुरंत आपको जो है प्लेइंग इलेवन दिखा देंगे भाई क्या कौन कौन से खिलाड़ी जो है वो आज खेलते हुए नजर आएंगे इस टीम के अंदर।
बाकी दोनों टीमों के कप्तान ने बोल दिया है कि कुछ चेंजेस हमने टीम के अंदर करे हैं। दोनों कप्तान ने कह दिया है कि भाई अपने टीम के अंदर चेंजेस कर दिया, मगर यहाँ पर दसुन शनाका ने बता दिया है कि पॉल वैन मैकरेन नहीं खेल रहे हैं, टॉम एबल टॉम एबल जो है वो टीम के अंदर आ जाएंगे, तो मैकरेन की जगह टॉम एबल। सच्ची सही सोच है यार, टॉम एबल शायद हो सकता है यहाँ पर आप सपोर्ट करें यहाँ पर अपनी टीम को। बाकी अब डिपेंड करता है किस तरीके से खेला होवे, खेला होगे कि या पेला होवे, अब देखना होगा। यहाँ पर लाइक कर दीजिए। टॉस कौन जीता है भाई? टॉस जीता है यहाँ पर Colombo Stars ने। Colombo स्टार है won the toss, decided to bat first, तो पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है Colombo Stars ने। और यहाँ पर जो है few we have got a few, देखिए यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज ने भी अपनी टीम के अंदर कुछ चेंजेस करे हैं। बस थोड़ी देर में यहाँ पर प्लेइंग इलेवन आ जाएगी। जैसे ही प्लेइंग इलेवन आती है तो तुरंत मैं आपको आपकी स्क्रीन के सामने जो है प्लेइंग इलेवन दिखा सकूंगा कि कौन कौन से खिलाड़ी आज खेल रहे हैं, कौन कौन से खिलाड़ी आज नहीं खेल रहे हैं। मगर यहाँ पर दसुन शनाका ने टॉम एबल को मौका दिया है टीम के अंदर और मैकरेन नहीं खेल रहे हैं। तो देखिए अच्छी सोच है, एक चेंजेस तो कर दिया है दसुन शनाका ने। दसुन शनाका की बल्लेबाजी बहुत अच्छी है, मगर वो उस तरीके से बल्लेबाजी कर नहीं रहे। काफ़ी हद तक वर्ल्ड कप से ही फॉर्म उनका गायब है और आज उम्मीदें यही है कि ज़बरदस्त खेल हो जाए। अब यहाँ पर देखना होगा क्योंकि यार लगातार डेली हम स्ट्रीम कर रहे हैं, हमें उतना मज़ा नहीं आ रहा। एक्चुअली मैं कहता हूँ पहला मुकाबला काफ़ी अच्छा था, दूसरे मुकाबले से इतना मज़ा नहीं आया। थोड़ा सा उम्मीदें यही है कि आज के इस मुकाबले में थोड़ा बहुत जो है अगर कुछ भी अगर एक मौका मिलता है तो सही रहेगा। यहाँ पर रवि बपारा, या वी आर वेरी कॉन्फिडेंट. चलिए रवि बपारा जी कह रहे हैं कि हम कॉन्फिडेंट है। भाई कॉन्फिडेंट तो बल्लेबाजी आज ढंग से कर दीजिएगा, इनकी टीम के वारे नारे हो जाएंगे। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ लेते हैं थोड़ा बहुत मैसेजेस। टॉस जीत लिया है यहाँ पर Colombo Stars ने, पहले पहले जो है वो बल्लेबाजी करने निर्णय लिया है। ग्यारह टीम में कौन कौन है भाई? भाई देखिए दसुन शनाका की टीम में सिर्फ एक ही चेंज मुझे लग रहा है, एक ही चेंज उन्होंने बताया है कि यहाँ पर कि एक ही चेंज है, नहीं इन्होंने दो चेंज करे है, मेंडिस मिस आउट कर दिया है, batter need to play, need to play भाई। चलिए देखिए यहाँ पर Tom Abell comes in for Paul Mackerel, तो पॉल मैकरेन तो नहीं खेल रहे हैं, उनकी जगह टॉम एबल आ चुके हैं। मेंडिस को भी आउट करा है, तो देखते हैं अब किसको खिलाया गया है टीम के अंदर। बस कुछ ही मिनट्स के अंदर आपके स्क्रीन के सामने जो है प्लेइंग इलेवन आती हुई नजर आ जाएगी आपको कि कौन कौन से खिलाड़ी खेल रहे हैं। बस कुछ ही सेकंड्स में, मतलब कुछ ही मिनट्स के अंदर आपके स्क्रीन के हो, सामने होगी प्लेइंग इलेवन। तो जुड़ जाइए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा और जुड़ जाइएगा हमारे साथ इस मुकाबले में। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने की उम्मीद है, चाहेंगे कि एक बेहतरीन मुकाबला जो है वो खेला जाए, बेहतरीन मुकाबला जो है वो देखने को मिल जाए यहाँ पर। तो देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। कल वुमेन का मैच है भाई, बिल्कुल सही बात करें कमलेंद्र कुमार भाई, इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स का पांच टी ट्वेंटी मुकाबले की सीरीज जो है वो कल से शुरू हो जाएगी। कल शाम को मुकाबले हैं, उसमें भी आप सबके साथ जुड़ेंगे, तो इसलिए कह रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कल मजा आएगा, कल मजा आएगा क्योंकि वुमेन मैच में हमेशा अनप्रिडिक्टेबल गेम होते हैं और एक ज़बरदस्त खेल जो है वो देखने को मिल जाता है। यहाँ पर थोड़ी देर में बस प्लेइंग इलेवन आने वाली है, बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार है, जैसे ही प्लेइंग इलेवन स्क्रीन के सामने आएगी यहाँ पर काम हो जाएगा। अंसार अहमद भाई कहने सर मैं अपना आपका नाम क्या है? सर मेरा नाम दिवाकर मिश्रा है, मैं दिल्ली से आपके लिए कमेंट्री लेके आया हूँ इस मुकाबले के। भाई जीएल में किसको कैप्टन बनाए भाई? देखिए कैप्टन बनाने के लिए पहले कैप्टन की टीम देखने देखना पड़ेगा। गेंदबाज को बना लीजिए, बेटर है क्योंकि गेंदबाज ही परफॉर्म कर रहे हैं यार, गेंदबाजों का ही बोलबाला लग रहा है इस टूर्नामेंट के अंदर अभी तक तो।
आ, पिछले सीजन में तो यार बल्लेबाजी के लिए काफ़ी अच्छा सरफेस था, यहाँ पर अच्छे खासे रन बनते थे। इस बार पिच को पता नहीं क्या कर दिया गया है, टफ पिच, बिल्कुल टफ पिच बना दी गई है। बल्लेबाज आसानी से यहाँ पर रन बनाना जो है मुश्किल हो रहा है बल्लेबाजों के लिए। सर कौन जीतेगा आज? कोलंबो स्टार को सपोर्ट कर रहे हैं भाई, कोलंबो स्टार को सपोर्ट कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं कोलंबो स्टार जो है इस मुकाबले को जीते, मगर दसुन शनाका की टीम भी काफ़ी अच्छी है। बाकी अब डिपेंड करता है प्लेइंग इलेवन में क्या चेंजेस हैं। और यहाँ पर लाइनअप को कब आएगा भाई? लाइनअप से दो तीन मिनट के अंदर लाइनअप मिल जाएगी आपको, दो से तीन मिनट के अंदर लाइनअप मिल जाएगी। दो बज के चालीस मिनट हो रहे हैं मेरे हिसाब से, शायद दो बज के तिरतालीस से चौवालीस मिनट तक लाइनअप आ जाएगी। उसके बाद पंद्रह मिनट के अंदर पूरी आप विश्लेषण कर देंगे। हाय बोल दो सर जी, बाबू खान, बाबू खान जी हाय भाई, कैसे हैं आप? जुड़े हैं हमारे साथ और काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छी बात है आप जुड़ चुके हैं हमारे साथ इस मुकाबले में। भैया किसको सपोर्ट करेंगे भाई? Colombo Stars को, Colombo Stars को सपोर्ट करेंगे। उम्मीद करेंगे Colombo Stars जो है इस मुकाबले को जीते तो हमारी टीम होगी कोलंबो स्टार। उम्मीदें यही है कि ज़बरदस्त यहाँ पर खेल जो है वो देखने को मिल जाए। और वैसे तो हम टीमों से ज़्यादा ऑड्स पर डिपेंड करते हैं कि भाई किस तरीके से खेला हो बे। मैं किसको सपोर्ट कैसे दोनों कैप्टन किसे बनाएंगे आप भाई? कैप्टन आप किसको बना सकते हैं? आप आप खुद सोचिए, यहाँ पर गेंदबाज को बनाइएगा, लखमन को बना सकते हैं कैप्टन आप। लखमन अच्छी गेंदबाजी का, नवीन उल हक अच्छे फॉर्म में है, नवीन उल हक को बना सकते हैं आप। बाकी आप जॉर्डन कॉक्स को, जॉर्डन कॉक्स ने कल अच्छी बल्लेबाजी की थी, उनको आप कैप्टन रख सकते हैं। उन्होंने कल इस पिच के ऊपर तिरतालीस रन बनाए थे बाईस गेंदों के अंदर। मुझे लगता है कि आज भी एक बेहतरीन बल्लेबाजी जो है वो करते नजर आएंगे। अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। बस कुछ ही देर में, कुछ ही सेकंड्स में आपके स्क्रीन के सामने जो है प्लेइंग इलेवन आ गई। बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार है। जैसे ही आप प्लेइंग इलेवन आएगी तो उसका उस हिसाब से हम फैंटेसी टीमें जो है देख सकते हैं। ब्लॉग विकास भाई जुड़ गया हमारे साथ, करें हेलो भाई, हेलो भाई कैसे हैं आप? If put score 160 is a good winning score भाई, बिल्कुल 150 160 रन एक विनिंग स्कोर हो सकता है इस पिच के ऊपर भाई। क्लाउडी वेदर है, विंडी डे है भाई, बिल्कुल हवा चल रही है। उम्मीदें यही है कि ज़बरदस्त खेल हो, खेला हो भाई। मुझे लगता है कि आज के मुकाबले में कुछ एक बेहतर मुकाबला हो सकता है, क्योंकि लगातार दो तीन दिन से जो है इस इस लीग के अंदर कुछ खास मुकाबले हुए नहीं हैं, तो मुझे लगता है कि आज का मैच जो है वो अच्छा हो सकता है। बाबूलाल मीना भाई जुड़ चुके हैं हमारे साथ, कह रहे हैं राम राम सचिव, राम राम भाई कैसे हैं? सैयद अमजीद भाई कह रहे हैं love you bro, love you bro, love you, कैसे हैं आप? एक बार स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होगा, बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार है। जैसे ही प्लेइंग इलेवन स्क्रीन के सामने आती है तुरंत आपको प्लेइंग इलेवन जो है वो दिखा देंगे। टॉस हो चुका है, टॉस जीता है Colombo Stars ने, पहले बल्लेबाजी एंजेलो मैथ्यूज की टीम पहले बल्लेबाजी करेंगी यहाँ पर। अच्छी कमेंट्री करेंगे सर जी, बिल्कुल सर, thank you Kamran भाई। कोशिश तो यही है कि कमेंट्री बेहतर हो, मगर मुकाबला भी तो अच्छा होना चाहिए। एक तरफा मुकाबला होता तो अंदर से वो फीलिंग जो है वो खत्म होता। सिकंदर रजा को कैप्टन बनाओ भाई, सिकंदर रजा भी ठीक रह सकते हैं भाई। देखिए उनकी गेंदबाजी पर डिपेंड मत रहिए, क्योंकि बल्लेबाजी अगर आ गई तो कहीं ना कहीं हो सकता है वो आपके लिए रन बना के रन बनाते नजर आए। और फॉर्म में भी है सिकंदर रजा, ऐसा नहीं है फॉर्म नहीं है उनके पास।
करीम जन्नत अगर खेले तो करीम जन्नत बना सकते हैं, करीम जन्नत के लिए पिच अच्छी है। करीम जन्नत ने अबू धाबी लीग के अंदर भी विकेट चटकाई थी। नवीन उल हक को वाइस कैप्टन बना सकते हैं, नवीन नवीन उल हक भी अच्छी खासी विकेट ले सकते हैं आज। Hi bro, love you S M G भाई, लव यू भाई, लव यू. कैसे हैं आप? बस यहाँ पर प्लेइंग इलेवन का इंतजार है यार। प्लेइंग इलेवन पता नहीं आज इतनी लेट क्यों कर दी प्लेइंग इलेवन मेहरबा भेजते भेजते। दाम्बुला वर्सेस कोलंबो का मुकाबला, एक तरफ होंगे एंजेलो मैथ्यूज, एक तरफ होंगे दसुन शनाका, तो कौन किस पे भारी रहेगा यहाँ पर? देखिए जो फॉरेन खिलाड़ी है ना वो भी इसलिए फंस रहे हैं क्योंकि लोकल खिलाड़ी भी इस पिच के ऊपर खेलने में असमर्थ रह रहे हैं। अगर वो अच्छा खेलेंगे, लोकल प्लेयर अच्छा खेलेंगे, तो फॉरेन प्लेयर ऑटोमेटिकली जो ओवरसीज प्लेयर है वो परफॉर्म करना शुरू कर देंगे इस टूर्नामेंट के अंदर। तो बाकी डिपेंड करता है किस तरीके से खेल चलता है। बस प्लेइंग इलेवन का इंतजार है, प्लेइंग इलेवन अभी तक आई नहीं है। क्या जॉर्डन कॉक्स को वाइस कैप्टन बना सकते हैं? जॉर्डन कॉक्स को जॉर्डन कॉक्स को बना सकते हैं आप यार। जॉर्डन कॉक्स अच्छे फॉर्म में है, कल रन भी बनाए जॉर्डन कॉक्स ने यहाँ पर। लेते थोड़े बहुत मैसेजेस। अरब सिटी बताओ यार, गेहूं का खिलाऊंगा मैसेज पहले भाई, पता नहीं भाई क्या करें। विकास सोन भाई अपनी अलग ही फॉर्म में है, वो अलग ही खेल चल रहा है यहाँ पर और अलग खेल में ही इंजॉय कर रहे हैं यहाँ पर। देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। फैंटेसी कैप्टन लाइका कौन खिलाड़ी है ब्रो? दिवाकर भाई, भाई बहुत दिन बाद आपके साथ, थैंक यू भाई। कुंदन राय भाई, देखिए फैंटेसी के लिए भाई, देखिए फैंटेसी प्रिडिक्ट करना आसान नहीं हो रहा है। यहाँ पर अगर गेंदबाज बना लेंगे वो बेहतर बेहतर रहेगा यार। तेज़ गेंदबाज बना लीजिए क्योंकि तेज़ गेंदबाजों को ये पिच मदद कर रही है। दिन का मुकाबला है, थोड़ा बहुत स्पिन भी कर सकता है, तो देखिए कोशिश करिए दो स्पिनर गेंदबाज और तीन तेज़ गेंदबाज टीम के अंदर रख लीजिएगा। और बल्लेबाजी के लिए देखिए ऑलराउंडर बहुत सारे हैं, बेनी होवल हैं आपके लिए, बेनी होवल भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं। मगर यहाँ पर जो कल देखिए कार्लोस ब्रैथवेट को भी काफ़ी हद तक विकेट मिली है यहाँ पर। झारखंड से अजय अजय पिच पिच कैसी है अजय भाई? अगर आप टूर्नामेंट को फॉलो करते हैं तो आप खुद समझ जाएंगे पिच कैसे चल रही है। टूर्नामेंट को अगर फॉलो कर रहे हैं तो आप खुद देख सकते हैं ये पिच जो है वो काफ़ी हद तक तेज़ गेंदबाजों को मदद कर रही है। आसान नहीं हो रहा है बल्लेबाजी करने का करने के लिए। अब देखना होगा आज किस तरीके से खेला जाएगा। सुरेश रैना खेलेगा क्या आ, इस cricket लीग में? भाई सुरेश रैना नहीं खेल रहे हैं भाई, सुरेश रैना का बजट नहीं है श्रीलंका के पास बजट कम है, इसलिए सुरेश रैना को नहीं नहीं लिया है इस टूर्नामेंट के अंदर। नरेंद्र भाई कह रहे हैं क्योंकि एक भाई एक है पाकिस्तान से, वाह भाई। चलिए चलते हैं मुकाबले की तरफ, देखते हैं अभी क्या होता है यार। प्लेइंग इलेवन नहीं आई है, बिल्कुल आज थोड़ा सा डिले कर दिया है। आज लंका प्रीमियर लीग में प्लेइंग इलेवन का डिले हो चुका है, इसलिए अभी तक प्लेइंग इलेवन नहीं आई है। जैसे ही प्लेइंग इलेवन आती है तुरंत मैं आपको यहाँ पर गाइड कर दूंगा कि कौन कौन से खिलाड़ी जो है वो खेल रहे हैं, क्योंकि अभी तक हर जगह मैं चेक कर रहा हूँ प्लेइंग इलेवन डिस्क्लोज नहीं की गई है। तो यहाँ पर बाकी देखते हैं आज क्या होता है। और अगर बात करें यहाँ पर जो है काफ़ी बढ़िया रहेगा। अब आगे उम्मीद यही है कि एक ज़बरदस्त खेल देखा जाएगा और उम्मीद यही है कि थोड़ा सा खेल अच्छा हो, क्योंकि हर बार यार मुकाबले में जिस तरीके से खेल हो रहा है मज़ा नहीं आ रहा है। लंका प्रीमियर लीग एक्चुअली मज़ा नहीं आ रहा क्योंकि यार वो उस तरीके से खेल वो हो नहीं रहा है यहाँ पर। चलिए चलते हैं ज़रा प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं, क्या प्लेइंग इलेवन आ चुकी है देख लें थोड़ा सा यार यहाँ पर स्क्रीन के सामने। कोलंबो स्टार वर्सेस जो है Colombo star versus जो है अब यहाँ पर दाम्बुला का मुकाबला है। प्लेइंग इलेवन नहीं आई भाई, एक्चुअली में प्लेइंग इलेवन नहीं आई है, इसीलिए मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ। जैसी प्लेइंग इलेवन आएगी तुरंत बता दूंगा। भाई अब बताओ आप कहाँ से हो यार? इंडिया पाकिस्तान। नरेंद्र राजपूत जी इंडिया से हैं, दिल्ली से हैं भाई, दिल्ली से हैं हम। चलिए प्लेइंग इलेवन आ चुकी है। चलिए यहाँ पर प्लेइंग इलेवन आ चुकी है। और सबसे पहले प्लेइंग इलेवन पर नजर डाल लेते हैं। आपके स्क्रीन के सामने जो है वो प्लेइंग इलेवन का इंतजार था और प्लेइंग इलेवन जो है वो आ चुकी है। तो तुरंत आपको यहाँ पर प्लेइंग इलेवन जो है वो दिखा देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। चलिए यहाँ पर आपके स्क्रीन के सामने बाईं तरफ दाम्बुला जायंट्स की टीम है और दाईं तरफ आपके जो है वो होगी यहाँ पर Colombo Stars की टीम। तो देखिए आपके स्क्रीन के सामने आप अब प्लेइंग इलेवन जो है वो लगाना शुरू करेंगे। और यहाँ पर तो दोनों टीमें आपके स्क्रीन के सामने है, देख लीजिए। उसके बाद तुरंत मैं आपको बताता रहूँगा टीमें भी यहाँ पर। दाम्बुला जायंट्स में आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जॉर्डन कॉक्स मिलेंगे, भानुका राजपक्षा, शेवन डैनियल, सिकंदर रजा, दसुन शनाका, लहरुआ लहरुआ भैया भी आ चुके हैं। चलिए यहाँ पर प्लेइंग इलेवन जो है एक बार दिखा रहे हैं आपको। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, आपकी स्क्रीन के सामने होगी प्लेइंग इलेवन। तो प्लेइंग इलेवन बिल्कुल दिखाएंगे आपको स्क्रीन के सामने, तो जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। आपकी स्क्रीन के बिल्कुल दाईं और बाईं तरफ जो है प्लेइंग इलेवन लगा दी है मैंने। एक तरफ है दाम्बुला जायंट्स की टीम, एक तरफ है Colombo Stars की टीम। तो स्क्रीन के सामने बिल्कुल तैयारी कर लीजिएगा। स्क्रीन के सामने हमने जो है वो बिल्कुल प्लेइंग इलेवन रख दी है दोनों टीमों की, जिससे आपको कोई दिक्कत की बात ना हो। यहाँ पर एक तरफ Colombo Stars की टीम है और एक तरफ दाम्बुला जायंट्स की टीम है। जहां पर मैं आपको क्लियरली बता पाऊंगा कि भाई कौन कौन से खिलाड़ी खेल रहे हैं। अब चलते हैं जरा प्लेइंग इलेवन की तरफ। सबसे पहले हम बात करते हैं दाईं तरफ की, बाईं तरफ की टीम की, जहां पर आपको दाम्बुला जायंट्स की टीम दिखेगी। दाम्बुला जायंट्स की टीम में आज जो है वो खेल रहे हैं Jordan Cox, Bhanuka Rajapaksa, Shevon Daniel इस टीम के अंदर हैं, सिकंदर रजा इस टीम के अंदर हैं, दसुन शनाका इस टीम के अंदर हैं, लहरुआ लहरुआ मधुशंका इस टीम के अंदर हैं, चतुरंगा डिसिल्वा हैं, टॉम एबल इस टीम के अंदर हैं, त्रिनेंदु रत्नई के इस टीम के अंदर हैं, लहरुआ कुमारा है और नूर अहमद इस टीम के अंदर हैं। ये टीम है आपकी तरफ दाईं तरफ की टीम है। और बाईं तरफ की टीम की अगर बात करें तो निशान डिक्वेला, Colombo Stars की निशान डिक्वेला इस टीम के अंदर है, रवि बोपारा है, दिनेश चंडीमल है, नवोद प्रणविथा विथाना इस टीम के अंदर है, चरिता असलंका है, एंजेलो मैथ्यूज हैं, करीम जन्नत हैं, डोमिनिक डार्कस हैं और सुरंगा लकमल इस टीम के अंदर है। तो यह पूरी प्लेइंग इलेवन यहाँ पर दोनों टीमों की आपके स्क्रीन के बिल्कुल जस्ट सामने यहाँ पर आपको प्लेइंग इलेवन जो है वो देखने को मिल रही है। तो लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट आपके सामने है प्लेइंग इलेवन। तो यहाँ पर देखना होगा किस तरीके से खेल चलता है। दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन आ चुकी है। बस अब से 11 मिनट के बाद यह मुकाबला शुरू होगा और प्लेइंग इलेवन थोड़ी डिले आई है, इसमें से बताने में थोड़ा टाइम लग गया। अगर बात करें यहाँ पर टीमों की तो दाम्बुला जायंट्स की टीम में आपको जॉर्डन कॉक्स देखने को मिल जाएंगे, भानुका राजपक्षा, शेवन डैनियल्स टीम के अंदर है, सिकंदर रजा इस टीम के अंदर है, दसुन शनाका है, लहरुआ मधुशंका इस टीम के अंदर है, चतुरंगा डिसिल्वा है, टॉम एबल है, त्रिनेंदु रत्नाइके इस टीम के अंदर है, लहरुआ कुमारा है और नूर अहमद है। ये आपकी दाम्बुला जायंट्स की टीम है। और अगर बात करें यहाँ पर Colombo Stars की तो निशान निशान डिकवेला इस टीम के अंदर विकेट कीपिंग करेंगे, रवि भोपारा है, दिनेश चंडीमल है इस टीम के अंदर, नवोद परनविथाना इस टीम के अंदर है, चरिता असलंका है, एंजेलो मैथ्यूज है, करीम जन्नत है, डोमिनिक डार्कस है, सुरंगा लकमल है, जेफरी वंडरसे भी इस टीम के अंदर है और नवीन उल हक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है क्योंकि यहाँ पर जेफरी वंडरसे टीम में अब देखना होगा जेफरी वंडरसे थे कि नहीं। जी हाँ, जेफरी वंडरसे भी हैं, सुरंगा लकमल के साथ जेफरी वंडरसे भी टीम में हैं, इनको भी टीम में रख लीजिएगा, बढ़िया गेंदबाजी करते हैं सुरंगा लकमल, जेफरी वंडरसे और नवीन उल हक। साथ में डोमिनिक डार्कस भी है, करीम जन्नत भी है। तो ऑलराउंडर की भूमिका है आज। कीमो पॉल को मौका नहीं मिला भाई, कीमो पॉल को मौका नहीं मिला है। पिछले मैच में अच्छी बल्लेबाजी की थी मगर आज उनको मौका नहीं दिया गया है। बल्लेबाजी अच्छी है हमारी टीम, हमारी टीम यहां से होगी Colombo Stars. नमस्कार दिवाकर भाई, नमस्कार पंकज तोमर भाई, कैसे हैं आप? हमारी टीम यहाँ पर कोलंबो स्टार होगी, उम्मीद करेंगे कोलंबो स्टार जो है इस मुकाबले को जीते। आपके स्क्रीन के सामने है प्लेइंग इलेवन, संग चले भाई, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर बात करें यहाँ पर फैंटेसी टीम की, भाई फैंटेसी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन की, भाई यहाँ से अगर फैंटेसी टीम की अगर देखा जाए तो आप निशान डिकवेला, बल्लेबाज को तो मुश्किल ही बनाना मुश्किल रहता है यार, थोड़ा सा अगर गेंदबाज को बनाएं तो शायद बेटर है, क्योंकि गेंदबाज यहाँ पर विकेट चटका भी रहे हैं, गेंदबाज विकेट चटका भी रहे हैं। अगर बात करें नवीन उल हक की, जेफरी वंडरसे भी हैं, सुरंगा लकमल भी हैं और करीम जन्नत। करीम जन्नत ऐसे बल्लेबाज बहुत नीचे बल्लेबाजी करना है, इनको थोड़ा सा ऊपर रखें तो बेटर रहेगा कोलंबो स्टार के लिए, मगर शुरुआत अच्छी करनी होगी आज, शुरुआत अच्छी करनी होगी। निशान डिकवेला और एंजेलो मैथ्यूज पिछले मैच में ओपन करने आए थे, क्या आज भी करेंगे देखना होगा यहाँ पर। आ, यहाँ पर चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ। मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होने वाला है। आपके स्क्रीन के सामने है यहाँ पर प्लेइंग इलेवन, और प्लेइंग इलेवन बिल्कुल दिख रही है आपको यहाँ पर। और बात करें अगर बल्लेबाजों की तो एंजेलो मैथ्यूज और दसुन शनाका को टीम में रखेंगे, साथ में शेवन डैनियल ऑलराउंडर की भूमिका में करीम जन्नत और सिकंदर आपकी फैंटेसी टीम में बेटर रहेंगे, साथ में लहरुआ कुमारा, नूर अहमद, डोमिनिक डार्कस और सुरंगा लकमल एज अ गेंदबाज आप रखिएगा। कैप्टन बनाइएगा एंजेलो मैथ्यूज को और vice captain Jordan Jordan Cox को। एंजेलो मैथ्यूज वाइस के कैप्टन, देखिए एंजेलो मैथ्यूज एक छोर से टिक के खेलते हैं, ये कि आपके लिए रन बना देंगे। जॉर्डन कॉक्स अच्छे फॉर्म में है, पिछले मैच में रन जरूर बनाया एज अ बैट्समैन आप टीम में रख सकते हैं, मगर एक वाइस कैप्टन आप गेंदबाज को नहीं, क्योंकि गेंदबाजों को विकेट मिलती है। आज देखना होगा कि घास काटी गई नहीं कि नहीं, अगर पिच पे घास नहीं काटी गई तो थोड़ा थोड़ा सा मुश्किलें हो जाएंगी यहाँ पर, क्योंकि बल्लेबाजी करना बिल्कुल भी मैं ना, बल्लेबाजी करना कुछ खास हो नहीं रहा इस पिच के ऊपर जिस तरीके से खेला होबे हो रहा है, खेला होबे कि रन लगे होंगे, रन तो लग ही रहे हैं भाई। चलिए यहाँ पर आपके स्क्रीन के सामने प्लेइंग इलेवन है, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो, इसलिए दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन डाल दी है। DG Dambulla Giants CS Colombo Stars, दोनों की टीम की जर्सी एक कलर सेम लग रही होगा आपका, मगर अलग अलग टीमें हैं। तो यहाँ पर जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में। cricket live हिंदी के साथ मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होगा। मुकाबला कुछ कुछ ही देर में शुरू होगा। दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन बता दी है। कोलंबो स्टार ने टॉस जीता है, पहले बल्लेबाजी करने निर्णय लिया। एक बार फिर से आपको टीमें बता देते हैं। यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स में जॉर्डन कॉक्स इस टीम के अंदर है, भानुका राजपक्षा है, शेवन डैनियल है, सिकंदर रजा हैं, दसुन शनाका हैं, लहरुआ मधुशंका इस टीम के अंदर, चतुरंगा डिसिल्वा हैं, टॉम एबल है, त्रिनेंदु रत्नई के इस टीम के अंदर है, लहरुआ कुमारा है, नूर अहमद है। यह है दाम्बुला जायंट्स की प्लेइंग इलेवन। कोलंबो स्टार की प्लेइंग इलेवन में निशान डिकवेला, रवि भोपारा, दिनेश चंडीमल, नवोद नवोद प्रणा विथाना इस टीम के अंदर है, चरिता असलंका है, एंजेलो मैथ्यूज हैं, करीम जन्नत हैं, डोमिनिक डार्कस हैं, सुरंगा लखमल है, जेफरी वंडरसे हैं और नवीन उलक है। तो आज कीमो पॉल को नहीं खिलाया यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज ने, क्या सोच के नहीं खिलाई खिलाया है वो देखने वाली बात होगी। यहाँ पर जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में, cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होने वाला है। यहाँ से मुकाबला जो है वो कुछ ही देर में शुरू होने वाला है, तो जुड़ जाइए और लाइक कर दीजिएगा, आप सब लोग सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को यहाँ पर, और मुकाबले को बिल्कुल पूरी तरीके से एंजॉय करिएगा। आप देखना होगा यहाँ से किस तरीके से खेला होबे, खेला होबे कि यहाँ से दाम्बुला जो है वो जीता होबे, अब वो देखना होगा। हमारी टीम कोलंबो स्टार्स की टीम रहेगी, उम्मीद करेंगे कि कोलंबो स्टार्स की टीम इस मुकाबले को जीते। देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। बस कुछ ही देर में, बस कुछ ही देर में यहाँ से मुकाबला शुरू हो रहा है, तैयारी कर लीजिएगा। lanka premier league का ये पांचवा ये मुकाबला है। इस पांचवें इस मुकाबले में पांचवें इस मुकाबले में क्या अच्छा खासा खेल हमें देखने को मिल जाएगा या फिर फिर से हमें एक तरफा गेम देखने को मिलेगा। मुझे लगता है कि आज एक अच्छा मुकाबला होगा। थोड़ी देर में बस यहाँ पर प्लेयर ग्राउंड के अंदर आएंगे। चार मिनट बचे हैं आपके स्क्रीन सामने, इसीलिए प्लेइंग इलेवन रखा हुआ है कि जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पर टॉम को बैटिंग ऑप्शन में दिखा है फैंटेसी ऐप में भाई टॉम एबल, तो टॉम एबल भाई ऑलराउंडर की भूमिका भी निभा सकते हैं भाई आपके लिए। टॉम एबल जो है यहाँ पर बैटिंग बैटिंग ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हैं। वैसे ज़्यादातर की बल्लेबाजी मुझे पसंद है टॉम एबल की। कल जो है जॉर्डन कॉक्स ने अच्छे रन बनाए थे, आज टॉम एबल को लिया जरूर गया है, मगर एक्चुअली देखा जाए तो ऑलराउंडर की भूमिका में रहते हैं। राइट आर्म मीडियम पेस गेंदबाजी करते हैं, राइट हैंड बैट्समैन है ये। बल्लेबाजी ठीक ठाक रहती है, अब गेंदबाजी के देखना होगा गेंदबाजी में किस तरीके से खेला होवे, क्या यहाँ से अच्छा खेल दिखा पाएंगे देखना होगा। चैनल को करिए सब्सक्राइब, स्ट्रीम कर दीजिए लाइक। मुकाबला बस थोड़ी देर में शुरू होने वाला है। लगा दो विन सी एस पे भाई। चलो भाई आप लगा रहे हैं, लगा दीजिए भाई भाई को, हम जरा वेट करेंगे, देखेंगे भाई हो क्या रहा है इस मुकाबले में। ओपनिंग प्लेयर भाई, ओपनिंग प्लेयर भाई देखिए पवन भाई, पवन बेसिस भाई ओपनिंग प्लेयर होंगे यहाँ पर आपके जो है एंजेलो मैथ्यूज, पिछले बात एंजेलो मैथ्यूज और निशान डिकवेला ने ओपनिंग की थी। आज मुझे लगता है शायद हो सकता है वो भी करें। बोपारा को ओपनिंग पे मेंशन किया भाई। स्वप्निल भाई आचार्य भाई ओपनिंग भेज दें तो बढ़िया है। बोपारा को एक छोर से देखिए, बोपारा जाए मैथ्यूज आए, दोनों का खेलने कंडीशन जो है वो सेम ही है। यहाँ पर दोनों जो है वो टुक टिक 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 के खेलते हैं, लंबी पारी खेलने की कोशिश करते हैं। दोनों का खेलने का अंदाज सेम है, तो जो भी आएगा बढ़िया है। मगर मेरे हिसाब से एंजेलो मैथ्यूज आए, क्योंकि एंजेलो मैथ्यूज इस ग्राउंड के अंदर काफ़ी cricket खेले हुए हैं, जानते हैं इस पिच के, और पिछले मुकाबले में भी एक छोर से टिके हुए थे। और यहाँ पर ऐसा बल्लेबाज चाहिए जो जो लोकल प्लेयर हो, जो इस पिच को जानता हो, एक छोर से टिक जाए तो दूसरे बल्लेबाज आके रन बना सकते हैं। यहाँ पर अगर एक छोर से टिक कर रने बॉल में करूँ कि दस गेंदों में अगर दस गेंदों में पंद्रह सोलह रन भी बनाकर खेल रहे होंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं होगी। नीचे से निशान डिकवेला या नंबर तीन पे भोपारा आके बड़ी बड़ी हिट लगा सकते हैं, क्योंकि भोपारा जो है वो ज़्यादातर बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं। और मैंदुले मैथ्यूज जो है वो पावर प्ले का जो टेक्निकल जो टेक्निकल साउंड प्लेयर होता है, जिस तरीके से कैंडी की टीम देखिए, प्रथम निशंका और एंड्रू फ्लेचर, पहले एंड्रू फ्लेचर स्टार्ट करते हैं, तेजी से हर बॉल में शॉट लगाते हैं, उसके बाद उनके आउट होने के बाद प्रथम निशंका जो है वो बड़े बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं। यहाँ पर करीम जन्नत की बैटिंग ऑर्डर, भाई करीम जन्नत का बैटिंग ऑर्डर कुछ भी नहीं है भाई, वो नंबर छः पे भी खेलता है, नंबर चार पे भी खेलता है, वो डिपेंड करता है टीम की सिचुएशन क्या है यहाँ पर। चलिए चार मिनट बचे हैं मुकाबला शुरू होने में, चलते हैं जरा अपनी मेन स्क्रीन पर दिखाते हैं आपको कि मुकाबले में क्या होने वाला है। यहाँ पर आप कमेंट्री करने के लिए आएंगे, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर तीन मिनट बचे हैं और मुकाबला यहाँ से शुरू हो रहा है। तो प्लेइंग ग्राउंड सबको दिखा दिए, प्लेइंग ग्राउंड सबको बता दिए है। मुकाबला अच्छा होने की उम्मीद है, चाहेंगे कि एक बढ़िया मुकाबला देखने को मिल जाए यहाँ पर और बेहतरीन खेल हो यहाँ पर। बाकी अब डिपेंड करता है कि किस तरीके से टीमें खेलेंगी। मेरे हिसाब से तो बढ़िया मुकाबला होने की यार पूरी पूरी उम्मीद रहेगी कि एक अच्छा खेल यहाँ पर हो जाए। बस कुछ ही देर में ग्राउंड के अंदर टीमें जो है वो एंटर करना शुरू करेंगे, तो तैयारी कर लीजिएगा, तैयारी कर लीजिएगा आप सब लोग। मुकाबला यहाँ से बस थोड़ी ही देर में शुरू होने वाला है। Colombo Stars वर्सेस दाम्बुला का ये मुकाबला है। कौन सी टीम किस पे भारी पड़ने वाली है, कौन सी टीम किस पे भारी पड़ेगी वो तो समय बताएगा, मगर यहाँ से बेहतरीन प्रदर्शन करना होगा तभी यहाँ से खेल जो है वो सही तरीके से चल पाएगा। तो चलिए टॉस जीता है यहाँ पर कोलंबो स्टार ने, आज पहले बैटिंग बैटिंग करने का मन बनाया है। क्या यहाँ से एक बड़ा स्कोर खड़ा कर सकते हैं? देखिए डेढ़ सौ रन एक विनिंग टोटल रहेगा इस पिच के ऊपर। जिस तरीके से गेंदबाजों को ये पिच मदद कर रही है, अब डिपेंड करता है किस तरीके से यहाँ पर कोलंबो स्टार खेलता है। बस कुछ ही देर में प्लेयर जो है वो ग्राउंड के अंदर आ जाएंगे और यहाँ से मुकाबला जो है वो शुरू हो जाएगा। तैयारी कर लीजिएगा, बस तीन मिनट बचे हैं। और ध्यान रखिएगा Deltin 7 ऐप पे जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। मिनिमम बैट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का, सौ रुपये डिपॉजिट करके आप खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। टोटली एक्सचेंज है। पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है। डिपॉजिट करना बहुत आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीते Deltin 7 ऐप पे। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है। रेफरल जो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है और लाइव में जो लिंक दिया है उस लिंक को क्लिक करके जो है आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है। यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे और उसके बाद आप आराम से वहां पर खेल पाएंगे। टोटली एक्सचेंज है, टोटली एक्सचेंज है, लॉस कट बुक सेट कर सकते हैं, दोनों टीम पे आप प्रॉफिट जो है अब बुक कर सकते हैं। टॉस किसने जीता भाई? आर ए डांस डांस भाई चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं Colombo Star have won the toss, decided to bat first. Colombo ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है। तो यहाँ पर दाम्बुला वर्सेस कोलंबो का मुकाबला जो है वो शुरू होने वाला है। यहाँ पर देखना होगा किस तरीके से प्रदर्शन होता है। दोनों टीमों के प्लेयर्स जो है वो ग्राउंड के अंदर अब एंटर ग्राउंड के अंदर जो है वो एंटर करना शुरू करेंगे। अब यहाँ से देखते हैं किस तरीके से खेल आगे की तरफ बढ़ता है। तो चलिए प्लेयर ग्राउंड की तरफ बढ़ना शुरू करेंगे यहाँ पर थोड़ी देर में। जी हाँ, एंजेलो मैथ्यूज, एंजेलो मैथ्यूज आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए और यूं कहें कि बल्लेबाज ग्राउंड के अंदर आ चुके हैं। तो आपके स्क्रीन के सामने आप देख सकते होंगे, थोड़ी देर में आप सब लोग जो है अपनी स्क्रीन के सामने देखेंगे एंजेलो मैथ्यूज और निशान डिकवेला जो है वो ओपन करने के लिए आए हैं। दोनों बल्लेबाज आ चुके हैं यहाँ पर ओपनिंग करने के लिए। मुकाबला यहाँ पर शुरू हो रहा है, मुकाबला यहाँ पर शुरू हो रहा है, तो तैयारी कर लीजिएगा, तैयारी कर लीजिएगा। जबरदस्त ये मुकाबला होने की उम्मीद है। लहरुआ कुमारा के हाथ में गेंद थमाई गई है, लहरुआ कुमारा कर रहे हैं यहाँ पर जो है गेंदबाजी। अब देखते हैं लहरुआ कुमारा किस तरह की शुरुआत करते हैं। अच्छी पिच है, थोड़ा सा हल्की हल्की धूप जो है वो हल्का हल्का बिल्कुल हल्की धूप जो है देखने को मिल रही है, मगर क्लाउडी वेदर है यहाँ पर। एंजेलो मैथ्यूज और जी नहीं, एंजेलो मैथ्यूज साथ निशान डिकवेला को भेजा गया है ओपनिंग करने के लिए। अब देखते हैं यहाँ से क्या होता है। तो प्लेयर गेम जो है वो शुरू होने वाला है कुछ ही सेकंड्स के अंदर, तो तैयारी कर लीजिएगा। पहली गेंद डल रही है Colombo Stars वर्सेस यहाँ पर जो है दाम्बुला जायंट्स का ये मुकाबला है। अब देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे, तैयारी कर लीजिएगा। पहली गेंद लहरुआ कुमारा की ओवर the stump गेंदबाजी कर रहे हैं। एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर, इस बार आउटसाइड एज लगा है, गेंद गई है थर्ड मैन की दिशा में, थोड़ी सी मिसफील्ड हुई, चौका लग गया जी। थोड़ी सी यहां पर मिसफील्ड हुई थर्ड मैन से और चौका मिल गया। काफी तेज गति से गेंद गई थी आउटफील्ड की तरफ और थर्ड मैन के फील्डर ने थोड़ी डाइव जरूर लगाई वहां पर गेंद को रोकने के लिए, मगर हाथ से गेंद छटकी और चौका मिल गया इस गेंद पर। चौका मिलता हुआ पहली गेंद पर चार रन ये बिना किसी नुकसान के एक गेंद के बाद बढ़िया यहां पर बाउंड्री मिलते हुए निशान डिकवेला को स्कोर होता हुआ चार रन बिना किसी नुकसान के। डिकवेला श्रीलंकन टीम के ताबड़तोड़ बल्लेबाज रह चुके हैं और अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। आज जिम्मेदारी होगी कि इनके पास कि बड़ा बड़े शॉट यहाँ से लगाएं। अब देखते हैं क्या करते हैं। चलिए अगली गेंद सामने मौजूद है बल्लेबाज, सामने मौजूद है बल्लेबाज लहरुआ कुमारा के हाथ में गेंद है। हवा थोड़ी सी तेज चल रही है आज, हवा थोड़ी सी तेज चल रही है इस ग्राउंड के अंदर। काफ़ी पीछे हैं आज उस तरीके के बीच, क्या सफ़ेद वाली पिच है या फिर इस पिच पे घास जो है वो नहीं है, क्योंकि घास रहती है तो बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। अंपायर अपनी कैप को जो है शायद रख रहे हैं, यहाँ पर कैप को दे दिया क्योंकि हवा तेज है तो कैप जो है बार बार गिर रही है। चलिए लहरू कुमार की अगली, अगली गेंद एक बार फिर से ऑफ स्टंप की गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, वहां पर कवर के फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया और एक रन और मिलता हुआ यहाँ पर जो है बल्लेबाज निशान डिकवेला को, तो स्कोर पहुंचता हुआ चार रन, चार रन यहाँ पर स्कोर हो चुका है। आखिर पांच रन दो गेंदों के अंदर स्कोर हो चुका है, दूसरी गेंद पर सिंगल आया है और निशान डिकवेला है स्ट्राइक पर। देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ जाइए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले को। स्कोर का धीरे धीरे अपडेट हो जाएगा। यहाँ पर स्ट्राइक पे आ जाएंगे एंजेलो मैथ्यूज। तो क्या एंजेलो मैथ्यूज का क्या गेम प्लान होगा वो डिपेंड करता है किस तरीके से गेम होगा। यहाँ पर हम सपोर्ट करेंगे कोलंबो स्टार को, उम्मीद करेंगे कोलंबो स्टार जो है इस मुकाबले को जीते। यहाँ पर देखते हैं अभी या पांच रन बन चुके हैं बिना किसी नुकसान के। गेंदें हो गई हैं दो। लहरुआ कुमारा के ओवर की तीसरी गेंद सामने है एंजेलो मैथ्यूज, इस मुकाबले की पहली गेंद खेलेंगे। एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, इस बार इसको कलाइयों के सहारे खेल दिया, इसको डीप मिड विकेट दिशा में चार रन के लिए। गेंद जा रही है बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। अच्छी शुरुआत यहां पर देख लिया था कि गेंद थोड़ा सा शॉर्ट पिच है, उसको कलाइयों के सहारे फ्लिक कर दिया, उसको डीप मिड विकेट दिशा में चौका बटोर लिया। इस गेंद पर दो चौके इस ओवर में आ चुके हैं, तीन गेंदों में नौ रन आ चुके हैं। आज थोड़ी सी बल्लेबाजी के लिए पिच अनुकूल लग रही है, ऐसा लग रहा है कि शायद पड़ने के बाद गेंद थोड़ा सा धीमी गति से आ रही है और आज जो है उतना तेज बाउंस भी नहीं है। ध्यान रखिएगा ये पिच दूसरी है, पिच को चेंज कर दिया गया है आज, आज पिच को चेंज किया गया है, थोड़ी दूसरी पिच है ये, इसमें ज़्यादा घास नहीं है, थोड़ी सी ब्राउनिश ये पिच लग रही है। हो सकता है स्पिनर गेंदबाजों को यहाँ पर विकेट जो है ज़्यादा मिलती हुई नजर आए, मगर बल्लेबाजी के लिए अनुकूल लग रही है। एक बार फिर से शॉर्ट पिच गेंद थी, इस बार पुल जरूर किया, इनसाइड एज लगा मगर गेंद को पकड़ लिया विकेट कीपर ने, यहाँ पर कोई रन नहीं मिलेगा। आ, दिवाकर भाई आ, गुरु हूँ क्या करूँ होगा डेल्टिसन में भाई, समझ में नहीं आया भाई क्या बोला दिवाकर भाई, ओ, हो, समझ में नहीं आया भाई क्या बोल रहे हैं आप। सुरेश नायक भाई कुछ रंग से लिखिएगा। यहाँ पर चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ और यहाँ पर चार गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, नौ रन बन चुके हैं बिना किसी नुकसान के। शुरुआत अच्छी है, पिच चेंज आज आज मुझे लगता है कि काफी हद तक रन बनते नजर आएंगे इस पिच के ऊपर। चलिए अगली गेंद इस बार एंजेलो मैथ्यूज को यहाँ पर चौथी पांचवी गेंद लहरुआ कुमार के बाद फिर सफलन की गेंद इस बार सीधे बल्ले से खेलने गए, टॉप एज लगाए, गेंद को पकड़ रहे हैं, मिड ऑफ के फील्डर कैच आउट हो जाएंगे। लीजिए एक और झटका, पहला झटका लगता हुआ आज एंजेलो मैथ्यूज जो है बिल्कुल गेंद पड़ने के बाद थोड़ी सी बाहर की तरफ निकली, सीधा शॉट खेलने गए थे मगर टॉप एज लगा और मिड ऑफ के फील्डर ने वहां पर कैच पकड़ लिया और कैच आउट हो गए यहां पर एंजेलो मैथ्यूज। एक और झटका लगता हुआ, पहला झटका लगता हुआ यहां पर जो है यहाँ पर Colombo Stars की टीम को खेलना चाहते थे ऑन साइड की तरफ, टॉप एज लगा, गेंद गई सीधा मिड ऑफ की तरफ और फील्डर ने वहां पर कैच पकड़ा, कोई गलती नहीं करी। फील्डर थे सिकंदर रजा और कैच पकड़ा यहाँ पर जो है वो एंजेलो मैथ्यूज को। तो एंजेलो मैथ्यूज तीन गेंदों में चार रन बनाकर पवेलियन जाते हुए यहाँ से थोड़ी सी जो है प्रेशर सिचुएशन आ चुकी है, फिर से फिर से प्रेशर सिचुएशन आ चुकी है यहाँ पर। अब देखना होगा क्या होता है इस मुकाबले में। निशान डिकवाला, जी हाँ सिकंदर रजा ने पकड़ा था कैच यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज पवेलियन जाते हुए। लाइक करिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ। और यहाँ पर आगे देखना होगा किस तरीके से खेल जो है वो चलता है। अभी तो ठीक लग रहा है, शुरुआत उस तरीके से हुई नहीं है, मगर आप देखना है किसे बल्लेबाजी करने के लिए भेजा जाएगा यहाँ पर। आ, यहाँ पर जो है अब नवोद नवोद परनविथाना जो है वो बल्लेबाजी करने आए। नवोद होंगे स्ट्राइक पर, बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं, आज इनको टीम में रखा गया है। नवोद परनविथाना को तीन नंबर बल्लेबाजी करने आए। क्या रवि बोपारा को भेज सकते थे यहाँ पर, कि नंबर तीन पे रवि बोपारा और नंबर चार पे चंडीमल खेल सकते थे, क्योंकि रवि बोपारा जो है वो पावर प्ले को यूटिलाइज कर सकते हैं, मगर यहाँ पर प्लान को बदला एंजेलो मैथ्यूज ने और नवोद प्रणव थाना को जो है वो बैटिंग दी गई है। तो आखिरी गेंद खेलेंगे लहरूआ कुमारा के इस ओवर के नवोद प्रणव थाना। पिच थोड़ी सी अकील अलग लग रही है। एक बार फिर से अगली गेंद यहाँ पर लहरूआ कुमारा की लेग स्टंप पे ये गेंद थी, बिल्कुल यॉर्कर ये गेंद इस बार पैड से टकराई, अपील करी, आउट दे दिया। लगातार दो बैक टू बैक विकेट यहां पर गिरते हुए यहां पर नवोद प्रणव विथाना शून्य के स्कोर पे आउट हो गए, एलपीडब्ल्यू आउट हुए और लहरुआ कुमारा ने पहले ओवर में दो झटके दो झटके यहां पर दे दिए। एक ओवर की समाप्ति के बाद नौ रन दो विकेट नुकसान पर, बिल्कुल सटीक लाइन पे थी। बाएं हाथ के बल्लेबाज थे नवोद यहां पर और बिल्कुल यॉर्कर गेंद करी ओवर the stump, बिल्कुल पैड पे जाके टकराई ये गेंद, कोई मौका नहीं यहां पर आने वाले बल्लेबाज के सामने, ऐसा उम्मीद नहीं थी कि यॉर्कर गेंद करेंगे, मगर लहरुआ कुमारा चलाक गेंदबाजी, बिल्कुल यॉर्कर करी और एक और विकेट गिरता हुआ यहाँ पर। नौ रन दो विकेट नुकसान पर एक ओवर की समाप्ति के बाद खराब शुरुआत, खराब शुरुआत गेंद पड़ने के बाद बिल्कुल लेग स्टंप पे पिच किया था, गेंद जाके मिडिल स्टंप पे टकराई और आउट हो गए यहाँ पर नवोद प्रणव विथाना शून्य के स्कोर पे। तो एक ओवर की समाप्ति के बाद नौ रन दो विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। निशान डिकवेला होंगे स्ट्राइक पर, अब देखना होगा कौन जो है बल्लेबाजी करने आएगा। शुरुआत उस तरीके की हुई नहीं है जिस तरीके की शुरुआत की आज उम्मीद थी उस तरीके की शुरुआत आज देखने को मिली नहीं है और यहाँ पर दो विकेट छटका दिए हैं लहरुआ कुमारा ने और दबाव में आ चुकी है यहाँ पर Colombo Stars की टीम। तो यहाँ पर देखना होगा आप किस तरीके से गेम जो है वो आगे की तरफ बढ़ता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को। मुकाबला अभी तो शुरुआत खराब हुई है, मगर मुझे लगता है कि इसके बाद इसके बाद कुछ अच्छे अच्छी बल्लेबाजी जो है वो देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आगे देखना होगा किस तरीके से खेला चलता है, खेल किस तरीके से आगे बढ़ता है यहाँ पर। और मुकाबले में कोशिश यही है कि एक अच्छा खासा स्कोर जो है वो खड़ा करे, क्योंकि यहाँ से एक सौ बीस एक सौ तीस रन इस पिच पे आज लग रहा है कि पिच अलग है और बल्लेबाजी के लिए अनुकूल रहेगी। तो यहाँ पर नए बल्लेबाज आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। यहाँ पर अगर बात की नए बल्लेबाज की तो नाम बताते हैं फिर से एक और बाएं हाथ के बल्लेबाज निशान डिकवेल तो स्ट्राइक पे हैं, मगर चरिता असलंका, जी हाँ चरिता असलंका को भेजा गया है बल्लेबाजी करने के लिए। कुछ बैटिंग ऑर्डर चेंज नहीं कर दिया। चरिता असलंका एज एज यूजुअल यहाँ पर श्रीलंकन टीम में नंबर तीन पे खेलते हैं, वो यहाँ पर अपनी इस टीम के अंदर नंबर चार पे खेल रहे हैं। मेरे हिसाब से यहाँ पर निशान डिकवेला के साथ चरिता असलंका शायद बेटर रहेंगे तीन नंबर पे लिए, मगर यहाँ पर सिकंदर रजा के हाथ में गेंद है, सिकंदर रजा कर रहे हैं गेंदबाजी। सिकंदर रजा के ओवर की पहली गेंद एक बार फिर से अंदर आती हुई गेंद थी, थोड़ा सा गेंद रुकी जरूर थी मगर डिफेंस कर लिया उस गेंद को निशान डिकवेला ने और दबाव दबाव है भाई Colombo Stars की पूरी प्लेइंग इलेवन बता दो भाई प्लीज, अब बहुत मुश्किल है भाई, अब बहुत मुश्किल है, आप प्लेइंग इलेवन बैटिंग में देख लीजिएगा आप। चल चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, सामने मौजूद है सिकंदर रजा, एक बार फिर से दूसरी गेंद, एक बार फिर से यहाँ पर लो फुल टॉस ये गेंद थी, स्वीप कर दिया इस गेंद को, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। बढ़िया ये शॉट था, इस बार भांप लिया था कि गेंद को थोड़ा सा तेज करेंगे और आगे कर रहे हैं, इसलिए इस गेंद को स्वीप कर दिया और चौका बटोर लिया। यहाँ पर खराब गेंदबाजी, फुल टॉस गेंद कर दी और चौका बटोर लिया इस गेंद पर जो है निशान डिकवेला ने। डिकवेला अच्छे बल्लेबाज, अगर वो चिल चले यहाँ पर तो अपनी टीम का स्कोर जो है वो आगे लेके जाएंगे। तेरह रन दो विकेट नुकसान पर एक दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर डिकवेला, चलिए अगली गेंद, तीसरी गेंद इस ओवर की राजा की, एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद इस बार कट करा था, गेंद गई पॉइंट फील्डर के पास, फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। शुरुआत तो, तो उस तरीके की हुई नहीं है, मगर रन बन रहे हैं, तेरह रन बने हुए हैं आपके। और जी हाँ, रिव्यू लेना चाहिए था वहाँ पर नवोद को, क्योंकि लेग स्टंप के बाहर पिच करी, मगर डिक्वेला ने कहा शायद लेग स्टंप के अंदर पिच हुई है, इसलिए रिव्यू लेने से मना कर दिया था वहाँ पर, और इस वजह से जो है वो रिव्यू नहीं ले पाए। चलिए कोई बात नहीं, डिक्वेला फिर से स्ट्राइक पे हैं, एक बार फिर से फुलन की गेंद सीधे बल्ले से खेला जरूर, गेंद गई है कवर की दिशा में और यहाँ पर, और कोई रन नहीं मिलेगा, कोई रन नहीं मिलेगा। लगातार अच्छी गेंदबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं सिकंदर रजा, चौका खाया जरूर है इस ओवर में, पर गेंदबाजी बहुत अच्छी कर रहे हैं, विकेट टू विकेट गेंदबाजी करने का इरादा बना के आए हैं और उसी लाइन पे ही गेंदबाजी कर रहे हैं। चलिए अगली गेंद, यहाँ पर पांचवी गेंद है इस ओवर के, एक बार फिर से यहाँ पर थोड़ा सा ऑफ स्टंप पे गेंद स्वीप कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है सीधा यहाँ पर मिड विकेट दिशा में छह रन के लिए। ऑफ स्टंप की तरफ बाहर की तरफ गेंद करने की कोशिश थी, मगर उसको घसीट के लेके आए यहाँ पर लेग स्टंप की तरफ निशान डिकवेला, छक्का बटोरा है। बल्लेबाजी के लिए सरफेस अच्छा है आज का, आज का ये सरफेस जो है वो बल्लेबाजी के लिए अच्छा है, तो शॉक्ड मत होइएगा आप सब लोग। ये सरफेस ठीक लग रहा है, क्योंकि अगर ये दूसरा सरफेस होता, दूसरी पिच होती, तो यहाँ पर ऐसे स्वीप लगाना जो है वो आसान नहीं होता इस पिच के ऊपर। बयासी मीटर का छक्का निशान डिकवेला के बल्ले से, स्कोर पहुंचता हुआ उन्नीस रन, दो विकेट नुकसान पर, एक दशमलव पांच गेंदों के बाद दबाव। अगली गेंद पांचवी गेंद पर फिर से लो फुल टॉस ये गेंद थी, डिफेंस कर लिया इस गेंद को निशान डिकवेला ने, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। ओवर की समाप्ति होती हुई दो ओवर समाप्त हो चुके हैं, उन्नीस रन दो विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। आज शुरुआत ठीक हुई है, विकेट जरूर खोए हैं मगर शुरुआत ठीक हुई है। ये पिच थोड़ा सा सरफेस जो है अच्छा लग रहा है बल्लेबाजी करने के लिए। अब देखना होगा कितने रन यहाँ से जोड़ते हुए नजर आएगी Colombo Stars की टीम। मेरे हिसाब से एक सौ पचास, एक सौ साठ वाला सरफेस, एक सौ साठ प्लस स्कोर वाला सरफेस ये लग रहा है। और अगर अच्छी बल्लेबाजी की जाए, क्योंकि बल्लेबाजी बहुत लंबी है यहाँ पर Colombo Stars की, तो अगर ये बल्लेबाजी चली तो मेरे हिसाब से एक सौ साठ रन बनना आसान हो जाएगा यहाँ पर। अब आगे देखते हैं किस तरीके से खेल चलता है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी Commentary में, cricket live Hindi के साथ। मैं देख रहा हूँ यार काफ़ी लोगों ने स्ट्रीम को लाइक नहीं किया, एक बार लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को। शुरुआत उस तरीके की नहीं हुई है, मगर जितनी भी हुई है काफ़ी अच्छी हुई है। दो ओवर हुए हैं, Colombo Stars ने टॉस जीता, पहले बल्लेबाजी करना निर्णय लिया। यहाँ पर लहरुआ कुमारा, लहरुआ कुमारा को एक और ओवर दिया जा रहा है। पिछले ओवर में दो विकेट चटकाए थे, क्या इस ओवर में विकेट चटकाएंगे देखना होगा। चलिए अगली गेंद लहरुआ कुमारा के ओवर की, पहली गेंद तीसरे ओवर की सामने है। यहाँ पर बल्लेबाज जो है अब असलंका, असलंका को शॉर्ट पिच गेंद, थोड़ा सा लेग स्टंप पे ये गेंद थी, डिफेंस कर लिया इस गेंद को और कोई रन नहीं मिलेगा चरिता असलंका को। स्कोर अभी भी यहाँ पर उन्नीस रन दो विकेट नुकसान पर दो दशमलव एक गेंद के बाद। थोड़ा सा थोड़ा सा आज सरफेस जो है उतना तेज नहीं लग रहा गेंदबाजों के लिए, आज थोड़ा सा पिच जो है वो अच्छी लग रही है, शायद थोड़ी सी घास जो है वो कम कर दी गई है इस सरफेस के ऊपर। थोड़ा <coughs> माफ करिए, थोड़ा सा शॉट लगाना जो है वो आसान हो रहा है, अगर थोड़ा सा टिक के खेलें तो काफ़ी बेहतर जो है यहाँ पर रन बन सकते हैं। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ और लहरुआ कुमारा कर रहे हैं अब अगली गेंद, तीसरी गेंद, दूसरी गेंद इस ओवर की। चरिता असलंका को ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, इस बार पुल करने गए थे, यहाँ पर बीट हो गए इस गेंद पर चरिता असलंका। एक और डॉट गेंद इस ओवर में, लगातार दो अच्छी गेंदें अच्छा यहाँ पर लहरुआ कुमारा से और बढ़िया गेंदबाजी, बढ़िया गेंदबाजी, अच्छी पेस से गेंदबाजी कर रहे हैं और उतना बाउंस जो है उस पिच पे नहीं मिल रहा है, जो गेंद पटक रहे हैं वही गेंद उछल रही है। और अच्छी बात है, आज अच्छी बात है यहाँ पर, ये सोच अच्छी है यहाँ पर लहरुआ कुमारा की की एक गेंद आगे रख रहे हैं और एक गेंद शॉर्ट पिच करा रहे हैं यहाँ पर। चलिए तीसरी गेंद है अब लहरुआ कुमारा के इस ओवर की, तीसरे ओवर की तीसरी गेंद, सामने मौजूद चरिता असलंका। लहरुआ कुमारा गेंद लेकर चल रहे हैं, एक बार फिर से लेग स्टंप पे गेंद कलाइयों के सहारे खेल दिया इसको मिड विकेट दिशा में और स्क्वायर लेग दिशा में फील्डर मौजूद है, कोई रन नहीं मिलेगा। लगातार तीन डॉट गेंदें, लगातार तीन डॉट गेंदें इस ओवर में आ चुकी हैं। स्कोर हो चुका है उन्नीस रन दो विकेट नुकसान पर दो दशमलव तीन गेंदों के बाद। निशान डिकवेला जो है वो आठ गेंदों में पंद्रह रन बनाकर खेल रहे हैं, दो चौके एक छक्का लगाया है। चरिता असलंका तीन गेंदें खेली, अभी तक खाता नहीं खुला है। इस ओवर के लगातार तीन गेंदें जो है वो लहरुआ कुमार ने डॉट करा दी है। लहरुआ कुमारा का पहला ओवर काफी बढ़िया गया था, नौ रन दिए थे और वहां पर दो विकेट चटकाए थे। अब देखना होगा चौथी गेंद किस तरीके से करते हैं। लहरुआ कुमारा की चौथी गेंद, सामने मौजूद चरिता असलंका इस ओवर की चौथी गेंद, एक बार फिर से थोड़ा सा लेग स्टंप की तरफ उछाल भरी ये गेंद थी, इसको इनको फिर से डिफेंस कर लिया चरिता असलंका ने। शायद इस पारी को आगे बढ़ाने के लिए थोड़ा सा <coughs> थोड़ा सा समय ले रहे हैं यहाँ पर रन बनाने के लिए। उन्नीस रन दो विकेट नुकसान पर दो दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं। अब आगे देखना होगा किस तरीके से खेल चलता है यहाँ पर, देखते हैं अभी क्या होता है यहाँ पर। अभी शुरुआत उस तरीके से हुई है, मगर देखिए सरफेस अलग है, ध्यान रखिएगा ये सरफेस कल वाला नहीं है, ये अलग सरफेस है। इस पर थोड़ा सा बल्लेबाजी के लिए अनुकूल लग रहा है। जिस तरीके से स्वीप लगाया था वहाँ पर जो है निशान डिकवेला ने, गेंद पड़ने के बाद बल्ले पे अच्छे से आ रही है यहाँ पर। चलिए एक बार फिर से सामने मौजूद है अब चरिता असलंका, ओवर की है पांचवी गेंद है, इस बार फिर से थोड़ा सा पटकी हुई गेंद, इस बार बाउंसर ये गेंद है और कोई मौका नहीं, अंपायर ने इसको वाइड करार दिया क्योंकि सर के ऊपर से, चरिता असलंका के सर के ऊपर से ये गेंद निकल गई और एक एक्स्ट्रा रन जुड़ता हुआ यहाँ पर Colombo Stars के स्कोर में बीस रन दो विकेट नुकसान पर दो दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं यहाँ पर। निशान डिकवेला एक छोर पे खड़े हुए हैं, चरिता असलंका समय ले रहे हैं। देखिए चरिता असलंका इसलिए समय ले रहे हैं कि एक बढ़िया बल्लेबाज हैं, अगर वो समय लेंगे तो यहाँ पर उसको कैपिटलाइज कर देंगे रन अपने बल्ले से। अगर यहाँ पर वो खड़े रहते हैं तो एक बड़ा स्कोर की तरफ बढ़ सकती है कोलंबो स्टार की टीम। चलिए अगली गेंद इस बार चरिता लहरुआ कुमारा लहरुआ कुमारा की ये गेंद पांचवी गेंद है इस ओवर के सामने है चरिता असलंका। एक बार फिर से एक बार फिर से यहाँ पर ऑफ स्टंप पे ये गेंद थी, यहाँ पर उसको ऑन साइड की तरफ खेलने गए, टॉप एज लगा वहां पर, नो मैंस लैंड में ये गेंद गिरी है। वाह, यहाँ पर टॉप एज लगा और छह रन मिल गए जी।
यहाँ पर खेलना चाहते थे ऑन साइड की तरफ, ऑफ स्टंप पे ये गेंद आउट साइड एज लगा और गेंद गई सीधा डीप पॉइंट की दिशा में और छह रन मिल गए इस गेंद पर चरिता असलंका को। यहाँ तो कहेंगे कि गेंदबाज की किस्मत खराब थी क्योंकि बल्ले के बीचों बीच नहीं, बल्ले के बाहरी किनारा लगा था यहाँ पर चरिता असलंका का। स्कोर हो चुका है छब्बीस रन दो विकेट नुकसान पर, दो दशमलव पांच गेंदें हो गई हैं। करंट रन रेट नौ दशमलव एक आठ का हो चुका है। देखना होगा यहाँ से किस तरीके से बल्लेबाजी होती है। चरिता असलंका तैयार है अगली गेंद खेलने के लिए। रहलुआ कुमारा की एक गेंद सामने है चरिता असलंका एक बार फिर से यहाँ पर अगली गेंद लहरुआ कुमारा की, यहाँ पर एक बार फिर से स्लो वन गेंद थी, इस बार सीधे बल्ले से खेलने गए, टॉप एज लगा है इस बार मिड ऑफ के फील्डर जो है आगे की तरफ आकर कैच पकड़ेंगे। एक और विकेट गिरता हुआ यहाँ पर, एक और विकेट कोलंबो स्टार का गिरता हुआ यहाँ पर छब्बीस रन तीन विकेट नुकसान पर। तीन ओवर की समाप्ति के बाद लहरुआ कुमारा जो है वो दो ओवर किए, सोलह रन दिए और तीन विकेट चटका दिए हैं। यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि चरिता असलंका ने समय लेने के चक्कर में, एक बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में जो है अपना विकेट खो दिया, क्योंकि गेंद ऑफ स्टंप की तरफ थी, सीधे बल्ले से खेलने के बल्ले के बिल्कुल निचले हिस्से में लगी और यहाँ पर मिड ऑफ के फील्डर ने पकड़ लिया कैच और चरिता असलंका हो गए हैं कैच आउट। तो यहाँ पर चरिता असलंका ने बनाए छह गेंदों में छह रन, एक छक्का लगाया जरूर था इस ओवर में, मगर अब पवेलियन जाना पड़ रहा है। तीन ओवर की समाप्ति के बाद छब्बीस रन तीन विकेट नुकसान पर कोलंबो स्टार का स्कोर है। स्ट्राइक पे होंगे निशान डिकवेला। आज तो पिच भी अलग है भाई, आज तो पिच भी अलग है, मगर खेल का अंदाज जो है वो आ, lanka premier league का बिल्कुल सेम चल रहा है यहाँ पर। आ, मस्ती मजा पहले मैच में चार विकेट लिया और रोज रोज थोड़ी रन अच्छा लगता है खेलेंगे भाई, बिल्कुल सही बात है भाई। एल के भाई कह रहे हैं हाय सर आप कैसे हो, मैं बहुत दिन बाद से आ, आ, आया हूँ आपकी कमेंट देखने भाई, thank you L के भाई। एल के भाई हो क्या रहा है lanka premier league में, आज तो पिच भी बदल दी, थोड़ी सी पिच अलग सी है, हल्के से घास भी कम है, बल्ले पे बॉल अच्छी आ रही है, मगर बल्लेबाज फिर से बल्ले के निचले हिस्से से खेल रहे हैं और आउट हो रहे हैं। एक बार यहाँ पर देखना होगा अब रवि बोपारा, जी हाँ रवि बोपारा आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए, उनको बुलाया गया है। रवि बोपारा आए हैं अब मगर स्ट्राइक पे निरोश निशान डिकवेला, डिकवेला जो है वो होंगे स्ट्राइक पर। डिकवेला अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, आठ गेंदों पंद्रह रन बनाए हैं। और रवि बोपारा और डिकवेला को अब अगले कुछ ओवर्स जो है एक पार्टनरशिप बिल्ड करनी चाहिए, सिंगल डबल रोटेट करनी चाहिए, जहां मौका मिले वहां बाउंड्री बटोरनी चाहिए। अब देखते हैं क्या करेंगे। अब चौथा ओवर भी देखना होगा कौन डालता है। पांचवा ये मुकाबला है lanka premier league का, lanka premier league का ये पांचवा मुकाबला है, कौन किस पे भारी रहेगा वो तो समय बताएगा यहाँ पर, मगर अभी तक तो शुरुआत उस तरीके की हुई नहीं है जिस तरीके की शुरुआत की हमें उम्मीद थी और यहाँ पर कोशिश ये थी कि रन बनेंगे, मगर उस तरीके के रन यहाँ पर बने नहीं है। अगर बात करें यहाँ पर रवि बोपारा तैयार है अगले ओवर की गेंदबाजी खेलने के लिए। यहाँ पर एक ऑफ स्पिनर गेंदबाज ऑफ स्पिनर गेंदबाज को लेके आए, लेग स्टंप पे गेंद थी, स्वीप करने गए, गेंद गई फाइन लेग की दिशा में, एक रन मिल जाएगा यहाँ पर डिकवेला को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे रवि बोपारा। यहाँ से थोड़ा सा बल्लेबाजी को संभालना होगा, खासकर रवि बोपारा और निशान डिकवेला को। अगर ऐसी ही विकेट जाती रही तो आप जो एक सौ साठ एक सौ पचास रन का टारगेट दिमाग में लेके आए हैं, शायद वो एक सौ बीस एक सौ दस रन का रह जाएगा, क्योंकि कल भी इसी तरीके की बल्लेबाजी देखने को मिली थी। मगर आज अच्छी बात है कि रन तो बन रहे हैं, कम से कम रन बन रहे हैं।
और अगर रन बनाने हैं तो थोड़ा सा गेम को आगे लेके जाना होगा, सिंगल डबल रोटेट करने होंगे यहाँ पर। चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ और यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए स्पिनर गेंदबाज, ऑफ स्पिनर गेंदबाज को बुलाया गया है, जिनका नाम बता देते हैं आपको। नाम भाई का नाम क्या है भाई? चलिए यहाँ पर चलते हैं जरा गेंद की तरफ, एक बार गेंद डालने दीजिए। अगली गेंद यहाँ पर और दूसरी गेंद है चौथे ओवर की। पावर प्ले के अभी भी कम से कम सत्रह गेंदें बची हैं, क्या यूटिलाइज कर पाएंगे? रवि बोपारा तैयार हैं यहाँ पर अगली गेंद खेलने के लिए, दूसरी गेंद खेलने के लिए। फील्ड को थोड़ा सा सेटलमेंट कर रहे हैं यहाँ पर गेंदबाज। एक बार फिर से अगली गेंद, दूसरी गेंद यहाँ पर तैयारी चल रही है दूसरी गेंद के लिए, थोड़ी सी हवा तेज़ है। और चलिए अगली गेंद रवि बोपारा को एक बार फिर से लेग स्टंप के बाहर ये गेंद, इस बार आउटसाइड एज लगा, गेंद गई सीधा थर्ड मैन की दिशा में और चौका मिल जाएगा। काफी हद तक गैप था वहां पर, उस गैप को ढूंढा रवि बोपारा ने, गेंद ऑफ स्टंप के ज्यादा बाहर थी, बल्ला चलाया जरूर, कट लगाने की कोशिश और पूरा भरपूर कट लगाया और चौका बटोरा इस गेंद पर। एक चौका और आता हुआ यहाँ पर इस पारी में इकतीस रन तीन विकेट नुकसान पर, तीन दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। थोड़ा सा गेंद को दूर रखा और उसका पूरा भरपूर फायदा उठाया यहाँ पर गेंद इसकी इस गेंद पर। आ, समझ में नहीं आया ये गेंदबाज ने पहले जो पहली गेंद की वो ऑफ स्पिनर की दाएं हाथ से करी, दूसरी गेंद वो बाएं हाथ से करी, यहाँ पर दाएं हाथ के बल्लेबाजों के लिए कि हो क्या रहा है। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से फ्रंट की गेंद सीधे बल्ले से खेला। त्रिनंदु गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर, एक रन और जुड़ता हुआ रवि बोपारा के खाते में स्कोर पहुंचता हुआ यहाँ पर बत्तीस रन तीन विकेट नुकसान पर तीन दशमलव तीन गेंदों के बाद निशान डिकवेला यहाँ पर स्ट्राइक पर मौजूद हैं और इनका आखिर तक खेलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये इनफॉर्म बल्लेबाज लग रहे हैं, अच्छा लग रहा है यहाँ पर। आ, कल भी इंडिया हार गया भाई, बिल्कुल सही कह रहे हैं आरुष आरुष ठकराल भाई, बिल्कुल हार गया इंडिया, दुख है इसका, इसका बड़ा दुख है यार। चलते हैं जरा अगले गेंद की तरफ एक बार फिर यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे हैं। यहाँ पर एक बार फिर से निशान डिकवेला को सीधी गेंद, सीधी गेंद थी और बिल्कुल सीधा शॉट खेलने गए, गेंदबाज ने गेंद को फील्ड किया, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। हवाएं तेज है थोड़ा ग्राउंड में, हवाएं तेज है, स्कोर हो चुका है बत्तीस रन तीन विकेट नुकसान पर। त्रिनंदु जो है वो बाएं हाथ के बल्लेबाज को दाएं हाथ से गेंदबाजी कर रहे हैं और दाएं हाथ के बल्लेबाज को बाएं हाथ से गेंदबाजी कर रहे हैं। ये कुछ अजीबो गरीब यहाँ पर गेंदबाजी चल रही है त्रिनंदु की। त्रिनंदु कर रहे हैं गेंदबाजी। एक बार चलते हैं जरा यहाँ पर त्रिनंदु की ओवर की अगली गेंद, इस बार सामने मौजूद डिकवेला एक बार फिर से लेग स्टंप पे गेंद थी, इसको रिवर्स स्वीप करने गए मगर वहां पर पॉइंट पर फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। अच्छी बल्लेबाजी डिकवेला की कोशिश कर रहे हैं पावर प्ले को यूटिलाइज करने की, मगर उस तरीके का रन जो है वो लगाना मुश्किल हो रहा है यहाँ पर। चलिए यहाँ पर चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ एक बार फिर से त्रिनंदु आ गए हैं गेंदबाजी करने के लिए, एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद, इस बार ड्राइव लगाया है, गेंद जाती हुई कवर की दिशा में, मगर वहां पर लॉन्ग ऑफ मिड ऑफ के फील्डर, मिड ऑफ के फील्डर ने डाइव लगाकर गेंद को पकड़ लिया और एक ही रन से संतुष्ट करना होगा। यहाँ पर एक ही रन से संतुष्ट करना होगा। जिसको तो भेजो, भेजो, भेजते हैं आपको, लो भेजो गौरव कुमार भाई, भेज देते हैं आपको।
तो चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। यहाँ पर अगर बात की जाए स्कोर की, स्कोर हो चुका है तैंतीस रन तीन विकेट नुकसान पर, चार ओवर समाप्त हो चुके हैं। त्रिनेंदु के इस ओवर में आए हैं मात्र सात रन। अगर बात करें स्ट्राइक पे होंगे निशान डिकवेला। यूं कहूँ पावर प्ले बेटर जा रहा है, बेटर जा रहा है पावर प्ले, क्योंकि भाई हर बार ऐसा होता नहीं है। लाइव लिविंगस्टन के जैसे बॉलिंग कर रहा है भाई, बिल्कुल स्वप्निल भाई यहाँ पर वो दाएं हाथ के बल्लेबाज को बाएं हाथ से गेंदबाजी कर रहे हैं और यहाँ पर बाएं हाथ के बल्लेबाज को दाएं हाथ से गेंदबाजी कर रहे हैं। आने वाले बल्लेबाज दिनेश चंडीमल हैं और बल्लेबाजी करना जानते हैं यहाँ पर, और डोमिनिक डार्केस हैं, नहीं हाँ जी डोमिनिक डार्केस भी इस टीम के अंदर हैं। बैनी होल तो आज भी नहीं, बैनी होल भी नहीं खेल रहे। चलिए हाँ देखते हैं अब यहाँ से किस तरीके से गेम आगे बढ़ता है। थोड़ा सा संभल के बल्लेबाजी करनी होगी यहाँ पर। आ, नीचे जो है बल्लेबाजी थोड़ी सी कम है भाई। आ, शिवनाथ भाई कह रहे हैं सिकंदर आज तीन विकेट लेगा भाई, देखो क्या होता है। यहाँ पर लहरुआ कुमारा के हाथ में फिर से गेंद है। लहरुआ कुमारा कोई अगली गेंद बार शॉर्ट पिच गेंद पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है सीधा फाइन लेग के ऊपर से छह रन के लिए। बेहतरीन ये शॉट है। इस बार यहाँ पर निशान डिकवेला तैयार थे शॉर्ट पिच गेंद के लिए, जैसे ही देखा गेंद लेग स्टंप की तरफ है उसको बिल्कुल पुल कर दिया और गेंद गई सीधा फाइन लेग की दिशा में छह रन के लिए। बेहतरीन ये शॉट निशान डिकवेला का। स्कोर पहुंचता हुआ उनतालीस रन तीन विकेट नुकसान पर चार दशमलव एक गेंद के बाद। बेहतरीन ये लाजवाब ये शॉट है और काफी खूबसूरत ये शॉट, लंबा छक्का यहाँ पर निशान डिकवेला के बल्ले से आता हुआ। डिकवेला का स्कोर पहुंचता हुआ तेरह गेंदों में तेईस रन बना चुके हैं, दो चौके और दो छक्के लगा चुके हैं। आज उतनी तेज ये पिच लग नहीं रही है, आज बल्लेबाजी के लिए सरफेस अच्छा लग रहा है, मगर शुरुआत में तीन विकेट खो दिए हैं कोलंबो स्टार ने यहाँ पर। तो चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। सामने मौजूद हैं बल्लेबाज यहाँ पर जो है डिकवेला। एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, एक बार ऑफ स्टंप के बाहर, इस बार कट करा गेंद को, गेंद गई है पॉइंट फील्डर के पास, कोई मौका नहीं यहाँ पर रन बनाने का, कोई भी मौका नहीं यहाँ पर डिकवेला के पास रन लेने का। और काफ़ी हद तक भी सरफेस अच्छा लग रहा है आज बल्लेबाजी के लिए, मगर आज शुरुआत उस तरीके से हुई नहीं है और कोलंबो स्टार की जिस तरीके की शुरुआत की उम्मीद थी कि आज अच्छा एक शुरुआत होगी। बाकी अब डिपेंड करता है किस तरीके से खेल चलता है। आप सब लोग जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए, एंजॉय करते रहिए इस मुकाबले को। मेरे हिसाब से बेहतरीन ये मुकाबला होने की उम्मीद है। और चलिए चलते हैं ज़रा अगली गेंद की तरफ। यहाँ पर चलिए चलते हैं ज़रा अगली गेंद की तरफ। सामने मौजूद बल्लेबाज डिकवेला एक बार फिर से और लेग स्टंप पे पिच की थी गेंद को और गेंद जाके पैड से टकराई है, कोई रन नहीं, रन तो मिल जाएगा, लेग बाय का सिंगल होगा ये, मगर ये पिचिंग आउटसाइड लेग था, तो लेग बाय का एक सिंगल मिलता हुआ यहाँ पर कोलंबो स्टार को चालीस रन तीन विकेट नुकसान पर चार दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं, नौ गेंदें बची हैं इस पावर प्ले की। स्ट्राइक पे होंगे रवि भोपारा, तो रवि भोपारा होंगे स्ट्राइक पर। दो गेंदें खेली हैं, पांच रन बनाए। यहाँ से विकेट बचाने होगी क्योंकि पावर प्ले में आप वैसे ही तीन विकेट खो चुके हैं और आप नहीं चाहेंगे कि एक और विकेट आप यहाँ पर खोएं और इस पार्टनरशिप को बिल्ड करें, पार्टनरशिप को आगे लेके जाएं। भाई श्रीलंका प्रीमियर लीग, श्रीलंका के लोग देखने हो होंगे या नहीं, क्योंकि यहाँ की cricket पूरी तरीके से बर्बाद हो रही है, हो चुकी है भाई। पता नहीं भाई क्या कह रहे हैं आप अलग से, हमें नहीं पता भाई, हम तो मैच देख रहे हैं भाई। ग्राउंड थोड़ा सा खाली है, ये इसका दुख है मुझे भी। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है भाई बोपारा ऑफ के बाहर ये गेंद पड़ने के बाद अंदर की तरफ आई है, थोड़ी सी जाने दिया इस गेंद को विकेट कीपर के पास कोई मौका नहीं रन बनाने का। यहाँ पर रवि बोपारा के पास स्कोर हो चुका है, स्कोर हो चुका है चालीस रन तीन विकेट नुकसान पर, चार दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। पांचवा ओवर चल रहा है और तीन विकेट खोए हैं कोलंबो ने, मगर साथ ही साथ यहाँ पर रन भी बनाए हैं। अच्छी बात यह कि रन बनाए हैं यहाँ पर, साथ ही साथ रन भी जोड़ रहे हैं, अच्छी सोच है यहाँ पर। अभी तो पावर प्ले चल रहा है, मुझे लगता है पावर प्ले के बाद कुछ हमें एक अच्छी पार्टनरशिप देखने को मिलेगी दोनों बल्लेबाजों के बीच। मगर यहाँ पर यहाँ पर चाहेगी कि दाम्बुला की टीम की एक और विकेट चटकाया जाए, प्रेशर में डाला जाए यहाँ पर कोलंबो की टीम को। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है यहाँ पर बल्लेबाज रवि बोपारा, एक बार फिर से लहरुआ कुमारा की ये गेंद एक बार फिर से अंदर की तरफ आई, उसको हल्का तो खेला और ढकेला थर्ड मैन की दिशा में और एक रन और जुड़ता हुआ, एक रन और जुड़ता हुआ यहाँ पर इस खाते में स्कोर पहुंचता हुआ इकतालीस रन तीन विकेट नुकसान पर, चार दशमलव पाँच गेंदें हो चुकी हैं। पावर प्ले के अभी सिर्फ सात गेंदें बची हैं और यहाँ से देखना होगा किस तरीके से खेल चलता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आप सब लोग स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को, क्योंकि पावर प्ले यहाँ से चल रहा है और पावर प्ले में उस तरीके की बल्लेबाजी की उम्मीद रहती है जिस तरीके से करी जाती है। क्या यहाँ से थोड़ा सा अब यहाँ पर अगले ओवर में जो है कुछ हाथ खोलते नजर आए। देखिए हाथ तो सिर्फ अभी तक डिकवेला ने खोले हैं और डिकवेला ही रन बना रहे हैं यहाँ पर। और अगली गेंद लहरुआ कुमारा के इस ओवर के सामने बल्लेबाज डिकवेला एक बार फिर से लेग स्टंप की लेग स्टंप पे ये गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला है, गेंद गई है मिड ऑन की तरफ, फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। पांच ओवर के समाप्ति के बाद इकतालीस रन तीन विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है यहाँ पर कोलंबो स्टार का। कोलंबो स्टार ने टॉस जीता, आज पहले बल्लेबाजी करने निर्णय लिया। शुरुआत थोड़ी सी खराब रहेगी, तीन विकेट खो दिए पहले ओवर में ही, दो विकेट खो दिए, मगर एक, एक अच्छी पार्टनरशिप हो रही है रवि बोपारा और डिकवेला के बीच में। तो यहाँ से कोशिश करेंगे यह बल्लेबाज जो है साथ यहाँ से लेके अगली आगे कुछ ओवर्स जो है वो पार्टनरशिप करते रहे, रन बनाते रहे अपनी टीम के लिए। तो जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए, एंजॉय करिए इस मुकाबले के साथ साथ Deltin 7 ऐप के साथ भी जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक में मैंने पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए। मिनिमम बैट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। सौ रुपये डिपॉजिट करके आप यहाँ पर खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। विड्रॉल जो है पंद्रह मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट के अंदर मिल जाता है और डिपॉजिट करना बहुत आसान है। गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप डिपॉजिट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है। आईडी कैसे क्रिएट कर सकते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक चैनल पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा। आईडी क्रिएट करना आसान है, रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है। यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। तो जाइए खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक चैनल पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी बनाइए और खेलिए और जीतिए। यहाँ पर चलते हैं जरा अगले ओवर की तरफ। अब आखिरी ओवर है पावर प्ले का, स्ट्राइक पे है रवि बोपारा। क्या इस ओवर में हाथ खोलेंगे?
एक और नए तेज गेंदबाज को बुलाया गया है। पहली गेंद इस बार लहरुआ मधुशंका की, लहरुआ मधुशंका की पहली गेंद एक बार फुलन की गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला मिडॉन की तरफ, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। रवि बोपारा को स्ट्राइक पे आ गए हैं और निशान डिकवेला बयालीस रन बन चुके हैं, बयालीस रन बन चुके हैं। स्कोर देखने पहले बताओ ये, और स्कोर अपडेट होने के बाद कमेंट्री कर रहे हो भाई। अमजद हक भाई आपको पता नहीं है, स्कोर सबसे पहले आता है हमारा, हमारा स्कोर फास्ट चलता है। लाइव जो देख रहे हैं टीवी पे सात सेकंड का डिफरेंस आता है। अंजुल भाई, तो या तो स्कोर बंद कर देता हूँ और आप फिर कमेंट्री कमेंट्री सुनिएगा बस आप। तो यहाँ पर स्कोर आपको पता है, स्कोर हमारा फास्ट है, स्कोर सात सेकंड पहले चलता है और लाइव जो है वो सात सेकंड बाद आता है टीवी के ऊपर, तो थोड़ा टाइम लगता है लाइव और स्कोर में मैचिंग नहीं हो पाती। आप कहीं भी कमेंट्री सुनिएगा ऐसा डिफरेंस आपको मिलेगा ही मिलेगा। हाँ, यहाँ पर चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। स्कोर की अगर बात की जाए तो बयालीस रन बन चुके हैं, तीन विकेट नुकसान पर, पाँच दशमलव एक गेंद हो चुकी है। इस बीच लहरुआ की अगली गेंद निशान डिकवेला को सिंगल लिया इस गेंद पर। सामने आ गए हैं रवि बोपारा, स्कोर हो चुका है तिरतालीस रन, तीन विकेट नुकसान पर, पाँच दशमलव दो गेंदों के बाद। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को और यहाँ से कोशिश करिएगा भाई चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और जुड़ रहिए हमारे साथ। विनिंग टीम कौन सी है ब्रदर? राहुल, राहुल भाई देखिए मेरी तरफ से तो मैं सपोर्ट कर रहा हूँ यहाँ पर Colombo Stars को, Colombo Stars को सपोर्ट कर रहा हूँ। उम्मीद कर रहा हूँ Colombo Stars जो है इस मुकाबले को जीते, क्या जीत पाएगी वो तो वक्त बताएगा, मगर अभी शुरुआत तो अच्छी हुई है, शुरुआत अच्छी हुई है, देखना होगा यहाँ से किस तरीके से आगे होता है। चलिए लहरुआ की अब अगली गेंद एक बार फिर से पटकी हुई गेंद थी, आ, उसको खेलना चाहता था स्क्वायर लेग की दिशा में, गेंद जो है बिल्कुल जाके थाई पॉइंट पर टकराई है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर अभी भी यहाँ पर हो चुका है तिरतालीस रन, तीन विकेट नुकसान पर, पाँच दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। रवि बोपारा छह गेंदें खेली हैं, सात रन बनाए हैं। पावर प्ले का ये आखिरी ओवर है, अभी तो दो रन आए हैं इस ओवर से और मैं कहूँगा करंट रन रेट ठीक है सात दशमलव आठ दो की। मैंने काफ़ी दिन के बाद देखी है पावर प्ले के अंदर श्रीलंका प्रीमियर लीग में चार मैचेस हो गए, इतनी तेज़ी से रन कोई बना नहीं रहा था। चलिए यहाँ पर पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम की बात कर रहा हूँ मैं। चलिए अगली गेंद इस बार रवि बोपारा को चौथी गेंद सिंगल लिया इस गेंद पर रवि बोपारा ने। स्ट्राइक पे आ गए हैं निशान डिकवेला, इस बार फुलन की गेंद थी, सीधे बल्ले से हल्का तो खेलकर तेजी से एक रन दौड़ लिया यहाँ पर। डायरेक्ट हिट हुई जरूर है यहाँ पर, नॉन स्ट्राइकर एंड पे एक बार चेक जरूर करेंगे अंपायर। और यहाँ पर शायद हाँ जी हाँ, एक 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 कह रहे हैं एक गेंद बची है, मुझे लगता है शायद उंगली खड़ी की थी, ऐसा लग रहा है कि आउट दे दिया है। तो एक गेंद बची है इस, दो गेंद बची है इस ओवर की और देखना होगा किस तरीके से खेल चलता है। चवालीस रन बन चुके हैं, तीन विकेट नुकसान पर। धीमे गति से बल्लेबाजी कर रहे हैं रवि बोपारा। रवि बोपारा एक छोर से एक छोर संभाल के यहाँ पे बल्लेबाजी कर रहे हैं। जानते हैं कि डिकवेला जो है वो ताबड़तोड़ बल्लेबाज, अगर वो टिके तो एक बड़े स्कोर की तरफ बढ़ सकती है यहाँ पर। Because you are speaking good भाई, thank you comedian word भाई, thank you for supporting us. यहाँ पर चलिए अगली गेंद एक बार फिर से ऑस्टन के बाहर, इस बार कट किया है, गेंद गई है पॉइंट फील्डर के पास, कोई मौका नहीं यहाँ पर। मजा आ रहा है देखकर क्योंकि यहाँ पर पावर प्ले का ये आखिरी ओवर में मात्र सिर्फ तीन रन आए हैं। चौवालीस रन, तीन विकेट नुकसान पर, पाँच दशमलव पाँच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। निशान डिकवेला पंद्रह गेंदें खेली हैं, चौबीस रन बनाए हैं, दो चौके और दो छक्के लगाए हैं यहाँ पर।
आखिरी गेंद बची है इस पावर प्ले की, उसके बाद छः सात सात से लेकर पंद्रह ओवर का फेज आएगा। इस फेज के अंदर आपको देखना होगा क्या करना है, मगर थोड़ी सी इंजरी हुई है निशान डिकवेला को, थोड़ी सी इंजरी हुई है यहाँ पर। फिजियो जो है वो आए हैं यहाँ पर थोड़ा चेक करने के लिए, शायद आर्म पुल हुआ है या कंधा जो है खिंच गया है उनका। एक बार शॉट लगाते के टाइम पे जो है शायद कंधा जो थोड़ा थोड़ा खिंच गया है, इसलिए थोड़ा सा फिजियो आए हैं, बात कर रहे हैं उनसे यहाँ पर। तब तक आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। भाई आपका नाम क्या है? यहाँ पर रॉक रॉय भाई, मेरा नाम है दिवाकर मिश्रा, मैं हूँ दिल्ली से भाई। भाई दिवाकर भाई नाम है भाई का, बिल्कुल सही लिखा चेतन भाई ने। चेतन भाई यार आज एंट्री हमें छोटी वाली मिल नहीं रही, छोटी एंट्री नहीं मिल रही आज, बड़ी बड़ी एंट्री मिल रही है, लेनी नहीं है आज, बड़ी तो लेनी नहीं है, बड़ी ऐसे मारते हैं ये पकड़ के, ऐसा नहीं कर पाएंगे भाई। भाई please shout out shout out for Bangalore, love from Bangalore भाई, thank you Shridhar Shridhar भाई, thank you for supporting us. Shridhar भाई जुड़ चुके हैं हमारे साथ यहाँ पर। चलिए अगली गेंद है, आखिरी गेंद, इस बार इस गेंद को फ्लिक कर दिया यहाँ पर डीप मिड विकेट दिशा में चौका बटोरा इस गेंद पर निशान डिकवेला ने। लहरुआ मदशंका का ये ओवर काफ़ी अच्छा गया, सात ही रन दिए इस ओवर से। पावर प्ले का ये आखिरी ओवर था। छः ओवर के समाप्ति के बाद अड़तालीस रन तीन विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। करंट रन रेट आठ की है, अगर इसी रन गति से चलाते रहे और इसी रन इसी रन गति से अगर रन बनाते रहे तो एक सौ साठ तक पहुंच सकते हैं। एक सौ साठ रन मेरे को लगता है कि इस पिच के ऊपर इस पिच के ऊपर आसान नहीं होगा डिफेंड करना, क्योंकि यार ये पिच थोड़ी सी अलग लग रही है। ये पिछली पिचों की जो पिछली पिचें थी वो अलग पिच थी, ये दूसरी पिच है, ये दूसरी पिच यूज़ हो रही है। यहाँ पर थोड़ा सा घास कम है, गेंद जो है बल्ले पे अच्छी तरीके से आ रही है और बल्लेबाजी करने में थोड़ा सा मज़ा आएगा यहाँ पर बल्लेबाजों को, क्योंकि जो पिछली पिचें जो चार मैचों में यूज़ हुई हैं वहाँ गेंद पड़ने के बाद उछाल ले रही थी और तेज़ी तेज़ी से गेंद आप बॉडी की तरफ आ रही थी, मगर ये पिच पे जो है, इस पिच पे जो है गेंद पड़ने में थोड़ा सा रुक रही है, थोड़ी धीमी गति से आ रही है, इसलिए बल्लेबाज जो है वो शॉट लगा पा रहे हैं। इसलिए आज छः ओवर में अड़तालीस रन बने हैं, तीन विकेट नुकसान पर Colombo Stars का। पावर प्ले समाप्त हो चुका है, अब सात से लेकर पंद्रह ओवर का फेज जो है वो आ चुका है। यहाँ पर अब इनिंग बिल्डिंग फेज है ये, यहाँ से जो अच्छा खेलेगा वो मैच को पकड़े पकड़ेगा। यहाँ से देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर नए गेंदबाज, एक और गेंदबाज को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। क्या ये स्पिनर नहीं, तेज गेंदबाज लग रहे हैं, अब देखते हैं क्या क्या गेंदबाजी करेंगे। और नूर अहमद कब आएगा भाई? भाई नूर अहमद का मुझे नहीं पता राज भाई, वो तो अब दसुन शनाका के ऊपर डिपेंड करता है नूर अहमद को कब गेंद थमाएंगे। मेरे हिसाब से थमानी चाहिए थी, मगर यहाँ पर जो है खुद गेंदबाजी करने आए हैं। चलिए खुद गेंदबाजी करने आ गए दसुन शनाका। दसुन शनाका खुद गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। चलिए शनाका करेंगे गेंदबाजी इस ओवर की। हवा थोड़ी सी तेज़ चल रही है, मेरे हिसाब से नूर अहमद को ओवर देना चाहिए था यहाँ पर, क्योंकि आप ये पिच जो है थोड़ी सी घास कम लग रही है, थोड़ा सा ड्राई लग रही है ये पिच। यहाँ पर गेंद जो है स्पिन कर सकता है, मगर अभी तक अभी तक चांस नहीं लिया है यहाँ पर दसुन शनाका ने। चलिए यहाँ बात करते हैं, देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। Kundan Kumar, what a commentary sir, thank you Kundan Kumar भाई, thank you for supporting us. पहली गेंद दसुन शनाका की इस ओवर की रवि बोपारा है स्ट्राइक पर, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर अभी भी अड़तालीस रन तीन विकेट नुकसान पर, छः दशमलव एक गेंद हो चुकी है। ये सात से लेकर पंद्रह ओवर का फेज जो है वो टी ट्वेंटी के लिए बहुत अहम होता है। यहाँ से अब अब आप टारगेट करेंगे कि कितना रन हमें बनाना है यहाँ से, क्योंकि सात से लेकर पंद्रह ओवर में आपको सिंगल भी रोटेट करने और बाउंड्रीज भी लगानी पड़ेंगी। आपको ये जो रन रेट बनाई है आठ रन प्रति ओवर, उसका टेम्पो जो है वो सेट करना है। चलिए अगली गेंद दसुन शनाका की एक बार फिर से फुल रन की गेंद थी, बिल्कुल सीधे बल्ले से खेला दसुन शनाका ने, गेंद को फील्ड करा, कोई रन नहीं मिलेगा। रवि बोपारा उस टच में नजर नहीं आ रहा, शायद सेट हो रहे हैं, अपने आप को सेट टाइम दे रहे हैं। नौ गेंदें खेली रवि बोपारा ने, सिर्फ आठ रन बनाए हैं। थोड़ा सा रवि बोपारा से यही कहूँगा कि भाई थोड़ा बहुत जब मौका मिल रहा है अच्छी गेंद पर, जब खराब गेंद मिल रही है उस बाउंड्री लगाएं। अगर खराब गेंद को भी डिफेंस करेंगे तो फिर रन कौन सी गेंद बनाएंगे रवि बोपारा, ये देखना होगा। देख पहला आउट हो जा भाई बस, ओके भाई। बॉल भाई नोटिफिकेशन क्यों नहीं आया? प्रकाश भाई आपका नोटिफिकेशन को एक बार फिर से ऑफ करके ऑन कर लीजिए, शायद अगली बार आ जाए आपको। आज तो सिर्फ एक ही मैच है और कल जो है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स का मैच होगा। अगले गेंद एक बार फिर से स्लो वन गेंद है, इस गेंद को सिर्फ दिशा दिखाई, थर्ड मैन की दिशा में खेल दिया एक रन के लिए, तो एक रन और जुड़ता हुआ रवि बोपारा और Colombo Stars के स्कोर में उनचास रन तीन विकेट नुकसान पर छह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। राकेश भाई छोटी एंट्री मिल नहीं रही है भाई, बिल्कुल सही कह रहे हैं भाई, हो सकता है छोटी एंट्री मिल जाए क्योंकि पहली गेंद पर चौका लगा था, पहली गेंद पर चौका लगा था और कुछ लगता है कि छोटी एंट्री मिलनी चाहिए यार, मिलेगी चाहे बल्लेबाजी मिले चाहे गेंदबाजी मिले, मिलेगी जरूर आपको। सुरेश कुमार जी कह रहे हैं सी एस जीतेगा भाई, उम्मीद तो यही है सी एस जीत जाए भाई, हम भी सपोर्ट कर रहे हैं Colombo Stars को और Colombo Stars को सपोर्ट कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं Colombo Stars जो है इस मुकाबले जीते, मगर यहाँ से गेम चल नहीं रहा। लाइव मैच पे कहाँ देख पाएंगे भाई? लाइव मैच आप Deltin 7 ऐप पे देख लीजिएगा यार, लाइव मैच जो है Deltin 7 ऐप पे देख लीजिएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव मैंने पिन कर दिया, वहाँ लाइव देख सकते हैं। एक बार फिर से थोड़ा सा दसुन शनाका की ऑफ स्टंप की तरफ पटकी हुई गेंद थी, इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में खेला जरूर, यहाँ पर नूर अहमद से जस्ट आगे ये गेंद गिर गई और एक रन मिल गया डिकवेला को और स्कोर पहुंचता हुआ पचास रन तीन विकेट नुकसान पर, छः दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं। रवि बोपारा होंगे स्ट्राइक पर, चार गेंदें हो गई हैं इस ओवर के, मात्र दो रन दिए हैं। अच्छा ओवर जा रहा है दसुन शनाका का, अच्छी गेंदबाजी कर लेते हैं, अमूमन बहुत कम गेंदबाजी करते हैं और जब भी करते हैं इफेक्टिव गेंदबाजी करते हैं। करंट रन रेट में गिरावट आ चुकी है, सात दशमलव पाँच शून्य का करंट रन रेट हो चुका है। रवि बोपारा है स्ट्राइक पर, स्कोर हो चुका है पचास रन, तीन विकेट नुकसान पर छह दशमलव चार गेंदों के बाद। अगली गेंद दसुन शनाका के इस ओवर की, सामने मौजूद है रवि बोपारा, क्या बड़ा प्रहार करेंगे? जी हाँ, एक बार शॉर्ट पिच गेंद है, इस बार सर के ऊपर से निकल गई गेंद, फिर से सर सर के ऊपर से निकल गई गेंद रवि बोपारा के, तो अंपायर ने इसको वाइड करार दिया है। एक एक्स्ट्रा रन मिलता हुआ यहाँ पर कोलंबो स्टार की टीम को इक्यावन रन तीन विकेट नुकसान पर छह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। तो थोड़ा सा यहाँ पर संभली हुई बल्लेबाजी रवि बोपारा से अगर बात करें यहाँ पर पार्टनरशिप की, तो पार्टनरशिप बाईस गेंदों में पच्चीस रन की हो चुकी है। अगर इस रन को टोटल किया जाए तो इस पार्टनरशिप के अंदर निशान डिकवेला ने ही ज़्यादा रन जो है बनाए हैं यहाँ पर।
चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। रवि बोपारा को एक बार फिर से उंगलियां फेरी जरूर, थोड़े से पटकी भी गेंद, उसको कलाइयों के सहारे खेल दिया। डीप मिड विकेट दिशा में फील्डर मौजूद है। रवि बोपारा को यहाँ पर सिंगल मिलता हुआ इस सिंगल के साथ इस सिंगल के साथ स्कोर पहुंचता हुआ यहाँ पर तिरप बावन रन तिरप तीन विकेट नुकसान पर छह दशमलव पाँच गेंदें हो चुकी है। शायद इनिंग बिल्ड कर रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं कि इस पार्टनरशिप को थोड़ा सा लंबा किया जाए। दस ओवर तक अगर हम यहाँ पर दस ओवर में कम से कम साठ या अड़सठ या पैंसठ सत्तर रन तक जोड़ लेंगे तो शायद आखिरी ओवर में सौ रन बना, आखिरी दस ओवर में सौ रन बनाकर एक सौ सत्तर तक का स्कोर ले जा सकते हैं। शायद वो प्लान सोच रहे हैं डिकवेला और यहाँ पर रवि बोपारा, या फिर डिकवेला जो है वो खुद चांस लेना चाहते हैं। दसुन शनाका के इस ओवर की अगली गेंद इस बार स्ट्राइक पे मौजूद है डिकवेला। स्कोर हो चुका है बावन रन। आखिरी गेंद है इस सातवें ओवर की, क्या बड़ा प्रहार करेंगे या फिर जो है सिंगल रोटेट करेंगे, देखना होगा। सात दशमलव छः एक की करंट रन रेट चल रही है। अमूमन देखते नहीं है पहले बल्लेबाजी कर रही टीम की कि ऐसी इतनी तेज़ बल्लेबाजी कर रही है, क्योंकि अगर बात करें कुछ पिछले चार मुकाबलों की तो पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जो है इतनी तेज़ बल्लेबाजी कर नहीं रही थी। चलिए आखिरी गेंद है दसुन शनाका के इस ओवर के, एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद। देखिए ये पिच पे स्लोअर वन गेंद जो है वो कामयाब रहेगी। ऑस्टन के बाहर करा था कि इस गेंद को शफल किया था डिकवेला ने, मगर जाने दिए, मगर मिस मिस कर गए, इस गेंद को कट करने गए थे। तो स्कोर अभी भी बावन रन तीन विकेट नुकसान पर, सात ओवर समाप्त हो चुके हैं। तेरह ओवर बच्चे में हल्की हल्की धूप जो है वो खिल रही है, खिल कर रही है। शाम का समय, हल्की फुल्की धूप जो है वो आ रही है बची कुछ ही। सामने मौजूद है रवि बोपारा। आज यहाँ से बची, अब देखते हैं आठवां ओवर लेकर कौन आएगा। मगर दसुन शनाका ने अच्छा ओवर किया है, मात्र चार रन दिए हैं इस ओवर से। मेरे हिसाब से स्पिनर गेंदबाज को लाना चाहिए अब अब स्पिनर गेंदबाजों को लाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरत है, क्योंकि गेंद टर्न ज़रूर कर रही है। जब तेज़ गेंदबाजी उंगलियां फेर रहा है, स्लो वन डिलीवरी कर रहा है, तो स्पिनर स्पिनर गेंदबाज लाने के लिए इतनी देरी क्यों है? शायद डिकवेला से डर रहे हैं। नूर अहमद अगर आएंगे तो शायद डिकवेला को आउट कर सकते हैं, क्योंकि डिकवेला उनके पीछे जो है पड़ना शुरू करेंगे, उनके खिलाफ जो है बड़ा शॉट लगाने जाएंगे और शायद हो सकता है विकेट भी खो दें अपना। यहाँ पर क्या सोच रहे हैं दसुन शनाका वही जाने, क्योंकि एशिया एशिया कप जीते हुए कप्तान है भाई। भाई बोपारा तीस मार तो दस के मीटिंग में, क्या मीटिंग में प्लीज़ पे भाई, चलो बोपारा के तीस लगवाने का लगवा देंगे, जिस तरह बल्लेबाजी कर रहे हैं मार ही देंगे यार। चलिए यहाँ पर अब नूर को बुला लेगा, देखिए हमारी बात सुन ली गई है। नूर अहमद जो है वो गेंदबाजी करने के लिए आ चुके हैं, अफगानिस्तान के गेंदबाज हैं ये। ये चौवालीस मुकाबले खेल चुके हैं, तैंतालीस विकेट चटकाए हैं। इकॉनमी जो है वो सात दशमलव तीन आठ की रहती है। अब देखना होगा यहाँ से किस तरीके से अब गेंदबाजी करते हैं। यहाँ पर नूर अहमद, नूर अहमद के ओवर की पहली गेंद, आठवां ओवर कर रहे हैं यहाँ पर, और कोशिश यही है कि यहाँ से विकेट निकालें। देखते हैं क्या विकेट निकालने में कामयाब रहेंगे। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है यहाँ पर बल्लेबाज रवि भोपारा। रवि भोपारा अभी तक संभली हुई बल्लेबाजी कर रहे हैं, सिंगल्स रोटेट कर रहे हैं, ज़्यादा बड़े शॉट खेलना पसंद नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, और ये अच्छी सोचा। चलिए ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी इस बार, इस बार ड्राइव लगाया है, गेंद गई है कवर की दिशा में, फील्डर वहाँ पे मौजूद, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर, और इस एक रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो स्टार का तिरपन रन तीन विकेट नुकसान पर सात दशमलव एक गेंद के बाद। तो ये आठवां ओवर चल रहा है और धीमे धीमे पारी, पारी जो है वो कोलंबो स्टार की जो है धीरे धीरे बढ़ रही है। अगर थोड़ा बहुत यहाँ पर कोलंबो स्टार एक बल्लेबाज, क्योंकि आपके पास अभी भी सात विकेट हाथ में, एक बल्लेबाज अगर गैप्स में बाउंड्रीज बटोरे तो करंट रन रेट जो है वो थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ सकती है।
वही सोच होगी अब डिकवेला की कि शायद स्पिनर गेंदबाज आ चुके हैं, यहाँ पर थोड़ा सा चांस लिया जाए, एक आधा बाउंड्री जो है हर ओवर बटोरी जाए, क्योंकि करंट रन रेट को चाहेंगे कि आठ रन आठ रन प्रति ओवर के हिसाब से चलने दीजिए यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। नूर अहमद की ये गेंदबाजी दूसरी गेंद है इस ओवर की, फील्ड को सेटल कर लिया गया है। अगर बात करें यहाँ पर शॉर्ट थर्ड मैन पॉइंट का फील्डर जो है वो सर्कल के अंदर है, तो उसका टारगेट करेंगे नूर अहमद की अगली गेंद। एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, पड़ने के बाद गेंद टर्न हुई और मिस कर गए इस गेंद को और डिकवेला यहाँ पर कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर हो चुका है अभी भी तिरपन रन तीन विकेट नुकसान पर। अच्छी गेंद थी ये, पड़ने के बाद गेंद थोड़ी थोड़ा सा टर्न किया और बिल्कुल विकेट कीपर जॉर्डन कॉक्स के दस्तानों में ये गेंद है। यहाँ से थोड़ा सा डिकवेला जो है कदमों का इस्तेमाल कर सकते हैं स्पिनर गेंदबाज के सामने। और नूर अहमद के ओवर की अगली गेंद थोड़ा सा तेज करते हैं, धीमी गति से करना चाहिए। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से लेग स्टंप के बाहर ये गेंद थी, इस बार स्वीप कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है फाइन लेग की दिशा में चार रन के लिए। ये तो खराब गेंद थी, बिल्कुल टोटली खराब गेंद। पड़ने के बाद गेंद लेग स्टंप के बाहर निकली और उसको स्वीप किया, इनसाइड एज लगा और गेंद निकल गई फाइन लेग की दिशा में चार रन के लिए। डिकवेला के बल्ले से निकलता हुआ एक और चौका, स्कोर पहुंचता हुआ Colombo Stars का सत्तावन रन तीन विकेट नुकसान पर सात दशमलव तीन गेंदों के बाद। निशान डिकवेला तेईस गेंदें खेली हैं, तैंतीस रन बनाए हैं, चार चौके और दो छक्के लगा चुके हैं। अगली गेंद इस बार नूर अहमद के इस ओवर की डिकवेला को सिंगल लिया इस गेंद पर, फिर से फुल की गेंद थी, इस बार स्वीप किया है, एक रन तो मिल जाएगा और दूसरा रन भी दौड़ लेंगे। जी हाँ, अच्छी रनिंग बिटवीन यहाँ पर डिकवेला और रवि भोपारा के बीच में देखा कि थोड़ा सा फील्डर जो है वो थोड़ा सा दूर है और तुरंत जो है वो दो रन दौड़ लिए है इस गेंद पर। स्कोर पहुंचता हुआ उनसठ रन तीन विकेट नुकसान पर सात दशमलव चार गेंदों के बाद। तो इस ओवर के बात की तो सात रन आ चुके हैं चार गेंदों के अंदर। पांचवी गेंद देखना होगा किस तरीके से खेलते हैं यहाँ पर। चलिए लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। Deltin7 पर लाइव नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। गुरमीत सिंह भाई Deltin7 पर आप आईडी बनाइए, आईडी बनाने के बाद उसमें AE cricket का ऑप्शन है, AE cricket पे जाइए, वहाँ पे क्लिक करिए, AE cricket को उसमें खोलिए, जो मैच आ रहा है उस मैच पर क्लिक करिए, लाइव देख सकते हैं। Deltin7 पर तो लाइव देख रहे हैं गुरमीत सिंह भाई, और कहाँ लाइव देख रहे हैं। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ। साठ रन बन चुके हैं यहाँ पर, साठ रन बन चुके हैं, तीन विकेट नुकसान पर। स्ट्राइक पे होंगे रवि बोपारा। अभी तक संभली हुई बल्लेबाजी है, बारह गेंदें खेली हैं, ग्यारह रन बनाए हैं रवि बोपारा ने, एक चौका लगाया है। तो थोड़ा सा यहाँ पर रवि बोपारा जो है शायद एक एक छोर से एंकर रोल निभा रहे हैं और निशान डिकवेला जो है यहाँ पर आक्रामक रुख जो है वो अपनाएंगे इस पारी के अंदर। अगर दोनों बीच दोनों के बीच पार्टनरशिप की बात की जाए तो उनतीस गेंदों में चौंतीस रन की पार्टनरशिप हो चुकी है। नूर अहमद की ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद है रवि बोपारा, देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे इस गेंद को। एक बार फिर से मिडल स्टंप पे ये गेंद थी, सीधे बल्ले से गेंद को डिफेंस कर लिया, कोई रन नहीं मिलेगा रवि बोपारा को। यहाँ पर आठ ओवर की समाप्ति हो जाएगी, साठ रन तीन विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। तो यहाँ पर आठ ओवर की समाप्ति हो चुकी है, साठ रन बन चुके हैं, स्ट्राइक पे होंगे और निशान डिकवेला। लगता है बोपारा ने आज कसम ठा लिया है, कसम खा लिया है कि नहीं भाई मैं शॉट नहीं खेलूंगा, मैं आराम से खेलूंगा यहाँ पर। यहाँ पर चलते हैं और थ्री जी पी कितने किंग देखते हो भाई। तो चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। यहाँ पर जल्दी जल्दी आउट हो जा मेरा भाई, मेरा पैसा लगाया, कोई बात नहीं। एसएससी एग्जाम भाई, एग्जाम आप दे रहे हैं, पैसा अभी आप लगा रहे हैं, क्या हो रहा है यार ये। तो चलते हैं ज़रा यहाँ पर इंडिया जीतेगा दिल्ली, क्या बात कर रहे हैं भाई, क्या कर रहे हैं सर, प्रिडिक्शन करो ना कौन जीतेगा भाई। बता तो दिया गुरमीत सिंह भाई, मैंने बता तो दिया। यहाँ पर कोलंबो स्टार को सपोर्ट कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं कोलंबो स्टार जो है इस मुकाबले को जीते। कोलंबो स्टार को सपोर्ट करेंगे, उम्मीद करेंगे कोलंबो स्टार इस मुकाबले को जीते यहाँ पर। तो चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ, देखते हैं कौन आएगा गेंदबाजी करने के लिए अब यहाँ पर इस ओवर की। और जी हाँ, चतुरंगा चतुरंगा डिसिल्वा को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। नवा ओवर लेके आएंगे चतुरंगा डिसिल्वा। इसके बाद जो है वो टाइम आउट हो जाएगा, स्ट्रेटेजिक टाइम आउट हो जाएगा, तो इसलिए पहले उनको लेके आए हैं। बाएं हाथ के स्पिनर गेंदबाज हैं, ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी करते हैं और आज स्पिनर जो है वो काफ़ी खिलाए हैं कोलंबो की टीम ने। तो क्या चतुरंगा डिसिल्वा कुछ कमाल करके दिखाएंगे यहाँ पर। उन्नीस मुकाबले खेल चुके हैं, नौ विकेट चटकाए, इकॉनमी काफ़ी अच्छा रहता है चतुरंगा डिसिल्वा का। उम्मीदें यही है कि अच्छी गेंदबाजी करें। सर आपको तरह से कौन सी टीम स्ट्रांग लग रही है भाई? भाई देखिए मैं बताता रहा हूँ भाई, मैंने बताया तो कोलंबो स्टार को बोल रहे हैं, कोलंबो स्टार ठीक लग रही है बल्लेबाजी के लिए। तो मेरे को उम्मीद थी कि पिच थोड़ा सा देख के कि रन बन जाएंगे आज। चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ, देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए अगली गेंद इस बार एक बार फिर से यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे थे निशान डिकवेला को। ऑस्टम की तरफ गेंद थी, कट जरूर किया था, एक रन मिल गया इस गेंद पर डिकवेला को। स्ट्राइक पे आ गए हैं रवि बोपारा। स्कोर की अगर बात की जाए तो इकसठ रन बन चुके हैं, तीन विकेट नुकसान पर, आठ दशमलव एक गेंद हो चुकी है। चतुरंगा डिसिल्वा करेंगे गेंदबाजी यहाँ पर इस मुकाबले की। कोशिश यही है यहाँ पर रवि बोपारा की सिंगल लेके स्ट्राइक जो है वो डिकवेला को दे, खुद जो है बड़े शॉट ना खेलें, क्योंकि शायद हो सकता है कि इनिंग को बिल्ड कर रहे हैं, शायद अब आखिरी कुछ ओवर्स में जो है बड़े शॉट लगाना पसंद करेंगे, इसीलिए थोड़ा सा संभल के बल्लेबाजी कर रहे हैं। चलिए अगली गेंद चतुरंगा डिसिल्वा की ऑस्टम की तरफ गेंद थी, इस बार ड्राइव लगाया है, गेंद तो गई है सीधा कवर फील्डर के पास, एक ही रन मिलेगा, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर और इस एक रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो स्टार का बासठ रन तीन विकेट नुकसान पर। हॉली हॉली बिल्कुल धीरे धीरे जो है स्कोर को आगे बढ़ा रहे हैं, ज़्यादा कुछ रिस्क ले नहीं रहे हैं। जानते हैं कि एक बार फिर से कोलैप्स ना हो जाए यार, कहीं एक बार फिर से कोलैप्स ना हो जाए, इसलिए आराम से बल्लेबाजी कर रहे हैं। अब भाई you are so much energetic and you should give commentary at national level भाई। बिल्कुल उम्मीद करेंगे भाई श्रीधर भाई, कोशिश तो करते हैं, एनर्जी तो रहती है भाई, आप सब लोग बात करते रहते हैं, आप सब लोग प्यार देते रहते हैं, लाइक करते रहते हैं, सब्सक्राइब करते रहते हैं चैनल को, तो एनर्जी बनी रहती है हमारी भाई। चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है। अभी तक इस ओवर की अगर बात किया, दो गेंदें हो चुकी हैं, दो सिंगल, दो रन आए हैं इस ओवर से। क्या यहाँ पर गेम को आगे ले जाएंगे? विनोद सोनी भाई का नाम ले लिया भाई, नाम ले लिया आपका। डेस्परेट भाई कह रहे हैं विकेट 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 लो भाई। रौनक भाई कह रहे हैं रवि को आउट करो भाई, करते हैं भाई। निशान डिकवेला है स्ट्राइक पर, चतुरंगा डिसिल्वा कर रहे हैं गेंदबाजी। एक बार फिर से लेग स्टंप पे गेंद, इसको हल्का तो खेल कर लॉन्ग ऑन की दिशा में और एक रन बटोर लिया डिकवेला ने। स्ट्राइक पे फिर से ले आए हैं रवि बोपारा को। तो रवि बोपारा आज कसम खा के आए हैं बड़ा शॉट खेलना ही नहीं है। ये इनकी पारी देखकर मुझे शोएब मलिक की याद आ रही है, जिस तरह शोएब मलिक ने खेला था पहले मुकाबले में। God please out, okay okay bro okay, tension ना ले भाई।
चेतन भाई कह रहे हैं भाई रिस्क का रिवॉर्ड माने कर करें भाई, बिल्कुल रिस्क लेंगे तब तो काम होगा। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से चतुरंगा की थोड़ी सी शॉर्ट पिच गेंद थी, इस बार सीधे बल्ले से खेल कर लॉन्ग ऑन की दिशा में खेला इस शॉट को और एक रन बटोर लिए यहाँ पर रवि बोपारा ने। तो धीरे धीरे सिंगल सिंगल से गाड़ी चल रही है और सिंगल सिंगल से गाड़ी चला रहे हैं और मजे ले रहे हैं इस मुकाबले का। पावर यहाँ पर इसके बाद जो है वो टाइम आउट हो जाएगा, तो दो गेंदें बची हैं इस ओवर की। चतुरंगा डिसिल्वा हैं, अब गेंदबाजी कर रहे हैं, सामने है निशान डिकवेला। एक बार फिर से पांचवी गेंद, फिर से एक बार सिंगल ले लिया। ऑस्टम की तरफ गेंद थी, रूम बनाया जरूर था, इनसाइड एज लगा, गेंदबाज ने जब तक गेंद को फील्ड किया एक रन तो मिल जाएगा और दूसरा रन भी। जी हाँ, ओवर थ्रो का दूसरा रन भी मिलता हुआ यहाँ पर, दो लगातार दो रन आते हुए ओवर थ्रो का चतुरंगा डिसिल्वा ने नॉन स्ट्राइकर रन पे थ्रो किया, उसका बैकअप जो है वो कोई कर नहीं रहा था, इसलिए एक रन और मिलता हुआ यहाँ पर और निशान डिकवेला को। तो स्कोर होता हुआ 66 run, loss of 3 wicket, 8.5 गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। आखिरी गेंद बची है चतुरंगा डिसिल्वा के इस ओवर की, देखना होगा यहाँ से किस तरह से खेलते हैं। और शनाका का टाइम क्या है, जीतेगा सर, बिल्कुल सही बात है ऋषिकेश भाई। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से लेग स्टंप के बाहर ये गेंद थी, स्वीप करने गए हैं यहाँ पर, मगर गेंद गई शॉर्ट फाइनल की दिशा में, फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। नौ ओवर की समाप्ति हो चुकी है, 66 run, loss of 3 wicket. यहाँ पर स्कोर हो चुका है Colombo Stars का। स्ट्राइक पे होंगे रवि बोपारा, 15 गेंद में 13 रन बनाकर खेल रहे हैं, एक चौका लगाया अभी तक। स्ट्राइक रेट जो है वो छियासी का सतासी का है। और वहीं बात करें अब निशान डिकवेला का, डिकवेला ने भाई उनतीस गेंदें खेली हैं, चालीस रन बनाए हैं, चार चौके दो छक्के लगाए, उनका स्ट्राइक रेट जो है एक सौ अड़तीस का है। तो यहाँ से ड्रिंक्स ब्रेक हो चुका है, दो मिनट का ये ब्रेक होगा। इस ब्रेक में आप सब लोग जो है Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव सर्कल मैंने अंदर पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल मैंने पिन कर दिया है। पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है। डिपॉजिट करना बहुत ही आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। Deltin 7 ऐप पे टोटली एक्सचेंज है, लॉस कट बुक सेट और दोनों तरफ बुक सेट आप कर सकते हैं, दोनों तरफ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। कोई भी जीते कोई भी हारे, आप जरूर जीतेंगे Deltin 7 ऐप पे। मिनिमम बैट, अच्छी बात यह है कि मिनिमम बैट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का, सौ रुपये डिपॉजिट करके आप खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। आप वैसे तो जितना मर्जी अमाउंट भी डिपॉजिट कर सकते हैं, मैं मिनिमम की बात कर रहा हूँ। आप यहाँ पर कितना भी अमाउंट जो है वो डिपॉजिट करके खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। टोटली सेफ है, भरोसा है cricket live Hindi का, टेंशन मत लीजिएगा आप सब लोग। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके जो है वो आईडी क्रिएट करिए। रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए और पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। तो खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल मैंने पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, अगर बात करें तो शुरुआत अच्छी खासी हुई है, ठीक ठाक सी हुई है यहाँ पर। आ, देखते हैं अब क्या होता है यहाँ पर। मेरा नाम भी लेसर जी और के ऋषिकेश पाल भाई, ऋषिकेश पाल जी आपका नाम ले लिया है। एंट्री कब लेनी भाई cricket भाई, क्या करें एंट्री का, एंट्री मिल ही नहीं रही यार, दोनों दोनों नब्बे लगा रखी है, फायदा नहीं है एंट्री का।
ऐसे में तो फिर फंस जाएंगे ना, एक तरफ भी अगर मामला घिरा तो हम फंसे रह जाएंगे यहाँ पर। भाई जी मैंने आते ही आपके चैनल को लाइक मार दिया है sir, thank you Surendra Singh भाई, thank you for supporting us. भाई मेरा फ्रेंड भी सब्सक्राइब कर दिया है सर, thank you Shridhar भाई, thank you for supporting us, support किया आपने यहाँ पर। एक बार आप सब लोग जुड़ रही है चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब करके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। ड्रिंक्स ब्रेक खत्म हो रहा है मगर Deltin 7 पर जाना मत भूलिएगा, टोटली सेफ है और अच्छी बात है कि लोकल पेमेंट आप कर सकते हैं। डिपॉजिट के साथ साथ विड्रॉल बहुत फास्ट है, 15 मिनट के अंदर विड्रॉल जो है बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है और इंस्टेंट डिपॉजिट है। आपको जैसे डिपॉजिट करेंगे इंस्टेंट डिपॉजिट है आपका और डिपॉजिट करना भी बहुत आसान है। विनोद सोनी भाई मेरा नाम लो सर, बिल्कुल नाम ले लिया आपको, बिल्कुल ले लिया भाई। आ, वो जो करें आज कौन जीतेगा भाई, कोलंबो को सपोर्ट कर रहे हैं भाई, उम्मीद कर रहे हैं कोलंबो इस मैच को जीते, मगर कोलंबो अभी आराम से खेल रही है, समय ले रही है कोलंबो यार, ऐसे कैसे चलेगी कोलंबो का काम। कोलंबो बिल्कुल आसानी से आराम से खेल रही है। और टोनी शर्मा भाई कह रहे हैं मेरा नाम ले लो भाई, आप टोनी शर्मा भाई आपका नाम ले लिया है, टेंशन मत लीजिए आप सब लोग। इनिंग ब्रेक समाप्त किए, ड्रिंक्स ब्रेक खत्म हो रहा है यहाँ पर। शुरुआत में 3 विकेट खोए थे, लहरुआ कुमारा ने 3 विकेट चटकाए थे, उसके बाद थोड़ी सी एक पार्टनरशिप बिल्ड करी है रवि बोपारा और निशान डिकवेला ने, अच्छी सोच है। हो सकता है इसके बाद जो है वो यहाँ पर इसके बाद जो है थोड़ा सा गेम को आगे लेके जाएंगे और गेम को बढ़ाएंगे। अब देखते हैं किस तरीके से और यहाँ पर किस तरीके से गेम को आगे लेके जाते हैं। मैं सब हिसाब से अभी 11 और बचे हैं, अब थोड़ा सा यहाँ पर इंटेंट हो सकता है बड़े शॉट लगाने के लिए। नूर अहमद को बुलाया गया है फिर से यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए। नूर अहमद आ चुके हैं यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए। नूर अहमद के ओवर की पहली गेंद, 10वें ओवर की पहली गेंद, स्ट्राइक पे है रवि बोपारा। क्या रवि बोपारा अपना माइंडसेट चेंज करेंगे, क्या कुछ बड़े शॉट लगाएंगे? नूर अहमद की पहली गेंद है, ऑफ स्टंप के ज़्यादा बाहर ये गेंद थी, कट करने गए, बीट हो गए इस गेंद पर। पहली गेंद जो है वो डॉट गेंद, अच्छी गेंद थी, मगर थोड़ा दूर थी, थोड़ा दूर थी, एक्सपेक्ट नहीं की थी यहाँ पर रवि बोपारा ने कि गेंद ज़्यादा दूर करेंगे। चलिए अगली गेंद, दूसरी गेंद नूर अहमद के इस ओवर की 10वां ओवर है ये। अभी तक सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर रन की अगर बात की जाए तो रन बने हैं 66। अगली गेंद एक बार फिर से पड़ने के बाद गेंद बाहर की तरफ निकली है, इस बार ड्राइव लगाने गए, बीट हो गए, अच्छे टर्न, अच्छे टर्न एंड बाउंस मिला है यहाँ पर नूर अहमद को। पड़ने के बाद गेंद ने उछाल लिया और टर्न भी देखने को मिला है थोड़ा बहुत, थोड़ा पिच आसान नहीं होगी बल्लेबाजी करने के लिए यहाँ पर स्पिनर गेंदबाज के लिए। तो चलते हैं जरा अगली गेंद, एक बार फिर से लेग स्टंप पे गेंद इस बार स्वीप कर दिया, गेंद को भेजा है स्क्वायर लेग की दिशा में, फील्डर मौजूद, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर और स्कोर पहुंच जाएगा, स्कोर पहुंच जाएगा यहाँ पर 67 run, loss of 3 wicket. 10वां ओवर चल रहा है, current run rate power play में 8 की थी मगर अब गिरकर 7.05 की हो चुकी है। शायद एक बल्लेबाज को, एक बल्लेबाज को यहाँ पर चांस लेना होगा बड़े शॉट लगाने के लिए। आ, यहाँ पर अब देखते हैं क्या होता है। आ, नम्रता मौर्य जी, नम्रता मौर्य जी लाइव मैच दिखाना जो है कॉपीराइट कंटेंट होता है, हम लाइव नहीं दिखा सकते, हमारे पास अथॉरिटी नहीं है। कमेंट्री कर सकते हो, कमेंट्री सुन लीजिएगा। लाइव देखना हो Deltin 7 आपको ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में लाइव में पिन कर दिया। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से मिडल स्टंप पे गेंद थी, इस गेंद को रिवर्स स्वीप जरूर किया मगर गेंद गई शॉर्ट थर्ड में की दिशा में, फील्डर मौजूद है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो यहाँ पर नूर अहमद का ये ओवर अच्छा जाता हुआ, 4 गेंदें हुई हैं सिर्फ इस ओवर की, मात्र एक रन आया है।
क्या यहाँ पर नूर अहमद जो है प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं? जी हाँ, प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं क्योंकि रन बनाने नहीं दे रहे हैं बल्लेबाजों को और करंट रन रेट में जो है गिरावट गिरावट आ रही है यहाँ पर। चलिए अगली गेंद इस बार नूर अहमद के इस ओवर की सामने मौजूद है नौशान डिकवेला। डिकवेला को अगली गेंद बार फिर से रिवर्स स्वीप करने की कोशिश, इस बार गेंद गई है यहाँ पर डीप पॉइंट की दिशा में फील्डर मौजूद है, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। तो यहाँ पर रन बनाना थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है बल्लेबाजों को, क्योंकि यहाँ से चांस नहीं ले रहे, चांस नहीं ले रहे हैं बल्लेबाज रन बनाने के लिए। तो एक बल्लेबाज को थोड़ा सा कदमों और अपने ताकत का प्रयोग करना होगा, तभी यहाँ से तभी यहाँ से गेम जो है वो आगे चलता रहेगा। देखते हैं भी क्या होता है। लाइक करिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दिए चैनल को। यहाँ पर किस तरीके से गेम जो है आगे चलता है। नूर अहमद क्या बोल के अगली गेंद एक बार फिर से मिडल स्टंप पे ये गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला जरूर है, लॉन्ग ऑफ की दिशा में एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्कोर पहुंचता हुआ sixty nine run loss of three wicket, sixty nine run loss of three wicket score हो चुका है यहाँ पर जो है अब Colombo Stars का। तो यहाँ पर अगर बात की जाए तो शुरुआत अच्छी थी, पावर प्ले में आपने अड़तालीस रन बनाए, उसके बाद सिर्फ और उसके बाद ज़्यादा रन बनाए नहीं है आपने, मतलब यूँ कहें कि आपने सिर्फ इक्कीस रन बनाए अगले अगले जो पिछले चार ओवर के अंदर में, तो ये बहुत ही कम है रन रेट में और गिरावट आ चुकी है छः दशमलव नौ शून्य का। और यहाँ पर करंट रन रेट हो चुका है। क्या यहाँ से अब एक बल्लेबाज को थोड़ा सा चांस लेना होगा बड़े शॉट लगाने के लिए? मेरे हिसाब से निशान डिकवेला को आप चांस लेना चाहिए या फिर रवि बोपारा, क्योंकि रवि बोपारा उन्नीस गेंदें खेली हैं, पंद्रह रन बनाए हैं, शायद उनको एक छोर से एंकर रोल निभाने के लिए भेजा गया था, मगर अब अब सिर्फ साठ गेंदें बची हैं इस पारी की और साठ गेंदों में अब देखना होगा कितने रन और बनते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर Colombo Stars को सपोर्ट कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं Colombo Stars जो है इस मुकाबले जीते। बस साठ गेंदें बची हैं इस पारी की, कोशिश यही है इन साठ गेंदों में थोड़ा सा रन गति को बढ़ाया जाए और रन बटोरे जाए, क्या एक सौ साठ तक अपनी टीम का स्कोर लेके जा सकते हैं, क्योंकि अगले आ, कुछ ओवर में रन बनेंगे। चलिए अगली गेंद, पहली गेंद इस बार चतुरंगा की सीधे बल्ले से खेला जरूर है, फील्डर के ऊपर से बिल्कुल लॉन्ग ऑफ के ऊपर से खेल दिया इस शॉट को छह रन के लिए। काफी देर के बाद रवि बोपारा ने अपने बाजुएं खोली और छक्का बटोरा इस गेंद पर, अच्छा शॉट था इस बार रवि बोपारा का। चतुरंगा डिसल्वा की बाएं हाथ से स्पिन गेंदबाजी करते हैं, थोड़ा सा फुल की गेंद थी, सीधे बल्ले से खेला, बिल्कुल बल्ले के बिल्कुल बीचे बीच ये गेंद लगी और छह रन बटोर लिए रवि बोपारा ने। अगली गेंद चतुरंगा डिसिल्वा की दूसरी गेंद एक बार फिर से रवि बोपारा को, इस बार फिर से ऑप्शन के बाहर ये गेंद थी, कट करने गए, इनसाइड एज लगा और वहां पर कवर फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया। दो गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, स्कोर अभी पचहत्तर रन तीन विकेट नुकसान पर, दस दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। तो थोड़ा सा यहाँ से कोशिश करिए, थोड़ा सा यहाँ से कोशिश करिए बोपारा ने बड़े शॉट लगाने के लिए। एक बार फिर से ऑस्टन के बाहर ये गेंद कट कर दिया, गेंद गई है पॉइंट फील्डर के पास, रन लेने की कोशिश मना कर दिया वहां पर डिकवेला ने। तो यहाँ पर तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, मात्र सिर्फ छह रन आए हैं, स्कोर हो चुका है पचहत्तर रन तीन विकेट नुकसान पर। पहली गेंद पर छक्का लगाने के बाद शायद यहाँ पर सिंगल तलाश रहे हैं अब रवि बोपारा, तो क्या सिंगल मिल पाएगा वो देखने वाली बात होगी यहाँ पर। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से चौथी गेंद, एक बार ऑस्टन के बाहर ये गेंद थी, इस बार कवर की दिशा में खेला शॉट, थोड़ा सा हाई फायर किया और ग्राउंड यहाँ पर गेंद गई कवर कवर बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए एक और चौका इस ओवर में आता हुआ। पहली गेंद पर छक्का लगाया था और दूसरी दो गेंदें लगातार डॉट आई, उसके बाद चौथी गेंद पर चौका बटोरा, स्कोर पहुंचा स्कोर पहुंचता हुआ 79 रन लॉस ऑफ थ्री विकेट। थोड़ा सा इंटेंट दिखाया है रवि बोपारा ने यहाँ से रन बनाने का, तो क्या यहाँ से स्कोर जो है वो बन पाएगा। चलिए अगली गेंद चतुरंगा की, इस बार रवि बोपारा को बढ़िया ये गेंद थी, इस बार इस बार गेंद पर कोई रन नहीं मिला। पांचवी ये गेंद थी इस ओवर की, दस रन आ चुके हैं इस ओवर में। स्कोर होता हुआ 79 run loss of three wicket दस दशमलव पाँच गेंदों के बाद। अगली गेंद चतुरंगा डिसिल्वा की इस ओवर की, सामने है रवि बोपारा। एक बार फिर से आखिरी गेंद पर सिंगल लेके स्ट्राइक रखेंगे अपने पास। सिंगल लेने आपको ये देखना होगा दो रन मिल जाएंगे। जी हाँ, रनिंग बिटवीन काफी अच्छी, थोड़ी सी मिसफील्ड हुई वहां पर फील्डर से और दो रन दौड़ लिए यहाँ पर रवि बोपारा ने, मगर एक बार रनआउट चेक होगा। ऐसा लग रहा है कि रन आउट हो चुके हैं, ऐसा लग रहा है कि आउट होंगे यहाँ पर रवि बोपारा, क्योंकि रन दूसरे एक रन था वहां पर, दूसरा रन लेने गए थे और बिल्कुल स्ट्राइकर एंड पे थ्रो किया वहां पर फील्डर ने और विकेट कीपर जॉर्डन कॉक्स ने गेंद को पकड़ा और स्टंप पे लगाया। एक बार चांस बन रहा है, लग रहा है कि शायद पहुंच नहीं पाएंगे। अब देखना होगा क्या पहुंच पाएंगे कि नहीं, यहाँ पर देखने वाली बात होगी कि आउट होंगे। जी हाँ जी हाँ, यहाँ पर आउट होंगे। यहाँ पर रवि बोपारा हो जाएंगे रन आउट। दूसरा रन लेने की कोशिश थी और यहाँ पर रन आउट के रूप में अपना विकेट जो है वो खो देंगे यहाँ पर जो है रवि बोपारा। रवि बोपारा ने बनाए सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर 25 गेंदों में 25 रन। अच्छा लग रहा था, इस ओवर में बड़े शॉट खेल रहे थे, दो चौके एक छक्का लगाया है और स्कोर हो होता हुआ 79 run loss of four wicket ग्यारह ओवर की समाप्ति के बाद। तो आप देखते हैं नए बल्लेबाज कौन होंगे, स्ट्राइक पे होंगे निशान डिक्वेला। तो यहाँ से बची है सिर्फ चौवन गेंदें। अब चौवन गेंदों का देख, अब चौवन गेंदों में देखते हैं कितने रन और जोड़ते हैं। इस ओवर की शुरुआत अच्छी हुई है, ग्यारह रन आए हैं इस ओवर से, मगर एक महत्वपूर्ण विकेट रवि बोपारा खो दिया। रवि बोपारा जैसे ही बड़े शॉट लगाने गए अपना विकेट जो है रनआउट के रूप में खो दिया है। देखते हैं यहाँ देखते हैं यहाँ से किस तरीके से खेल जो है वो आगे बढ़ता है। नए बल्लेबाज आते हुए यहाँ पर लग रहा है दिनेश चंडीमल को भेजा गया है बल्लेबाजी करने के लिए। यहाँ पर दिनेश चंडीमल क्या बल्लेबाजी करने आएंगे, देखते हैं यहाँ पर। जी हाँ, दिनेश चंडीमल लग रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए आ रहे हैं। यहाँ पर चार विकेट खोए हैं, अभी भी चौवन गेंदें बची हैं। कितना स्कोर हो सकता है? मेरे हिसाब से शायद एक डेढ़ सौ रन तो क्रॉस करना चाहिए, डेढ़ सौ प्लस स्कोर जो है वो खड़ा करना चाहिए। क्या खड़ा कर पाएंगे यहाँ पर, वो देखने वाली बात होगी। यहाँ पर लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। काफी लोगों ने स्ट्रीम को लाइक नहीं किया है, एक बार स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जुड़ जाइएगा हमारे साथ इस मुकाबले में। मुकाबला काफ़ी बढ़िया रहेगा और मेरे हिसाब से कुछ अब जो है आतिशी पारी जो है देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर दिनेश चंडीमल को भेजा गया है बल्लेबाजी करने के लिए। बीस मुकाबले खेले हैं, पाँच सौ बत्तीस रन बनाए हैं, तीन बार अर्धशतक लगा चुके हैं, एक सौ उनतालीस का स्ट्राइक रेट रहता है और बेस्ट जो है वो अस्सी रन का है यहाँ पर इनका। दिनेश चंडीमल वैसे बड़े शॉट लगाना पसंद करते ज़रूर हैं, मगर आते ही क्या बड़े शॉट लगा सकते हैं वो देखना होगा। यहाँ पर एक और स्पिनर गेंदबाज को शायद बुलाया गया है यहाँ पर बारहवीं ओवर के लिए। प्रदीप भाई, batting is like stock market, no profit and no loss are assured.
प्रदीप भाई देखिए ये तो लीग ऐसी चल रही चलिए नूर अहमद की ये गेंद थी, एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद इसको स्वीप किया, गेंद को भेजा मिड विकेट दिशा में, फील्डर मौजूद है, एक रन मिल जाएगा डिकवेला को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज अब यहाँ पर दिनेश चंडीमल। देखते हैं दिनेश चंडीमल किस तरीके से खेलते हैं। यहाँ पर जुड़ रही है, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए यहाँ पर, और यहाँ से देखते हैं कितना स्कोर है। थोड़ा सा स्टार्ट जो है जिस तरीके से मिला है उसके बाद थोड़ा सा कैपिटलाइज करने में शायद आना कहानी कर रहे हैं, थोड़ा सा कैपिटलाइज करेंगे तो सही होगा। यहाँ पर क्रिस्टल क्रिस्टल साहब भाई कह रहे हैं यहाँ पर कोलंबो विन है भाई। देखो भाई उम्मीद तो हम भी कर रहे हैं कोलंबो की। जब्बीर शेख भाई कह रहे हैं, जब्बीर शेख भाई आपका नाम ले तो लिया, कितना घबरा क्यों रहे हैं आप। चलिए अगली गेंद इस बार फिर से यहाँ पर दिनेश चंडीमल को सीधे बल्ले से खेला ज़रूर, एक रन मिल जाएगा दिनेश चंडीमल को। जी हाँ, यहाँ पर रन लेने के लिए दौड़े जरूर थे बपारा, मगर पहुंच नहीं पाए। दो रन थे ही नहीं, वैसे एक रन लेते तो शायद संतुष्ट रहते। स्कोर हो चुका है बयासी रन, चार विकेट नुकसान पर, ग्यारह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे हैं नूर अहमद, नूर अहमद कर रहे हैं गेंदबाजी और स्ट्राइक पे हैं डिकवेला। डिकवेला जो है बयालीस रन बनाकर खेल रहे हैं, आठ रन दूर है अपने अर्धशतक से। इस ओवर की अगली गेंद, तीसरी गेंद निशान डिकवेला को इस बार नूर अहमद की। एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद इस बार कट कर दिया, गेंद जाती हुई सीधा यहाँ पर डी पॉइंट की दिशा में चार रन के लिए। गैप था वहाँ पर, गैप था वहाँ पर, गैप को ढूंढा डिकवेला ने और चौका बटोरा इस गेंद पर। धीरे धीरे अब अपने अर्धशतक की तरफ बढ़ते हुए निशान डिकवेला छियालीस रन बनाकर खेल रहे हैं, तैंतीस गेंदों का सामना किया है, पांच चौके दो छक्के लगा चुके हैं, छियासी रन चार विकेट नुकसान पर, ग्यारह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। तो थोड़ा सा यहाँ से रन गति को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और निशान डिकवेला। आ, भाई मैं इंडिया मैं इंडिया होता होता मेरे को जेल में डाल देते फॉर बीइंग टू क्या टू नंबर। चलो कोई बात नहीं पड़ती भाई, कोई जेल में नहीं है। ऐसे तो डाल दिया होता तो कम से कम लगा लो कि काफ़ी जनता तो है अंदर ही होती, फिर जेल भर जाते हैं ना, दिक्कत ये है। तो चलते हैं जरा अगले गेंद की तरफ। एक बार फिर से बड़ा शॉट खेला इस गेंद पर निशान डिकवेला ने, चौका बटोरा। दो बैक टू बैक चौके आते हुए यहाँ पर डिकवेला के बल्ले से स्कोर पहुंचता हुआ कोलंबो स्टार का नब्बे रन चार विकेट नुकसान पर, ग्यारह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं। डिकवेला जो है वो चौंतीस गेंदों में पचास रन बना लिए हैं, पूरे कर लिए अपना अर्धशतक, छह चौके और दो छक्के लगाए थे। अब यहाँ से निशान डिकवेला को अंत तक बल्लेबाजी करनी पड़ेगी अगर यहाँ से अपनी टीम का स्कोर एक सौ साठ के पार ले जाना है तो। यहाँ पर अभी दो गेंदें बची हैं इस ओवर की, दस रन आ चुके हैं इस ओवर से। पिछले ओवर में आए थे ग्यारह रन, इस ओवर में आए दस रन, इक्कीस रन आ चुके हैं। अगर बात की जाए चौदह दस गेंदों के अंदर तो थोड़ा सा रन गति में अब इजाफा करने की कोशिश कर रहे हैं निशान डिकवेला। चंडीमल को भी भेजा गया है यहाँ पर बड़े शॉट लगाने के लिए। हवा थोड़ी सी तेज चल रही है इस ग्राउंड में, हवा तेज चल रही है इसलिए थोड़ा बहुत रुकावट हो रही है मुकाबले के अंदर, कभी विल्स जो है वो गिर जा रही है, हवा काफ़ी तेज़ है। चलिए चलते हैं अगली गेंद की तरफ। पांचवी गेंद नूर अहमद की, सामने मैच मौजूद यहाँ पर डिकवेला एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, स्वीप कर दिया इस गेंद को। गेंद जाती हुई स्क्वायर लेग फील्डर के पास, एक रन मिल जाएगा, स्ट्राइक पे आ जाएंगे यहाँ पर बल्लेबाज एक स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज यहाँ पर जो है डिकवेला। स्कोर हो चुका है इक्यानवे रन चार विकेट नुकसान पर, ग्यारह दशमलव पाँच गेंदें हो चुकी हैं। अब यहाँ से कौन सा बल्लेबाज, या निशान डिकवेला ही शॉट खेलेंगे। अब यहाँ पर दसुन शनाका को सोचना होगा कि यहाँ पर निशान डिकवेला को आउट किया जाए, क्योंकि वो बड़े शॉट लगाने का काम कर देंगे यार। चलिए देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। ग्यारह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं, लगभग ग्यारह दशमलव पाँच गेंदें हो गई हैं। आखिरी गेंद नूर अहमद की दिनेश चंडीमल को ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, कट करा वहां पर और डी पॉइंट पर फील्डर मौजूद है, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। तो यहाँ से ओवर की समाप्ति होती हुई अब बारह ओवर समाप्त हो चुके हैं, चौरानवे रन चार विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। और अब स्ट्राइक पे होंगे दिनेश चंडीमल। निशान डिकवेला इक्यावन रन बनाकर खेल रहे हैं, इनका अब अंत तक खेलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अड़तालीस गेंदें बची हैं इस पारी की। कोशिश यही है कि अड़तालीस गेंदों में कम से कम अस्सी रन जोड़कर अब टीम का स्कोर जो है एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक पहुंचाया जाए तो बन सकता है। अगर यहाँ से आ, जो है दोनों बल्लेबाज फायर पावर दिखाएं, हर ओवर में दस रन प्रति ओवर के हिसाब से अगर रन बनाए तो यहाँ पर यहाँ पर भाई run rate is good, does not feel like loses भाई। रन रेट अच्छा है भाई, रन रेट तो अच्छा है, मगर ये पिच अलग है भाई आज। आज प्रदीप भाई ये पिच अलग है, यहाँ पर ये पिच वो वाली पिच नहीं जो पिछले जो पिछले चार मुकाबले वहाँ पर खेले गए। ये पिच बल्लेबाजी के लिए अच्छी लग रही है, अच्छा सरफेस है, गेंद पड़ने के बाद बल्ले पे आसानी से आ रही है। मगर अगर दूसरी पिच देखी जाए, जैसे कल की पिच थी तो वहाँ पर गेंद पड़ने के बाद बहुत तेज़ निकलती थी, बल्लेबाज के लिए टाइम नहीं मिलता था शॉट लगाने का। तो आज थोड़ा सी पिच जो है वो कहीं ना कहीं नेचुरल पिच लग रही है गेंदबाज और बल्लेबाज के लिए, खासकर बल्लेबाज के लिए। बल्लेबाजी के लिए पिच सरफेस अच्छा लग रहा है। आप देखते हैं यहाँ से किस तरीके से बल्लेबाजी करती है Colombo Stars की टीम, क्योंकि अभी भी अड़तालीस गेंदें बची हैं इस पारी के। चलिए यहाँ पर अब दसुन शनाका खुद गेंदबाजी करना है। पहली गेंद तेरहवें ओवर की, सामने मौजूद है दिनेश चंडीमल। क्या बड़ा करेंगे यहाँ पर? जी हाँ, यहाँ फिर से मिडल स्टंप पे गेंद कलाई के सारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग की दिशा में। फील्डर डाइव लगा रहे हैं गेंद को रोकने के लिए, मगर रोक नहीं पाएंगे। जब डाइव लगाई है गेंद पीछे रह गई, फील्डर आगे निकल गए और चौका मिल जाएगा। एक और मिसफील्ड का चौका आता हुआ यहाँ पर Colombo Stars के खाते में और दिनेश चंडीमल का यहाँ पर पहला चौका। स्कोर पहुंचता हुआ छियानवे रन चार विकेट नुकसान पर बारह दशमलव एक गेंद हो चुकी है। यहाँ पर इस बार किस्मत का चौका मिला है, किस्मत का चौका मिला है दिनेश चंडीमल को। चौका था नहीं, चौका था नहीं और चौका मिल गया इस गेंद पर। चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, देखते हैं किस तरीके से गेम जो है वो आगे बढ़ता है, जुड़ रही है। देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में और किस तरीके से गेम चलता है। यहाँ पर आगे बढ़ते रहिए, इस गेम को आगे ले जाते रहिए यहाँ पर और जुड़ रही है हमारे साथ इस मुकाबले में। सामने मौजूद हैं बल्लेबाज अब दसुन शनाका, मुख्य गेंदबाजी कर दसुन शनाका सिंगल लिया है दूसरी गेंद पर दिनेश चंडीमल ने। स्ट्राइक पे आगे है निशान डिकवेला। स्कोर हो चुका है सत्तानवे रन चार विकेट नुकसान पर बारह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। अगर बात करें यहाँ पर पार्टनरशिप जो है वो गलत दिखा रही है आपको, सत्तानवे रन की पार्टनरशिप दिख रही है चौहत्तर गेंदों में, तो ये गलत दिख रही है। अभी थोड़ी देर में आपको अपडेटेड मिल जाएगा वर्जन।
तो अगर बात करें यहाँ से मुकाबले की तो मुकाबला जो है वो धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ रहा है। दसुन शनाका, दसुन शनाका के ओवर की अगली गेंद, तीसरी गेंद सामने है निशान डिकवेला। इस बार इस बार बड़ा प्रहार किया, चौका बटोरेंगे। थोड़ा सा शॉर्ट पिच गेंद थी, इसको अपर कट की तरह खेल दिया। फर्स्ट स्लिप से गेंद निकल गई है थर्ड मैन की दिशा में और चौका मिल जाएगा इस गेंद पर। इस चौके के साथ स्कोर पहुंचता हुआ यहाँ पर Colombo Stars का 101 रन चार विकेट नुकसान पर। तो लग रहा है कि यहाँ से अब आप रन बनाने का इंटेंट जो है वो दिखाते हुए नजर आ रही है। यहाँ पर Colombo Stars की टीम तो, तो अच्छी सोच है और चाहेंगे एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक का स्कोर जो है वो पहुंचाया जाए, अपनी टीम को आगे ले जाया जाए। तो थोड़ा सा यहाँ पर अच्छी सोच है निशान डिकवेला की और बाउंड्रीज बटोर रहे हैं, अच्छी बात है ये। और नौ रन आ चुके हैं इस ओवर में तीन गेंदों के अंदर। ये पहला चौका लगाया था इस, इस ओवर का यहाँ पर चंडीमल ने और दूसरा लगाया डिकवेला ने। तो चौथी गेंद यहाँ पर दसुन शनाका के इस ओवर की तेरहवा ये ओवर है। तेरहवें ओवर की चौथी गेंद इस बार सिंगल लिया है, स्लोअर वन गेंद थी और इस गेंद को कलाइयों के सहारे खेल दिया डीप मिड विकेट दिशा में। एक रन के लिए फील्डर मौजूद है वहां पर। इस सिंगल के साथ स्कोर पहुंचता हुआ Colombo Stars का 102 रन चार विकेट नुकसान पर बारह दशमलव चार गेंदों के बाद। तो धीरे धीरे गेम को आगे लेके जा रहे हैं बल्लेबाज। आज अच्छी बल्लेबाजी करी है, एक छोर से टिक कर बल्लेबाजी करी है निशान डिकवेला ने। क्या अपनी टीम का स्कोर एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक पहुंचा पाएंगे? अगर ध्यान रखिएगा ये वो वाली पिच नहीं, एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी रन डिफेंड हो जाएंगे। यहाँ पर अगर दूसरी टीम के पास अच्छी बल्लेबाजी है तो वो रन चेज यहाँ पर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा ये पिच अच्छी है बल्लेबाजी करने के लिए। चलिए अगले गेंद एक बार फिर से शॉर्ट पिच गेंद है, इस गेंद को वाइड करार करार देंगे क्योंकि सर के ऊपर से ये गेंद निकल गई और वाइड करार दिया अंपायर ने इस गेंद को और एक रन और जुड़ता हुआ Colombo Stars की टीम के खाते में एक सौ तीन रन बन चुके हैं, चार विकेट नुकसान पर। बारह दशमलव चार गेंदें हो चुकी है। स्ट्राइक पे हैं यहाँ पर दिनेश चंडीमल। आप देखना होगा आगे किस तरीके से गेम चलता है यहाँ पर। अभी तो ठीक लग रहा है, अभी तक मोमेंटम जो है वो काफ़ी हद तक Colombo Stars के हाथ में लग रहा है। अगर करंट रन रेट की बात की जाए तो आठ दशमलव एक तीन का यहाँ पर करंट रन रेट हो चुका है। जिस तरीके की शुरुआत हुई थी उसके बाद बीच में डाउनफॉल आया था, मगर डाउनफॉल के बाद अब जब डिकवेला जो है बड़े बड़े शॉट लगा रहे हैं तो रन रेट जो है वो बढ़ते नजर आ रही है। चलिए अगली गेंद है इस बार आ, सामने मौजूद है निशान डिकवेला। आखिरी गेंद है दसुन शनाका के इस ओवर की। एक बार फिर से लेग स्टंप पे ये गेंद है, इस कलाई सारे खेल देंगे इसको लॉन्ग ऑन की दिशा में। एक रन और जुड़ता हुआ आ, खाते में। तो यहाँ पर इस ओवर की अगर बात की जाए तो टोटल यहाँ पर बारह रन आ चुके हैं। स्कोर हो चुका है एक सौ चार रन चार विकेट नुकसान पर बारह दशमलव पाँच गेंदें हो चुकी हैं। और डिकवेला जो है वो छप्पन रन मारकर खेल रहे हैं, सैंतीस गेंदों का सामना किया है। यहाँ से थोड़ा सा संभली बल्लेबाजी। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। अब दसुन शनाका के ओवर की अगली गेंद, आखिरी गेंद है इस ओवर की, तेरहवें ओवर की। काफ़ी धीमी गति से गेंदबाजी कर रहे हैं, थोड़ा ज़्यादा पेस नहीं लगा रहे हैं, ताकत नहीं लगा रहे हैं, यहाँ पर स्लोअर गेंद कर रहे हैं। एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद, एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, उसको कट कर दिया और गेंद निकल गई फिर से फर्स्ट स्लिप के तरफ से और चौके के लिए। तो एक और चौका इस ओवर में आता हुआ, एक और बाउंड्री बटोरी है और निशान डिकवेला ने। तो तेरह ओवर की समाप्ति हो चुकी है, एक सौ आठ रन चार विकेट नुकसान पर यहाँ पर स्कोर हो चुका है। Colombo Stars का स्ट्राइक पे होंगे दिनेश चंडीमल। अब देखते हैं चौदहवां ओवर लेके कौन आएगा। बयालीस गेंदें बची हैं इस पारी की, अब देखना होगा बयालीस गेंदों में कितने रन और बनाते हुए नजर आएंगे। आप सब लोग जुड़ जाइएगा। Deltin7 ऐप के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में मैंने पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। आप टोटली लॉस कर एंड बुक सेट आप कर सकते हैं, टोटली ट्रेड कर सकते हैं क्योंकि एक्सचेंज है। विड्रॉल जो है पंद्रह मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है। डिपॉजिट करना बहुत ही आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin7 ऐप पे। यहाँ से यहाँ से जो है मुकाबला काफ़ी बढ़िया रहेगा, यहाँ पर जो है काफ़ी बढ़िया मुकाबला रहेगा। आप देखते हैं किस तरीके से गेम जो है वो आगे की तरफ बढ़ता है। यहाँ पर अगर स्कोर की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा स्कोर रह हो चुका है और करंट रन रेट जो है वो साढ़े आठ के करीब बढ़ रही है। अभी बयालीस गेंदें बची हैं, सत्तर रन और जोड़ते हैं, एक सौ अठहत्तर तक का स्कोर जा सकता है। अगर सात ओवर में सत्तर रन और जोड़ते हैं तो सिकंदर रजा, सिकंदर रजा का लेके आए हैं। सिकंदर रजा को गेंदबाजी करने के लिए पहला ओवर काफ़ी महंगा गया था, दस रन मिले थे उस ओवर में यहाँ पर। और किस तरीके से गेम रहेगा, चलो चलते हैं ज़रा, आप देखते हैं कौन करेगा गेंदबाजी, क्योंकि यहाँ से गेंदबाजी टाइट करनी होगी, शायद यहाँ से गेंदबाजी टाइट करनी होगी अगर यहाँ पर रन रोकने, अगर थोड़े बहुत भी यहाँ से अगर मौका दिया अनुशांत डिकवेला को तो यहाँ से वो बड़े शॉट लगाना पसंद करेंगे और रन बनाते हुए नजर आएंगे। अब देखते हैं अभी आगे क्या होगा इस मुकाबले में। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ एक बार फिर से। हवाएं तेज़ है इसलिए वेल्स जो है वो हिल रही हैं, अंपायर्स को बार बार सेट कर रहे हैं, हवाएं काफ़ी तेज़ है इस ग्राउंड में। चलो चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। सिकंदर रजा कर रहे हैं गेंदबाजी। पहली गेंद चौदहवें ओवर की फुलन की गेंद सीधे बल्ले से खेल दिया इस गेंद को दिनेश चंडीमल ने। गेंद गई है लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। इस एक रन के साथ, इस एक रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ यहाँ पर एक सौ नौ रन चार विकेट नुकसान पर। दबाव दबाव डाल दिया उसे गेंदबाजों के ऊपर, क्योंकि बयालीस गेंदें बची हैं और सबको पता है कि यहाँ से छः विकेट हाथ में है, तो आप कोशिश करेंगे कि बड़े बड़े शॉट लगाए जाएं। थोड़ा सा ऑफ स्पिनर गेंदबाज से लेग स्पिनर गेंदबाज बनते जा रहे हैं सिकंदर रजा। उंगलियां फेरी जरूर थी इस बार गेंद के ऊपर और लेग स्पिन की तरह एकदम लेग स्पिनर गेंदबाज की तरह गेंद को फेंका था। सिकंदर रजा की ओवर की अगली गेंद सामने है निशान डिकवेला। दूसरी गेंद है इस ओवर की, चौदहवें ओवर की। एक बार फिर से round the stump short pitch गेंद इस बार कट कर दिया, गेंद गई पॉइंट फिल्डर के पास, जिसे एक रन और पूरा करते हुए यहाँ पर दिनेश चंडीमल। स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ दस रन चार विकेट नुकसान पर। तेरह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं यहाँ पर। महेंद्र भाई का एक सौ अठहत्तर रन बन सकते हैं भाई, बिल्कुल मुझे लग रहा है कि विकेट आएगा भाई, बिल्कुल। अंश यहाँ पर अंकुश कुमार भाई लग तो रहा है विकेट आएगा, मगर जिस हिसाब से बल्लेबाजी हो रही है ना, ऐसा लग रहा है कि विकेट लेने की कोशिश ही नहीं कर रहे हैं, कोशिश करना ही नहीं चाहते हैं विकेट लेने की भाई। एकदम शॉर्ट पे शॉर्ट पिच गेंदबाजी कर रहे हैं, लग रहा है रन बनवाएंगे आज।
लग रहा है कि रन बनवाएंगे। अब देखते हैं कितने रन यहाँ से बनते हुए नजर आएंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में, cricket live हिंदी के साथ। सामने मौजूद हैं अब यहाँ बल्लेबाज दिनेश चंडीमल। एक बार फिर से थोड़ा सा पटकी हुई गेंद, कलाइयों को सारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग की दिशा में। एक रन और जुड़ता हुआ यहाँ पर खाते में दिनेश चंडीमल के स्कोर को पहुंचता हुआ 111 रन चार विकेट नुकसान पर तेरह दशमलव तीन गेंदों के बाद। करंट रन रेट आठ दशमलव दो दो की है यहाँ पर। निशान डिकवेला इकसठ रन बनाकर खेल रहे हैं, उनतालीस गेंदों का सामना किया है, आठ चौके और दो छक्के लगाए हैं यहाँ पर। रन जो है वो आ जरूर रहे हैं यहाँ पर। अगर बात देखा जाए तो पिछले कुछ ओवर से हर ओवर में दो या तीन बाउंड्री लगाने के बाद फिर से कदमों का इस्तेमाल जरूर किया डिकवेला ने। इस बार इनसाइड एज लगा, गेंद गई फाइन लेग की, जिन्हें मिड विकेट दिशा में गई थी गेंद और उसको गेंद को पकड़ लिया और एक रन मिलता हुआ फिर से डिकवेला को। चार सिंगल इस ओवर में आए हैं और चौदहवां ये ओवर है, अच्छा ओवर जा रहा है। चंडीमल फाड़ देगा भाई, बिल्कुल भाई ऐसा लग रहा है ऐसे ही कर देंगे भाई। आज कोलंबो हारेगा, दाम्बुला जीतेगा। ओमकार इज लाइव हूं मैं दोस्तों, दोस्त के लिए लैपटॉप से भाई बढ़िया भाई, समित भाई अच्छी भाई, ओमकार भाई आए हैं, अंकुश भाई। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ। चलिए यहाँ पर एक और गेंद थी और सिकंदर रजा के इस ओवर की कोई रन नहीं मिलेगा इस ओवर की। अगली गेंद पर पांचवी गेंद पर कप्तान थे दर्शन दर्शन शनाका, फील्ड किया इस गेंद को और आखिरी गेंद है इस ओवर की। चौदहवें ओवर की आखिरी गेंद सिकंदर रजा कर रहे हैं गेंदबाजी, स्ट्राइक पे हैं दिनेश चंदीमल। एक बार फिर से थोड़ा सा लेग स्टंप पे गेंद कलाइयों के सहारे खेल दिया स्क्वायर लेग की दिशा में, सिंगल बटोर लिया इस गेंद पर। चौदह ओवर समाप्त हो चुके हैं, एक सौ तेरह रन चार विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। स्ट्राइक पे होंगे अब दिनेश चंडीमल। यहां से बची हैं सिर्फ छत्तीस गेंदें इस पारी के। देखते हैं छत्तीस गेंदों में कितने रन और जोड़ते हुए नजर आते हैं। क्या छत्तीस गेंदों में साठ रन यहां पर बन, बनते हुए नजर आएंगे? क्योंकि साठ रन और जुड़ जाते हैं इस खाते में तो एक सौ तिहत्तर रन ठीक स्कोर रहेगा। कोशिश यही यही रहेगी यहाँ पर डिक, डिकवेला और चंडीमल की स्कोर को एक सौ सत्तर के पार ले जाया जाए। एक सौ सत्तर का स्कोर काफ़ी अच्छा रहेगा डिफेंड करने के लिए। अब देखते हैं क्या होता है। हाँ, यहाँ पर काफ़ी लोग जो है विकेट की डिमांड कर रहे हैं मगर विकेट मिल नहीं रही भाई। ऐसे ही आराम आराम से बल्लेबाजी कर रहे हैं, चौका लगा रहे हैं, सिंगल ले रहे हैं, चौका लगा रहे हैं, सिंगल ले रहे हैं। यहाँ पर विकेट का कोई ऑप्शन दे नहीं रहे हैं यहाँ पर गेंदबाज को। चलो देखते हैं अभी क्या होता है। एक बार आप सब लोग जो है जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को यार लाइक ज़रूर करिएगा और इस मुकाबले को एंजॉय करिएगा। अभी तो, तो देखिए पता नहीं आज lanka premier league के मैचेस मुझे स्लो लगते हैं कि काफ़ी स्लो चल रहे हैं। एक एक ओवर के बाद कम से कम दो दो मिनट का ब्रेक मिल रहा है, इसलिए लंबा हो जा रहा है क्योंकि तीन बजे मुकाबला शुरू हुआ था और चार बजने को आ रहे हैं, अब बीस मिनट बचे हैं। तो बीस मिनट में क्या यहाँ पर जो है क्योंकि डेढ़ घंटे में एक पारी खत्म हो जानी चाहिए थी यहाँ पर, मगर पारी जो है वो लंबी बढ़ रही है। दस रन प्रति ओवर के हिसाब से बनाने की कोशिश रहेगी। स्ट्राइक पे है चंडीमल, एक बार फिर से स्पिनर गेंदबाज आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद बड़ा शॉट लगाने जरूर गई, इनसाइड एज लगा, गेंदबाज ने गेंद को फील्ड कर लिया, कोई रन नहीं मिलेगा दिनेश चंडीमल को।
यहाँ पर स्कोर हो चुका है 113 रन चार विकेट नुकसान पर। अगली गेंद त्रिनंदू की, त्रिनंदू के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद एक बार फिर से बड़ा शॉट लगाने गए, स्वीप करने गए थे इस गेंद को, मगर गेंद गई सीधा मिड विकेट फील्डर के पास, एक रन मिल जाएगा दिनेश चंडीमल को। स्ट्राइक पे आ गए निशान डिकवेला, 114 रन चार विकेट नुकसान पर, चौदह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं, आखिरी कुछ गेंदें बची हुई हैं, यूं कहें कि अब सिर्फ और सिर्फ चौंतीस गेंदें बची हैं इस पारी की। करंट रन रेट सात दशमलव नौ पाँच का है यहाँ पर। अगली गेंद त्रिनेंदु, त्रिनेंदु के इस ओवर के अगली गेंद इस बार स्ट्राइक पर मौजूद है निशान डिकवेला। क्या इनकी गेंद पर बड़ा प्रहार कर पाएंगे, वो देखने वाली बात होगी। तो जुड़े रहिए हमारे साथ इस मुकाबले में, देखते हैं गेम किस तरीके से आगे बढ़ता है। निशान डिकवेला तैयार है अगली गेंद खेलने के लिए। अगली गेंद इस बार त्रिनेंदु की, बड़ा शॉट खेलने गए, सीधे बल्ले से खेला जरूर है मगर वहां पर लॉन्ग ऑन पर फील्डर मौजूद और कैच आउट हो जाएंगे निशान डिकवेला। एक और विकेट, एक और विकेट गिरता हुआ Colombo Stars का 114 रन पांच विकेट नुकसान पर, चौदह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। निशान डिकवेला इकतालीस गेंदों में बासठ रन बनाकर आठ चौके और दो छक्के लगाकर पवेलियन जाते हुए एक अच्छी पारी है, एक संभली हुई पारी है अपनी टीम के लिए और यहाँ पर एक अच्छा खासा अच्छी खासी एक पारी खेलते नजर आए हैं। तो लाइक करते रहिए। यहाँ पर विकेट मिल चुका है त्रिनेंदु त्रिने यार थेरेनेंदु रत्नायके रत्नायके को। तो यहाँ पर आउट हुए निशान डिकवेला, बासठ रन बनाकर इकतालीस गेंदों का सामना किया है। एक सौ चौदह रन पांच विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। चौदह दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। यहाँ से तैंतीस गेंदें बची हैं इस पारी की। देखने वाली बात यह है कि तैंतीस गेंदों में कितने रन बनते हैं, तैंतीस गेंदों में कितने रन और बनते नजर आएंगे। करीम को भेजे, जल्दी आएगा, जल्दी भेजो भाई, बिल्कुल भेज देंगे सर जी, करीम को भेजेंगे अब तो। चलिए यहाँ पर करीम जन्नत को आए हैं, भाई भाई की डिमांड थी, डेस्परेट भाई की डिमांड थी, करीम जन्नत को यहाँ पर भेजें और करीम जन्नत आ चुके हैं। यहाँ पर अगेन विकेट पास, इंडिया भाई थे ब्रांड, ओके भाई ब्रांड तो ठीक है, ओपी बोलते भाई, लीजिए आप ब्रांड बना दो, अरे ब्रांड मतलब बेवकूफ़ मत बनिए, ब्रांड बनिए आप भाई। पानी पीकर कमेंट्री करो भाई, पानी पीकर तो कमेंट्री कर ही रहे हैं भाई, बिना पानी के कहाँ काम चलेगा। अंकुश कुमार भाई, जल ही जीवन है, बिना पानी के तो भाई कहीं आदमी हिल नहीं सकता। तो पानी बीच में पीते रहते हैं, मगर ये कि माइक में पता लगता है कि पानी पी रहे हैं कि नहीं पी रहे, तो यहाँ पर पानी पी लेते हैं। आ, करीम जन्नत, करीम जन्नत आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए, पिचासी मुकाबले खेले हैं और बारह सौ निन्यानवे रन बनाए हैं, पाँच बार अर्धशतक लगाए, एक इनका सौ भी है, स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा है इनका। चलिए चलते हैं ज़रा अगली गेंद की तरफ। त्रिनेंदु, त्रिनेंदु कर रहे हैं गेंदबाजी। <coughs> त्रिनेंदु के ओवर की अगली गेंद इस बार चौथी गेंद है, सामने है करीम जन्नत, थोड़ा सा एक स्लिप भी रख लिया है त्रिनेंदु ने गेंदबाजी करने के लिए। चलिए पहली गेंद इस बार को ये पहली गेंद खेलेंगे इस मुकाबले के। जन्नत एक बार फिर से ऑस्टम की तरफ गेंद थी, सीधे बल्ले से इस गेंद को डिफेंस कर लिया है। एक सौ चौदह रन पांच विकेट नुकसान पर, चौदह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं। एक बार फिर से अगली गेंद त्रिनेंदु के इस ओवर की, करीम जन्नत को एक बार फिर से सिंगल लिया इस पांचवी गेंद पर। चौदह दशमलव पाँच गेंदें हो चुकी हैं, एक सौ पंद्रह रन पाँच विकेट नुकसान पर। थोड़ा सा फ्लाइटी डिलीवरी थी, उसको बिल्कुल स्कूप कर दिया, गेंद गई स्क्वायर लेग की दिशा में, यहाँ पर एक रन मिल जाएगा।
आखिरी गेंद बची है, इकतीस गेंदें बची हैं इस पारी की। आ, देखना होगा इकतीस गेंदों में आप कितने रन यहाँ से जोड़ते हुए नजर आएंगे। एक सौ पंद्रह रन बन चुके हैं पांच विकेट नुकसान पर। अगली गेंद त्रिनेंदु के इस ओवर की सामने मौजूद है बल्लेबाज दिनेश चंडीमल। एक बार फिर से बढ़िया गेंद है, ये बढ़िया गेंद है, एक बार फिर से फुल की गेंद थी, इस बार इनसाइड एज लगा मौका है, सीधे बल्ले से खेलने गए, इनसाइड एज लगा और गेंद गई सीधा मिड विकेट फील्डर के पास। कोई मौका नहीं रन बनाने का। पंद्रह ओवर समाप्त हो चुके हैं, एक सौ पंद्रह रन पांच विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। तीस गेंदें बची हैं इस पारी की। अब देखते हैं तीस गेंदों में कितने रन और जोड़ते हैं यहाँ पर। करीम जन्नत अभी भी बल्लेबाजी करने आए, दिनेश चंडीमल भी इनके सीनियर पार्टनर है। अभी तक बारह गेंदों में सिर्फ बारह रन बनाए, एक चौका जरूर लगाया दिनेश चंडीमल ने। और बची हुई तीस गेंदों में अगर पचास रन और जोड़ते हैं तो एक सौ पैंसठ तक का स्कोर पहुंचा सकती है कोलंबो स्टार की टीम अगर यहाँ से कुछ ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करती है। त्रिनेंदु रत्नायके का ये ओवर काफ़ी अच्छा गया है, सिर्फ दो रन दिए हैं इस ओवर से, एक विकेट भी झटकाया है। और पिछला ओवर भी काफ़ी अच्छा गया था, सिर्फ पाँच रन उस ओवर से आया। तो दो ओवर में आप लगा के चलिए कि सिर्फ और सिर्फ सात रन बना पाए हैं और एक विकेट भी खो दिया है शट बल्लेबाज निशान डिकवेला का। तो करीम जन्नत होंगे स्ट्राइक पर अब यहाँ पर। अब देखना होगा किस तरीके से इन बची हुई तीस गेंदों में प्रहार करते हैं। करंट रन रेट फिर से गिर, गिर, गिरकर यहाँ पर सात दशमलव छः सात की हो चुकी है। कोलंबो स्टार ने टॉस जीता, पहले बल्लेबाजी करने निर्णय लिया था आज। सिकंदर रजा गेंदबाजी करना है, पहली गेंद फुलंद की गेंद थी, सीधे बल्ले से ड्राइव कर दिया इस गेंद को, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर करीम जन्नत को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे दिनेश चंडीमल। दिनेश चंडीमल को आप थोड़ा सा बड़े शॉट लगाना होगा क्योंकि स्पिनर गेंदबाज गेंदबाजी कर रहे हैं, अगर उनके सामने भी आप आराम से बल्लेबाजी करेंगे तो काम बन नहीं पाएगा यहाँ पर। कृष्ण कुमार भाई सर पहचाना लिया क्या, कृष्णा कृष्ण हुए और बिग बैश की कमेंट्री करना भाई, बिल्कुल भाई करेंगे करेंगे सर, टेंशन मत लीजिएगा। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से दिनेश चंडीमल को डॉट गेंद, दो लगातार गेंदें हुई हैं और दिनेश चंडीमल शायद फंसे हुए बल्लेबाजी कर रहे हैं। थोड़ा सा दिनेश चंडीमल को कदमों का इस्तेमाल और स्वीप लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से आपको रन चाहिए, क्योंकि डॉट बॉल्स आप चाहेंगे नहीं। चलिए अगली गेंद इस बार तीसरी गेंद सिकंदर रजा की ओवर की, एक बार फिर से कदमों का इस्तेमाल किया, आउटसाइड एज लगा, गेंद गई पॉइंट फील्डर के पास, यहाँ पर एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे करीम जन्नत। बढ़िया ओवर जा रहा है, तीन गेंदें हुई हैं इस ओवर की, मात्र सिर्फ दो रन आए हैं अभी तक। स्कोर की अगर बात की जाए तो एक सौ सत्रह रन बन चुका है, पांच विकेट नुकसान पर, पंद्रह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। करीम जन्नत तीन गेंदों में दो रन बनाकर खेल रहे हैं। करीम जन्नत पर जिम्मेदारी होगी कि यहां से बची हुई गेंदों में कुछ बड़े प्रहार लगाएं। चलिए सिकंदर रजा के ओवर की अगली गेंद, चौथी गेंद, स्ट्राइक पे है करीम जन्नत। क्या कदमों का इस्तेमाल करेंगे या फिर बड़ा शॉट लगाएंगे? एक बार फिर से अपील होती हुई, जोरदार अपील, यहां पर आउट हो जाएंगे। ओ बोल्ड कर दिया, वापस जाएंगे, बोल्ड कर दिया इस गेंद पर। ऐसा लगा कि शायद पैड पे लगी है, मगर जी नहीं, यहां तो ऑफ स्टंप उखड़ गया करीम जन्नत का। यहाँ पर पड़ने के बाद गेंद थोड़ी सी बाहर की तरफ निकली और जाके ऑफ स्टंप पे टकराई। करीम जन्नत हो गए हैं क्लीन बोल्ड। एक और विकेट गिरता हुआ एक सौ सत्रह रन छह विकेट नुकसान पर, पंद्रह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं। करीम जन्नत चार गेंदों में दो रन बनाकर पवेलियन जाते हुए यहाँ से थोड़ी सी मुश्किलें बढ़ती हुई, गेंद पड़ने के बाद बिल्कुल आ, सोचा था यहाँ पर करीम जन्नत सीधी रहेगी, मगर गेंद थोड़ा सा टर्न हुई, लेस्पिन हुई और जाके ऑफ स्टंप पे टकराई है। करीम जन्नत चार गेंदों में दो रन बनाकर पवेलियन जाते हुए पंद्रह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त, एक सौ सत्रह रन छह विकेट नुकसान पर Colombo Stars का स्कोर है। स्ट्राइक पे होंगे अब नए बल्लेबाज, देखते हैं नए बल्लेबाज कौन आएंगे। चंडीमल चौदह गेंदें खेल कर तेरह रन बनाए, एक चौका लगाया है। यहाँ पर ड्रिंक्स ब्रेक का टाइम आउट का जो है इशारा कर दिया है अंपायर ने, और टाइम आउट में आप सब लोग जो है Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए। मिनिमम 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 बेट जो है यहाँ पर सिर्फ सौ रुपये, मिनिमम बेट जो है सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। फास्ट विड्रॉल है, पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है आपको मिल जाता है। यहाँ पर पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है बैंक अकाउंट के अंदर मिल जाता है। डिपॉजिट करना बहुत आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप डिपॉजिट कर सकते हैं। तो जाइए खेलिए और जीते Deltin 7 ऐप पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा। और आईडी कैसे क्रिएट करते हैं, आईडी क्रिएट करने के लिए आपको लिंक को क्लिक करना है, रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी। करता हूँ यार, रुका कृष्ण भाई, क्या होगा कृष्ण भाई, कृष्ण मैं भूल गया क्या? ओके ओके, यहाँ पर काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं, आपस में बात चल रही है। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, एक मिनट का ब्रेक लेंगे और पानी पियेंगे, तो एक मिनट रुकिएगा आप सब लोग। तो यहाँ पर जो है वो टाइम आउट खत्म होने की कगार पे आ चुका है। यहाँ से अगर बात करें तो सिर्फ गेंदों की, तो यहाँ से बची हैं सिर्फ और सिर्फ अब 26 गेंदें। देखते हैं 26 गेंदों में कितने रन और जोड़ते हुए नजर आएंगे। तो लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ। यहाँ से कोशिश यही है, कोशिश यही है यहाँ पर गेम को आगे लेके जाया जाए, तो क्या गेम को आगे लेके जा पाएंगे और क्या यहाँ से कुछ बड़े शॉट लगाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि यार यहाँ पर रन चाहिए। आने वाले बल्लेबाज करीम जन्नत थे, करीम जन्नत भी आउट हो गए हैं। अब डोमिनिक डार्कस, डोमिनिक डार्कस भी बल्लेबाजी कर लेते हैं, मगर गेंदें सिर्फ अगर बात करें गेंदों की तो सिर्फ और सिर्फ 26 गेंदें बची हैं इस पारी की। 26 गेंदों में आप चाहेंगे कि कम से कम 40-45 रन जोड़ें। एक बार लग रहा था स्कोर शायद 178 तक पहुंच जाएगा, मगर आप सब सोच रहे हैं कि 150 रन तक क्रॉस कर दें और एक फाइनल फाइनल टोटल बन जाए 150 रन, 150 रन फाइनल टोटल रहेगा, क्योंकि आज पिच अलग है।
आज भी चला गए। सिकंदर रजा कर रहे हैं गेंदबाजी, डोमिनिक डार्कस बल्लेबाजी करने आए हैं। अगली गेंद, पांचवी गेंद सिकंदर रजा के इस ओवर की, एक बार फिर से लेग स्टंप पे गेंद, गेंद जाके पैड से टकराई है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर डोमिनिक डार्कस को। स्कोर पहुंचता हुआ 117 रन, 6 विकेट नुकसान पर 15.5 गेंदों के बाद। तो यहाँ से थोड़ा सा अब रनगति को थोड़ा सा बढ़ाने की तैयारी थी, मगर रनगति उस तरीके से बढ़ नहीं पाई। विकटें जरूर खो दी यहाँ पर, विकटें जरूर खो दी है यहाँ पर जो है Colombo Stars की टीम ने। जरूरत थी यहाँ पर आने की। चलो अगले गेंद पर डोमिनिक डार्कस को ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, सीधे बल्ले से खेलने गए, आउट साइड एज लगा, गेंद निकल गई थर्ड मैन की दिशा में, चौका मिलता हुआ इस गेंद पर डोमिनिक डार्कस को। यहाँ पर जो है डोमिनिक ने <laughs> देखा कि गेंद थोड़ा सा आगे की तरफ है, ड्राइव लगाने गए, आउट साइड एज लगा और गेंद थर्ड मैन की दिशा में गई और 4 रन बटोते हुए। चौके के साथ खाता खुलता हुआ डोमिनिक का स्कोर पहुंचता हुआ 121 रन, 6 विकेट नुकसान पर। 16 ओवर की समाप्ति हो चुकी है। स्ट्राइक पे होंगे दिनेश चंडीमल। देखते हैं यहाँ सब गेंदबाजी कौन करता है 17वें ओवर की। 24 गेंदें बची हैं इस पारी की और 24 गेंदों में कोशिश यही है कि 24 गेंदों में कम से कम 40 रन और जोड़ जाएं और स्कोर को जो है वो आगे बढ़ाया जाए। यहाँ पर देखते हैं अब किस तरीके से गेम आगे बढ़ता है। भाई पीएसएल कमेंट्री करोगे भाई अबरार भाई, मौका मिल जाएगा, सबकी कमेंट्री कर देंगे, आप घबराइए नहीं। जहाँ जहाँ मौका मिलेगा उस उस उस, उस लीग की कमेंट्री कर देंगे यार। चलिए 121 रन बन चुके हैं, 6 विकेट नुकसान पर, 16 ओवर समाप्त हो चुके हैं। डोमिनिक डार्केस 2 गेंदों में 4 रन बनाकर खेल रहे हैं, मगर उनका साथ दे रहे हैं दिनेश चंडीमल। दिनेश चंडीमल को गेंदबाजी करने के लिए आ चुके हैं अब। और रत्नायके, रत्नायके की पहली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया, ड्राइव किया, कवर की दिशा में गई है गेंद, एक रन और मिलता हुआ यहाँ पर दिनेश चंडीमल को। और स्ट्राइक पे आ गए डोमिनिक डार्केस। स्कोर हो चुका है 122 रन, 6 विकेट नुकसान पर 16.1 गेंद के बाद। तो क्या यहाँ पर डोमिनिक डार्केस जो है वो अपनी टीम का स्कोर आगे लेके जा पाएंगे, वो देखने वाली बात होगी यहाँ पर किस तरीके से गेम आगे की तरफ बढ़ता है। अभी तक तो स्पिनर गेंदबाज ने अच्छी गेंदबाजी करी है इस पिच के ऊपर। और डोमिनिक है स्ट्राइक पर, त्रिनंदू कर रहे हैं गेंदबाजी रत्नायके, रत्नायके के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद इस ओवर की, सामने है डोमिनिक डार्कस एक बार फिर से। और यहाँ पर ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, ड्राइव लगाया है, यहाँ पर कवर की दिशा में गई है गेंद, एक रन और मिलता हुआ डोमिनिक को। स्ट्राइक पे आएंगे दिनेश चंडीमल। स्कोर पहुंचता हुआ 123 रन, 6 विकेट नुकसान पर, 16.2 गेंदें हो चुकी हैं। अभी भी अगर बात की जाए तो 22 गेंदें बची हैं इस पारी की और 22 गेंदों में कितने रन और जोड़ते हुए नजर आएंगे वो तो समय बताएगा। अब यहाँ पर देखते हैं, समय बताएगा कि कितने रन और जोड़ पाएंगे। लाइक करिए आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दिए चैनल को। यहाँ से कोशिश यही है। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से अंदर आती हुई गेंद थी, सीधे बल्ले से खेलने गए थे, थोड़ा सा शॉट तो अच्छा नहीं था मगर एक सिंगल जरूर देके जाएगा दिनेश चंडीमल को। स्ट्राइक पे आ गए डोमिनिक डार्कस। स्कोर पहुंचता हुआ 124 रन, 6 विकेट नुकसान पर। अगर आखिरी ओवर में भी सिंगल रोटेट करेंगे तो रन कब बनेंगे भाई? ऐसा लग रहा है कि रन बनाने आए नहीं है, शायद पूरी पारी बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं यहाँ पर, आ, ऐसा लग रहा है। चलिए त्रिनंदू के ओवर की अगली गेंद, डोमिनिक डार्कस है स्ट्राइक पर, चौथी गेंद है इस ओवर की और चौथी गेंद पर भी सिंगल मिला। वाह, एक बार फिर से डोमिनिक डार्केस बड़ा शॉट लगाने गए, गेंद ने टर्न लिया और उसको खेल दिया पॉइंट की दिशा में। एक रन और मिलता हुआ यहाँ पर। चार गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, चार सिंगल आए हैं, 125 रन छः विकेट नुकसान पर। सोलह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं यहाँ पर। पूरी तरीके से यहाँ पर रन बनाना जो है वो आसान नहीं हो रहा है। चलिए अगली गेंद चंडीमल को यहाँ पर बड़ा शॉट लगाने गए, इस बार थोड़ा सा ऑफ स्टंप पे गेंद थी, इस बार स्वीप कर दिया, गेंद को भेजा है डीप पॉइंट की दिशा में छह रन के लिए। इस बार बल्ले के बीचों बीच ये गेंद लगी और दिनेश चंडीमल ने छक्का बटोर लिया अपनी टीम के लिए और स्कोर पहुंचता हुआ Colombo Stars का एक सौ इकतीस रन छह विकेट नुकसान पर। सोलह दशमलव पाँच गेंदें हो गई हैं, आखिरी गेंद बची है इस ओवर की, दस रन आ चुके हैं इस ओवर से। अच्छा ओवर जा रहा है और यहाँ से थोड़े से यहाँ से थोड़े से अपने बाजुए जो है वो खोलनी होंगी और बड़े शॉट लगाने होंगे। देखते हैं कितने बड़े शॉट एक और बाउंड्री और लगाते हुए नजर आएंगे इस मुकाबले में। तब तक आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा और जुड़ रहिएगा हमारे साथ इस मुकाबले में। आखिरी गेंद बची है त्रिनेंदु के इस ओवर की और त्रिनेंदु कर रहे हैं आखिरी गेंद इस बार सत्रहवें ओवर के सामने है दिनेश चंडीमल का एक और बड़ा प्रहार करेंगे। एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद, इस बार सीधे बल्ले से खेल कर लॉन्ग ऑफ की दिशा में खेला इस शॉट को, एक रन मिल गया इस गेंद पर। स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ बत्तीस रन छह विकेट नुकसान पर सत्रह ओवर की समाप्ति के बाद। अगर यहाँ पर तीन ओवर में तीस रन आते हैं तो एक सौ बासठ रन के स्कोर तक पहुंच सकती है Colombo Stars की टीम। क्या यहाँ से इस मुकाबले में आ, कुछ और रन यहाँ पर जोड़ते हुए नजर आ सकती है कोलंबो स्टार Colombo Stars की टीम? देखने वाली बात होगी। जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी Commentary में cricket live Hindi के साथ। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग चल रहा है। ऐसा लग रहा था कि शायद एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक पहुंच सकते हैं, मगर वो दो तीन विकेट जल्दी जल्दी दो विकेट बीच में आए और उसके बाद गेम जो है थोड़ा सा शिफ्ट हो गया। यहाँ से मोमेंटम जो है वो शिफ्ट हुआ था एक बार फिर से जो है दाम्बुला की तरफ। त्रिनेंदु ने तीन ओवर किए हैं, बीस रन दिए, एक विकेट चटकाया है। करंट रन रेट अभी भी सात दशमलव सात छः का है। आज Colombo Stars ने टॉस जीता, पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है। दिनेश चंडीमल है स्ट्राइक पर। एक बार फिर से सिकंदर रजा गेंदबाजी करना है। पहली गेंद थी इस बार सीधे बल्ले से खेलकर सिंगल बटोर लिया, लॉन्ग ऑफ की दिशा में, लॉन्ग ऑन की दिशा में खेलकर सिकंदर रजा ने स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ तैंतीस रन छह विकेट नुकसान पर। सत्रह दशमलव एक गेंद हो चुकी है। यहाँ से बस सिर्फ सत्रह गेंदें बची हैं, सत्रह गेंदें बची हैं इस ओवर की। अब देखते हैं सत्रह गेंदें बची हैं इस पारी की क्या करेंगे और कितना स्कोर जो है वो बनाते हुए नजर आएंगे। आप सब लोग जुड़ रही है और एंजॉय करिए इस मुकाबले को। यहाँ से सिकंदर रजा कर रहे हैं गेंदबाजी। सिकंदर रजा के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद इस बार डोमिनिक डार्केस स्ट्राइक पर मौजूद है। आखिरी ओवर है उनके स्पेल का सिकंदर रजा का। सिकंदर रजा के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद इस बार सामने मौजूद डोमिनिक डार्केस एक बार फिर से फुल टॉस गेंद थी, इस बार कलाइयों के सहारे खेल दिया इसको मिड विकेट मिड विकेट दिशा में। फील्डर से जस्ट आगे ये गेंद गिरी, मगर दो रन मिल जाएंगे यहाँ पर डोमिनिक डार्केस को। स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ पैंतीस रन छह विकेट नुकसान पर सत्रह दशमलव दो गेंदों के बाद। यहाँ से थोड़े से बाजुएं जरूर खोली थी डोमिनिक डार्कस ने देखा कि गेंद थोड़े से फुल टॉस है, उसको कलाइयों के सहारे खेला, मिड विकेट दिशा में फील्डर से जस्ट आगे ये गेंद गिर गई और दो रन मिल गए इस गेंद पर। चलिए अगली गेंद सिकंदर रजा की, सामने है डोमिनिक डार्कस का एक और बड़ा शॉट। जी हाँ, एक बार फुलन की गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया लॉन्ग ऑन के सर के ऊपर से छह रन के लिए। बढ़िया ये शॉट था, काफी लंबा छक्का यहाँ पर डोमिनिक डार्कस के बल्ले से आता हुआ यहाँ पर स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ इकतालीस रन छह विकेट नुकसान पर। सत्रह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। डोमिनिक डार्कस छह गेंदों में चौदह रन बनाकर खेल रहे हैं, एक चौका एक छक्का लगाया है। अभी भी अगर बात की जाए तो पंद्रह गेंदें बची हैं इस पारी के। डोमिनिक डार्कस कोशिश करेंगे कि यहाँ से बड़े बड़े शॉट लगाए जाए, टीम का स्कोर जो है वो एक सौ साठ के पार ले जाया जाए। तो यहाँ से चौके आने शुरू हो रहे हैं, छक्के लगने शुरू हो रहे हैं इस पारी के। अगली गेंद डोमिनिक डार्कस को सिकंदर रजा की नौ रन दे चुके हैं इस ओवर में। अब कोशिश करेंगे कि यहाँ से गेंद को थोड़ा दूर रखा जाए और डोमिनिक डार्कस से सिकंदर रजा के ओवर की अगली गेंद, बार चौथी गेंद, बार फिर से बड़ा शॉट खेल ले गए। इस बार गेंद गई मिड विकेट फील्डर के हाथ में, कोई रन नहीं मिलेगा डोमिनिक डार्कस को। चार गेंदें हो गई हैं इस ओवर के, अभी भी चौदह गेंदें बची हैं इस पारी की। देखते हैं चौदह गेंदों में कितने रन और जोड़ पाएंगे। जिन्होंने स्ट्रीम को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दीजिए, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जुड़ जाइएगा हमारे साथ इस मुकाबले में। अगली गेंद एक बार फिर से लेग स्टंप पे ये गेंद थी, वाइड करार देंगे, खराब लाइन पे ये गेंद है, लेग स्टंप के बाहर ये गेंद कर दी। एक वाइड वाइड के साथ एक रन और जुड़ता हुआ Colombo Stars की इस पारी में एक सौ बयालीस रन छह विकेट नुकसान पर। अभी भी चौदह गेंदें बची हैं इस पारी की और पांचवी गेंद इस बार ओवर की, सिकंदर रजा के ओवर की पांचवी गेंद एक बार फिर से फुल की गेंद इस बार सीधे बल्ले से खेला, कवर की तरफ फील्डर मौजूद है, वहां पर कोई रन नहीं मिलेगा डोमिनिक डार्कस को। इस ओवर की अगर बात की जाए तो अभी तक इस ओवर में जो है दस रन आ चुके हैं। आखिरी गेंद बची है, क्या आखिरी गेंद पर बड़ा प्रहार कर सकते हैं सिकंदर रजा के ओवर की अगली गेंद, आखिरी गेंद डोमिनिक डार्कस को एक बार फिर से फुल टॉस गेंद सीधे बल्ले से खेलने की कोशिश थी, मगर गेंद गई मिड विकेट फील्डर के पास, कोई मौका नहीं। लगातार दो अच्छी गेंदें सिकंदर रजा की गेंदबाजी में, दो अच्छी गेंदें, कोई मौका नहीं यहाँ पर रन बनाने का। स्कोर अभी भी एक सौ बयालीस रन छह विकेट नुकसान पर, एक सौ बयालीस रन छह विकेट के नुकसान पर स्कोर हो चुका है। अठारहवां अठारह ओवर समाप्त हो चुके हैं, इसके बाद सिर्फ बारह गेंदें बची हैं, बारह गेंदें बची हैं। दिनेश चंडीमल हैं स्ट्राइक पर। दिनेश चंडीमल को भी अब अपने बाजुएं खोलनी होंगी कि अगर यहां से दो ओवरों में पच्चीस रन और जोड़ लेते तो टीम का स्कोर जो है एक सौ सरसठ तक पहुंच सकता है। तो एक अच्छा स्कोर रहेगा इस पिच के लिए। तो क्या यहाँ से बड़े शॉट लगेंगे? दिनेश चंडीमल बड़े बड़े शॉट लगाते हुए नजर आएंगे। देखना होगा कौन डालेगा उन्नीसवां ओवर। बारह गेंदें बची हैं इस पारी की। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ, और आप सब लोग जो है Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल मैंने पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट कर लीजिएगा। मिनिमम बैट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। यहाँ पर डिपॉजिट करना बहुत ही आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। विड्रॉल जो है पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है, चाहे चौबीस घंटे में कभी भी विड्रॉल करिए, विड्रॉल पंद्रह मिनट के अंदर अंदर जो है आपको मिल जाएगा आपके बैंक अकाउंट के अंदर। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक चैनल में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है। लहरुआ कुमारा यहाँ पर स्ट्राइक पे मौजूद हैं। लहरुआ कुमार आप गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। शुरुआत में अच्छी गेंदबाजी की थी, तीन ओवर किए, तेईस रन दिए, तीन विकेट छटकाए थे यहाँ पर। उन्नीसवां ओवर दिया गया है लहरुआ कुमारा को। तैयार है लहरुआ कुमारा गेंदबाजी करने के लिए। दिनेश चंडीमल है स्ट्राइक पर। अब दोनों बल्लेबाजों की सोच यही रहेगी कि यहाँ पर इन बची हुई बारह गेंद में जितने रन बटोर सकते हैं उतने रन यहाँ से अब बटोरते हुए नजर आए। लहरुआ कुमारा के ओवर की अगली गेंद बार पहली गेंद यहाँ पर दिनेश चंडीमल को ऑफ स्टंप के ज्यादा बाहर कर दिए गेंद, वाइड करार देंगे अंपायर इस गेंद को। एक अतिरिक्त रन जुड़ता हुआ यहाँ पर कोलंबो स्टार की इस पारी में एक सौ तैंतालीस रन छह विकेट नुकसान पर अट्ठारह ओवर की समाप्ति के बाद मुकाबले में अभी तक तो देखिए यहाँ पर कोलंबो स्टार ने फिर से वापस करी है। यहाँ पर कोलंबो स्टार ने फिर से वापसी करी है। एक बार लग रहा था कि शायद रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है आखिरी ओवर में, पर डोमिनिक डार्केस और डोमिनिक डार्केस की इस पारी ने थोड़ा सा जो है स्टेबिलिटी जो है दी है कोलंबो स्टार्स को। चलिए अगली गेंद इस बार यहाँ पर लहरुआ कुमारा के इस ओवर की पहली गेंद है, सामने है यहाँ पर दिनेश चंडीमल एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ स्लोअर वन गेंद है, सीधे बल्ले से खेल दिया लॉन्ग ऑफ की दिशा में, एक रन मिलता हुआ यहाँ पर दिनेश चंडीमल को स्ट्राइक पे आ गए हैं डोमिनिक डार्केस। ग्यारह गेंदें बची हैं इस पारी की, एक सौ चौवालीस रन छह विकेट नुकसान पर कोलंबो स्टार्स का स्कोर है। थोड़ा स्लोअर वन गेंदे जो है लहरुआ कुमारा कर रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा आसान नहीं हो रहा है बल्लेबाजों को उनके खिलाफ जो है बड़ा शॉट लगाने के लिए, मगर कोशिश ये करेंगे। डोमिनिक डार्केस, डार्केस के पास ताकत बहुत है, अगर थोड़ी भी गेंद उनके रडार में आएगी शायद बाउंड्री के बाहर पहुंचा सकते हैं। तो कोशिश चंडीमल की यही है कि स्ट्राइक जो है वो डोमिनिक डार्केस को दें, जिससे वो वो जो है वो बड़े शॉट लगा पाए। वैसे खराब पारी रही दिनेश चंडीमल की, सिर्फ बीस गेंद में चौबीस रन की पार्टनरशिप पारी खेली है। यहाँ पर थोड़ा सा तेज खेलना चाहिए था दिनेश चंडीमल को, मगर अभी भी मौका है यहाँ पर चंडीमल के पास। लहरुआ कुमारा के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद इस ओवर की, सामने मौजूद डोमिनिक डार्केस होंगे स्ट्राइक पर। एक बार फिर से दूसरी गेंद, इस बार ऑफ स्टंप की तरफ ये गेंद थी और इस गेंद को पुल करने गए या बल्ले का बिल्कुल निचला हिस्सा लगा, गेंद गई सीधा कवर फील्डर के हाथ में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। अच्छी गेंद लहरुआ कुमारा की, इस बार स्लो नहीं, थोड़ा सा तेज गेंद करी थी डोमिनिक डार्केस को। स्कोर हो चुका है एक सौ चौवालीस रन छह विकेट नुकसान पर अठारह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। डोमिनिक डार्केस दस गेंदों में चौदह रन बनाकर खेल रही है, एक चौका एक छक्का लगाया है। चलिए लहरुआ कुमारा के ओवर की तीसरी गेंद, सामने है डोमिनिक डार्केस, क्या बड़ा प्रहार करेंगे इस गेंद पर, देखना होगा। तीसरी गेंद यहां पर डोमिनिक डार्केस को गेंद को खेला है हवा में, यहां पर पटकी भी गेंद सीधे बल्ले से खेला जरूर, इस बार मिड ऑफ के सर के ऊपर से गेंद को निकाल दिया और चौका बटोरा इस गेंद पर डोमिनिक डार्केस ने। एक चौका और आता हुआ उनकी इस पारी में। इसको स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ अड़तालीस रन छह विकेट नुकसान पर अठारह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। जरूरत है इस चौके और छक्कों की और चौका लगाते हुए नजर आए यहाँ पर डोमिनिक डार्केस। अच्छा शॉट यहाँ पर, अच्छी बल्लेबाजी, बेहतरीन ये शॉट था और सौ रन मिल गए, चौ चौका मिल गया इस गेंद पर। चलिए यहाँ पर अगली गेंद, अब तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, अभी तक सिर्फ और सिर्फ छह रन आए हैं। अगली गेंद, चौथी गेंद एक बार लहरुआ कुमारा के सामने है। डोमिनिक डार्कस का एक और बड़ा प्रहार करेंगे इस ओवर में। चौथी गेंद है इस ओवर की डोमिनिक की। यहाँ पर एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, पुल करने गए, बीच हो गए इस गेंद पर, पूरी तरीके से बीट हो गए इस गेंद पर डोमिनिक डार्कस, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। तो चौथी गेंद जो है वो डॉट गेंद है। आठ गेंदें बची हैं इस पारी के, एक सौ अड़तालीस रन बन चुके हैं छह विकेट नुकसान पर। अठारह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं, सात दशमलव नौ तीन का रिक्वायर रन रेट है यहाँ पर। एक बार अंपायर जो है वो चेक कर रहे हैं, जी हाँ, थर्ड अंपायर बॉलिंग रिव्यू, जी हाँ रिव्यू लिया गया क्योंकि जॉर्डन कॉक्स को ऐसा लग रहा था कि शायद एज लगा है, आवाज़ आई है, इसीलिए रिव्यू ले लिया गया क्योंकि आठ गेंदें बची हैं और आपके पास दो रिव्यू अभी भी सलामत हैं, तो इसीलिए वहाँ पर कप्तान दसुन शनाका ने बात सुनी, जॉर्डन कॉक्स की एक बार रिव्यू लेने गए हैं, क्या बल्ले से गेंद लगी थी, देखना होगा। क्रॉसिंग गेंद थी ये, आ, बिल्कुल बल्ले के पास से गेंद गई थी। जॉर्डन कॉक्स को ऐसा लग रहा कि आवाज़ आई थी, वही अपील कर रहे थे, बाकी गेंदबाज तो बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं थे, मगर वहाँ पर रिव्यू लिया गया। एक रिव्यू जो है देखेंगे करके कि भाई क्या पता बल्ला लगा हो, शायद किसी ने सुना ना हो। यहाँ पर चेक कर रहे हैं अंपायर, स्निकोमीटर में पता लगेगा क्योंकि डिफ्लेक्शन जो है वो ज़्यादा दिख नहीं रही है यहाँ पर इस लाइव विजुअल में। स्कोर अभी भी एक सौ अड़तालीस है, छः छः विकेट नुकसान पर, आठ गेंदें बची हैं इस पारी की, और यहाँ से यहाँ से कोशिश करना होगा। यहाँ पर अंपायर चेक करते हुए रिव्यू की मांग करी है दर्शन शनाका ने, क्या ये आउट होगा वैसे? हाँ जी जी हाँ जी हाँ, यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स बिल्कुल सही है, जॉर्डन कॉक्स बिल्कुल सही है क्योंकि बल्ले का निचला हिस्सा लगा था और विकेट कीपर के हाथ में गई थी गेंद। कहीं ना कहीं किस्मत से जॉर्डन कॉक्स को ही सुनाई दिया था वो आवाज़, और जॉर्डन कॉक्स ने अपील करी और दसुन शनाका ने उनकी अपील को सुना और तुरंत रिव्यू की मांग करी। यहाँ पर एक सौ अड़तालीस रन सात विकेट नुकसान पर डोमिनिक डार्कस यहाँ पर कैच आउट हो गए हैं। बारह गेंदों बनाए अट्ठारह रन, दो चौके और छक्का लगाया था। ये पारी हुई तो ये समाप्त। आठ गेंदें बची हैं इस पारी की, सात विकेट खो दी हैं Colombo Stars ने। और लहरुआ कुमारा क्या लाजवाब गेंदबाजी करी है। लहरुआ कुमारा ने तीन दशमलव चार गेंदें फेंकी हैं, चार विकेट चटकाए हैं, उनतीस रन देकर। आज गेंदबाजी अच्छी रही है। पावर प्ले के अंदर तीन विकेट चटकाए थे, उसके बाद अब आखिरी ओवर में भी, अपने आखिरी ओवर में भी एक और विकेट उनको मिल गया है। नए बल्लेबाज आते हुए अब बल्लेबाजी करने के लिए अभी भी आठ गेंदें बची हैं। कोशिश चंडीमल की यह रहेगी कि एक सौ साठ का आंकड़ा जो है वो क्रॉस किया जाए, एक सौ साठ के आंकड़े को क्रॉस किया जाए और आगे की तरफ गेम को बढ़ाया जाए। यहाँ पर एक सौ साठ रन जो है अब बनाए जाए। यहाँ पर अभी बारह रन दूर है यहाँ पर, और यहाँ से कोशिश यही है कि गेम को आगे लेके जाया जाए। तो क्या होगा इस मैच का सूरत हाल? एक सौ अड़तालीस रन सात विकेट नुकसान पर स्कोर है यहाँ पर। यहाँ पर जो है Colombo Stars का अठारह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं, अभी भी आठ गेंदें बची हैं। चलिए यहाँ पर सुरंगा लकमल, सुरंगा लकमल जो है वो बल्लेबाजी करने आए, बल्लेबाजी कर लेते हैं, बड़े बड़े शॉट खेल लेते हैं। उनको भेजा गया है बल्लेबाजी करने के लिए। लहरुआ कुमारा के ओवर की अगली गेंद सुरंगा लकमल को बल्ला घुमाया जरूर, बड़ा शॉट खेला जरूर, यहाँ पर छह रन मिल जाएंगे। पटकी हुई गेंद थी, पुल कर दिया इस गेंद को, शॉर्ट पिच गेंद को, और स्क्वायर लेग बाउंड्री के बाहर छह रन के लिए बहुत लंबा छक्का ये। जैसे कि मैंने कहा था कि बड़े बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं, भांप लिया कि लहरुआ कुमारा जो है बाउंसर गेंद करेंगे, तैयार थे उस गेंद को खेलने के लिए और पुल कर दिया उस गेंद पर और छह रन बटोर लिए। छक्के के साथ खाता खोला है सुरंगा लकमल ने। एक सौ चौवन रन सात विकेट नुकसान पर, अठारह दशमलव पांच गेंदें हो गई हैं। पावरफुल पावरफुल परफॉर्मेंस।
पावरफुल परफॉर्मेंस यहाँ पर सुरंगा लकमल का, क्या आखिरी गेंद पर भी एक आधा बड़ा प्रहार कर सकते हैं। बल्ले के बिल्कुल बीचों बीच से गेंद लगी है और गेंदबाज जो है वो आसानी से छक्के लगा लेते हैं आखिरी ओवर्स में अंदर। चलिए देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। आप सब लोग जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। लहरुआ कुमारा के ओवर की अगली गेंद इस बार सामने है सुरंगा लकमल। ओवर की आखिरी गेंद है, उन्नीसवें ओवर की आखिरी गेंद सामने है सुरंगा लकमल। क्या एक और बड़ा प्रहार करेंगे इस ओवर की आखिरी गेंद पर? चलिए सुरंगा लकमल को ये गेंद ऑफ स्टंप के ज्यादा बाहर कर दी ये गेंद, वाइड करार देंगे अंपायर। एक एक्स्ट्रा रन, एक एक्स्ट्रा अतिरिक्त रन जुड़ता हुआ यहाँ पर Colombo Stars के खाते में 155 रन सात विकेट नुकसान पर 18.5 गेंदें हो गई हैं। सुरंगा लकमल अभी तक हैं स्ट्राइक पर, सात गेंदें बची हैं इस पारी की, सात गेंदें बची हैं इस पारी की। देखना होगा बची हुई सात गेंदों में कितने रन और जोड़ते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। लहरुआ कुमारा की, लहरुआ कुमारा अगली गेंद कर रहे हैं इस बार आखिरी गेंद सुरंगा लकमल को इस ओवर की कोई रन नहीं मिलेगा। आखिरी गेंद डॉट गेंद है, बढ़िया गेंद इस बार बड़ा शॉट लगाने जरूर गए मगर पूरी तरीके से मिस हो गए यहाँ पर इस गेंद पर, क्योंकि पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई और कोई रन नहीं मिला इस गेंद पर। 19 ओवर की समाप्ति हो चुकी है, 155 रन सात विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है Colombo Stars का और दिनेश चंडीमल होंगे स्ट्राइक पर। आखिरी छह गेंदें बची हैं, क्या आखिरी छह गेंदों में पंद्रह रन बनाकर एक सौ सत्तर सत्तर तक पहुंचा सकते हैं अपनी टीम का स्कोर? देखना होगा। दिनेश चंडीमल, दिनेश चंडीमल है तैयार आगे की बल्लेबाजी करने के लिए। यहाँ पर उन पर निगाहें होंगी क्योंकि अभी तक बड़े शॉट ज़्यादा खेले नहीं है दिनेश चंडीमल ने, बड़े शॉट लगाना पसंद किया नहीं है। एक चौका एक छक्का लगाया अपनी इस पारी में और बिल्कुल संभली हुई पारी लग रही है। बीस गेंदों में सिर्फ चौबीस रन बनाए हैं चंडी दिनेश चंडीमल ने। क्या दिनेश चंडीमल सिंगल लेके या सुरंगा लकमल को स्ट्राइक देंगे या फिर खुद जो है अब बड़े शॉट लगाते नजर आएंगे। यहाँ पर लहरुआ कुमारा का स्पेल काफ़ी अच्छा गया, चार ओवरों से छत्तीस रन दिए और चार विकेट चटकाए अपनी टीम के लिए। अच्छी थी यहाँ पर गेंदबाजी। सामने है दिनेश चंडीमल, फील्ड को निहार रहे हैं, भांप रहे हैं फील्ड को। यहाँ पर यहाँ पर तेज गेंदबाज को दिया गया है बीसवां ओवर। आखिरी छह गेंदें बची हैं इस पारी की, आखिरी छह गेंदें बची हैं इस पारी की। बड़े शॉट लगाने की दरकार है, क्या अपनी टीम का स्कोर 170 के करीब ले जाएंगे? चलिए पहली गेंद बीसवें ओवर की सामने मौजूद यहाँ पर दिनेश चंडीमल, पहली गेंद पर बड़ा शॉट खेला, यहाँ पर चौका बटोरा है, कदमों का इस्तेमाल किया, सीधे बल्ले से खेलने गए, आउटसाइड एज लगा और यहाँ पर शॉर्ट थर्ड का फील्डर जो है सर्कल के अंदर था, उसके ऊपर से ये गेंद निकल गई और चौका बटोर लिया यहाँ पर दिनेश चंडीमल ने। तो पहले इस ओवर की शुरुआत जो है वो सही हुई है, चौके के साथ हुई है शुरुआत। स्कोर होता हुआ एक सौ उनसठ रन सात विकेट नुकसान पर उन्नीस दशमलव एक गेंद हो चुकी है। इस पहली गेंद पर चौका बटोर लिया है दिनेश चंडीमल ने। तो अच्छी शुरुआत इस ओवर की, अभी पांच गेंदें बची हैं इस पारी की। देखते हैं इन पांच गेंदों में कितने रन और यहाँ पर जोड़ते हुए नजर आएंगे और कितना स्कोर जो है वो आगे लेके जाएंगे। यहाँ पर देखने वाली बात यहाँ पर यह होगी। चलिए अगली गेंद इस बार दूसरी गेंद, बढ़िया गेंद इस बार गेंदबाज की, सटीक स्लोअर बाउंसर ये गेंद थी, पुल करने गए थे, अपर कट खेलने गए थे, अंपायर ने इसको बाउंसर घोषित कर दिया, वाइड नहीं दिया। इशारा तो कर रहे थे शायद, देख रहे थे दिनेश चंडीमल स्क्वायर लेग अंपायर को, मगर अंपायर ने कहा नहीं जी, हाइट के बराबर ये गेंद थी, आपने मिस कर दिया इस गेंद को। दो गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, चार रन आ चुके हैं। लहरुआ मधुशंका जो है वो गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर, दोनों लहरुआ जो है ओवर डाल रहे हैं, उन्नीसवां और बीसवां। लहरुआ के ओवर की अगली गेंद एक बार फिर से तीसरी गेंद इस ओवर की स्ट्राइक पे है दिनेश चंडीमल, क्या एक बड़ा प्रहार कर सकते हैं इस ओवर में? चलिए अगली गेंद एक बार फिर से कदमों का इस्तेमाल जरूर किया है, हवा में खेला इस शॉट को, मगर यहाँ पर लॉन्ग ऑन के फील्डर से जस्ट आगे ये गेंद गिर जाएगी और एक रन मिल जाएगा दिनेश चंडीमल को। स्ट्राइक पे होंगे अब सुरंगा लकमल। तीन गेंदें बची हैं इस पारी की, बड़े शॉट की दरकार है। अभी तक अगर स्कोर की बात की जाए तो सिर्फ तीन गेंदों में पांच रन आए हैं अभी तक, अभी भी तीन गेंदें बची हैं, तो क्या तीन गेंदों में कुछ एक अदा दो एक या दो बड़े शॉट हमें देखने को मिलेंगे? सुरंगा लकमल अभी स्ट्राइक पे हैं, दो गेंदों में छह रन बनाकर खेल रहे हैं, एक छक्का लगाया था पिछले ओवर में। करंट रन रेट अभी भी आठ दशमलव दो एक की है। अगली गेंद इस बार लहरुआ मधुशंका की पांच चौथी गेंद इस ओवर की स्ट्राइक पे है सुरंगा लकमल। एक बार फिर से सुरंगा लकमल ने बड़ा शॉट जरूर खेला है, हवा में गई है गेंद, इस बार गेंद ऊपर बहुत गई है, मगर यहां पर स्क्वायर लेग के फील्डर से जस्ट आगे आइए गेंद होगी और कैच पकड़ लेंगे। जी हाँ, सुरंगा लकमल का पकड़ लिया ये कैच यहाँ पर स्क्वायर लेग की दिशा में, बैकफुट पे खड़े हुए थे, उसको फ्लिक कर दिया था स्क्वायर लेग की दिशा में, मगर वहां पर फील्डर मौजूद बाउंड्री को क्रॉस करा नहीं पाए और कैच आउट हो गए यहाँ पर सुरंगा लकमल। 160 रन आठ विकेट नुकसान पर उन्नीस दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं। सुरंगा लकमल तीन गेंदों में छह रन बनाकर पवेलियन जाते हुए एक छक्का लगाया जरूर है यहाँ पर। अभी भी दो गेंदें बची हैं इस पारी की, देखते हैं नए बल्लेबाज कौन होंगे। क्या इन बची हुई दो गेंदों में दो बड़े शॉट लगाना जो है वो मुश्किलें हो रही हैं? जी हाँ, मुश्किलें तो हो रही हैं यहाँ पर, रन्स बन नहीं रहे, विकेटें आ रही हैं। सोचा था इस ओवर में अगर रन बनेंगे तो शायद 170 तक ये टीम पहुंच सकती है, मगर अब लग रहा है एक सौ पैंसठ तक भी पहुंच जाए तो बेटर रहेगा। एक अच्छा स्कोर है एक सौ साठ रन, मगर क्या डिफेंडेबल टोटल है इस पिच के लिए, क्योंकि पिच आज दूसरी है, आज पिच पे बल्लेबाजी करना काफ़ी हद तक अच्छा लगा है इस पिच पे। बाकी अब नए बल्लेबाज आ चुके हैं, सामने मौजूद होंगे जेफरी वेंडरसे। तो जेफरी वेंडरसे आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए, खेलेंगे अब आखिरी की दो गेंदें, मतलब खेलेंगे यहाँ पर पांचवी गेंद इस बीसवें ओवर की। लहरुआ मधुशंका एक दशमलव चार गेंदें करी हैं, बारह रन दिए, एक विकेट चटकाया है। इस ओवर में सिर्फ चार गेंदों में सिर्फ पांच रन दिए और बीसवां ओवर कर रहे हैं, बहुत अहम होता है बीसवां ओवर, आखिरी ओवर कर रहे हैं इस पारी का। पांचवी गेंद इस बार सामने है जेफरी वंडरसे, तैयार है गेंद को खेलने के लिए। लहरुआ मधुशंका की ये पांचवी गेंद सामने है जेफरी वंडरसे, क्या सिंगल लेंगे या फिर बड़ा शॉट लगाएंगे? जी हाँ, जेफरी वंडरसे ने इस बार बाजुए खोली, बिल्कुल फुलन की गेंद थी, ड्राइव लगाया, वहां पर गेंद गई सीधा कवर फील्डर की तरफ। वहां पर कवर फील्डर जो है वो काफी जो है फाइन खड़े हुए थे, चौका मिल जाएगा इस गेंद पर जेफरी वंडरसे को। स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ चौसठ रन, आठ विकेट नुकसान पर उन्नीस दशमलव पांच गेंदों के बाद। एक और चौका, एक और चौका इस ओवर में आता हुआ, दो चौके आए हैं इस ओवर में और स्कोर धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ता हुआ एक सौ चौंसठ रन आठ विकेट नुकसान पर। बेहतरीन ये शॉट था। कोशिश यही है कि रन बनाए जाएं और रन बन भी रहे। एक सौ चौंसठ रन आसान नहीं होगा चेज करना इस पिच के ऊपर, क्या पर आज पिच थोड़ी सी दूसरी है, सरफेस थोड़ा दूसरा है। चलिए अगली गेंद इस बार लहरुआ कुमारा की एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद, थोड़े पटकी हुई गेंद है, गेंद को खेला जरूर हवा में यहाँ पर फील्डर से जस्ट आगे, जी नहीं यहाँ पर, आ, जी हाँ फील्डर से जस्ट आगे ये गेंद गिरी थी। एक रन तो ले लिया था और दूसरा रन लेने गए थे वहां पर जेफरी वेंडर से, और जेफरी वेंडर से यहाँ पर रन आउट हो गए हैं। तो स्कोर हो चुका है एक सौ पैंसठ रन नौ विकेट नुकसान पर। आ, यहाँ पर स्कोर हो चुका है Colombo Stars का, एक बार देखना होगा। जी हाँ एक सौ पैंसठ रन बन चुके हैं यहाँ पर नौ विकेट नुकसान पर बीस ओवर के बाद। तो यहाँ से पारी समाप्त हो चुकी है Colombo Stars की। और टॉस जीता था आज कोलंबो स्टार ने, पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया था और कोलंबो स्टार ने बनाए एक सौ पैंसठ रन नौ विकेट नुकसान पर। यहाँ पर टारगेट दिया है, अब टारगेट दिया है यहाँ पर जो है दाम्बुला टीम को कि यहाँ पर एक सौ वन सिक्सटी सिक्स रन बनाइए और मैच को जीत लीजिए। तो यहाँ से इनिंग ब्रेक हो चुकी है, इनिंग ब्रेक समाप्त, इनिंग ब्रेक हो चुकी है, छोटा सा ब्रेक हम भी लेंगे। और टारगेट जो है वो आपको बता दिया है, टारगेट जो है वो अब यहाँ पर 166 का एक सौ चौंसठ दिखा रहा है, मगर आखिरी गेंद पर दो रन लिए थे, एक रन काउंट हुआ था और दूसरे रन पर रन आउट हो गए थे जेफरी वंडर से। तो जेफरी वंडर से भी पांच रन बनाकर पवेलियन जाते हुए यहाँ पर, और यहाँ पर ये पारी जो है वो समाप्त हो चुकी है। छोटा सा ब्रेक लेंगे। टारगेट जो है वो यहाँ पर स्कोर जो है वो एक सौ पैंसठ रन है और टारगेट जो है एक सौ पैंसठ रन है, जो कि अब अब वन सिक्सटी सिक्स रन जो है बनाने हैं यहाँ पर जो है Colombo Stars की टीम को। तो वन सिक्सटी सिक्स रन चाहिए जीतने के लिए कोलंबो स्टार की टीम को। छोटा सा लेंगे ब्रेक, ब्रेक के बाद जुड़ते हैं लाइव एक्शन में, तो कहीं मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को।
तो नमस्कार सारे व्यूअर्स से, और यहाँ पर जो है इनिंग ब्रेक समाप्त हो चुकी है, मुकाबला हो रहा है शुरू। तो जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। तो बल्लेबाज आ चुके हैं, बल्लेबाज आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। यहाँ पर तैयारी कर लीजिएगा। यहाँ पर शायद बल्लेबाज यहाँ पर शायद अभी आए नहीं हैं, और यहाँ पर बल्लेबाज वैसे आ चुके हैं, स्क्रीन पर बल्लेबाज आ चुके हैं और मुकाबला यहाँ पर शुरू हो रहा है। तो जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ से यहाँ से मुकाबला जो है वो शुरू होने की कगार पे आ चुका है। तो लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। यहाँ से स्कोर जो है टारगेट दिया 166 रन का, 120 गेंदों बनाने हैं। 120 गेंदों में क्या यहाँ पर 160 रन बना पाएगी कोलंबो दाम्बुला की टीम। यहाँ पर देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। आ, मुकाबला यहाँ पर शुरू हो रहा है और इनिंग ब्रेक जो है वो समाप्त हो चुकी है। तो इनिंग ब्रेक यहाँ पर शुरू हो चुकी है। प्लेयर जो है वो आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। अब नए बल्लेबाज बल्लेबाज आ रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए। यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स है तैयार, को कंपायर है तैयार। यहाँ पर पहली गेंद इस बार सामने है बल्लेबाज, एक बार पहली गेंद ड्राइव लगाया, इस गेंद पर गेंद गई है कवर की दिशा में, फील्डर मौजूद वहां पर, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। यहाँ पर पहली गेंद डल चुकी है, एंजेलो मैथ्यूज के हाथ में गेंद है। एंजेलो मैथ्यूज कर रहे हैं यहाँ पर गेंदबाजी और बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। शुरुआत में विकेट चटकाना चटकाते हैं यहाँ पर। अब देखना होगा क्या विकेट चटकाते हुए नजर आएंगे शुरुआती कुछ ओवर पर, क्योंकि अगर आपको रनचेस को अंजाम देना है, अगर रनचेस को आपको करना है, इस रनचेस को बचाना है, डिफेंड करना है टोटल को, तो आपको विकेट चटकानी होगी यहाँ पर। तो क्या विकेट चटकाते हुए नजर आएंगे? जी हाँ, शेवन डैनियल और जॉर्डन कॉक्स आ चुके हैं। पहली गेंद पर जो है वो कोई हाँ सिंगल लिया। चलिए यहाँ पर अगली गेंद एक बार फिर से सीधा वाले से खेला है, एक बार मिड ऑफ के सर के ऊपर से गेंद जा रही है बाउंड्री की तरफ चार रन के लिए। जी हाँ, चौका मिल जाएगा इस बार दूसरी ही गेंद पर इस मुकाबले की। तो यहाँ पर प्लेयर आ चुके हैं, आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर मुकाबला शुरू हो चुका है। यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज करने आए गेंदबाजी, दूसरी गेंद पर चौका बटोरा यहाँ पर बल्लेबाज ने।
और अच्छी गेंद थी ये। शिवन डैनियल ने चौका बटोर लिया इस गेंद पर। दो गेंदें हो गई हैं इस ओवर की और चार रन बिना किसी नुकसान के। पहली गेंद पर सिंगल नहीं आया था और दूसरी गेंद पर बाउंड्री बटोरी है। तो मुकाबला शुरू हो गया, रन चेज शुरू हो चुका है। रिक्वायर रन रेट आठ दशमलव दो चार का है, एक सौ बासठ रन चाहिए जीतने के लिए एक सौ अट्ठारह गेंदों में। अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है बल्लेबाज यहाँ पर जो है डैनियल। डैनियल तो अगली गेंद एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद, इस बार डिफेंस कर दिया और एक रन लेने की कोशिश। यहाँ पर रन आउट का चांस बन रहा है। अगर डायरेक्ट हिट होती तो शायद नॉन स्ट्राइकर एंड पे आउट होने की संभावनाएं होती, मगर यहाँ पर पहुंच गए हैं पहुंच गए हैं बल्लेबाज जॉर्डन कॉक्स। जॉर्डन कॉक्स थोड़ा सा हड़बड़ी भी दिख रहे हैं यहाँ पर। तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की, चार रन बिना किसी नुकसान के। शेवन डैनियल डैनियल यहाँ पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। इस बार हल्के तो, तो खेला था पॉइंट की दिशा में और दौड़ गए थे दौड़ गए थे और जॉर्डन कॉक्स हमारा अच्छी बात की, रिटर्न बहुत जल्दी किया उन्होंने, वापसी बहुत अच्छी करी यहाँ पर नॉन स्ट्राइकर एंड पे। एंजेलो मैथ्यूज के ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद है यहाँ पर डैनियल। डैनियल के डैनियल को यहाँ पर चौथी गेंद इस ओवर की एंजेलो मैथ्यूज के एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद, एक बार फिर से इनसाइड एज लगा, गेंद जाके पैर से टकराई और तुरंत एक रन जो है वो दौड़ लिया यहाँ पर बल्लेबाज डैनियल ने। स्ट्राइक पे आ गए हैं जॉर्डन कॉक्स। जॉर्डन कॉक्स एक अच्छे बल्लेबाज हैं और यहाँ पर कोशिश ये करेंगे जॉर्डन कॉक्स की यहाँ से थोड़ा धमाकेदार बल्लेबाजी कर, जिस तरीके से कल के मुकाबले में एक धमाकेदार बल्लेबाजी की थी उसी तरीके की बल्लेबाजी करने की कोशिश जरूर करेंगे। अभी अब यहाँ पर देखना होगा किस तरीके से आगे खेल को खेलते हैं। अभी तो, तो स्कोर जो है वो पाँच रन बन चुका है, पाँच रन बना किसी नुकसान के चार गेंदों के बाद दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। यहाँ से थोड़ा सा इस रणगति को जो है वो आगे बढ़ाना पड़ेगा। क्या इस रणगति को आगे बढ़ाते हुए नजर आएंगे यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स। एंजेलो मैथ्यूज के ओवर की अगली गेंद, दाएं हाथ के बल्लेबाज को जॉर्डन कॉक्स एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद थी, इस बार सीधे बल्ले से खेल दिया गेंदबाज की दिशा में, चौका मिल जाएगा इस बार लॉन्ग ऑफ की दिशा में। यहाँ पर जो है जॉर्डन कॉक्स को जॉर्डन कॉक्स को खाता खुलता हुआ चौके के साथ, इस चौके के साथ स्कोर पहुंच गया है आठ रन बिना किसी नुकसान के। बेहतरीन ये शॉट था, गेंद पड़ने के बाद बल्ले पे अच्छी तरीके से आई और बिल्कुल टाइमिंग के साथ सीधे बल्ले के साथ उसको खेल दिया बाउंड्री लाइन के बाहर चार रन के लिए। बेहतरीन ये शॉट है और इस शॉट के साथ खाता खोला है जॉर्डन कॉक्स ने। इस चौके के साथ स्कोर पहुंचता हुआ यहाँ पर नौ रन बिना किसी नुकसान के पांच गेंदों के बाद। तो महंगा जा रहा है ये ओवर, ये ओवर थोड़ा सा महंगा जा रहा है यहाँ पर। अब देखना होगा किस तरीके से गेंदबाजी करेंगे एंजेलो मैथ्यूज। एंजेलो मैथ्यूज के ओवर की अगली गेंद यहाँ पर सामने है जॉर्डन कॉक्स। जॉर्डन कॉक्स ने कल भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की थी। एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद, एक बार फिर से सीधे बल्ले से खेल दिया, एक बार फिर से गेंद जा रही है इस बार लॉन्ग ऑन की दिशा में, मगर फील्डर दौड़ के गेंद को फील्ड कर लेंगे। वहां पर एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। तो एक ओवर की समाप्ति हो चुकी है। एक ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर हो चुका है दस रन बिना किसी नुकसान के। स्ट्राइक पे होंगे यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स। देखते हैं अब गेंदबाजी और कौन करता है इस मुकाबले में, दूसरे ओवर दूसरे ओवर की गेंदबाजी जो है वो कौन करता है यहाँ पर। आप सब लोग लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ से रन चेज शुरू हो चुका है और पहले ओवर में पहले ओवर में ही जड़ दिए हैं दस रन यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स ने। तो विकेट की तलाश में रहेगी ये टीम और विकेट की तलाश में रहेंगे यहाँ पर जो है अब कोलंबो स्टार के गेंदबाज। मगर एंजेलो मैथ्यूज का पहला ओवर कुछ यहाँ पर अच्छा नहीं रहा। दस रन आ चुके हैं इस ओवर से, एक सौ छप्पन रन चाहिए जीतने के लिए। एक सौ चौदह गेंदों में रिक्वायर रन रेट अभी भी आठ दशमलव दो।
दो एक का है यहाँ पर। तो देखते हैं अभी किस तरीके से बल्लेबाजी में आगे बढ़ाते हैं अपने स्कोर को। आ, दूसरा ओवर देखते हैं यहाँ से कौन लेके आएगा। तो आप सब लोग जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए, इंजॉय करिए इस मुकाबले को। मुझे लगता है चलिए यहाँ पर देखते हैं अभी। चलिए यहाँ पर अब सुरंगा लकमल, सुरंगा लकमल को गेंद दी गई है। सुरंगा लकमल जो है वो गेंदबाजी करने आए हैं इस ओवर की। अच्छे गेंदबाज, अच्छे तेज गेंदबाज हैं, अच्छी गेंदबाजी करते हैं। सुरंगा लकमल के ओवर की अगली गेंद इस बार सामने मौजूद हैं बल्लेबाज जॉर्डन कॉक्स। जॉर्डन कॉक्स को ओवर की पहली गेंद इस बार डिफेंस कर लिया इस गेंद को, कोई मौका नहीं यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स के बाद रन बनाने का। थोड़ा सा तेज गति से गेंद थी ये, इस गेंद को डिफेंस कर लिया। जॉर्डन कॉक्स को आउट करना बहुत जरूरी है क्योंकि जॉर्डन कॉक्स जो है वो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। पिछले मुकाबले में भी तेईस गेंदों में जो है, बाईस गेंदों में जो है तैंतालीस रन बनाए थे अपनी टीम के लिए। मिड ऑर्डर उतना कुछ चल नहीं पाया, इस वजह से जो है उनकी टीम जो है वो ज़्यादा स्कोर नहीं बना पाई थी। मगर आज देखना होगा किस तरीके से खेलते हैं जॉर्डन कॉक्स। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है यहाँ पर बल्लेबाज जो है जॉर्डन कॉक्स। दूसरी गेंद सुरंगा लकमल के इस ओवर की। एक बार फिर से ऑप्शन के बाहर ये गेंद, बल्ला चलाया जरूर था, ड्राइव लगाया जरूर, मगर गेंद पड़ने के बाद कांटा बदला, आउट स्विंग डिलीवरी थी और बुरी तरीके से मिस कर गए इस गेंद को यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स। दूसरी गेंद जो है वो डॉट गेंद है। एक दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं, दस रन बिना किसी नुकसान के दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। रिक्वायर रन रेट अभी भी आठ दशमलव तीन छः का है। एक सौ बारह गेंदों में एक सौ छप्पन रन चाहिए जीतने के लिए और लेट स्विंग, लेट स्विंग कराते हैं सुरंगा लकमल, वही गेंदबाजी जो है वो करते हुए नजर आ रहे हैं इस मुकाबले में। अच्छी गेंदबाजी, दो गेंदें अभी तक सटीक लाइन पे और कोई मौका नहीं जॉर्डन कॉक्स के पास रन बनाने का। तीसरी गेंद है इस ओवर की, एक बार फिर से ऑप्शन के बाहर इस बार कट कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है डीप पॉइंट की दिशा में चार रन के लिए। बेहतरीन ये शॉट इस बार, इस बार देखा थोड़ा सा गेंद जो है वो ज़्यादा उछाल लेकर अच्छे तरीके से बल्ले पे आई है और इस बार कट कर दिया गेंद को और चौका बटोर लिया यहाँ पर इस गेंद पर। तो स्कोर पहुंचता हुआ चौदह रन। दाम्बुला की टीम के बल्लेबाज जॉर्डन कॉक्स आ, समय वेस्ट नहीं करते हैं। अभी तक टी टेन खेल रहे थे, अच्छा प्रदर्शन था टी टेन के मुकाबलों में भी, अच्छे खासे रन बनाए थे, वही फॉर्म को बरकरार रख रहे हैं जॉर्डन कॉक्स। यहाँ पर एक सौ ग्यारह गेंदों में चाहिए एक सौ बावन रन जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट आठ दशमलव दो दो का हो चुका है। तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की। इस ओवर में सिर्फ चार रन आए हैं। सुरंगा लकमल को कुछ सोचना होगा कि किस तरीके से गेंदबाजी करें क्योंकि जॉर्डन कॉक्स तो बल्ला घुमाएंगे यहाँ पर। चलिए जॉर्डन कॉक्स को अगली गेंद एक बार फिर से चौथी गेंद है इस ओवर की। सामने है जॉर्डन कॉक्स, सुरंगा लकमल की ये गेंद, चौथी गेंद इस ओवर की। एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद ड्राइव लगाने गए, हल्का सा गेंद ने कांटा बदला, आउट स्विंग डिलीवरी थी और पूरी तरीके से बीट हो गए इस गेंद पर। जब जब गेंद को गुड लेंथ पर रख रहे हैं तो शायद गेंद थोड़ी सी स्विंग हो रही है, मगर जब वो शॉर्ट पिच गेंद कर रहे हैं ऑफ स्टंप की तरफ तो वो गेंद जो है वो आसान हो रही है जॉर्डन कॉक्स के लिए शॉट खेलने के लिए। यहाँ पर इस बार थोड़ा सा गेंद को जब आगे रख रहे हैं तो गेंद टप्पा खाने के बाद बाहर की तरफ एंगल के साथ बाहर की तरफ निकल रही है, तो आउट स्विंग हो रही है, तो आसान नहीं हो रहा है ड्राइव लगाना यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स के लिए। Lanka, lanka premier league का ये चौथा पांचवा मुकाबला है। दोनों टीमें अपना पहला पहला मुकाबला हार चुकी हैं, उसके बाद जो है अब अपना मुकाबला खेल रही हैं ये। चलिए अगली गेंद सुरंगा लकमल की एक बार फिर से ऑप्शन के बाहर ये गेंद इस बार आउट साइड लगा है, सेकंड स्लिप से गेंद निकल जाएगी, थर्ड मैन की दिशा में चौका मिल जाएगा। एक और चौका यहाँ पर, एक और चौका आता हुआ यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स के बल्ले से। दो चौके इस ओवर में आ चुके हैं, पांच गेंदें हो गई हैं इस ओवर की। आ यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स सात गेंदों में तेरह रन बनाकर खेल रहे हैं, तीन चौके लगा चुके हैं। स्कोर पहुंचता हुआ दाम्बुला जायंट्स का अट्ठारह रन बिना किसी नुकसान के एक दशमलव पांच गेंदों के बाद। एक सौ नौ गेंदों में चाहिए एक सौ अड़तालीस रन जीतने के लिए। आठ दशमलव पाँच एक पाँच का रिक्वायर रन रेट हो चुका है यहाँ पर। और जब जब मौका मिल रहा है, जब जब मौका मिल रहा है अपने बाजुए खोल रहे हैं जॉर्डन कॉक्स। और जॉर्डन कॉक्स को ओवर की आखिरी गेंद सुरंगा लकमल की फिर से ऑफ स्टंप की तरफ इस बार बल्ले के बीचों बीच ये गेंद लगी है, ड्राइव लगा दिया इस गेंद पर, गेंद जा रही है कवर बाउंड्री की तरफ, एक और चौका लीजिए, एक और चौका आता हुआ यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स के बल्ले से। यहाँ पर बैक टू बैक दो चौके बटोर लिए हैं, आठ गेंदों में सत्रह रन बनाकर खेल रहे हैं जॉर्डन कॉक्स। स्कोर पहुंचा दिया है दाम्बुला जायंट्स का बाईस रन बिना किसी नुकसान के दो ओवर की समाप्ति के बाद। बढ़िया बल्लेबाजी यहाँ पर। अब साथ सामने होंगे शिवॉन डैनियल, वो होंगे स्ट्राइक पर और यहाँ पर ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे हैं। करंट रन रेट पर नजर रखिएगा आप सब लोग, देखिएगा ग्यारह ग्यारह रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बन रहे हैं। रिक्वायर रन रेट गिरकर आठ का हो चुका है। एक सौ आठ गेंदों में एक सौ चौवालीस रन चाहिए जीतने के लिए। सोचना होगा एंजेलो मैथ्यूज को किस तरीके से जॉर्डन कॉक्स की बल्लेबाजी को रोका जाए, मगर अभी तो स्ट्राइक पे होंगे शिवॉन डैनियल। तो क्या एंजेलो मैथ्यूज एक और ओवर करने आएंगे? हो सकता है पावर प्ले में एक और ओवर करने आए। यहाँ से स्विंग गेंदबाजी करते हैं, नई गेंद के साथ स्विंग कराते हैं एंजेलो मैथ्यूज। कोशिश जरूर करेंगे यहाँ पर थोड़े बहुत जो है यहाँ पर विकेट झटकाई जाए, मगर आसान हो रहा है, बिल्कुल आसान हो रहा है जॉर्डन कॉक्स के लिए इस पिच पर बल्लेबाजी करना। टाइमिंग के साथ खेल रहे हैं, गेंद जब भी ऑफ स्टंप के बाहर कट लगा रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं उस गेंद को। थोड़ा सा यहाँ पर स्पिनर गेंदबाज को भी आप ला सकते हैं यहाँ पर। तो क्या स्पिनर गेंदबाज को लेके आएंगे या फिर अभी भी तेज गेंदबाज के साथ ही जाएंगे यहाँ पर? चलिए डोमिनिक डार्कस आगे हैं गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद डोमिनिक डार्कस की इस बार शेवन डैनियल को ड्राइव लगाया है, इस बार कवर की दिशा में चौका बटोरा है शेवन डैनियल ने। एक और चौका आता हुआ यहाँ पर स्कोर पहुंचता हुआ छब्बीस रन बिना किसी नुकसान के दो दशमलव एक गेंद के बाद। तो शुरुआत अच्छी है, शुरुआत अच्छी है। डोमिनिक डार्कस बाएं हाथ के तेज गेंदबाज है, ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी और बिल्कुल बैकफुट से पंच लगाया यहाँ पर कवर की दिशा में और चौका बटोरा यहाँ पर शेवन डैनियल ने। स्कोर पहुंचता हुआ छब्बीस रन बिना किसी नुकसान के दो दशमलव एक गेंद के बाद डोमिनिक डार्कस की शुरुआत चौके के साथ हुई है। अगली गेंद डोमिनिक डार्कस के इस ओवर के सामने मौजूद यहाँ पर डैनियल क्या एक और शॉट लगाएंगे एक बार फिर से लेग स्टंप पे गेंद, इस बार कलाइयों के सहारे खेल दिया इसको डीप मिड विकेट दिशा में, गेंद बाउंड्री की तरफ जा रही है मगर गेंद को फील्ड कर लेंगे फील्डर यहाँ पर दो रन मिल जाएंगे इस गेंद पर शिवन शिवन डैनियल को। तो शिवन डैनियल भी जो है यहाँ पर छह गेंदों में ग्यारह रन बनाकर खेल रहे हैं, दो चौके लगाए हैं, अट्ठाईस रन बिना किसी नुकसान के दो दशमलव दो गेंदों के बाद। तो यहाँ पर शुरुआत बहुत अच्छी हुई है, शुरुआत काफ़ी अच्छी हुई है यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स की, जिस तरीके से उन्होंने खेला है इस गेम को। बेहतरीन बल्लेबाजी है यहाँ पर। डोमिनिक डार्कस के ओवर की अगली गेंद इस बार शेवन डैनियल को एक बार फिर से तीसरी गेंद, एक बार फिर से बाउंड्री बटोर ली। ऑस्टम की तरफ गेंद ड्राइव लगाया, बिल्कुल डीप पॉइंट की दिशा से बाउंड्री बटोर लिया यहाँ पर शेवन डैनियल ने। ये दोनों बल्लेबाज बिल्कुल ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे हैं और कोई भी मौका नहीं दे रहे हैं किसी भी बल्लेबाज को यहाँ पर, गेंदबाज को यहाँ पर गेंद गेंद को सही लाइन पे पटकने के लिए, क्योंकि डैनियल डोमिनिक डार्कस जिस तरीके से गेंदबाजी कर रहे हैं, एक ऑर्डिनरी गेंदबाज लग रहा है, क्योंकि ऑस्टम ऑस्टम की लाइन पे गेंदबाजी कर रहे हैं और बिल्कुल ड्राइव लगा रहे हैं और चौका बटोर ले रहे हैं यहाँ पर दोनों बल्लेबाज। पंद्रह गेंदों में बत्तीस रन की पार्टनरशिप हो चुकी है दोनों बल्लेबाजों के बीच। इस ओवर में दस रन आ चुके हैं तीन गेंदों के अंदर। डोमिनिक डार्कस के ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद शेवन डैनियल, देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे इस गेंद को। चौथी गेंद बार फिर से इस बार पड़ने के बाद थोड़ा सा गेंद ने उछाल लिया, इस गेंद को डिफेंस कर लिया शेवन डैनियल ने। तो बत्तीस रन बन चुके हैं बिना किसी नुकसान के दो दशमलव चार गेंदों के बाद। शुरुआत धमाकेदार है, शुरुआत धमाकेदार है यहाँ पर दोनों बल्लेबाजों की। जिस तरीके से खेल को दिखाया है, अच्छा लगा है देखकर दोनों बल्लेबाजों की बल्लेबाजी को। यहाँ से मुझे लग रहा है कि बढ़िया खेल जो है वो देखने को मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आप सब लोग, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। डोमिनिक डार्कस का ये ओवर थोड़ा सा महंगा हो चुका है, दस रन आ चुके हैं इस ओवर से चार गेंदों के अंदर। चलिए अगली गेंद, पांचवी गेंद डोमिनिक डार्कस के बाद फिर शॉर्ट, फिर से शॉर्ट पिच गेंद पर पुल कर दिया है, टॉप एज लगा है, गेंद जा रही है शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर से चार रन के लिए। बेहतरीन ये शॉट था, इस बार भांप लिया था यहाँ पर कि शॉर्ट पिच गेंद कर रहे हैं, पुल करने गए मगर खेलना चाहते थे कहीं और, मगर टॉप एज लगा और गेंद निकल गई शॉर्ट थर्ड मैन की दिशा में चार रन के लिए। धमाकेदार ये शुरुआत है, दो दशमलव पांच गेंदें हो गई हैं, छत्तीस रन बन चुके हैं बिना किसी नुकसान के। दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है और बिल्कुल दाम्बुला जो है चढ़ के खेल रही है इस मुकाबले में। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कोई अता पता लग नहीं रहा गेंदबाजों को कि किस तरीके से इस पिच पे गेंदबाजी करनी है। मुकाबले में प्रेशर बना के रखा हुआ है बल्लेबाज यहाँ पर, बल्लेबाज दोनों बल्लेबाजों ने यूं कहें कि डैनियल और जॉर्डन कॉक्स ने, तो यहाँ पर मुश्किलें बढ़ गई हैं अब Colombo Stars के लिए। तो Colombo Stars के गेंदबाजों को सोचना होगा। डोमिनिक डॉर्कस के ओवर की आखिरी गेंद बार फिर से ऑस्टम की तरफ गेंद थी, इसको हल्का तो खेला पॉइंट की दिशा में, एक रन बटोरा है इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज, यहाँ पर स्ट्राइक रखेंगे अपने पास अब शेवॉन डैनियल। तीन ओवर की समाप्ति के बाद सैंतीस रन बिना किसी नुकसान के स्कोर हो चुका है यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स का। एक सौ दो गेंद में चाहिए एक सौ उनतीस रन जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट सात दशमलव पाँच नौ का हो चुका है। यहाँ पर जिस तरीके की शुरुआत होनी चाहिए होनी चाहिए उस तरीके की शुरुआत करी भी है, क्योंकि आप टारगेट को चेस कर रहे हैं, एक सौ छियासठ रन चेस कर रहे हैं। आज थोड़ी सी पिच पे जो है घास नहीं है, दूसरी पिच यूज करी गई है जहां पर बल्लेबाजी करना काफी आसान हो रहा है। जहां पर आज देखा डिक्वेला ने भी काफी रन बनाए थे, उस पिच का पूरा फायदा उठा रहे हैं शेवन डैनियल और जॉर्डन कॉक्स। दोनों के बीच अच्छी पार्टनरशिप हो चुकी है। शेवन डैनियल बीस रन बनाकर खेल रहे हैं, जॉर्डन कॉक्स सत्रह रन बनाकर खेल रहे हैं, मगर स्ट्राइक पे होंगे शेवन डैनियल। अब देखते हैं यहाँ से चौथा ओवर लेके कौन आएंगे। क्या स्पिनर को अब इंट्रोड्यूस करेंगे, स्पिनर गेंदबाज को थोड़ा सा जल्दी यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे। यहाँ पर देखना होगा किस तरीके से गेम जो है वो आगे बढ़ता है। अभी तक तो यहाँ पर बिल्कुल बिल्कुल हाथ में नजर आ रहा है, ये मुकाबला जो है वो हाथ में नजर आ रहा है यहाँ पर।
जो है यहाँ पर जो है दाम्बुला जाइंट्स के। चलिए अगली गेंद इस बार अब यहाँ पर बुलाया गया है यहाँ पर नए गेंदबाज को, यहाँ पर नवीन उल हक। जी हाँ, नवीन उल हक को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। नवीन उल हक के ओवर की ये पहली गेंद, सामने है बल्लेबाज डैनियल, ओवर द विकेट गेंदबाजी कर रहे हैं, पटकी हुई गेंद इस बार पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई, थाई पैड पे लगी है गेंद और यहाँ पर कोई मौका नहीं रन बनाने का। जॉर्डन कॉक्स यहाँ पर खेलेंगे, जॉर्डन कॉक्स यहाँ पर खेलेंगे। देखना होगा किस तरीके से अब इस गेम को जो है वो आगे लेके जाते हैं। तो जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी Commentary में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर अगर बात की जाए तो नवीन उल हक अच्छे गेंदबाज है, टी के अंदर देखा था इनकी गेंदबाजी को बहुत ज़बरदस्त तरीके से खेल रहे थे और बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे। अब देखना होगा जॉर्डन कॉक्स के सामने किस तरीके से खेलते हैं। अभी तक तो मुश्किल लग रहा है यहाँ पर, अभी तक मुश्किल लग रहा है थोड़ा सा मेरे को लगा खराब कप्तानी यहाँ पर एंजेलो मैथ्यूज़ की, क्योंकि यहाँ पर जो गेंदबाज हैं नवीन उल हक वो बढ़िया गेंदबाजी करते हैं और अपनी टीम को जो है वो आगे लेके जाते हैं। अगली गेंद इस बार जॉर्डन कॉक्स को थोड़ा सा पटकी भी गेंद थी, थर्डमैन की दिशा में खेल दिया इस गेंद को, एक रन तो मिल जाएगा और दूसरा रन भी पूरा कर लेंगे यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स। अच्छी रनिंग बिटवीन दोनों बल्लेबाजों के बीच, यहाँ पर दबाव बना के रखा हुआ है, पूरी तरीके से दबाव बना के रखा हुआ है यहाँ पर जो है बिल्कुल Colombo Stars की गेंदबाजों के ऊपर। यहाँ पर विकेट की तलाश में गेंदबाजी के लिए बुलाया गया है नवीन उल हक को। दो गेंदें करी हैं इस ओवर की, थोड़ा सा गेंद को आगे रखना होगा आपको, थोड़ा सा फील्ड को सेटल करके आगे रखना होगा गेंद को। नवीन उल हक के ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद जॉर्डन कॉक्स क्या बड़ा प्रहार करेंगे या फिर जो है सिंगल रोटेट करेंगे, देखना होगा। नवीन उल हक के ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद जॉर्डन कॉक्स, इस बार गेंद छोटे से शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल कर दिया गेंद को, गेंद गई है स्क्वायर लेग की दिशा में। अच्छी फील्डिंग वहां पर फील्डर द्वारा, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर और स्ट्राइक पे आ जाएंगे यहाँ पर शेवन डैनियल। शेवन डैनियल एक यहाँ पर बीस रन बनाकर खेल रहे हैं, ग्यारह गेंदों का सामना किया है। मेरे हिसाब से एंजेलो मैथ्यूज ने गलती क्या कर दी कि नवीन नवीन उल हक को पहला ओवर नहीं दिया, क्योंकि नवीन उल हक देखिए टी टेन के अंदर भी नई गेंद के साथ बढ़िया गेंदबाजी कर रहे थे, गेंद को आगे कर रहे थे। यहाँ थोड़ा सा शॉर्ट पिच गेंदबाजी कर रहे हैं, आज पिच उस तरीके की है नहीं कि आपको पढ़ने के बाद थोड़ी सी तेजी मिलेगी, आपको गेंद को थोड़ा सा आगे करना होगा, उंगलियां फेरनी होगी यहाँ पर। चलिए नवीन उल हक के ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद शेवन डैनियल। शेवन डैनियल ने इस गेंद पर सिंगल लिया और स्ट्राइक स्ट्राइक हो गया अब जॉर्डन कॉक्स के पास। हल्का तो खेल कर सिंगल दौड़ लिया है। बयालीस रन बन चुके हैं बिना किसी नुकसान के। तीन दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। सामने मौजूद हैं बल्लेबाज यहां पर जॉर्डन कॉक्स। देखते हैं जॉर्डन कॉक्स किस तरीके से इस गेंद को खेलेंगे, किस तरीके से यहां पर गेम को आगे लेके जाएंगे। तो जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, एंजॉय करिएगा इस मुकाबले को। क्या इस खेल में मज़ा आएगा? जी हाँ, विकेट मिलेगी तभी मज़ा आएगा यहाँ पर इस मुकाबले में, नहीं तो अगर यहाँ से ऐसी बल्लेबाजी हुई तो यहाँ पर मुश्किलों में फंस जाएगी Colombo Stars की टीम। अगली गेंद नवीन उल हक के इस ओवर के सामने मौजूद है जॉर्डन कॉक्स। एक बार फिर से गेंद कर रहे हैं, इस बार बढ़िया गेंद, जॉर्डन कॉक्स को कोई मौका नहीं, अच्छी गेंद थी इस बार। पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई और उसको गेंद को डिफेंस कर लिया जॉर्डन कॉक्स ने, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर अभी भी बयालीस रन बिना किसी नुकसान के। तीन दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। सत्तानवे गेंदों में चाहिए एक सौ चौबीस रन जीतने के लिए। सर सत्तानवे गेंदों में चाहिए 124 रन जीतने के लिए। जॉर्डन कॉक्स 11 गेंदों में 20 रन बनाकर खेल रहे हैं। देखिए दोनों ओपनर बल्लेबाजों को आपको चटकाना होगा, विकेट चटकाना होगा दोनों ओपनर बल्लेबाजों का, ऐसे काम चलेगा नहीं। अगर कोलंबो को मैच में वापसी करनी है तो विकेट लेनी पड़ेगी, क्या विकेट ले पाएंगे वो देखना होगा। नवीन उल हक ने थोड़ी सी फील्ड में तब्दीली करी है। इस ओवर की अगर बात की जाए तो चार पाँच रन आए इस ओवर से, और यहाँ पर एक लेग बाय का भी सिंगल था, वो एक्स्ट्रा में जुड़ता है, वो गेंदबाज के खाते में नहीं जुड़ता है। यहाँ पर अगली गेंद इस बार नवीन उल हक के इस ओवर की आखिरी गेंद चौथे ओवर की, इस बार बढ़िया शॉट जॉर्डन जॉर्डन कॉक्स के बल्ले से, एक और चौका बटोरते हुए इस बार थोड़ा सा रूम बनाया और गेंद को ढकेल दिया कवर की दिशा में, और चौका बटोरते हुए इस गेंद पर स्कोर पहुंचता हुआ छियालीस रन। छियालीस रन बिना किसी नुकसान के चार ओवर की समाप्ति के बाद शेवॉन डैनियल ने बटोरा है चौका। जॉर्डन कॉक्स के बल्ले से आया चौका। बारह गेंदों में चौबीस रन बना चुके हैं जॉर्डन कॉक्स, और शेवॉन डैनियल ने जो है बारह गेंदों बनाए हैं इक्कीस रन। दबाव दबाव आ चुका है फिर से अब कोलंबो के ऊपर जो है दबाव आ चुका है, क्योंकि यहाँ से अगर देखा जाए तो छियानवे गेंदों में 120 रन चाहिए जीतने के लिए। सात दशमलव पाँच शून्य का रिक्वायर रन रेट है। छियालीस रन बन चुके हैं बिना किसी नुकसान के चार ओवर के समाप्ति के बाद। यहाँ पर जो रन गति है वो साढ़े ग्यारह रन प्रति ओवर के हिसाब से दोनों बल्लेबाज जो है वो रन को बटोर रहे हैं। तो क्या शेवॉन डैनियल का विकेट मिलेगा? क्योंकि विकेटों की तलाश में आप यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेट जो है वो आपको मिल नहीं रहे हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पर सोचना होगा किस तरीके से खेला होवे, अब खेल किस तरीके से आगे बढ़ता है वो देखते हैं, क्योंकि अगर पावर प्ले में ऐसे ही रन आते रहे तो मुश्किलें बढ़ जाएंगी कोलंबो कोलंबो के लिए। यहाँ पर देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। छियानवे गेंदों में चाहिए एक सौ बीस रन। क्या स्पिनर गेंदबाज को लेके आएंगे अभी या फिर तेज गेंदबाजों के साथ ही यहाँ पर गेंदबाजी करते नजर आएंगे एंजेलो मैथ्यूज? देखते हैं क्या सोच रहेगी एंजेलो मैथ्यूज की, क्योंकि यहाँ से रन आ नहीं रहे, रन बह रहे हैं भाई, जिस तरीके से रन बन रहे हैं यहाँ पर रन बह रहे हैं। आ, चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है यहाँ पर। अगर देखा जाए तो कोलंबो की तरफ से दोनों बल्लेबाज जिस तरीके से बल्लेबाजी कर रहे हैं, वो कोलंबो की टीम सोच रही है कि यहाँ से आराम से दोनों बल्लेबाज बल्लेबाजी करें। चलिए सुरंगा लकमल को बुलाया गया। सुरंगा लकमल के पिछले ओवर बारह रन आए थे। सुरंगा लकमल जो है वो गेंदबाजी करने आए हैं फिर से इस पावर प्ले के अंदर। पहले ओवर में बारह रन दिए थे, क्या इस ओवर में वापसी कर पाएंगे देखते हैं। सुरंगा लकमल के ओवर की अगले गेंद सामने मौजूद शेवन डैनियल, एक बार फिर से लेग स्टंप पे ये गेंद थी, इस गेंद को फाइन लेग की दिशा में खेला जरूर है, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर शेवन डैनियल को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे जॉर्डन कॉक्स। स्कोर हो चुका है सैंतालीस रन बिना किसी नुकसान के, चार दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। पिचानवे गेंदों में चाहिए एक सौ उन्नीस रन जीतने के लिए, तो क्या यहां से वापसी हो पाएगी? क्या जॉर्डन कॉक्स यहाँ पर क्या कोलंबो टीम की वापसी हो पाएगी? क्योंकि बहुत ही नीचे लगा दिया है अब कोलंबो टीम को। पिचानवे गेंदों में एक सौ उन्नीस रन चाहिए जीतने के लिए, सात दशमलव पाँच दो का रिक्वायर रन रेट बचा हुआ है यहाँ पर। चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ, देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए आप सब लोग, और Deltin 7 ऐप पे जुड़ना मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में लक्षण मैंने पिन कर दिया। अगली गेंद एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, इस बार फिर से ड्राइव लगाया है, इस बार कवर फील्डर जो है बाउंड्री मौजूद है, इस बार एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। जॉर्डन कॉक्स को स्ट्राइक पे आ जाएंगे सीधा बल्लेबाज शेवॉन डैनियल। अब सिंगल्स रोटेट कर रहे हैं दोनों बल्लेबाज, अपने आप को टाइम दे रहे हैं क्योंकि एक अच्छी शुरुआत हो चुकी है। यहाँ पर कोई गलती नहीं करना चाहेंगे दोनों बल्लेबाज, क्योंकि चौरानवे गेंदों में एक सौ अट्ठारह रन चाहिए जीतने के लिए। शेवॉन डैनियल है स्ट्राइक पर। सुरंगा लकमल के ओवर की अगली गेंद, तीसरी गेंद इस बार सामने है। यहाँ पर शेवॉन डैनियल तेरह गेंदों में बाईस रन बनाकर खेल रहे हैं, चार चौके लगाए हैं इस ओवर इस पारी में। और एक बार फिर से तीसरी गेंद सुरंगा लकमल के इस ओवर की सिंगल लिया यहाँ पर शेवॉन डैनियल ने। और बिल्कुल स्ट्राइक पे आएंगे जॉर्डन कॉक्स। थोड़ा सा यहाँ पर आक्रामक रवैया जो था, अब थोड़ा सा स्लोएस्ट रवैया हो चुका है दोनों बल्लेबाजों का। सिंगल सिंगल से आप गेम को आगे बढ़ा रहे हैं, जानते हैं कि इस पार्टनरशिप को थोड़ा सा बड़ा करना चाहिए। अगर बड़े करेंगे तो यहाँ पर आने वाले बल्लेबाजों के लिए काफ़ी हद तक नियमित हो जाएगा। यहाँ पर आ, यहाँ पर काफ़ी लोग जो जुड़े हैं। विकेट गिराओ भाई, <laughs> प्राइवेट भाई विकेट मांग रहे हैं, प्राइवेट भाई आ चुके हैं, प्राइवेट भाई आ चुके हैं, यहाँ पर विकेट की डिमांड कर रहे हैं। क्या लगता है प्राइवेट भाई विकेट मिल पाएगी? टू पे आए हैं आज, वन पे आइए प्राइवेट भाई, कोई दिक्कत नहीं, वन पे आइए। तो चलते हैं जरा अगले गेंद की तरफ। सुरंगा लकमल है अगली गेंद की तरफ, चौथी गेंद है जॉर्डन कॉक्स को। हाँ, क्या यहाँ पर शॉर्ट पिच गेंदबाजी करेंगे, देखना होगा। सुरंगा लकमल की अगली गेंद इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ चार रन के लिए है। यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स आसानी से बाउंड्रीज जो है वो बटोर रहे हैं और सुरंगा लकमल जो है वो काफी परेशान नजर आ रहे हैं। एक और चौका इस ओवर में आता हुआ जॉर्डन कॉक्स के बल्ले से, स्कोर पहुंचता हुआ तिरपन रन बिना किसी नुकसान के चार दशमलव चार गेंदों के बाद। बेहतरीन ये शॉट था, इस बार बल्ले के बीचों बीच तो नहीं लगा, मगर अंदरूनी हिस्सा जरूर लगा था और इतनी ताकत थी शॉट के अंदर की गेंद जो है बाउंड्री के बाहर यहाँ पर पहुंची है। बानवे गेंदों में एक सौ तेरह रन चाहिए जीतने के लिए। पावर प्ले पावर प्ले में ही तिरपन रन बना लिए हैं, तिरपन रन बना लिए हैं यहाँ पर या यहाँ पर और तिरपन रन के साथ अगर बात की जाए तो तिरपन रन बन चुके हैं। अगली गेंद सुरंगा लकमल को यहाँ पर सामने है जॉर्डन कॉक्स, एक बार फिर से बड़ा शॉट खेलने गए, गेंद हवा में है, यहाँ पर फील्डर नीचे आते हुए कैच आउट हो जाएंगे। जी हाँ, जिस विकेट की तलाश थी वो विकेट चटका दिया यहाँ पर सुरंगा लकमल ने। गेंद को करा थोड़ा सा आगे, यहाँ पर लॉन्ग ऑन की दिशा में ये गेंद गई और कैच आउट हो गए जॉर्डन कॉक्स। पहला झटका लगता हुआ यहाँ पर जो है दाम्बुला की टीम को। जॉर्डन कॉक्स हो गए हैं कैच आउट। पंद्रह गेंदों बनाए उनतीस रन, छह चौके लगाए थे, जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे थे, मगर इस बार थोड़ी सी स्लो वन गेंद थी, सीधे बल्ले से खेलने गए, बल्ले का ऊपरी हिस्सा लगा और वहां पर मिड ऑन, माफ करिए, मिड ऑन के फील्डर ने ये पकड़ा है कैच। कैचर थे यहाँ पर डोमिनिक डार्केस और जॉर्डन कॉक्स हो गए हैं आउट। अभी भी इक्यानवे गेंदों में चाहिए एक सौ तेरह रन जीतने के लिए। तिरपन रन एक विकेट नुकसान पर चार दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। तो क्या यहाँ से विकेटें मिलेंगी या फिर आराम से ये मुकाबला आगे जाएगा? लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। और यहाँ पर कोशिश यही है विकेटें यहाँ से निकलती जाए, कोलंबो जो है वापसी करती जाएगी। अगर यहाँ से बल्लेबाजी अगर इस तरीके से होती तो शायद मुश्किल होता। चलिए यहाँ पर भानुका राजपक्षा, जी हाँ अभी कॉक्स गए हैं और भानुका राजपक्षा आए हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, ध्यान रखिएगा इनका विकेट भी बहुत अहम रहेगा, क्योंकि भानुका राजपक्षा अगर टिक गए तो यहाँ से इस मुकाबले को बिल्कुल क्लियर करते हुए नजर आएंगे अपनी टीम के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जुड़ जाइएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में।
Cricket live Hindi के साथ। क्या यहाँ से अब भानुका राजपक्षा का विकेट मिल पाएगा, वो देखने वाली बात होगी। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी Commentary में cricket live Hindi के साथ। मुकाबले में अगर बने रहना है कोलंबो को तो यहाँ से नियमित रूप में विकेट चटकानी पड़ेगी। और दाम्बुला जायंट सोच रही है कि वहाँ पे भानुका राजपक्षा और शेवन डैनियल जो है एक लंबी पार्टनरशिप करें, जिस तरीके से गेम को आगे ले जाएं। शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, बहुत हार्ड, एक नंबर, मजा आ गया भाई, दिल जीत लिया। छह विकेट और <laughs> भाई, छह विकेट और लेके मानेंगे। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, गेम के अंदर भाव भाव आएगा भाई, बिल्कुल आएगा भाई। सौरभ भाई क्या बात कर रहे हैं, भाव नहीं आएगा तो कैसे आएगा, सब मजा आएगा यार, टेंशन मत लो। आपने घबराना नहीं है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को, यहाँ पर टेंशन मत लीजिए। भानुका राजपक्षा को भी अभी आउट करते हैं, भानु को उड़ाओ उड़ाओ, बाद में एक और मैच उड़ा उड़ जाएगा भाई, सही बात कह रहे हैं भाई। चलिए अगली गेंद इस बार सुरंगा लकमल के इस ओवर की आखिरी गेंद है, सामने है भानुका राजपक्षा। एक बार फिर से स्लो रन गेंद थी, सीधे बल्ले से डिफेंस कर लिया इस गेंद को भानुका राजपक्षा ने। अगर बात करें स्कोर की तो स्कोर हो चुका है अब तिरपन रन एक विकेट नुकसान पर, पांच ओवर समाप्त हो चुके हैं। करंट रन रेट दस दशमलव छः शून्य का है, यहाँ पर सात दशमलव पाँच तीन रन प्रति ओवर के हिसाब से बनाने हैं। क्या यहाँ से एक आधा विकेट ले सकते हैं, क्या एक आधा विकेट और गिरा सकते हैं, खासकर शेवन डैनियल का। यहाँ पर एक आधा स्पिनर गेंदबाज को लाना होगा, क्योंकि दो बाएं हाथ के बल्लेबाज, दो बाएं हाथ के बल्लेबाज अब क्रीज पे आ चुके हैं। क्या ऑफ स्पिनर गेंदबाज को लेके आएंगे या फिर अभी भी तेज गेंदबाज के साथ जाएंगे। स्ट्राइक पे हैं शेवॉन डैनियल, चौदह गेंदों में तेईस रन बनाकर खेल रहे हैं। विकेट की तलाश में हमारे सारे व्यूअर एक बार यहाँ पर स्ट्रीम को एक बार लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि एक और विकेट चाहिए होगा यहाँ पर, एक और विकेट चाहिए होगा, क्योंकि अगर प्रेशर बनाना है, प्रेशर प्रेशर क्रिएट करना है तो आपको एक आधा विकेट जो है वो चटकाना पड़ेगा। और क्योंकि यहाँ पर रन ज़्यादा है और रन ज़्यादा है और प्रेशर जो है वो गेंदबाजों के ऊपर है, तो यहाँ पर अब फिर से यहाँ पर बुला लिया गया है नवीन उल हक को। नवीन उल हक आ गए हैं गेंदबाजी करने के लिए। बढ़िया गेंदबाजी की थी पिछले ओवर, मात्र आठ रन दिए हैं। तो क्या यहाँ से नवीन उल हक गेम को आगे लेके जाएंगे? चलिए अगली गेंद नवीन उल हक की, फिर से ऑप्शन के बाहर ये गेंद, इस बार गेंद जो है बल्लेबाज को छोड़ती हुई गई है, छोड़ती हुई गई है। यहाँ पर दबाव हो चुका है जी, दबाव हो चुका है, थोड़ा सा दबाव डालने की कोशिश है। विकेटों की तलाश में ऐसा लग रहा है कि शायद हर गेंद पर विकेट आ जाएगा। क्या यहाँ पर विकेट मिल पाएगा, देखना होगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा आप सब लोग, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। इस बार गेंद पड़ने की तरफ बाहर निकली है यहाँ पर नवीन उल हक की। नवीन उल हक की उस तरीके की गेंदबाजी याद आ रही जो उन्होंने एक मैच में की थी, अपने पहले ओवर में ही तीन विकेट आउट कर दिए थे। तो क्या आज भी उस तरीके की गेंदबाजी कर सकते हैं क्या? नवीन उल हक के ओवर की अगली गेंद इस बार यहाँ पर डैनियल है स्ट्राइक पर, एक बार फिर से दूसरी गेंद, एक बार फिर से ऑफ के बाहर सीधे बल्ले से खेला जरूर है, कवर फील्डर ने गेंद को फील्ड कर लिया। दूसरी गेंद भी डॉट गेंद है, दूसरी गेंद भी डॉट गेंद है। तो लगातार दो डॉट गेंदें इस ओवर में आ चुकी हैं।
रिक्वायर्ड रन रेट पर नजर रखिएगा, अठासी गेंदों में एक सौ तेरह रन चाहिए जीतने के लिए। प्राइवेट भाई विकेट मिलने वाला है भाई, प्राइवेट भाई टेंशन मतलब विकेट मिलने वाला है आपको, बड़ी खुशी आपको रहेगी, उम्मीद करेंगे। प्राइवेट भाई कोलंबो को जिताओ भाई, जीतेगी चंदन भाई, टेंशन मत लो, जीतेगी जीतेगी नहीं तो एंट्री एग्जिट सब मिलेगा आपको, एंट्री एग्जिट सब मिलेगा, एक आधा विकेट आने वाला है। फीलिंग आ रही है कि विकेट आने वाला है, पता नहीं क्यों ऐसा नवीन उल हक का मुझे लग रहा है कि जिस तरह से गेंदबाजी कर रहे हैं मजा आ रहा है देखकर। चलिए अगली गेंद नवीन उल हक की एक बार फिर से लेग स्टंप पे गेंद थी, स्लोअर वन गेंद थी, बीट कर दिया इस गेंद पर, कोई मौका नहीं, कोई मौका नहीं यहाँ पर डैनियल के यहाँ पर रन बनाने का, क्योंकि स्लोअर वन गेंद थी, बड़ा शॉट लगाने गए थे यहाँ पर और पूरी तरीके से मिस कर गए इस गेंद को यहाँ पर बल्लेबाज शवन डैनियल। तो भानुका राजपक्षा को थोड़ा बात बात करते हुए शायद इस पावर प्ले का यूटिलाइज करना चाहते हैं, इसीलिए नवीन उल हक को यहाँ पर गेंद थमाई गई है, क्योंकि बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, नकल बॉल करते हैं, बाउंसर लगाते हैं और काफ़ी हद तक बाएं हाथ के बल्लेबाजों को गेंद को बाहर की तरफ निकालते हैं यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। यहाँ पर स्ट्राइक पे मौजूद हैं बल्लेबाज डैनियल। तीन गेंदें हो गई इस ओवर की, तीनों गेंदें जो है वो डॉट हैं। क्या इस ओवर में एक और विकेट चटका सकते हैं? अगर एक और विकेट आता है तो प्रेशर जो है वो शिफ्ट हो जाएगा फिर से दाम्बुला की तरफ। अगली गेंद नवीन के ऑप्शन के बाहर ये गेंद इस बार फिर से बड़ा शॉट लगाने गए थे, इनसाइड एज लगा था, एक रन लेने की कोशिश थी, वहां पर मना कर दिया भानुका राजपक्षा ने। तो स्कोर धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है जी, धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है और धीरे धीरे से जो है आगे बढ़ना भी चाहिए। स्कोर अब देखना होगा किस तरीके से गेम चलता है। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा और जुड़ रहिएगा हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग होने की उम्मीद है। I think यहाँ पर इंटरेस्टिंग मुकाबला चल रहा है, अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर। नवीन उल हक चार गेंदें करी हैं इस ओवर की, अभी तक बांध के रखा है बल्लेबाज को। क्या यहाँ से अब आगे लेके जाएंगे इस गेम को, देखना होगा। अगली गेंद इस बार नवीन उल हक की एक बार फिर से स्लो वन गेंद, बड़ा शॉट लगाने गए, इनसाइड एज लगा मगर गेंद गई कवर की दिशा में, फील्डर मौजूद है वहां पर, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। इस एक रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ दाम्बुला जायंट्स का चौवन रन एक विकेट नुकसान पर। क्या होगा इस मैच का सूरत हाल देखने वाली बात होगी, मगर हम सपोर्ट करते हैं, हम सपोर्ट करते हैं यहाँ पर Colombo Stars की टीम को, तो उम्मीद करेंगे प्राइवेट भाई के साथ और चेतन भाई के साथ कि कोलंबो हम भी स्टार सपोर्ट करें और कोलंबो जो है जिताए इस मुकाबले को। शनाका और राजपक्षा हमारी प्लेयर है थे, play opposite team to win भाई, बिल्कुल सही बात है भाई। आ, भाई ये टी वाई ये श्रीलंकन टी ट्वेंटी, इसमें कुछ भी हो सकता है आ, भाई, बिल्कुल सही कह रहे हैं अरुण कुमार भाई, कुछ भी हो सकता है cricket में। देखिए cricket अनिश्चितताओं खेल है भाई, कल भी कुछ भी हो सकता था भाई, कुछ भी हो सकता है, cricket एक अनिश्चितताओं खेल है भाई, अनप्रेडिक्टेबल गेम है cricket. भानुका राजपक्षा है स्ट्राइक पर, आखिरी गेंद है इस बार नवीन उल हक के इस ओवर की। एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद, हल्के तो खेला इसको पॉइंट की दिशा में थी, जिसे एक रन पूरा करने की कोशिश थी, क्या कर लेंगे देखना होगा। सिंगल मिला है कि नहीं, क्योंकि नहीं मिला जी, नहीं मिला जी, भानुका राजपक्षा को नहीं मिला है सिंगल। तो इस ओवर में आए मात्र एक रन, बढ़िया ओवर नवीन उल हक का, दो ओवर किए मात्र नौ रन दिए। स्कोर की अगर बात की जाए चौवन रन बन चुके हैं, एक विकेट नुकसान पर छह ओवर के समाप्ति के बाद। शवन डैनियल।
शेवन डैनियल होंगे स्ट्राइक पर और शेवन डैनियल यहाँ पर खेलेंगे इस ओवर को। सातवां ओवर लेके आए हैं, रिक्वायर्ड रन रेट फिर से आठ का हो चुका है। आठ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बनाने होंगे यहाँ पर। चौरासी गेंद में चाहिए एक सौ बारह रन जीतने के लिए। क्या आप ऑफ स्पिनर गेंदबाज को ला सकते हैं? क्या यहाँ से ऑफ स्पिनर गेंदबाज को लाना चाहिए? आप दिल से नहीं दिमाग से बताएं कौन जीतेगा। राकेश भाई आप कोलंबो पसंद है भाई, दिल से दिल से नहीं दिमाग से ही पसंद है कोलंबो भाई। आसान नहीं होगा भाई, विकटें चाहिए, विकटें, दो चार विकटें निकली हमें तो। अब तो वैसे और के साथ है राकेश भाई, लॉस कट बुक सेट हमारा खेल है, लॉस कट बुक सेट करिए, एंजॉय करिए यार। यस भाई कोलंबो जीतेगा भाई बिल्कुल, डिपेंड डिपेंड डिफेंड होगा। रेट जिस स्पीड से भाग रहा है, बिल्कुल सही बोला। अरे हमारा एक भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं यहाँ पर, समद पाटिल भाई, ये भी और को समझते हैं तो ये मेरे तो मेरे साथ के हैं बंदे, ये मेरी बात को समझ जाएंगे कि मैं क्यों कहता हूँ। चलिए चलिए अच्छी बात है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक करिएगा। यहाँ से अब स्पिनर गेंदबाज को लाए हैं चरिता श्रीलंका, श्रीलंका आए हैं लंका लगाने के लिए। और स्पिनर गेंदबाज श्रीलंका आए हैं, पहली गेंद बार लेग स्टंप मिडल स्टंप पे गेंद थी, कलाई को सारे इसको खेल दिया फाइन लेग की दिशा में। एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर, स्कोर पहुंचता हुआ पचपन रन एक विकेट नुकसान पर। छह दशमलव एक गेंद हो चुकी है। चरिता श्रीलंका को गेंद को ऑफ स्टंप ऑफ स्टंप की लाइन पर रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ से यहाँ से आपको टर्न मिल सकता है, गेंद सीधी भी रह सकती है, तो थोड़ा सा डबल माइंड अपना अपना प्लेयर को डबल डबल माइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर पूरी स्ट्रेटजी जो है बता दी मैंने Colombo Stars की, और दाम्बुला वाले मुझे मुझे कुछ कुछ ना कुछ कह रहे होंगे अभी यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, देखते हैं यहाँ से क्या होता है इस मुकाबले का सूरत हाल। आप सब लोग बिल्कुल तैयार रहिएगा। सुरेश कुमार जी कह रहे हैं सी एस जीतेगा। सुरेश भाई इतना इतना कौन दिल भेजता है भाई, सुरेश भाई दिल की जगह खत्म होगी। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद थी, इसको सीधे बल्ले से खेलने गई, इनसाइड एज लगा, गेंद गई मिड विकेट दिशा में, फील्डर मौजूद है, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। इस एक रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ स्कोर पहुंचता हुआ छप्पन रन एक विकेट नुकसान पर। प्राइड भाई तैयारी करिएगा, फीलिंग आ रही है कि डैनियल भाई निकलने वाले हैं यहाँ से। क्या डैनियल भाई आउट हो पाएंगे, देखना होगा। चैनल को करिए सब्सक्राइब, स्ट्रीम कर दीजिएगा लाइक, जुड़ रहिए हमारे साथ इस मुकाबले में, मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा। तो चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ और गेंद को देखेंगे यहाँ पर किस तरीके से गेम चलता है। एक विकेट की तलाश में। चलिए अगली गेंद चरिता श्रीलंका की, इस बार फुलन की गेंद थी, ड्राइव लगाया है, गेंद गई है कवर फील्डर के पास, कोई मौका नहीं, कोई मौका नहीं रन बनाने का यहाँ पर डैनियल के पास। एक विकेट जाने के बाद थोड़ा सा रन रेट में थोड़ा सा गिरावट हुई है, उतनी तेजी से बल्लेबाजी हो नहीं पा रही है। अगली गेंद एक बार फिर से चलता है श्रीलंका की, एक बार फिर से लेग स्टंप पे ये गेंद थी, पैड से टकराई है, कोई मौका नहीं। दो लगातार डॉट गेंद इस ओवर की, ये जितनी भी डॉट गेंदें आएंगी वो प्रेशर क्रिएट करेगी बल्लेबाज के ऊपर। तो छह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं, छप्पन रन एक विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। शिवॉन डैनियल यहाँ पर बल्लेबाजी कर रहे हैं, चरिता श्रीलंका कर रहे हैं गेंदबाजी। श्रीलंका के ओवर की अगली गेंद, चौथी गेंद, सामने है डैनियल, एक बार फिर से बैकफुट पर गए, सीधे बल्ले से खेला जरूर, यहाँ पर गेंदबाज ने गेंद को फील्ड कर लिया, जस्ट आगे ये गेंद गिर गई, अगर थोड़ा सा भी आगे आगे गेंद रहती तो शायद चरिता श्रीलंका कैच पकड़ लेते इस गेंद पर, मगर थोड़ा सा गेंद आगे रही है। आखिरी गेंद है इस ओवर की, तीन लगातार डॉट गेंद हो चुकी हैं। चौथी गेंद एक बार फिर से बैकफुट पर जाके इसको उनको कट करने गए थे, मगर गेंद को खेलना पड़ा मिड विकेट दिशा में। रनआउट का चांस बन रहा है, एक बार अपील जरूर हुई है रनआउट की, रनआउट चेक जरूर करेंगे अंपायर, क्योंकि यहां पर डेंजर रन पर दौड़ रहे थे शेवॉन डैनियल, शॉट खेलते ही रन दौड़ने की कोशिश की, वहां पर थ्रो किया फील्डर, फील्डर ने गेंदबाज की तरफ, चरिता असलंका की तरफ गेंद को थ्रो भी किया। यहाँ पर देखना होगा जी नहीं, पहुंच जाएंगे, पहुंच जाएंगे। अच्छी रनिंग बिटवीन यहाँ पर शेवॉन डैनियल की, तो माहौल क्रिएट हो रहा है, ध्यान रखिएगा माहौल क्रिएट हो रहा है, प्रेशर सिचुएशन जो है वो बन रही है। सत्तावन रन एक विकेट नुकसान पर सात ओवर समाप्त हो चुके हैं। स्ट्राइक पे होंगे शेवॉन डैनियल, देखते हैं कौन गेंदबाजी करेगा। आठवें ओवर की रिक्वायर रन रेट बढ़ रहा है, आठ दशमलव तीन आठ का हो चुका है। अठहत्तर गेंद में चाहिए एक सौ नौ रन जीतने के लिए। प्रेशर सिचुएशन चल रहा है, प्रेशर सिचुएशन किस तरीके से आगे रहेगा यहाँ पर। चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, आप देखते हैं किस तरीके से गेम चलता है। आप सब लोग जुड़ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ से प्रेशर सिचुएशन जो है वो क्रिएट की जा रही है और प्रेशर बन रहा है, क्योंकि पिछले जो दो तीन ओवर हैं उस पर रन बनाना जो है वो काफ़ी मुश्किल रहेगा। पूरा स्कोर कार्ड को बताएंगे और दोनों टीमों से भाई पूरा सक्सेस भाई पूरा स्कोर कार्ड आपको दिखा देंगे, बता देंगे, टेंशन मत लीजिएगा। अभी बीच मैच में बनाना बताना मुश्किल है पूरा स्कोर कार्ड क्या है, क्योंकि आप अब मैच खत्म होने के बाद ही स्कोर कार्ड देखिएगा। अभी अभी फोकस हमारा जो, जो हमारा फोकस है वो फोकस है मैच विनिंग पे। काफ़ी लोग हमारे जिम्मेदार हमारे साथ जो है हम पे भरोसा करके हमारे साथ लगे हुए हैं दाम्बुला जायंट्स को जो आप करिए Colombo Stars जिताने के लिए। तो यहाँ पर अब डोमिनिक डार्कस, डोमिनिक डार्कस को बुलाया गया है। अब देखते हैं डोमिनिक डार्कस जो है वो डार्क लाइट में किस तरीके से गेंदबाजी करते हैं। डार्कस के ओवर की अगली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर इस बार इस बार कट करने गए थे, सॉरी ड्राइव लगाने गए थे, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। गेंद गई है कवर की दिशा में, लॉस कट करने वाले लॉस कट कर सकते हैं, ज़्यादा लालच बुरी बला है यहाँ पर, क्योंकि बीस से अपर आया है, थोड़ा बहुत तो वेट करिएगा, मगर बाकी तो लॉस कट कर सकते हैं। मैंने तो कर लिया है, अपना आराम से बैठेंगे, इस मुकाबले को देखेंगे। श्योर रिपोर्ट विनर भाई लीजिए, श्योर भाई श्योर रिपोर्ट विनर भाई आ चुके हैं हमारे सामने, और लीजिए श्योर रिपोर्ट भाई, इंडियन बैटिंग टीम भाई ले लीजिए। यहाँ पर अगर बात करें डोमिनिक डार्कस का पहला ओवर काफ़ी महंगा गया था, पंद्रह रन आए थे उस ओवर से। यहाँ पर उनके पास मौका है कम बैक करने का। तो प्राइवेट भाई आज फूल पत्ती भेज रहे चक्कर क्या प्राइवेट लिख नहीं रहे आज, आज जो है इशारों में बातें चल रही है प्राइवेट भाई की। यहाँ पर दो गेंद इस बार पहली गेंद से डॉट, पहली गेंद तो सिंगल, जी हाँ दूसरी गेंद पर इस बार खेल दिया इसको कवर की दिशा में भानुका राजपक्षा ने गेंद जा रही है सीधा यहाँ पर कवर की दिशा में चार रन के लिए। भानुका राजपक्षा ने मन बना लिया जी, बड़े शॉट लगाने का मन बनाया और चौका लगा दिया इस गेंद पर। स्कोर पहुंचता हुआ बासठ रन, बासठ रन बन चुका है यहाँ पर। ये जो लाइन डाल रहे हैं डोमिनिक डार्कस बहुत ही खराब लाइन है, या तो आप गेंद को थोड़ा सा आगे रखिए या यॉर्कर यॉर्कर लाइन पर रखिए या फिर थोड़ा सा शॉर्ट पिच लाइन रखिए, क्योंकि यहाँ पर पुल लगाना पसंद करते हैं भानुका राजपक्षा, तो वहाँ पर आप स्क्वायर लेग और फील्डर रख सकते हैं वहाँ पर कैच पकड़ने के लिए। यहाँ पर देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। अभी तो दो गेंदें हुई हैं डोमिनिक डार्कस के इस ओवर की अगली गेंद, तीसरी गेंद शॉर्ट पिच गेंद बाहर टॉप एज लगा है, मगर वहां पर गेंद गई है स्क्वायर लेग से जस्ट बहुत आगे ये गेंद गिर जाएगी, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। भानुका राजपक्षा को स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज शेवन डैनियल। शेवन डैनियल जो है वो बल्लेबाजी करने के लिए आ चुके हैं। तिरसठ रन एक विकेट नुकसान पर सात दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। अगर बात करें रिक्वायर रन रेट की तो रिक्वायर रन रेट यहाँ पर आठ दशमलव दो चार का हो चुका है। पिचहत्तर गेंद में चाहिए एक सौ तीन रन जीतने के लिए। डोमिनिक डार्केस के ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद है शेवॉन डैनियल। क्या करते हैं इस गेंद पर? चौथी गेंद है, चौथी गेंद पर भी सिंगल ले लिया। शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल किया था इस गेंद को, गेंद गई सीधा स्क्वायर लेग फील्डर के पास, एक रन मिल जाएगा। स्ट्राइक पे आ जाएंगे भानुका राजपक्षा। भानुका राजपक्षा खतरनाक बल्लेबाज हैं। अगर यहाँ से गेम को आगे लेके जाना है तो भानुका राजपक्षा को आउट करना बहुत ज़रूरी है। अगर वो टिक गए तो यहाँ से मुकाबले को बिल्कुल ख़त्म करते जाएंगे। यहाँ पर हाँ, यहाँ पर मुकाबले को ख़त्म करते हुए जाएंगे। अब देखते हैं क्या होता है। यासिर भाई कह रहे कोलंबो प्लीज जीता, जीत जा भाई। कोलंबो ऐसे नहीं जीतेगी भाई, दिल तोड़ के, दिल दिल अगर डरा के जीतेगी आपको। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से स्लो वन गेंद, इस बार पैड से टकराई है, एक रन लेने की कोशिश ले लेंगे जी, ले लेंगे। लेग बाई का सिंगल मिल जाएगा यहाँ पर और इस लेग बाई के सिंगल के साथ सात दशमलव पाँच गेंदें हो गई हैं। पैंसठ रन एक विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। तिहत्तर गेंदों में एक सौ एक रन चाहिए जीतने के लिए। साढ़े आठ रन प्रति ओवर की दरकार हो चुकी है। इस दरकार को बढ़ाना होगा, दरकार को बढ़ाना होगा इस गेम की, कि दरकार को बढ़ाना होगा, देखना होगा। लाइक करिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ इस मुकाबले में। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने की उम्मीद है। कोशिश यही कि रन यहाँ से बनते रहें। आगे इस देखते हैं किस तरीके से खेलेंगे इस ओवर की अगली गेंद को। डैनियल हैं स्ट्राइक पर। इस ओवर की आखिरी गेंद है, आखिरी गेंद है इस ओवर में। अभी तक यहाँ पर आठ रन आ चुके हैं। आखिरी गेंद यहाँ पर डोमिनिक डार्केस की शॉर्ट पिच गेंद, पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है सीधा फील्डर के हाथ में, एक और विकेट गिरता हुआ। लीजिए यहाँ पर जो है डैनियल ने खेला था शॉर्ट पिच गेंद तो पुल, और गेंद गई सीधा मिड विकेट फील्डर के हाथ में। करीम जन्नत फील्डर वहां पर कैच आउट हो गए। शेवॉन डैनियल सत्ताईस गेंदों बनाए अट्ठाईस रन, चार चौके लगाए थे, पैंसठ रन दो विकेट नुकसान पर आठ ओवर की समाप्ति के बाद। जी हाँ, कहा था डैनियल जाने वाले हैं और डैनियल यहाँ से चले गए हैं। अब देखते हैं नए बल्लेबाज कौन होंगे। विकेट गिरा है अभी अभी यहाँ पर, प्रेशर जो है वो आ चुका है यहाँ पर थोड़ा सा दाम्बुला जायंट्स के लिए, क्योंकि अभी भी बहत्तर गेंद में एक सौ एक रन चाहिए जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट आठ दशमलव चार दो का है यहाँ पर और पैंसठ रन दो विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर हो चुका है। आठ ओवर समाप्त हो चुके हैं। शेवॉन डैनियल सत्ताईस गेंद में अट्ठाईस रन बनाकर पवेलियन जाते हुए अब स्ट्राइक पे होंगे भानुका राजपक्षा। देखते हैं नए बल्लेबाज कौन आएगा बल्लेबाजी करने के लिए, यहाँ पर देखना होगा। डोमिनिक डार्केस जो है थोड़े से महंगे रहे हैं, मगर यहाँ पर विकेट चटका दिया। मगर देखिए शॉर्ट पिच गेंद पर चटकाया है विकेट। जब गेंद आगे कर रहे हैं तो रन बन रहे थे यहाँ पर डोमिनिक डार्केस की गेंदबाजी के ऊपर। चलिए यहाँ पर अब नए बल्लेबाज आ चुके हैं, नए बल्लेबाज आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। यहाँ पर जो है नए बल्लेबाज का नाम बता देते हैं, होवेल। यहाँ पर जो है, नहीं तो Tom Abell, sorry Tom Abell जो है वो बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं। यहाँ पर थोड़ी सी चाय उठा रहे थे इसलिए बोल नहीं पाए थे, चाय उठा रहे थे अपनी, भाई चाय भी पियेंगे, शाम का समय हो चुका है, ऑल आउट करेंगे देखना। <laughs> डेस्पिट भाई जोश में आ गए। प्राइवेट भाई कहाँ हो, दिख नहीं रहे लाइट शर्ट के अंदर। तो चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ। पैंसठ रन बन चुके हैं, दो विकेट नुकसान पर, आठ ओवर समाप्त हो चुके हैं। भानुका राजपक्षा है स्ट्राइक पर, थोड़ा सा प्रेशर बनाना होगा। यहाँ पर शायद स्पिनर गेंदबाज का चेहरा दिखा दिया है। और यहाँ पर यहाँ पर जेफरी वेंडरसे, जेफरी वेंडरसे के हाथ में गेंद थमाई गई है, स्पिनर गेंदबाज हैं। क्या एक और विकेट ले जाएंगे इस मुकाबले में? क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा प्रेशर बनाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से रन जो बह रहे थे और दोनों ओपनर जो सेट थे उन दोनों को आउट कर दिया है। अब यहाँ से थोड़ा सा मिडिल ऑर्डर को थोड़ा हिलाना पड़ेगा। भानुका राजपक्षा है स्ट्राइक पर, टॉम एबल आए हैं अभी भी बल्लेबाजी करने के लिए। भानुका राजपक्षा ने भी सिर्फ छः गेंदें खेली हैं, सात रन बनाए, एक चौका जरूर लगाया है। यहाँ पर जेफरी वेंडरसे की ओवर की पहली गेंद नवे ओवर की, सामने है भानुका राजपक्षा। एक बार फिर से पहली गेंद लेग स्टंप पे गेंद थी, इसको इनको पुल कर दिया। गेंद जाती हुई मिड विकेट बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। थोड़ा सा तेज गेंद थी और बिल्कुल इसको कहते हैं ना, ये शॉर्ट स्वीप नहीं था, ये पुल था, और पुल के साथ यहाँ पर मिड विकेट की दिशा में चौका बटोर लिया, चौका बटोर लिया है इस गेंद पर वेंडरसे, जेफरी वेंडरसे की इस गेंद पर। अच्छा शॉट भानुका राजपक्षा का। भानुका राजपक्षा इस टीम की कहीं ना कहीं मजबूत पक्ष हैं और इनको अगर आउट नहीं किया तो ये मुकाबला जो है वो निकाल के दे देंगे Colombo Stars के कप्तान को। चलिए अगली गेंद एक बार फिर से फ्रंट की गेंद, सीधे बल्ले से डिफेंस जरूर करा, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। स्कोर अभी भी sixty nine run loss of two wicket, आठ दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। करंट रन रेट काफ़ी हद तक कंट्रोल में चल रही है। देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले में। जेफरी वेंडरसे की ओवर की अगली गेंद, तीसरी गेंद इस ओवर की, सामने है भानुका राजपक्षा, एक बार फिर से शॉर्ट पिच गेंद, इस बार पुल करा है, इनसाइड एज लगा है, फाइन लेग की दिशा में गेंद गई है और एक रन मिल जाएगा, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर भानुका राजपक्षा को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे अब टॉम एबल। सत्तर रन बन चुके हैं, दो विकेट नुकसान पर, आठ दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। सत्तर गेंद में छियानवे छियानवे रन चाहिए जीतने के लिए, आठ दशमलव दो तीन का रिक्वायर रन रेट है। यहाँ पर थोड़ा सा रिक्वायर रन रेट को बढ़ाना होगा, एक दो ओवर आपको अच्छे करने होंगे, प्रेशर क्रिएट करना होगा यहाँ पर बल्लेबाजों के ऊपर, तभी यहाँ पर कोलंबो की टीम जो है वापसी कर सकती है इस मुकाबले में। देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले में। लाइक करिएगा आप सब लोग। भानुका का बस विकेट आए भाई, बिल्कुल अर्जुन भाई सोनटा के भाई बिल्कुल आना चाहिए। चलिए टॉम एबल के अगली गेंद फुल टॉस गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया इस गेंद को, गेंद जा रही है सीधा लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। इस एक रन के साथ स्कोर धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ इकहत्तर रन दो विकेट नुकसान पर। अगर ऐसे स्कोर बढ़ेगा आ, यहाँ आ, यहाँ पर जो है मौका नहीं लगेगा। आप देखते हैं किस तरीके से गेम आगे बढ़ता है। लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर वेंडर जेफरी वेंडरसे कर रहे हैं गेंदबाजी और बढ़िया गेंदबाजी करते हैं जेफरी वेंडरसे वैसे। चलिए अगली गेंद जेफरी की, इस बार टॉम एबल भानु भानुका राजपक्षा को सिंगल ले लिया है भानुका राजपक्षा ने।
स्ट्राइक पे आ जाएंगे टॉम एबल। टॉम एबल अमूमन बल्लेबाजी करने जाने जाते हैं, अच्छी बल्लेबाजी करते हैं। यहाँ पर देखना होगा अब आगे किस तरीके से खेलते हैं। वेंडेज यहाँ पर जेफरी वेंडर से, जेफरी, जेफरी वेंडर से अब आखिरी गेंद करेंगे। सात रन आए इस ओवर से। टॉम एबल हैं स्ट्राइक पर। Sixty seven run, sixty seven balls में चाहिए अभी भी और नाइन्टी फोर रन रिक्वायर्ड रन धीरे धीरे बढ़ रहा है आज जेफरी वेंडर से कि अगली गेंद बाद टॉम एबल को इस गेंद को खेल दिया सिंगल के लिए, एक सिंगल और आता हुआ इस ओवर में। तो इस ओवर में आए टोटल आठ रन और टाइम आउट हो चुका है। नौ ओवर समाप्ति के बाद तिहत्तर रन दो विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। टाइम आउट हो चुका है। टॉम एबल दो गेंद में दो रन बनाकर खेल रहे हैं, उनका साथ दे रहे हैं भानुका राजपक्षा। दस गेंद में तेरह रन बनाकर दो चौके लगाकर भानुका राजपक्षा भी खड़े हुए हैं। यहाँ पर स्ट्राइक पे होंगे टॉम एबल। अब देखता हूँ, देखना होगा दसवां ओवर लेके कौन आएगा, मगर यहाँ पर टाइम आउट हो चुका है। सिक्सटी सिक्स बॉल्स में चाहिए तिरानवे रन जीतने के लिए। करंट रन रेट है आठ दशमलव एक एक की, मगर रिक्वायर रन रेट जो रन गति से आपको बनाना है आठ दशमलव चार पांच रन प्रति ओवर के हिसाब से आपको रन बनाना है। तो देखना होगा किस तरीके से खेलते हैं। आप सब लोग जो है Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल में पिन कर दिया गया है, उस लिंक को क्लिक करिएगा, आईडी क्रिएट करिएगा, खेलिएगा और जीतिएगा। यहाँ पर जाइए, खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए। मिनिमम बैट से दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का है। पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल जो है वो बैंक अकाउंट के अंदर आपको मिल जाता है। और यहाँ पर जो है अच्छी बात है कि लॉस कट बुक सेट कर सकते हैं, दोनों टीम पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। जैसे भाई ने लिखा कि बोथ साइड 1.5 के, बिल्कुल सही लिखा आपने भाई, इसी तरीके से बोथ साइड कर सकते हैं, कोई भी जीते कोई भी हारे, आप दोनों टीम पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। मैच के खत्म होने से पहले आप वेट नहीं कर सकते कि एक टीम के खिलाफ जो है बैठे रहूँ बैठे रहूँ, नहीं, यहाँ पर लॉस कट बुक सेट कर सकते हैं, ये अच्छी बात है। आ, यहाँ पर लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल में पिन, पिन, पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा। विड्रॉल बहुत फास्ट है, पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल मिल जाता है, चाहे आप रात में करिए चाहे आप सुबह उठ के करिए, जब मर्जी करिए, आपको विड्रॉल फास्ट ही मिलेगा पंद्रह मिनट के अंदर बैंक अकाउंट के अंदर। ये try and tested and hands proved है, क्योंकि विड्रॉल यहाँ पर फास्ट फास्ट ही होता है। साथ ही साथ आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल में पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है। रेफरल कोड डालने की जरूरत नहीं है, यूजर नेम बनाइए, अपना पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी क्रिएट हो जाएगी Deltin 7 ऐप पे। और अच्छी बात यह कि कितना भी डिपॉजिट आप कर सकते हैं इस पर, कितना भी डिपॉजिट कर सकते हैं, कितना का भी खेल सकते हैं आप, और जितना भी खेलेंगे उसका विड्रॉल जो है आपको मिल जाएगा। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। टाइम आउट खत्म हो चुका है और टाइम आउट खत्म होने के बाद अब देखना होगा किस तरीके से सिचुएशन चलती है यहाँ पर, किस तरीके से खेल जो है वो आगे बढ़ता है। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले तो देखते हैं यहाँ पर time out, studies time out जो है वो खत्म हो रहा है। टाइम आउट के बाद क्या सिचुएशन रहेगी, क्या इंटेंट रहेगा दोनों प्लेयरों का, किस तरीके का इंटेंट रहेगा यहाँ पर। अभी टॉम एबल जो है वो दो गेंदों में दो रन बनाकर खेल रहे हैं भानुका राजपक्षा साथ दे रहे हैं। यहाँ पर दो ही विकेट गए हैं अभी। यहाँ पर आप एक स्टडी स्टडी स्टार्ट कर सकते हैं, आप हर ओवर में एक बाउंड्री लगाकर सिंगल रबर रोटेट कर सकते हैं, मगर कोलंबो का चांस ये रहेगा। कोलंबो चाहेगा कि यहाँ से एक दो ओवर जो है वो अच्छे किया जाए और प्रेशर बनाया जाए, एक दो विकेट चटकाई जाए, खासकर भानुका राजपक्षा की, क्योंकि भानुका राजपक्षा एक अटैकिंग बल्लेबाज है, बड़े बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं और शॉट लगाना बहुत बहुत पसंद करते हैं। हो सकता है शायद यहाँ पर बड़े शॉट लगाते हुए नजर आए टाइम आउट के बाद। तो यहाँ पर थोड़ा सा गेंदबाजी को टाइट करना होगा। एंजेलो मैथ्यूज को क्या खुद गेंदबाजी करने आएंगे, वो देखने वाली बात होगी। यहाँ पर जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ पर दो ही विकेट खोए हैं, पहले टॉम आपको यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स आउट हो चुके हैं और डैनियल जो है वो आउट हो चुके हैं। दोनों की शुरुआत अच्छी थी, मगर उसके बाद दो विकेट झटक लिए थे दोनों यहाँ पर गेंदबाजों ने। भाई कौन जीतेगा क्या? भाई जीतने छोड़िए ना, ट्रेड करिए यार, कहाँ जीतने के चक्कर में लगे पड़ रहते हैं आप सब लोग। जीतना तो छोड़िए, सिर्फ ट्रेड करिए, trade, only trade man, only trade. चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ, देखते हैं अभी क्या होता है। विकेटों की तलाश में है। चलिए यहाँ पर टाइम और खत्म हो चुका है। अब रवि बोपारा, रवि बोपारा के हाथ में गेंद है, सामने होंगे यहाँ पर टॉम एबल। टॉम एबल खेलेंगे पहली गेंद यहाँ पर रवि बोपारा के। रवि बोपारा ऑफ स्पिनर गेंदबाज, ऑफ स्पिन गेंदबाजी करते हैं। क्या अपनी टीम के लिए एक आधा विकेट चटका सकते हैं, वो देखना होगा। अगली गेंद सामने मौजूद यहाँ पर टॉम एबल एक बार फिर से पड़ने के बाद गेंद बाहर की तरफ निकल रही थी, उसको हल्का तो खेला है और लॉन्ग ऑन की दिशा में, लॉन्ग ऑन की दिशा में एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर और स्ट्राइक पे आ जाएंगे यहाँ पे भानुका राजपक्षा। भानुका राजपक्षा, इनका विकेट बहुत ज़रूरी है भाई, इस मुकाबले को निकालना है तो भानुका राजपक्षा और दसुन शनाका दो ऐसे खिलाड़ी हैं जो मिडल ऑर्डर में आते हैं। अभी भानुका राजपक्षा थोड़ा ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि वो ऊपर बल्लेबाजी करते हैं और यहाँ से वो गेम को चला सकते हैं, मिड ऑर्डर को साथ में खिला सकते हैं। तो इनको जल्दी आउट करके अगर वापस भेजा वापस भेजा जाए ड्रेसिंग रूम के अंदर तो थोड़ा सा प्रेशर जो है वो महसूस करेगी दाम्बुला जायंट्स की टीम। अगली गेंद इस बार रवि बोपारा के इस ओवर की एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, पुल कर दिया इस गेंद को, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, फील्डर मौजूद है, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर, एक ही रन मिलेगा भानुका राजपक्षा को। स्ट्राइक पे आ जाएंगे टॉम एबल। जुड़े रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ से दाम्बुला की टीम अभी सिचुएशन जो है वो काफ़ी अच्छी है क्योंकि चौंसठ गेंदों में इक्यानवे रन चाहिए आपको जीतने के लिए। यहाँ से ये ओवर बहुत अहम है कि हाँ, यहाँ पर रवि बोपारा जो है किस तरीके से गेंदबाजी करते हैं। टॉम एबल को अगली गेंद फुल टॉस गेंद इस बार सीधे बल्ले से खेल दिया इस गेंद को, लॉन्ग ऑन की दिशा में एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर जो है टॉम एबल को। टॉम एबल भी अच्छी सोच है कि यार देखिए सिंगल सिंगल लेके स्ट्राइक देते रहिए भानुका राजपक्षा को, क्योंकि भानुका राजपक्षा जानते हैं इस पिच पे किस तरीके से बल्लेबाजी करनी है, इस ग्राउंड में किस तरीके से बल्लेबाजी करनी है, और वो हो सकता है यहाँ से बड़े शॉट लगाते हुए नजर आए। थोड़ा सीम को छुपा के गेंदबाजी कर रहे हैं, फिंगर को घुमा रहे हैं, नकल बॉल भी कर रहे हैं। रवि बोपारा थोड़ा सा मीडियम पेस, ऑफ स्पिन वैसे ऑफ स्पिन नहीं कर रहे हैं आज, थोड़ा सा मीडियम पेस गेंदबाजी कर रहे हैं। और यहाँ पर अगली गेंद फिर से फ्रंट की गेंद, इस बार ड्राइव लगाया है गेंद का, ये कवर की दिशा में गेंद जा रही है बाउंड्री की तरफ, एक रन तो मिल जाएगा और दूसरा रन भी पूरा करना चाहेंगे। जी हाँ, दूसरा रन भी पूरा कर लिया भानुका राजपक्षा ने और यहाँ पर, यहाँ पर चौका मिल जाएगा, को यहाँ पर जो है चौका नहीं सिर्फ दो रन मिल जाएंगे इस गेंद पर। बासठ गेंदों में चाहिए अट्ठासी रन जीतने के लिए, अठहत्तर रन दो विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है दाम्बुला जायंट्स का। नौ दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है। अभी भी दो गेंदें बची हैं इस दसवें ओवर की। टाइम आउट अभी भी खत्म हुआ है। इस ओवर की अगर बात की जाए तो पांच रन आ चुके हैं चार गेंदों के अंदर इस ओवर में अठहत्तर रन दो विकेट नुकसान पर। अगली गेंद रवि भोपारा के इस ओवर की अगली गेंद, पांचवी गेंद सामने है भानुका राजपक्षा। इस बार बढ़िया गेंद, बढ़िया गेंद, कोई मौका नहीं यहाँ पर भानुका राजपक्षा के पास रन बनाने का, मगर वहां पर मिसफील्ड हुई। फुलंत की गेंद थी, ड्राइव लगाया था फील्डर से, जस्ट हाथ में ये गेंद थी मगर हाथ से छटकी एंजेलो मैथ्यूज के और एक रन दौड़ लिया भानुका राजपक्षा ने। स्ट्राइक पे आ जाएंगे टॉम एबल। स्कोर हो चुका है 79 रन, लॉस ऑफ टू विकेट, नौ दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। इकसठ गेंदों में सतासी रन चाहिए जीतने के लिए। रिक्वायर्ड रेट अभी भी साढ़े आठ का चल रहा है, ज़्यादा बड़ी बात है नहीं। यहाँ से चाहेंगे कि हर ओवर में एक बाउंड्री लगाएं और स्कोर को आगे बढ़ाएं। जुड़े रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को और जुड़े रहिए हमारे साथ इस मुकाबले में। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग चल रहा है। एक बार फिर से यहाँ पर रवि बोपारा के ओवर के अगली गेंद सामने है टॉम एबल, एक बार ड्राइव लगाया है, एक बार फिर से गेंद जा रही है कवर की दिशा में, एक रन और मिलता हुआ। तो सिंगल सिंगल से गाड़ी चल रही है यहाँ पर जो है दाम्बुला जायंट्स की। तो दस ओवर की समाप्ति के बाद अस्सी रन दो विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है साठ गेंदों में, साठ गेंदों में छियासी रन चाहिए जीतने के लिए। स्ट्राइक पे होंगे टॉम एबल और यहाँ पर देखना होगा ग्यारहवां ओवर लेके कौन आएगा। यहाँ पर विकेट तलाश होगी, विकेट चाहिए यहाँ पर। अगर ये दोनों बल्लेबाज अगले पांच ओवर में अगर चालीस रन भी जोड़ते हैं तो आखिरी के पांच ओवर में छियालीस रन बनाने का दम जो है वो रखती है ये टीम। तो क्या है यहाँ पर भानुका राजपक्षा का विकेट मिलेगा क्या? तो क्योंकि अभी देखा जाए तो रन जो है वो आराम से आ रहे हैं, सिंगल डबल रोटेट करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर दोनों बल्लेबाज प्रेशर ले नहीं रही हैं। बारह गेंदों में पंद्रह रन की पार्टनरशिप हो चुकी है दोनों बल्लेबाजों के बीच। देखते हैं यहाँ से अब किस तरीके से खेलेंगे और टॉम एबल और भानुका राजपक्षा। तब तक आप सब लोग स्ट्रीम को लाइक करिएगा। रोम भाई डॉट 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 करेंगे भाई। फेकर नॉट डीजी विनर है भाई, मैच क्रैकर भाई। अच्छा हाँ ऐसे ये नाम से रखा है मैच क्रैकर। बुक है क्या किसी के पास जो बुक पे खिला दो? अरे प्रशांत रहन भाई Deltin7 पे खेल लीजिए, ऑनलाइन डिपॉजिट है, ऑनलाइन सब कुछ मिल जाएगा और जितना मर्जी डिपॉजिट करना उतना डिपॉजिट कर सकते हैं, खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक मैंने पिन कर दिया है, जाके खेलिए और जीतिए। क्यों किसी लोकल चक्कर में फंस रहे हैं। आज रात आ, मैं मैच मैच है सर, आज रात मैच, रात में मैच नहीं है, रात वाला मैच नहीं है भाई, सॉरी, आज रात में इस नहीं मैच नहीं है। lanka premier league का सिर्फ आखिरी मुकाबला, एक ही मुकाबला इस दिन में। रात को आराम करिए, खाना खाइए, वेब सीरीज़ देखिए और सो जाइएगा। रोज़ रोज़ रात को मैच देखते हैं, थक जाते हैं आप सब लोग, तो इसलिए आज आराम दिया गया है। कल रात को मैच होगा, वुमेन्स का मैच है, India versus Australia women match होगा। ऐसा नहीं कि वुमेन मैच में मज़ा नहीं आएगा, मज़ा तो उसमें भी आएगा, क्योंकि इंडिया को अगर अगर ऑस्ट्रेलिया एक बड़ी टीम है तो टक्कर देती है।
टक्कर देती है भारतीय टीम और टक्कर देगी भी, और अपने घर में तो खासकर टक्कर देगी। यहाँ पर करीम जन्नत को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। करीम जन्नत आए हैं, क्या यहाँ पर आप जन्नत दिखाएंगे? यहाँ पर क्या दाम्बुला की टीम को वो देखना होगा। करीम जन्नत गेंद लेकर चल रहे हैं। पहली गेंद जन्नत के ओवर की टॉम एबल को इस बार पहली गेंद थी, हल्का तो खेल कर उसको मिड ऑफ की तरफ एक रन दौड़ लिया। यहाँ पर स्कोर हो चुका है, स्कोर हो चुका है यहाँ पर इक्यासी रन, दो विकेट नुकसान पर दस दशमलव एक गेंद हो चुकी है। यहाँ से धीरे धीरे सिंगल के साथ गेम को आगे लेके जा रहे हैं। क्या होगा इस मैच का सूरत हाल वो तो समय बताएगा, मगर अभी जो है अपने जो है बेस को मजबूत कर रही है दाम्बुला की टीम। चाहती है कि मैच को आखिरी ओवर तक ले जाया जाए। क्या इस मुकाबले को आखिरी ओवर तक ले जा पाएंगे, देखना होगा। यहाँ पर अमन सिंह जी कह रहे हैं फिकर नॉट, फिकर नॉट. भाई कितनी फिक्र कर रहे हैं आप बड़ी। चलिए एक बार फिर से देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर भानुका राजपक्षा है स्ट्राइक पर, करीम जन्नत आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। क्या करीम जन्नत यहाँ से भानुका को आउट कर पाएंगे? क्योंकि भानुका राजपक्षा अगर वो टिक गए ना भाई तो ये मैच जो है वो उन्नीसवें ओवर में ख़त्म मिलेगा आपको, ये ध्यान रखिएगा बात को। चलिए करीम जन्नत यहाँ पर फील्ड को थोड़ा तब्दील कर रहे हैं। आज कैच पकड़ा है तो करीम जन्नत ने बल्ले से उतने रन बने नहीं है, मगर आज गेंद से चाहेंगे कि अपनी टीम को योगदान दें। करीम जन्नत के ओवर की अगली गेंद स्ट्राइक पे है भानुका राजपक्षा। इस गेंद को खेला है हवा में, देखना होगा कितने दूर कितने पास। यहां पर विकेट मिल गया। शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल करने गए, कदमों का इस्तेमाल किया, पुल किया और सीधा स्क्वायर लेग के फील्डर ने पकड़ा है कैच। जिस विकेट की तलाश थी वो विकेट चटका दिया यहां पर करीम जन्नत ने। भानुका राजपक्षा यहां पर हो गए हैं कैच आउट। एक और विकेट गिरता हुआ, एक और विकेट गिरता हुआ दाम्बुला जायंट्स का। जिस विकेट की तलाश थी वो विकेट चटका दिया करीम जन्नत ने और जन्नत दिखा दिया यहां पर जो है यहाँ बात दाम्बुला की टीम को। क्या शॉट था, मगर उससे बढ़िया ये कैच थी। ऊंचाई ज़्यादा मिली, लंबाई मिली नहीं और यहाँ पर कैच आउट हो गए भानुका राजपक्षा। और चौदह गेंदों बनाए सत्रह रन, दो चौके लगाए थे और आउट होकर पवेलियन जाते हुए इक्यासी रन तीन विकेट नुकसान पर। दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है दस दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। देखते हैं हम नए बल्लेबाज कौन आएंगे बल्लेबाजी करने के लिए। थोड़ा सा प्रेशर, थोड़ा सा प्रेशर जो है वो आ चुका है दाम्बुला जायंट्स के खेमे में। अट्ठावन गेंदों में अभी भी यहाँ पर पचासी रन चाहिए जीतने के लिए। क्या दसुन शनाका खुद बल्लेबाजी करने आएंगे यहाँ पर या फिर किसी और को भेजेंगे? क्योंकि यहाँ पर जी हाँ दसुन शनाका खुद बल्लेबाजी करने आए हैं। यहाँ पर कप्तान जो है वो खुद बल्लेबाजी करने, खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने आए हैं टॉम बेल के साथ। यहाँ से कोशिश है दसुन शनाका की रहेगी कि हर ओवर में एक बाउंड्री बटोरी जाए और रिक्वायर रन रेट को दस या ग्यारह तक पहुंचने न दिया है, उसको नीचे ही रखा जाए। तो जिस विकेट की तलाश थी करीम जन्नत ने दिला दिया है। काफ़ी व्यूअर्स हमारे काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं, पता नहीं क्यों, मगर ये कि लॉस कट बुक सेट तो होने चाहिए यार। लॉस बुक सेट तो अभी करें या सब्र करें, लॉस कट कर लीजिए प्रणव भाई, आराम से बैठिएगा, एक आधा विकेट और मिल जाए तो क्या पता मज़ा आ जाए, मज़ा आ जाए आपको। आप ऑल आउट हो रहे हैं या <laughs> तैयार हो जाए भाई। डेस्परेट भाई खुश लग रहे हैं। दसुन शनाका अच्छे बल्लेबाज हैं यार। यहाँ पर इनका विकेट भी देखिए, मैंने शुरू में बताया था आपको, भानुका राजपक्षा, दसुन शनाका, ये दो प्लेयर ऐसे हैं इस टीम के अंदर जो कभी भी गेम का रुख बदल सकते हैं। तो यहाँ से अगर रुख को साफ करना है Colombo Stars की टीम को तो ये बल्लेबाज दसुन शनाका को भी आउट करना होगा, क्योंकि दसुन शनाका अगर आउट नहीं हुए तो ये ऐसे बल्लेबाज है कि आखिरी ओवर में अगर दस रन या ग्यारह रन प्रति ओवर चाहिए हो तो वो बना सकते हैं। चलिए अगली गेंद करीम जन्नत की अंदर आती हुई गेंद थी, आउटसाइड एज लगा, गेंद गई थर्ड मैन की दिशा में। यहाँ पर एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ गए हैं टॉम एबल। बयासी रन बन चुके हैं, तीन विकेट नुकसान पर, दस दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। ध्यान रखिएगा दसुन शनाका जो है वो फॉर्म में नहीं है वर्ल्ड कप से लेके, मगर देखिए एक बिग मैच प्लेयर को जो है एक ही मैच चाहिए होता है फॉर्म में आने के लिए, इसलिए वो उम्मीद करेंगे वो फॉर्म में आज ना आए, अगले वाले मैच में आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है, मगर आज वाले मैच में फॉर्म में ना आए। सत्तावन गेंदों में चाहिए यहाँ पर अब चौरासी रन जीतने के लिए। अगली गेंद करीम जन्नत के इस ओवर की सामने है टॉम एबल। बढ़िया गेंद थी, ये बढ़िया गेंद थी, कोई मौका नहीं यहाँ पर टॉम एबल के पास रन बनाने का। पड़ने के बाद गेंद बाहर अंदर की तरफ आ रही है और ऑप्शन से दूर रख रहे हैं गेंद को, बिल्कुल टी टेन वाली टी टेन वाली गेंदबाजी जो है बिल्कुल कर रहे हैं और जानते हैं यहाँ पर अब टी टेन वाला खेल ही बचा हुआ है, क्योंकि आपको चाहिए सिर्फ और सिर्फ छप्पन गेंद में चौरासी रन। रिक्वायर रन रेट यहाँ पर नौ का हो रहा है, धीरे धीरे रिक्वायर रन रेट बढ़ रहा है, रिक्वायर रन रेट बढ़ रहा है और हमारे व्यूअर्स की खुशी जो है वो बिल्कुल बढ़ती हुई नजर आ रही है। अच्छा लग रहा है देखकर, हमारे व्यूअर्स जो है वो काफ़ी खुश है। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। दाम्बुला दाम्बुला की टीम को थोड़ा सा प्रेशर महसूस कर रही है। टॉम एबल टॉम एबल तैयार है अगली गेंद खेलने के लिए करीम जन्नत की। पांचवी गेंद इस ओवर के बाद ऑप्शन के बाहर ये गेंद इस बार कट कर दिया है, डीप पॉइंट की दिशा में गेंद जा रही है, फील्डर डाइव लगाई, गेंद को रोकने की रोक नहीं पाए, सुरंगा लकमल गेंद को रोक नहीं पाए, चौका मिल जाएगा इस गेंद पर, चौके के साथ स्कोर पहुंचता हुआ दाम्बुला जायंट्स का छियासी रन तीन विकेट नुकसान पर। दस दशमलव पांच गेंदों के बाद बढ़िया ओवर जा रहा था, छह रन आ चुके हैं इस ओवर से, अब पचपन गेंदों में चाहिए अस्सी रन जीतने के लिए। थोड़ा सा दूर रखा था इस गेंद को टॉम एबल के लिए और एबल ने पूरा फायदा उठाया, कट करा इस गेंद को, डीप पॉइंट की दिशा में चौका बटोर लिया। करीम जन्नत के ओवर की अगली गेंद, आखिरी गेंद ग्यारहवें ओवर की सामने है टॉम एबल, इस गेंद को सिंगल लेंगे। ग्यारह ओवर की समाप्ति के बाद सतासी रन तीन विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। क्या करीम जन्नत एक और विकेट छटका सकते हैं? क्योंकि यहां से अगर विकेट छटकाते हैं खासकर दसुन शनाका, तो काफ़ी हद तक जो है हम हमारे व्यूअर्स को काफ़ी मदद मिल जाएगी। दसुन शनाका अगर आउट हो जाएंगे तो लॉस कट बुक सेट भी हो जाएगा, हमारा भी हो जाएगा, आपका भी हो जाएगा। दाम्बुला जो कभी नहीं जीत सकता भाई, बिल्कुल सही बात है। सतपति भाई जो जुड़ चुके हैं हमारे साथ, बड़े जोश में लगे, गुस्से में लगे हैं, गुस्से में लगे सतपति भाई, कोई दिक्कत नहीं, गुस्सा नहीं है, टीम है अपना, खेल लेगी, अच्छा खेल खेल, कोई दिक्कत नहीं है, आप आपने घबराना नहीं है। आ, मजा आ गया भाई, यासिर भाई कहने मजा आ रहा है भाई, thank you अगर भाई, कोई दिक्कत नहीं यासिर भाई, बस सही रही है। आप भाई, आप अयोध्या से किस जगह से हैं भाई? सत्य प्रकाश भाई बता देंगे आपको, बिल्कुल बताएंगे, पूरी एड्रेस दे देंगे आपको, आप पहुंच जाइएगा। मगर वहाँ पे अभी हम हैं नहीं, दिल्ली में है अभी हम। आ, यहाँ पर कोलंबो तीस बजे भाव देगा भाई, बिल्कुल देगा, दे तीस में से क्या करना भाई, चालीस पचास में बुक बनाइए सनीदास भाई, अभी लॉस कट करके बैठ जाइए आराम से ना, क्यों कुछ क्यों टेंशन ले रहे हैं, रिश्त तो रिश्त तो नहीं होगा कम से कम। चलिए चलते हैं डेस्परेट वगैरह, एक और विकेट नेक्स्ट ओवर में कंफर्म लिख लो भाई, लिख लिया भाई, लिख लिया, बिल्कुल लिख लिया आपकी बात को हमने। डेस्परेट भाई आप जो कह रहे हैं वही वही बात हम करेंगे। चार सौ उनतीस लाइक हो गए यार, इक्कीस भाई और लाइक कर दीजिएगा, आंकड़ा पूरा हो जाएगा। मला मलान बोल दिया, विकेट अब विकेट नहीं जाएगा भाई, बिल्कुल सही बात है, सही बात कह रहे हैं आप।
कोई बात नहीं, चलिए यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए जेफरी वंडर से आए हैं। पहली गेंद रिवर्स स्वीप करने गए, टॉप एज लगा है यहाँ पर, फील्डर के जस्ट ऊपर से गेंद निकल जाएगी। शॉर्ट थर्ड मैन की दिशा में गेंद गई, यहाँ पर चौका मिल जाएगा इस गेंद पर। जो है टॉम एबल को रिस्क ले रहे हैं, रिस्क ले रहे हैं, जोखिमों के साथ खेल रहे हैं यहाँ पर टॉम एबल। जेफरी वेंडरसे की सीधी ये गेंद थी, उसको रिवर्स स्वीप करने गए, टॉप एज लगा, मगर ये गेंद जो है थोड़ा सा शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर से निकल गई और चौका मिल गया इस गेंद पर। यहाँ पर टॉम एबल को थोड़ा सा रिस्क भरे शॉट्स खेलना पसंद कर रहे हैं। अगली गेंद जेफरी वेंडरसे के सामने है टॉम एबल, क्या एक और बड़ा शॉट खेलने की कोशिश करेंगे? जी नहीं, दूसरी गेंद जो है वो डॉट गेंद है, एक बार फिर से रिवर्स स्वीप करने गए, इस बार शॉर्ट थर्ड मैन के हाथ में ये गेंद थी, एक रन लेने की कोशिश, मना कर दिया वहां पर दसुन शनाका ने। स्कोर हो चुका है इक्यानवे रन, तीन विकेट नुकसान पर, ग्यारह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं, बावन गेंदों में पचहत्तर रन चाहिए जीतने के लिए, आठ दशमलव छः पाँच का रिक्वायर रन रेट हो चुका है। जेफरी वेंडरसे की ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद टॉम एबेल, क्या एक और बड़ा प्रहार करेंगे, देखना होगा। अगली गेंद इस बार थोड़ा सा बड़ा शॉट खेला, चौका बटोरा है और फुलंद की गेंद थी, इस बार ड्राइव लगाया और गेंद को भेजा यहाँ पर कवर की बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। टॉम एबल मजबूत पारी यहाँ पर खेलते हुए नजर आ रहे हैं। बारह गेंदों में उन्नीस रन आ चुके हैं, तीन चौके यहाँ पर लगा चुके हैं, पचानवे रन तीन विकेट नुकसान पर, ग्यारह दशमलव तीन गेंदों के बाद रिक्वायर रन रेट जहां पर नौ का पहुंच गया था उसको गिरा के नीचे ले लेके आए हैं आठ दशमलव तीन पाँच का। इक्यावन गेंदों में इकहत्तर रन चाहिए जीतने के लिए। रिक्वायर रन रेट धीरे धीरे नीचे की तरफ आ रहा है, क्योंकि पिछली अगर बात की जाए तो पिछली पांच गेंदों के अंदर तीन चौके लगा चुके हैं यहाँ पर टॉम एबेल। एक बार फिर से शॉर्ट पिच गेंद बार गेंद को खेल दिया लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। तो अगर बात की जाए पिछली चार छः गेंदों के बारे में तो छः गेंदों के अंदर कम से कम चौदह रन बटोर चुके हैं यहाँ पर टॉम एबेल। इनको रोकना बहुत ज़रूरी है, इनको रोकना बहुत ज़रूरी है। क्या यहाँ से गेम को फिनिश कर पाएंगे? और विकेट गया तो सरकार गिरा दूंगा, मेरे पास सा लगा दो। <laughs> शॉर्ट्स भाई नाराज हो गए, इतना सारा गुस्से में लिख के भेज दिया, चलो कोई बात नहीं। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। सिंगल सिंगल से रोटेट कर रहे हैं स्ट्राइक को और गेम को आगे लेके जा रहे हैं। यहाँ पर क्या वापसी कर पाएगी ये टीम, क्या गेम में वापसी कर पाएंगे वो देखना होगा। आप सब लोग बिल्कुल जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। चलिए अगले गेंद इस बार सामने है यहाँ पर टॉम एबल, एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद ड्राइव लगा दिया इस गेंद पर और एक रन और बटोरा है। बारह ओवर समाप्त हो चुके हैं, अट्ठानवे रन तीन विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। स्ट्राइक पे होंगे टॉम एबल, अड़तालीस गेंदों में अड़सठ रन चाहिए जीतने के लिए, साढ़े आठ रन प्रति ओवर के हिसाब से अगले आठ ओवर में जो है वो रन बनाने हैं। क्या यहाँ से रन बना पाएंगे, देखने वाली बात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा और Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइक चैनल मैंने पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए।
तो यहाँ से देखते हैं अब किस तरीके से गेम चलता है और किस तरीके से गेम जो है वो आगे की तरफ बढ़ता है। अभी तक तो बढ़िया लग रहा है ये गेम और काफ़ी हद तक जो है वो कंट्रोल्ड में लग रहा है कोलंबो के। तो क्या यहाँ पर माफ करिए कोलंबो के नहीं, यहाँ पर हाँ जी कोलंबो के नहीं, यहाँ पर जो है दाम्बुला के कंट्रोल में ये गेम लग रहा है। विकेटें चाहिए भाई, विकेटें नहीं, विकेट नहीं, विकेट विकेटें चाहिए अब यहाँ पर वापसी करने के लिए। यहाँ पर चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। अभी तक तो यहाँ पर जो है बारह ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, अड़तालीस गेंदें बची हैं, अड़तालीस गेंदें बची हैं इस मुकाबले की अभी भी। और यहाँ से काफ़ी रन जी, अड़सठ रन चाहिए, एट एट जैसे, और जी बिल्कुल साढ़े आठ रन प्रति ओवर चाहिए। दो तीन ओवर अच्छे चाहिए होंगे, खासकर टॉम एबेल और दसुन शनाका, आप दोनों का विकेट चाहिए होगा आपको, क्योंकि यहाँ से जो जो पिछले आठ गेंदों में जो रन आए हैं वो कहीं ना कहीं रिक्वायर्ड रन को नीचे लेके आए हैं, ऊपर लेके नहीं गए हैं। तो यहाँ से अब डोमिनिक डार्केस को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए। क्या शॉर्ट पिच गेंदबाजी करेंगे डोमिनिक डार्केस या फिर आज जो है फुल की गेंदबाजी? अगली गेंदबाज स्लोअर वन गेंद थी और इसको स्कूप करने गए थे यहाँ पर टॉम एबल, फाइन लेग की दिशा में मिस कर गए पूरी तरीके से इस गेंद को। डोमिनिक डार्केस की पहली गेंद जो है वो डॉट गेंद है। तो डोमिनिक डार्केस की गेंदबाजी के सामने बैन यहाँ पर टॉम एबल जो है वो थोड़े से बड़े शॉट खेलने जा रहे हैं, मन बना रहे हैं बड़ा शॉट खेलने के लिए, शायद रिक्वायर्ड रन को नीचे करने की कोशिश है टॉम एबेल की। स्कोर हो चुका है अट्ठानवे रन तीन विकेट नुकसान पर, बारह दशमलव एक गेंद हो चुकी है। यहाँ पर डोमिनिक डार्केस थोड़ा सा उंगलियां फेर रहे हैं गेंद को, थोड़ा सा स्लो वन गेंद का गेंदबाजी कर रहे हैं, आसान नहीं दे रहे हैं बल्लेबाज को रन बनाने का। अगली गेंदबाज से स्लो वन गेंद ड्राइव लगाया, यहाँ पर कवर फील्डर मौजूद एंजेलो मैथ्यूज, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। दो लगातार डॉट गेंदे इस ओवर की, अट्ठानवे रन तीन विकेट नुकसान पर, बारह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं। प्रेशर सिचुएशन, प्रेशर सिचुएशन बनाने की कोशिश है, अभी भी मुकाबला कहीं हद तक दाम्बुला के हाथ में है। यहाँ पर विकेट की तलाश रहेगी, अगर विकेट गिरता है टॉम एबेल का, थोड़ा सा प्रेशर और महसूस करेगी दाम्बुला की टीम। चलिए अगली गेंद इस बार डोमिनिक डार्कस के इस ओवर की अगली गेंद सामने मौजूद है यहाँ पर टॉम एबेल, तीसरी गेंद है इस ओवर की, क्या बड़ा प्रहार होगा आज के, देखते हैं अभी क्या होता है। अगली गेंद तीसरी गेंद शॉर्ट पिच गेंद, इस बार हल्का तो से इसको पुल कर दिया, गेंद को भेजा स्क्वायर लेग बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। बिल्कुल क्लासिकल शॉट था, बिल्कुल गैप में डाला था इस गेंद को और चौका बटोरते हुए यहाँ पर बल्लेबाज टॉम एबेल बिल्कुल बिल्कुल कोशिश से भरपूर। यहाँ से अगर इस तरीके से बल्लेबाजी होगी तो काम कैसे चलेगा, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके से गेंदबाजी होगी तो काम कैसे चलेगा, क्योंकि आप आसानी से चौका दे रहे हैं यहाँ पर कहीं ना कहीं टॉम एबेल को, गैप्स इतने सारे बने हुए हैं और उस तरीके से आप गेंदबाजी कर नहीं रहे हैं। चलिए अगली गेंद की तरफ देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। स्कोर की अगर बात की जाए तो स्कोर अभी भी यहाँ पर हो चुका है, जो है स्कोर हो चुका है यहाँ पर एक सौ दो रन तीन विकेट नुकसान पर। अगली गेंद सामने मौजूद है यहाँ पर टॉम एबल, एक बार फिर से शॉर्ट पिच गेंद बार कट कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है गैप में चौके के लिए, एक और चौका यहाँ पर। इस बार फिर से टॉम एबल के बल्ले से चौका आता हुआ, स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ छह रन तीन विकेट नुकसान पर। दबाव महसूस कर रहे हैं, दबाव महसूस कर रहे हैं यहाँ पर गेंदबाज, क्योंकि यहाँ पर टॉम एबल ने अपने बाजुएं खोली है और रन बटोरे हैं, अट्ठारह गेंद में उनतीस रन बना चुके हैं और टॉम एबल इस गेम को जो है वापसी अपनी तरफ खींचते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर मुश्किलें बढ़ चुकी हैं अब यहाँ पर जो है Colombo Stars के लिए। तो क्या यहाँ से मुकाबला बिल्कुल फिनिश हो जाएगा या यहाँ से रन बन जाएंगे? देखिए एक सौ दो रन तो बन चुके हैं, अब एक सौ छह रन तो बन चुके हैं, माफ़ी चाहेंगे। अब चाहिए सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर साठ रन जीतने के लिए। चवालीस गेंदों का सामना बचा हुआ है और डोमिनिक डार्कस के ओवर के अगली गेंद पर फिर से शॉर्ट पिच गेंद पर फिर से पुल कर दिया, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग की दिशा में, फील्डर मौजूद, एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज यहाँ पर दसुन शनाका। दसुन शनाका होंगे स्ट्राइक पर। तैंतालीस गेंद में उनसठ रन चाहिए जीतने के लिए। मुकाबले में प्रेशर सिचुएशन जो है बनी हुई है यहाँ पर Colombo Stars के लिए। एक बार लगा था कि वापसी कर रहे हैं, मगर उसके बाद डोमिनिक डोमिनिक डार्कस की जो खराब गेंदबाजी उसके चलते, खासकर यहाँ पर टॉम एबेल की अच्छी बल्लेबाजी चलते वापसी कर ली है इस मुकाबले में दाम्बुला जायंट्स ने। अभी भी थोड़ा सा मुश्किलें लग रही हैं, क्या विकेट मिल पाएगा देखना होगा। डोमिनिक डार्कस के ओवर की अगली गेंद सामने दसुन शनाका, एक बार ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, ड्राइव लगाने गए, पूरी तरीके से बीट हो गए इस गेंद पर दसुन शनाका। इस ओवर की समाप्ति होती हुई बयालीस गेंदों में उनसठ रन चाहिए जीतने के लिए। तेरह ओवर समाप्त हो चुके हैं, यहाँ पर स्कोर हो चुका है एक सौ सात रन तीन विकेट नुकसान पर। खासकर टॉम एबेल, टॉम एबेल खतरनाक बल्लेबाजी कर रहे हैं। क्या टॉम एबेल को यहाँ पर आउट कर पाएंगे गेंदबाज, देखना होगा। जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ, क्योंकि बयालीस गेंदें बची हैं इस पारी की, बयालीस गेंदें बची हैं इस पारी की और उनसठ रन चाहिए जीतने के लिए। मुकाबले में अगर आगे बढ़े रहना, बने रहना है तो आपको यहाँ पर टॉम एबेल और दसुन शनाका जैसे बल्लेबाजों को जल्दी से जल्दी आउट करना होगा। और आने वाले बल्लेबाजों की बात करें तो सिकंदर रजा आने बाकी हैं, यहाँ पर चतुरंगा डिसिल्वा आने बाकी हैं यहाँ पर, और यहाँ पर लहरुआ मधुशंका इस टीम में आने बाकी हैं। तो बल्लेबाजी ज़्यादा है नहीं, इसके बाद सिकंदर रजा बचे हुए हैं। तो मेरे हिसाब से टॉम एबेल को आउट करना बहुत ज़रूरी है, साथ में दसुन शनाका भी खेल रहे हैं, उन दोनों बल्लेबाज को आउट किया जाए तो शायद यहाँ पर जो है मुकाबला काफ़ी बढ़िया रहेगा। देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले में। अभी तक तो बयालीस के अंदर उनसठ रन चाहिए जीतने के लिए। यहाँ से सात और बचे हुए हैं, अब किसको गेंदबाजी दी जाएगी? जी हाँ, सुरंगा लकमल को। सुरंगा लकमल को लेके आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। सुरंगा लकमल एक अच्छे गेंदबाज हैं, शुरुआत में पहला विकेट चटकाया था, अब देखना होगा यहाँ से किस तरीके से गेंदबाजी करते हैं। ज़रूरत है कप्तान को विकेट की, तो अपने इस प्रमुख गेंदबाज सुरंगा लकमल को लेके आए हैं। सुरंगा लकमल के ओवर की पहली गेंद सामने मौजूद है। अब टॉम एबल, पहली गेंद ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी इस बार, थोड़ा सा पटकी हुई गेंद थी, उसको हल्का थोड़ा सा पॉइंट की दिशा में खेला जरूर है। एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे दसुन शनाका। स्कोर हो चुका है एक सौ आठ रन तीन विकेट नुकसान पर। तेरह दशमलव एक गेंद हो चुकी है। दसुन शनाका है स्ट्राइक पर, इकतालीस गेंदें बची हैं, अट्ठावन रन चाहिए जीतने के लिए। ज़्यादा बड़ा डिफरेंस है नहीं यहाँ पर, मगर अगर विकेट जाती है तो डिफरेंस जो है वो क्रिएट हो सकता है। चलिए देखते हैं अभी तो यहाँ पर क्या होता है इस मुकाबले का सूरत हाल। जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ। यहाँ पर अगली गेंद दसुन शनाका को लखमल की पटकी हुई गेंद, पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है सीधा मिड विकेट फील्डर के पास, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे बल्लेबाज यहाँ पर टॉम एबेल। स्कोर हो चुका है एक सौ नौ रन तीन विकेट नुकसान पर। चालीस गेंदों में सत्तावन रन चाहिए जीतने के लिए। क्या हो रहा है इस मुकाबले में? यहाँ पर मैच जो है वो धीरे धीरे कोलंबो के हाथ से फिसल रहा है। यहाँ पर यहाँ पर जो है दो गेंदें इस ओवर की हुई हैं। टॉम एबेल तैयार है अगली गेंद खेलने के लिए, तीसरी गेंद खेलेंगे सुरंगा लकमल के इस ओवर की। चालीस गेंद में सत्तावन रन चाहिए जीतने के लिए। अगली गेंद सामने है बल्लेबाज टॉम एबेल, सुरंगा लकमल की अगली गेंद इस बार थोड़ा सा स्लोअर बाउंसर ये गेंद है, पुल कर दिया इस गेंद को, गेंद जा रही है फिर से स्क्वायर लेग फील्डर के पास, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। नहीं, मिसफील्ड हुई है, लीजिए मिसफील्ड हुई है यहाँ पर, दो रन मिलते हुए इस गेंद पर। यहाँ पर अब ऐसी सिचुएशन में हम मिसफील्ड नहीं कर सकते, अगर मिसफील्ड करेंगे तो कहीं ना कहीं अपनी टीम के लिए प्रेशर सिचुएशन जो है वो क्रिएट करेंगे। इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ा सा बल्लेबाजों को सोचना होगा, फिल्टर फिल्टर्स को सोचना होगा कि यहाँ पर रन जो आप दे रहे हैं वो कहीं ना कहीं मुश्किलें क्रिएट हो रही हैं। चलिए अगली गेंद यहाँ पर सामने मौजूद है अब टॉम एबल, चार रन आ चुके हैं इस ओवर में, तीन गेंदें हो चुकी हैं। क्या यहाँ पर कुछ कमाल हो पाएगा? चलिए सुरंगा लखमल के ओवर की अगली गेंद, चौथी गेंद इस, इस बार सामने है टॉम एबेल। टॉम एबेल को ये गेंद करेंगे, चौथी गेंद करेंगे, शॉर्ट पिच गेंद बार पुल कर दिया है, गेंद जा रही है फील्डर के हाथ में, जी हाँ आउट हो जाएंगे। लीजिए एक और विकेट गिरता हुआ सुरंगा लकमल आए हैं और विकेट चटकाया है यहाँ पर टॉम एबेल का। शॉर्ट पिच गेंद थी, उसको पुल करने गए, टॉप एज लगा, टॉप एज लगा और गेंद गई फाइन लेग के फील्डर के पास, सीधा कैच आउट होते हुए यहाँ पर टॉम एबेल। जिस विकेट की तलाश थी वो विकेट चटकाया सुरंगा लकमल ने और यहाँ पर टॉम एबेल कैच आउट होते हुए बाईस गेंदों में बनाए हैं तैंतीस रन, पांच चौके यहाँ पर लगाए हैं, ग्यारह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं, तेरह दशमलव चार गेंदों का और यहाँ पर ओवर समाप्त हो चुका है। एक सौ ग्यारह रन चार विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। अड़तीस गेंदों में पचपन रन चाहिए जीतने के लिए, आठ दशमलव छह आठ का रिक्वायर रन रेट हो चुका है। अगर यहाँ से गेम को बनाना है तो आपको दसुन शनाका और सिकंदर रजा दोनों को रोकना होगा, क्योंकि अगर यहाँ से, क्योंकि अब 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 आखिरी ओवर में सिचुएशन में आ चुके हैं जहां पर सिर्फ अड़तीस गेंदों में पचपन रन चाहिए, रिक्वायर रन रेट भी अंडर कंट्रोल है, आठ दशमलव छह आठ का है यहाँ पर। चलिए सिकंदर रजा आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए, अब देखते हैं सिकंदर रजा यहाँ से किस तरीके से खेलेंगे। लाइक कर दीजिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। यहाँ से ये आखिरी जोड़ी समझ के चलिए कि आखिरी जोड़ी है बल्लेबाजों की, यहाँ पर आपको जो है बड़े बड़े शॉट लगाते हुए नजर आ सकते हैं। अब देखना होगा क्योंकि इन दोनों बल्लेबाजों को अगर आउट किया जाए, कुछ एक दो ओवर अच्छे निकाले जाए तो प्रेशर जो है वो फिर से आ जाएगा यहाँ पर जो है दाम्बुला जायंट्स के ऊपर। तो दसुन शनाका यहाँ पर तैयार है, यहाँ पर सिकंदर रजा नहीं, आपको सिकंदर रजा को नहीं भेजा गया, किसको भेजा गया जी बल्लेबाजी करने के लिए यहाँ पर देखना होगा क्योंकि नाम नहीं, नहीं पढ़ पाए यहाँ पर। जी हाँ, यहाँ पर सिकंदर रजा को भेजा गया, जी हाँ, क्योंकि यहाँ पर हेलमेट पर टेप लगाई थी ना। चलिए सिकंदर रजा ही यहाँ पर आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। अगली गेंद सुरंगा लकमल की डॉट गेंद है ये, जितनी डॉट गेंदें आएंगी उतना प्रेशर जो है वो बिल्ट होगा दाम्बुला जायंट्स के ऊपर। आखिरी की कुछ गेंदें बची हुई हैं यहाँ पर, उन आखिरी कुछ ओवर्स में रन सही है आपको, मगर यहाँ पर विकेटें भी लेनी होगी। आ, बिल्कुल बिल्कुल रोमांचक मुकाबले की उम्मीद रहेगी कि एक रोमांचक मुकाबले में दाम्बुला जायंट्स उसका वहाँ पर आ, कवर अप कर पाएगी क्या, या फिर कोलंबो जो है बाजी मार ले जाएगी। यहाँ पर सैंतीस गेंदें पचपन रन चाहिए जीतने के लिए। अगली गेंद ओवर की आखिरी गेंद, चौदह ओवर की आखिरी गेंद सामने मौजूद सिकंदर रजा एक बार फिर से और रूम बना के बड़ा शॉट खेलने गए थे, बीट हो गए इस गेंद पर, कोई रन नहीं मिलेगा। यहाँ पर चौदह ओवर समाप्त हो चुके हैं, एक सौ ग्यारह रन चार विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। छत्तीस गेंदों में चाहिए पचपन रन जीतने के लिए, छत्तीस गेंदें यहाँ पर पचपन रन चाहिए जीतने के लिए।
चलिए चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ, क्या होगा इस मुकाबले की तरफ, चलिए देखते हैं अब क्या होता है इस मुकाबले में। आप सब लोग जुड़ रही है, यहाँ से सिर्फ चाहिए छत्तीस गेंदों में पचपन रन, विकेट की तलाश रहेगी, विकेट की तलाश रहेगी, क्या विकेट मिल पाएगा वो देखना होगा। यहाँ पर मुकाबला काफ़ी बढ़िया चल रहा है, आगे की तरफ अगर बढ़ना है तो विकेटें चटकानी होगी, क्या विकेटें चटका पाएंगे, क्या विकेटें चटका पाएंगे देखना होगा। यहाँ पर जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में। भाई बुकी भाई तुम तुसी ग्रेट हो, और इस वजह से घोड़ा लोग पूरा जो एक पॉडकास्ट नहीं करवाते। भाई सुमित भाई हमारे हमारे जो फॉलोअर्स हैं वो ऐसे ही लॉस करके बैठे हुए हैं आराम से, वो कोलंबो के साथ ही बैठे हुए हैं, आराम से इंजॉय कर रहे हैं मुकाबले को, किसी ने कुछ भी नहीं किया। नीचे वाले भी एंट्री फिर ले ली होगी उन्होंने तो। हमारे व्यूअर तेज है भाई इस मामले में, अब हमारे साथ कुछ साल कुछ दिन रहिए, आप भी समझ जाइए कितने तेज हमारे व्यूअर्स हैं। चलिए चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ, देखते हैं क्या होता है। चलिए अगली गेंद इस बार पंद्रहवें ओवर की पहली गेंद सामने मौजूद है। अब दसुन शनाका यॉर्कर गेंद करने की कोशिश थी मगर कलाइयों के सहारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग की दिशा में। अब चार रन के लिए बेहतरीन ये शॉट है। इस बार देख लिया दसुन शनाका ने कि लो फुल टॉस ये गेंद है, कलाइयों के सहारे खेल दिया इसको स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ चार रन के लिए। पहली गेंद पर चौका आता हुआ पंद्रहवें इस पंद्रहवें इस ओवर में स्ट्राइक पे है दसुन शनाका। धीरे धीरे मैच को आगे जाना, यॉर्कर करने की कोशिश थी मगर गेंद थोड़ा सा लेग स्टंप की तरफ हो गई और लो फुल टॉस भी हो गई। अच्छी सोच थी करीम जन्नत की यॉर्कर किया जाए और प्रेशर डाला जाए यहाँ पर, मगर अभी भी अभी भी आपको मुकाबले में बने रहना है तो थोड़ा सा सटीक लाइन पे गेंदबाजी करनी होगी। अगली गेंद करीम जन्नत के इस ओवर की सामने मौजूद दसुन शनाका, दूसरी गेंद है इस ओवर के, एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर गेंद इस बार कट कर दिया, गेंद जाती हुई पॉइंट फील्डर के पास, कोई मौका नहीं यहाँ पर रन बनाने का। स्कोर अभी भी यहाँ पर जो है 115 रन, चार विकेट नुकसान पर, चौंतीस गेंदों में इक्यावन रन चाहिए। ये ओवर अच्छा करना होगा करीम जन्नत को, क्योंकि करीम जन्नत का ये जो है स्पेल का दूसरा ओवर है। हो सकता है डेथ ओवर में भी दो ओवर करते हुए नजर आए। यहाँ पर काफ़ी लोग डिमांड कर रहे हैं विकेट की, क्या विकेट लेना चाहिए इस सिचुएशन में। जी हाँ, कोलंबो को वापसी करने विकेट चाहिए, दसुन शनाका को चाहिए रन यहाँ पर। चलिए अगली गेंद करीम जन्नत के ओवर की तीसरी गेंद पटकी हुई गेंद थी, कट कर दिया एक बार फिर से, इस बार आउटसाइड एज लगा और स्लिप की दिशा से गेंद निकल गई बाउंड्री की तरफ चार रन के लिए। एक और चौका आता हुआ, दो चौके इस ओवर में आ चुके हैं, आठ रन आ चुके हैं तीन गेंदों के अंदर। स्कोर पहुंचता हुआ दाम्बुला जायंट्स का 119 रन चार विकेट नुकसान पर। यहां से दसुन शनाका जो है अपना बिल्कुल क्लासिकल बल्लेबाजी करते नजर आ रहे हैं, गैप ढूंढ रहे हैं और गैप में जो है बाउंड्रीज बटोर रहे हैं। करीम जन्नत पर प्रेशर होगा। आठ रन दे चुके हैं करीम जन्नत इस ओवर में, अभी भी तीन गेंदें बची हैं इस ओवर की। क्या बड़ा ओवर करना चाहेंगे दसुन शनाका, क्योंकि वापसी करनी है तो आपको तो दसुन शनाका का विकेट लेना होगा। देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले में। एक सौ उन्नीस रन बन चुके हैं चार विकेट नुकसान पर, तैंतीस गेंदों में सैंतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। अगली गेंद शनाका को शॉर्ट पिच गेंद पर पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है मिड विकेट फील्डर के पास, एक रन तो मिल जाएगा, क्या दूसरा रन भी लेंगे? जी नहीं, एक ही रन से संतुष्ट करेंगे। तो नौ रन आ चुके हैं इस ओवर से।
नौ रन आ चुके हैं इस ओवर से। स्ट्राइक पे है सिकंदर रजा। बत्तीस गेंदों में चाहिए छियालीस रन। ज़्यादा बड़ा डिफरेंस है नहीं, बस डिफरेंस इस चीज़ का रहेगा। डिफरेंस इस इस यहाँ पर डिफरेंस सिर्फ इस चीज़ का रहेगा कि आप विकेट कितने लेते हैं। अगर विकेट लेते हैं तभी आप गेम में बने रहेंगे। रन्स तो देखिए दसुन शनाका बना ही देंगे, दसुन शनाका का विकेट मिलेगा तभी आप कुछ आगे कर सकते हैं, या फिर आप प्रेशर डालना होगा। यहाँ पर कोलंबो की टीम थोड़ा सा नर्वस लग रही है, प्रेशर में महसूस कर रही है। करीम जन्नत के इस ओवर में अगर बात की जाए तो नौ रन आ चुके हैं चार गेंदों के अंदर। पांचवी गेंद करने के तैयार है, पांचवी गेंद करने के लिए तैयार है। सामने मौजूद हैं बल्लेबाज सिकंदर रजा। स्लो रन गेंद आउटसाइड एज लगा और कैच आउट हो गए। लीजिए एक और विकेट गिरता हुआ यहाँ पर, एक और विकेट गिरता हुआ यहाँ पर करीम जन्नत हो गए हैं कैच आउट। एक और विकेट गिरेगा, करीम जन्नत नहीं, सिकंदर रजा हो गए आउट। करीम जन्नत से चटकाई है विकेट पांचवी गेंद पर। स्कोर होता हुआ 120 रन, 120 रन, पांच विकेट नुकसान पर। जिस विकेट की तलाश थी वो विकेट भी चटकाया है। तो बल्लेबाजी में थोड़ा सा कमजोर करने की कोशिश रही है Colombo Stars की। अब देखते हैं यहाँ से क्या क्या दसुन शनाका में टीम को जिता पाएंगे। विकेट मिल गया है, विकेट की जरूरत थी। सिकंदर रजा आउट हो चुके हैं शून्य के स्कोर पे। अभी भी इकतीस गेंदों में छियालीस रन चाहिए जीतने के लिए। सिकंदर रजा तीन गेंदों में शून्य के स्कोर पे पवेलियन जाते हुए। तो प्रेशर सिचुएशन है भाई, प्रेशर सिचुएशन है यहाँ पर दसुन शनाका के लिए। नंबर सात के बल्लेबाज अब आ चुके हैं। दसुन शनाका की कोशिश ये रहेगी हर ओवर को, हर ओवर में चार से पांच गेंदें खेलें, दो चौके लगाएं इस ओवर में। यहाँ पर एक हज़ार लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, चार सौ बावन लाइक है यार। एक बार स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पर मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। आप देखने वाली बात होगी किस तरीके से गेम जो है वो आगे की तरफ बढ़ता है। अभी तक तो अभी तक तो देखिए प्रेशर सिचुएशन थी, मगर आप बराबर बराबरी पे ये मुकाबला है। क्या यहाँ से अगर दसुन शनाका एक, एक अहम कड़ी रहेंगे कोलंबो की जीत के लिए, क्योंकि कोलंबो को अगर मैच को जीतना है तो दसुन शनाका को आउट करना होगा। नए बल्लेबाज आ रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए। देखने वाली बात होगी कि किस तरीके से खेल चलता है। आखिरी गेंद बची है अभी भी करीम जन्नत के इस ओवर की, और यहाँ पर यहाँ पर नए बल्लेबाज आते हुए बल्लेबाजी करने के लिए। क्या यहाँ से कुछ कमाल होगा? अभी तो पार्टी शुरू हुई, कौन लिख रहा है ये यहाँ पर? लहरुआ लहरुआ मधु मधुशंका, लहरुआ मधुशंका जो है वो मधुशंका जो है बल्लेबाजी करने आए हैं। मधुशंका अच्छा नाम लग रहा है इनका, मधुशंका इनका नाम है। तो मधुशंका आ चुके हैं, कोई शंका के बिना बल्लेबाजी करेंगे। वहाँ पर वहाँ पर प्रथम निशंका भी देखा है, अब मधुशंका भी आ चुके हैं। करीम जन्नत के ओवर की आखिरी गेंद, सामने मौजूद मधुशंका एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ गेंद थी, इस गेंद को कलाइयों के सारे खेल दिया। फाइनल की दिशा में फील्डर मौजूद है, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। यहाँ पर यहाँ पर आप चाहिए आपको तीस गेंदों में पैंतालीस रन जीतने के लिए नौ रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बनाना है। मधुशंका साथ देने आए अपने कप्तान का। एक सौ इक्कीस रन पांच विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। मधुशंका को कोई शंका नहीं होनी चाहिए यहाँ पर रन बनाने के लिए।
चार सौ साठ लाइक हो चुके हैं, चालीस भाई और लाइक कर दीजिएगा, पाँच सौ लाइक्स पूरे हो जाएंगे यार। लाइक में बहुत कंजूसी करते हो आप सब लोग, बहुत कंजूसी करते हो लाइक में यार, क्या बताइए। लाइक वाइक करता कर दिया करो और एंजॉय करो करो स्ट्रीम को, और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दो यार। आप सारे मुकाबले में आपके साथ जुड़ते रहेंगे। जय श्री राम भाई, आयुष भाई जय श्री राम भाई, कैसे हैं आप? बयासी पैसे दाम्बुला भाई, बिल्कुल सही रेट है। और यहाँ पर एलेक्स एलेक्स एलेक्सर एलेक्स सचिन भाई जुड़ चुके हैं हमारे साथ, अच्छे। क्या बोलता है था, डिफेंड हो जाएगा भाई राज भाई, हो सकता है, मगर दसुन शनाका का विकेट चाहिए। दसुन शनाका का आउट करो, हो गया डिफेंड आपका। यहाँ मत निकालो, पूरा गोला कैच करो भाई, बिल्कुल सही बात कर रहे हैं यहाँ पर समित पाटिल भाई। हमने तो निकाला ही नहीं भाई, निकाला ही नहीं, बैठे हुए आराम से भाई। संदीप भाई क्यों परेशान हो रहे हैं आप यार? फेवरेट दाम्बुला का भाई, बिल्कुल दाम्बुला रहेगी ना, फेवरेट विकेट की तलाश रहेगी भाई, विकेट चाहिए। कम ऑन गाइस, एक विकेट और दसुन शनाका की, कोलंबो वापसी कर लेगी इस मुकाबले में। चलिए यहाँ पर स्कोर की अगर बात की जाए, एक सौ इक्कीस रन बन चुके हैं, पांच विकेट नुकसान पर। मधुशंका है स्ट्राइक पर, जी हाँ मधुशंका है स्ट्राइक पर, गेंदबाजी करने के लिए आए नवीन। नवीन लक्की ओवर की पहली गेंद, बार फिर से स्लो वन गेंद, आउटसाइड एज लगा है, गेंद जा रही है थर्ड मैन की दिशा में, फील्डर मौजूद है वहां पर। अच्छी सोच, इस बार थर्ड मैन को बाहर रखा हुआ है नवीन उल हक की गेंदबाजी के लिए, तो एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। स्ट्राइक पे आ जाएंगे दसुन शनाका, दसुन शनाका आएंगे। उनतीस गेंदे चवालीस रन चाहिए जीतने के लिए। ये ओवर बहुत अहम है क्योंकि नवीन उल हक के दो ओवर जो है बहुत अहम रहेंगे। करीम जन्नत भी दो ओवर बचे हुए हैं, वो भी बहुत अहम रहेंगे। तो चार ओवर हैं आपके पास, तो इन चार ओवर में अगर नवीन उल हक जो है अपनी गेंदबाजी के ऊपर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जो है जो, अरे भाई क्यों कह रहे हैं समत भाई, समत पाटिल भाई, आप आप तो हैं मगर आप घर के अंदर में है ना, हमारे साथ थोड़ा है। आप सिर्फ मैसेज में है, अगर हार जाएंगे तो बहुत लिखेंगे मुझे। <laughs> तो चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ। सामने मौजूद है बल्लेबाज दसुन शनाका, नवीन उल हक की अगली गेंद एक बार फिर से पटकी हुई गेंद, पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है सीधा स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, फील्डर मौजूद है वहां पर। एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर, इस एक रन के साथ स्ट्राइक पे आ जाएंगे मधुशंका। तो मधुशंका आपके पास कोई भी नहीं है, शंका दो दो रन आ चुके हैं इस ओवर में अभी तक, एक सौ तेईस रन पांच विकेट नुकसान पर। हाँ, पंद्रह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं अभी भी, अट्ठाईस गेंदों में तो तिरतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। दसुन शनाका अभी भी क्रीज पे मौजूद हैं, सामने है बल्लेबाज मधुशंका। मधुशंका को कोई है, कोई नहीं है शंका यहाँ पर। चलिए अगली गेंद इस बार सामने मौजूद यहाँ पर बल्लेबाज मधुशंका, तीसरी गेंद इस ओवर की नवीन लक की। मधुशंका को ये गेंद इस बार थोड़ा सा स्लो रन गेंद थी, इसको कलाई को सारे हल्का तो खेल दिया स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन तो ले लिया, दूसरा रन लेने की कोशिश, दूसरा रन भी ले लेंगे, ले लेंगे यहाँ पर मधुशंका। और इस दो रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ एक सौ पच्चीस रन पांच विकेट नुकसान पर, सत्ताईस गेंदें बची हैं, इकतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। क्या नवीन उल हक यॉर्कर गेंदबाजी कर सकते हैं क्योंकि हर गेंद पर सिंगल जो है आसानी से मिल रहा है, यहाँ पर हर गेंद पर सिंगल जो है वो आसानी से मिल रहा है, इसीलिए थोड़ा सा प्रेशर सिचुएशन बनी हुई है। क्या यहाँ पर अब इस गेम में वापसी कर पाएंगे, देखने वाली बात होगी। आप सब लोग जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए, एंजॉय करते रहिए इस मुकाबले को। अभी भी यहाँ पर सत्ताईस गेंदों में इकतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। मधुशंका स्ट्राइक में मौजूद, नवीन उल हक की अगली गेंद शॉर्ट पिच गेंद, टॉप एज लगा है, गेंद हवा में गई जरूर है मगर नो मैंस लैंड में जी हाँ विकेट कीपर ने पकड़ लिया।
विकेट कीपर ने पकड़ा है कैच, एक और झटका लगता हुआ मधुशंका की शंका जो है वो दूर कर दी यहां पर नवीन उल हक ने और एक और विकेट चटका दिया यहां पर। एक और झटका लगता हुआ दाम्बुला जायंट्स को 125 रन 6 विकेट नुकसान पर। थोड़ा सा शॉर्ट पिच गेंद थी, उसको पुल करने गए और बिल्कुल गेंद हवा में गई, टॉप एज लगा और वहां पर विकेट कीपर ने बिल्कुल दौड़कर शॉर्ट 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 फाइनल की दिशा में जाके पकड़ा इस कैच को। अच्छी विकेट कीपिंग वहां पर, बहुत ही बढ़िया विकेट कीपिंग और कैच पकड़ा यहां पर मधुशंका का। तो लहरुआ मधुशंका जो है पवेलियन जाते हुए स्कोर हो चुका है 125 रन 6 विकेट नुकसान पर। दबाव में दाम्बुला, दाम्बुला है दबाव में क्योंकि अभी भी यहां से दिल्ली दूर है। इकतालीस रन चाहिए आपको, इकतालीस रन चाहिए जीतने के लिए। स्ट्रेटेजिक टाइम आउट हो चुका है, स्ट्रेटेजिक टाइम आउट ले लिया गया है। 26 गेंदों में चाहिए इकतालीस रन जीतने के लिए। मगर अच्छी बात है कि दसुन शनाका अभी भी क्रीज पे मौजूद हैं, क्या वो कमाल कर सकते हैं? तब तक आप सब लोग आप भी कमाल करिएगा। Deltin 7 ऐप पे जुड़ जाइए हमारे साथ। Deltin 7 ऐप के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में मैंने पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा। मिनिमम बैट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का, तो सौ रुपये डिपॉजिट करके आप यहाँ पर खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव में मैंने पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिएगा। मिनिमम बैट सिर्फ दस रुपये है, मिनिमम डिपॉजिट जो है सिर्फ सौ रुपये का, सौ रुपये डिपॉजिट करके आप यहाँ पर खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। खेलिए और जीतिए। फास्ट विड्रॉल है, पंद्रह मिनट के अंदर बैंक अकाउंट के अंदर आपको विड्रॉल जो है वो मिल जाता है। साथ ही साथ डिपॉजिट करना बहुत आसान है, गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से आप यहाँ पर डिपॉजिट करके खेल सकते हैं, जीत सकते हैं। तो खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप के साथ। यहाँ पर मुकाबला काफ़ी बढ़िया चल रहा है। साथ ही साथ Deltin 7 ऐप के साथ आप जुड़ जाइएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और जुड़ रहिए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। क्या होगा इस मैच का सूरत हाल वो तो समय बताएगा, क्योंकि जिस तरीके से मुकाबला चल रहा है मज़ा आ रहा है देखकर इस मुकाबले को और अभी तो, तो बढ़िया चल रहा है। तब तक आप सब लोग आईडी क्रिएट करिए Deltin 7 ऐप पे यार। आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है, आईडी क्रिएट करना बहुत ही आसान है। वहाँ पर Deltin 7 ऐप पे लिंक लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लाइव में पिन कर दिया है, उस लिंक को क्लिक करिएगा और वहाँ पर जाके रेफर कोड डालने की जरूरत नहीं, यूज़र नेम बनाइए, पासवर्ड बनाइए, मोबाइल नंबर डालिए, आपकी आईडी जो है वो क्रिएट हो जाएगी। तो जाइए खेलिए और जीते Deltin 7 ऐप पे। टोटली एक्सचेंज है, लॉस कट बुक सेट कर सकते हैं, दोनों टीम पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, जैसे हम पे कर रहे हैं वैसे आप भी कर सकते हैं। तो जाइए खेलिए और जीतिए Deltin 7 ऐप पे। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग चलेगा यहाँ पर और काफ़ी बेहतरीन ये मुकाबला चला। दाम्बुला वर्सेज कोलंबो स्टार का ये मुकाबला है। जाके आईडी क्रिएट करिए Deltin 7 जल्दी जल्दी जाइए। Two side to no to no no side कर दिया, कोलंबो जीतेगा, हे पे फोर रहा। अभी जीता कहाँ है भैया, दशुन भी आउट होगा भाई। अरे रोहन भाई क्या होता है, सेकंड बैटिंग विनर है भाई, आउट कर रहे हैं यहाँ पर भाई हमारे जुड़े हैं भाई, काफ़ी लोग जुड़ रहे हैं हमारे साथ। Thank you for supporting us. मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा है इस बार। शुरुआत में लगा था कि अच्छा एक खेल देखने को मिल जाएगा। आप सब लोग जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए, एंजॉय करते रहिए इस मुकाबले को। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग है, अब देखना होगा किस तरीके से खेला होवे, खेला होवे कि दाम्बुला जो है हारा हो गया, वो देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में। जुड़ रही है, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। यहाँ पर टाइम आउट जो है वो ख़त्म हो रहा है क्योंकि अभी भी यहाँ पर चाहिए आपको कितने रन चाहिए जी? हाँ जी हाँ, छब्बीस गेंद में जी, पच्चीस गेंद में जी हाँ, देखना होगा यहाँ पर। और शंका आउट होगा भाई, देखते हैं शंका को अगर लघु शंका लगी हो तो आउट हो सकते हैं वो। चार सौ तिरासी लाइक हो चुके हैं, सत्रह भाई और लाइक कर दीजिएगा, पाँच सौ लाइक्स पूरे हो जाएंगे। आ, lanka premier league का आज सिर्फ एक ही मुकाबला है, शाम में आराम से एंजॉय करिए, मूवी वूवी देखिए क्योंकि आज कोई cricket नहीं शाम में। नवीन उल गेंदबाजी करने आए हैं, अब चतुरंगा आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। पहले अगली गेंद पर ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद थी, पड़ने के बाद गेंद बाहर की तरफ निकली है, कोई मौका नहीं रन बनाने का। यहाँ पर बेहतरीन गेंदबाजी नवीन उल की, ये ओवर गेम चेंजिंग ओवर है, गेम चेंजिंग ओवर है कहीं ना कहीं ये Colombo Stars के लिए आज अपनी पूरी फुल पेस का और अपनी जो एक्सपीरियंस को झोंक रहे हैं यहाँ पर नवीन उल हक। यहाँ पर डॉट गेंद कर दिया है, पांच गेंदें हो गई हैं इस ओवर की। मुकाबला काफ़ी बोला है, काफ़ी काफ़ी बोल, खैर बोला कर रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया है यहाँ पर। और यहाँ पर जुड़े हुए हैं हमारे साथ काफ़ी लोग और चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, स्ट्रीम को लाइक कर रहे हैं। आखिरी के पच्चीस गेंदें बची हैं, इकतालीस रन चाहिए जीतने के लिए नवीन उल हक की ओवर की अगली गेंद एक बार फिर से स्लो वन गेंद सीधे बल्ले से खेला जरूर है, गेंद जा रही है एक और बाउंड्री की तरफ, फील्डर दौड़ रहे हैं गेंद की तरफ, गेंद को फील्ड करेंगे, दो रन मिल जाएंगे। उनतालीस रन चाहिए जीतने के लिए चौबीस गेंदों के अंदर। स्ट्राइक पे होंगे दसुन शनाका, देखते हैं गेंदबाजी कौन करेगा। क्या यहां से करीम जन्नत को एक और ओवर दिया जाएगा? नवीन उल हक का भी, भी एक ओवर बचा हुआ है, ध्यान रखिएगा नवीन उल हक का एक ओवर और बचा हुआ है, तो शायद ये ओवर इंपॉर्टेंट रहेगा कहीं ना कहीं Colombo Stars के लिए। तो कोलंबो स्टार कोशिश करेगा कि एक ओवर जो है नवीन उल हक को दिया जाए, वो उन्नीसवां होगा या फिर इसके, इसके बाद करीम जन्नत के बाद वो ओवर डालेंगे, वो देखना होगा कि कौन सा ओवर नवीन उल हक को मिलता है। अभी तक यॉर्कर का, यॉर्कर का प्रयोग नहीं किया है नवीन उल हक ने, अच्छी गेंदबाजी करते हैं, मेरे हिसाब से बढ़िया मुकाबला रहेगा इस मुकाबले में। अगर गेम बना तो काफ़ी हद तक जो है मज़ा आएगा इस खेल में। अभी देखिए अगर मैं बात करूं यहाँ पर जो है, अगर मैं बात करूं यहाँ पर जो है, यहाँ पर अगर बात करते हैं अब दसुन शनाका के, दसुन शनाका जो है वो अच्छे बल्लेबाज है, वो अगर खड़े रहे अंत तक गेम को लेके जाए तो वो फिनिश कर सकते हैं और फिनिशर, फिनिशर का रोल निभाते हैं श्रीलंकन टीम के अंदर भी। आज थोड़ा सा ऊपर बल्लेबाजी करने आए थे, टाइम लेना चाहते थे, टाइम लिया भी है, मगर अब कप्तान को कप्तानी पारी खेलनी पड़ेगी। बुक बन गया भाई दस के की दोनों साइड, और चुपचाप दाम्बुला को हराना <laughs> बूमर बॉय चुपचाप लग गए। चलिए अगली गेंद पर और डोमिनिक डार्कस गेंदबाजी करना है। पहली गेंद कवर की दिशा में खेला जरूर है दसुन शनाका ने, एक रन तो मिल जाएगा। स्ट्राइक पे होंगे चतुरंगा, चतुरंगा डिसिल्वा आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। एक सौ अट्ठाईस रन छह विकेट नुकसान पर स्कोर है दाम्बुला का यहाँ पर। अभी भी तेईस गेंद में अड़तीस रन चाहिए। डोमिनिक डार्कस को यहाँ से अपना ओवर अच्छी तरीके से निकालना होगा, इस ओवर में गेम को बदलना होगा तो यहाँ पर रोकना होगा चतुरंगा डिसिल्वा को। ये ओवर डॉट करा सकते हैं तो कराइएगा, क्योंकि यहाँ से चतुरंगा चतुरंगा डिसिल्वा की कोशिश ये रहेगी कि गेंद को बाउंड्री के बाहर पहुंचाएं यहाँ पर।
डोमिनिक डार्कस के ओवर की अगली गेंद, दूसरी गेंद शॉर्ट पिच गेंद, अपर कट खेलने की कोशिश थी, मिस कर गए इस गेंद को। अंपायर ने इस गेंद को बिल्कुल जायज करार दिया है। दो लगातार गेंदें हो चुकी हैं, मात्र एक रन आया है इस ओवर से और 490 लाइक हो चुके हैं यार। पर लाइक भी कर दीजिए, 10 भाई और लाइक कर दीजिएगा, आंकड़ा पूरा हो जाएगा 500 लाइक्स का। तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। यहाँ पर स्कोर हो चुका है 128 रन 6 विकेट नुकसान पर। 22 गेंद में चाहिए 38 रन जीतने के लिए। डोमिनिक डार्कस कर रहे हैं गेंदबाजी, तीसरी गेंद इस ओवर के सामने है। चतुरंगा एक बार फिर से पटकी हुई गेंद थी, इसको ड्राइव करने गए, आउटसाइड लगा, गेंद गई है सीधा डीप पॉइंट की दिशा में। एक रन तो मिल जाएगा और दूसरा रन भी लेंगे क्या? जी हाँ, दूसरा रन भी पूरा कर लेंगे। चतुरंगा दूसरा भी रन पूरा कर लेंगे। यहाँ पर दो रन और जुड़ते हुए यहाँ पर दाम्बुला के स्कोर में स्कोर पहुंचता हुआ 130 रन 6 विकेट नुकसान पर। सोलह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी है, छत्तीस रन चाहिए, छत्तीस रन चाहिए जीतने के लिए 21 गेंदों में। डोमिनिक डार्कस का ये ओवर ठीक ठाक जा रहा है, कोशिश करिए यहाँ पर बाउंड्रीज जो है ना बटोरने दें दाम्बुला जायंट्स को, क्योंकि अगला ओवर अगर नवीन लग करते हैं तो प्रेशर जो है वो और बढ़ जाएगा यहाँ पर जो है दाम्बुला टीम के ऊपर। मगर अच्छी बात यह है कि बल्लेबाजी है, एक बार फिर से स्लो वन गेंद बोल्ड कर दिया। लीजिए यहाँ पर स्लोअर वन गेंद थी और पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई और यहाँ पर चतुरंगा डिसिल्वा हो गए हैं बोल्ड। एक और झटका लगता हुआ यहाँ पर दाम्बुला जायंट्स को 130 रन 7 विकेट नुकसान पर। दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है 16.4 गेंदें हो चुकी हैं, 20 गेंदों में चाहिए 36 रन जीतने के लिए। बिल्कुल इस बार चलाकी भरी गेंदबाजी, स्लो रन गेंद करी, मिडल स्टंप पर पिच करी गेंद को और पड़ने के बाद गेंद जाके लेग स्टंप पर टकराई है। चतुरंगा डिसिल्वा हो गए हैं क्लीन बोल्ड। यहाँ पर लहरुआ कुमारा अब बहुत ही नाखुश नजर आए इस बल्लेबाजी को देखते हुए। अब चतुरंगा डिसिल्वा 5 गेंदों में 4 रन बनाकर पवेलियन जाते हुए। दाम्बुला का स्कोर है 130 रन 7 विकेट नुकसान पर। अब यहाँ से 3 विकेट बची हुई है और नॉन स्ट्राइकर एंड पे अभी खड़े हुए हैं यहाँ पर दसुन शनाका। दसुन शनाका को आप जिम्मेदारी लेनी होगी क्योंकि गेम धीरे धीरे हाथ से निकल रहा है दाम्बुला जायंट्स के लिए, क्योंकि यहाँ पे 20 गेंदों में 36 रन चाहिए जीतने के लिए और रिक्वायर रन रेट बढ़ रहा है, धीरे धीरे रिक्वायर रन रेट जो है वो बढ़ रहा है। यहाँ पर देखना होगा किस तरीके से बल्लेबाजी होती है आगे की तरफ। आप सब लोग जुड़ रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, स्ट्रीम को लाइक करते रहिए। काफ़ी लोग जो है यहाँ पर लुत्फ उठा रहे हैं दाम्बुला कोलंबो की गेंदबाजी के ऊपर, खासकर यासिर भाई बहुत ज़्यादा खुश लग नजर आ रहे हैं, हिप हिप हुर्रे लिख रहे हैं, काफ़ी खुश है। लॉस कार्ड बुक सेट कर लीजिएगा यार, मैच है कभी पलट सकता है, इसलिए कह रहा हूँ लॉस कार्ड बुक सेट कर लीजिएगा। कोई भी जीते कोई भी हारे, आप ज़रूर जीतेंगे यहाँ पर। आ, यहाँ पर चलते हैं ज़रा मुकाबले की तरफ क्या होता है देखते हैं यहाँ पर। और 20 गेंदें बची हैं, अभी दो गेंदें बची हैं इस ओवर के। नए बल्लेबाज आ रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए। क्राउड काफ़ी खुश नजर आ रहा है, थोड़ा सा क्राउड है मगर क्राउड काफ़ी खुश नजर आ रहा है यहाँ पर मैच देखते हुए। डोमिनिक डार्कस की अगली गेंद बार शॉर्ट पिच गेंद थी, पुल करा जरूर था, बल्ले के ऊपरी हिस्से पर लगी गेंद गई मिड ऑफ की तरफ, फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर। बाएं हाथ के बल्लेबाज को भेजा गया है, बाएं हाथ के बल्लेबाज को भेजा गया है। बल्लेबाज का नाम बता देते हैं जरा आप सबको, बल्लेबाज का नाम देखना पड़ेगा यहाँ पर क्योंकि पांचवी गेंद भी डल चुकी है, माफी चाहेंगे, पांचवी गेंद भी डल चुकी है और अब 19 गेंदों में 36 रन चाहिए जीतने के लिए। अब बल्लेबाज का नाम नहीं आ रहा, नाम बता देते हैं आपको थोड़ी देर में ही।
बढ़िया गेंदबाजी करी डोमिनिक डार्कस ने। शुरुआत के दो ओवर में मार पड़ी थी, मगर पिछले जो दो जो दो दो ओवर, आखिरी दो ओवर थे इनके, काफ़ी बेटर ओवर किए हैं। चलिए अगली गेंद डार्कस की, एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद, बीट कर दिया बल्लेबाज को। यहाँ से चाहिए अब सिर्फ अट्ठारह गेंदों में छत्तीस रन, बारह रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बनाने होंगे। रिक्वायर रन रेट बढ़ता हुआ बारह रन प्रति ओवर के हिसाब से रन बनाने पड़ेंगे। यहाँ से त्रिनेंदु त्रिनेंदु रत्नायके रत्नायके आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए, दो लगातार डॉट गेंदे और डोमिनिक डार्कस ने कर दिया है। चार ओवर किए डार्कस ने, आज पैंतीस रन दिए हैं, दो विकेट चटकाए हैं, जबकि पहले ओवर में पंद्रह रन लग गए थे और डोमिनिक डार्कस के। तो अट्ठारह गेंदे छत्तीस रन, दसुन शनाका है स्ट्राइक पर। अब दसुन शनाका पे निगाहें हैं कि दसुन शनाका अपनी टीम को आगे लेके जा पाएंगे क्या, यहाँ पे मैच को फिनिश कर पाएंगे, क्योंकि स्कोर अभी भी एक सौ तीस रन सात विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है। सत्रह ओवर की समाप्ति के बाद अट्ठारह गेंदों में चाहिए छत्तीस रन जीतने के लिए, रिक्वायर रन रेट बारह का है, क्या यहाँ से फिनिश कर पाएंगे? लाइक करिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। यहाँ से मुकाबला काफी लंबा खिंच चुका है, यहाँ से जरूरत है बड़े बड़े शॉटों की, तो बड़े बड़े शॉट लगाना पड़ेंगे दसुन शनाका को। क्या दसुन शनाका यहाँ से बड़ा शॉट लगा पाएंगे, देखने की बात होगी। सामने मौजूद बल्लेबाज दसुन शनाका गेंदबाजी करने के लिए किसी को बुलाया गया है, कौन कर रहा है गेंदबाजी? जी हाँ, यहाँ पर जो है सुरंगा लकमल को लेके आए गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद इस बार खेल दिया इसको डीप पॉइंट की दिशा में, फील्ड डाइव लगाकर गेंद को फील्ड कर दिया है। एक रन तो मिल जाएगा और दूसरा रन भी पूरा कर लेंगे यहाँ पर दसुन शनाका। तो पहली गेंद पर आए हैं दो रन, सत्रह गेंदे चौंतीस रन, सत्रह गेंदे चौंतीस रन चाहिए जीतने के लिए। ये ओवर बहुत अहम रहेगा, सुरंगा लकमल का ये ओवर बहुत अहम रहेगा, इसलिए हम इसलिए एंजेलो मैथ्यूज ने अपने सबसे भरोसेमंद गेंदबाज सुरंगा लकमल को गेंद थमाई है। यहाँ पर जानते हैं कि इस ओवर में अगर रन बचा लिए गए, कुछ रन बचा लिए गए, तो शनाका को आउट कर दिया जाए तो शायद ये गेम जो है वो कोलंबो के हाथ में आ जाएगी। दूसरी गेंद सुरंगा लकमल के इस ओवर की दूसरी गेंद सामने मौजूद है दसुन शनाका, अठारहवां ये ओवर है, रन चाहिए चौंतीस। एक बार फिर से स्लो वन गेंद सीधे बल्ले से खेल दिया है, एक रन तो मिल जाएगा, क्या दूसरा रन भी लेंगे? जी नहीं, एक ही रन से संतुष्ट करना होगा दसुन दसुन शनाका को। स्ट्राइक पे आ गए रत्नाई के, रत्नाई के होंगे अब स्ट्राइक पर। स्कोर हो चुका है एक सौ तैंतीस रन सात विकेट नुकसान पर, सत्रह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं, सोलह गेंदों में चाहिए तैंतीस रन जीतने के लिए। क्या यहाँ पर कुछ कमाल हो पाएगा? वेंडर से कहाँ गया? वेंडर से आएगा तो भाई तो कोलंबो निकल जाएगा। चलते हैं ज़रा यहाँ से मुकाबले की तरफ। रत्नाई के तैयार हैं, रत्नाई के अमूमन बल्लेबाजी कर लेते हैं, थोड़ा सा बड़े बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं रत्नाई के। और अभी तो दो गेंदें खेली, खाता नहीं खुला। यहाँ पर इशारा जरूर कर रहे हैं अपने कप्तान को, देख लेंगे। अब देखते हैं किस तरीके से देखते हैं। यहाँ पर रत्नाई के सोलह गेंदें बची हैं, तैंतीस रन चाहिए जीतने के लिए। ये चार गेंदें, ये चार गेंदें यहाँ पर जो है वो निकालनी होगी सुरंगा लकमल को। अगर विकेट छटका देंगे तो सोने पर सुहागा हो जाएगा, मगर ये चार गेंदें बहुत अहम रहेगी। आ, सुरंगा लकमल तैयार है, राउंड the stump गेंदबाजी कर रहे हैं रत्नायक को। रत्नायक बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं। अगली गेंद रत्नायक को एक बार फिर से ऑफ स्टंप से दूर रखी थी गेंद को और बिल्कुल यॉर्कर ये गेंद एक रन लेने की कोशिश जरूर थी वहां पर, मगर मना जी पहुंच गए जी, पहुंचे नहीं जी, पहुंच नहीं पाए जी। हाँ, कीपर ने थ्रो जरूर किया यहाँ पर स्टंप करने के लिए, क्योंकि स्टंप थोड़ा सा बाहर खड़े हुए थे। और यहाँ पर तीसरी गेंद जो है वो डॉट गेंद है, डॉट गेंद से प्रेशर जो है दसुन शनाका के ऊपर आ रहा है।
रत्नायके जो है वो बड़ा शॉट खेलने के लिए खुद ही जा रहे हैं। यहाँ पर तीन गेंदें हो गई हैं इस ओवर की। प्रेशर सिचुएशन है, प्रेशर सिचुएशन है, क्या यहाँ से गेम को निकाल पाएंगे दसुन शनाका और रत्नायके? स्कोर की अगर बात की जाए स्कोर काफ़ी कम है, 133 रन बन चुके हैं, सात विकेट नुकसान पर, तैंतीस रन चाहिए जीतने के लिए। अगली गेंद, चौथी गेंद इस ओवर की, फिर से ऑफ स्टंप के बाहर रखी थी गेंद को, बिल्कुल बल्ला घुमाया जरूर, पूरी तरीके से बीट कर दिया इस गेंद पर। दो अच्छी गेंद यहाँ पर, यहाँ पर सुरंगा लकमल के पूरा एक्सपीरियंस जो है वो झोंक दिया है। दो सटीक गेंदे और ऑफ स्टंप के बाहर गेंदे, यॉर्कर गेंदे, और कोई मौका नहीं, कोई जवाब नहीं रत्नायके के पास इस गेंद को खेलने का। और चौदह गेंदों में चाहिए तैंतीस रन जीतने के लिए और मुकाबला धीरे धीरे हाथ से निकल गया है, हाथ से निकल रहा है दाम्बुला की टीम से। एक सौ तैंतीस रन सात विकेट नुकसान पर दाम्बुला जायंट्स का स्कोर है। सत्रह दशमलव चार गेंदें हो चुकी हैं। अठारहवां ओवर बहुत ही ज्यादा, बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर। अगली गेंद लखमल के इस ओवर के फिर से एक बार फिर से ऑफ स्टंप की तरफ स्लो रन गेंद है, आउट साइड लगा है, गेंद जा रही है थर्ड मैन की दिशा में, फील्डर से थोड़ी सी मिसफील्ड हुई है, एक रन तो मिल जाएगा, क्या दूसरा रन भी पूरा कर लेंगे? जी हाँ, दूसरा रन भी पूरा कर लिया यहाँ पर रत्नायके ने। तो इस ओवर में मात्र सिर्फ पांच रन आए हैं पांच गेंदों के अंदर। बढ़िया गेंदबाजी। लखमल चाहेंगे कि इस ओवर की आखिरी गेंद पर कोई बड़ा शॉट ना आए यहाँ पर, क्योंकि अब सिर्फ तेरह गेंदों में चाहिए इकतीस रन, तेरह गेंदों में चाहिए इकतीस रन जीतने के लिए। क्या यहाँ पर रत्नायके एक बाउंड्री बटोर सकते हैं, क्योंकि बाउंड्री की जरूरत तो रहेगी यहाँ पर। देखना होगा क्या बाउंड्री बटोर पाएंगे रत्नायके को। अगली गेंद सुरंगा लखमल की इस ओवर की सामने है रत्नायके, एक बार फिर से स्लो वन गेंद, बल्ला घुमाया जरूर है, आउट साइड लगा जरूर है यहाँ पर, गेंद जा रही है फिर से थर्ड मैन की दिशा में, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। तो अब स्ट्राइक पे होंगे रत्नायके। ग्यारह गेंदों में, बारह गेंदों में चाहिए तीस रन जीतने के लिए, बारह गेंदों में चाहिए तीस रन जीतने के लिए। यहाँ पर देखना होगा क्या होता है इस मैच का सूरत हाल। प्रेशर सिचुएशन है, एक सौ छत्तीस रन सात विकेट नुकसान पर, तीस रन चाहिए बारह गेंदों के अंदर। तो यहाँ पर रत्नायके को कोशिश करना चाहिए दसुन शनाका को स्ट्राइक दें, क्योंकि अब एक ओवर बचा हुआ है नवीन नवीन उल हक का। क्या नवीन उल हक यहाँ पर उन्नीसवां ओवर करेंगे या फिर बीसवां ओवर करेंगे, क्योंकि करीम जन्नत भी बचे हैं गेंदबाजी करने के लिए, उनके ओवर्स भी बचे हुए हैं। यहाँ पर कोशिश यही है कि बड़ा शॉट खेला जाए। दसुन शनाका भी मौजूद है क्रीज के ऊपर, मगर वो नॉन स्ट्राइकर एंड पे है, नॉन स्ट्राइकर एंड पे खड़े हुए हैं। स्ट्राइक देनी होगी रत्नायके को अगर वापसी करनी है इस मुकाबले में। अगर आप सबको भी वापसी करनी है, लॉस्कट बुक सेट करना है, तो Deltin 7 आपके साथ जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइसेंस में मैंने पिन कर दिया, उस लिंक को क्लिक करके आईडी क्रिएट करिए, खेलिए और जीतिए। पंद्रह मिनट के अंदर विड्रॉल आपको मिल जाता है। चलिए नवीन उल हक की गेंदबाजी, पहली गेंद इस बार थोड़ा सा पटकी हुई गेंद थी, कवर की दिशा में खेल दिया इस शॉट को, गेंद जा रही है बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए। इस बार फील्डर से थोड़ी सी मिसफील्ड हुई, वहां पर कवर की दिशा में चौका बटोर दिया रत्नायके ने। तो स्कोर पहुंचता हुआ ग्यारह गेंदों में चाहिए छब्बीस रन, ग्यारह गेंदों में चाहिए छब्बीस रन जीतने के लिए। रत्नायके ने नवीन उल हक की पहली गेंद पर ही चौका बटोर लिया। क्रॉसिंग गेंद थी, थोड़ी पटकी हुई गेंद थी, बल्ले के बीचों बीच गेंद लगी और कवर की दिशा में बाउंड्री बटोरी। वहां पर फील्डर को फील्ड करना चाहिए था, ऐसी गेंदें पकड़नी चाहिए थी, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में अगर आप गेंद को नहीं पकड़ेंगे तो रन जो है वो निकल जाएंगे और रन निकलते हुए नजर आ रहे हैं यहाँ पर। तो ग्यारह गेंदे छब्बीस रन रत्नायके हैं स्ट्राइक पर। अगली गेंद इस बार सामने मौजूद है रत्नायके, नवीन उल हक की राउंड the stump गेंदबाजी, एक बार फिर से स्लोअर वन गेंद इस बार यहां पर बीट कर दिया रत्नायके को। दस गेंदे छब्बीस रन, दस गेंदे छब्बीस रन चाहिए जीतने के लिए, 140 रन बन चुके हैं, सात विकेट नुकसान पर। अठारह दशमलव दो गेंदें हो चुकी हैं यहाँ पर, और यहाँ पर टारगेट जो है वो 166 का है। तो क्या यहाँ से कुछ कमाल हो पाएगा, क्या यहाँ पर कुछ धमाल हो पाएगा, देखने वाली बात होगी। लाइक करिएगा आप सब लोग, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, जुड़ रही है हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live हिंदी के साथ। क्या रत्नायके यहाँ से कुछ एक बड़ी पारी जो है वो खेल पाएंगे, देखने वाली बात होगी। अगली गेंद रत्नायके को पटकी हुई गेंद, आउटसाइड टॉप एज लगा है, गेंद गई है सीधा कवर फील्डर के पास, ओके, और मिड ऑफ मिड ऑफ की तरफ एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। नौ गेंदे पच्चीस रन। दसुन शनाका यहाँ पर दसुन शनाका है मौजूद, वही एकमात्र बल्लेबाज। यहाँ पर आपको इन बची हुई तीन गेंदों में कम से कम दस रन तो चाहिए होंगे। अगर दस रन बनाएंगे तो आखिरी आखिरी ओवर में पंद्रह रन चाहिए हो तो शायद बना बन सकते हैं यहाँ पर। मगर इस ओवर की बची हुई तीन गेंदों के अंदर थोड़ा सा आपको बड़े प्रहार करने होंगे। क्या बड़े प्रहार कर पाएंगे, देखना होगा। दसुन शनाका तैयार है बल्लेबाजी करने के लिए। स्कोर हो चुका है एक सौ इकतालीस रन, सात विकेट नुकसान पर, अठारह दशमलव तीन गेंदें हो चुकी हैं। बड़ा ही लाजवाब ये मुकाबला रहा है, एक रोलर कोस्टर यह मुकाबला रहा है, कभी इस तरफ कभी उस तरफ। नौ गेंदे पच्चीस रन, दो बड़े शॉट चाहिए होंगे इस ओवर में। नवीन उल हक ओवर द विकेट गेंदबाजी करेंगे दसुन शनाका को। एक बार फिर से ओवर की चौथी गेंद ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद ड्राइव लगाने गए, यहाँ पर बीट हो गए इस गेंद पर, पूरी तरीके से बीट हो गए इस गेंद पर दसुन शनाका। यहाँ पर अब बची हैं सिर्फ आठ गेंदें। अंपायर से पूछ रहे हैं कि वाइड है कि नहीं, वाइड नहीं थी क्योंकि गेंद पड़ने के बाद अंदर की तरफ आया था, पड़ने के बाद गेंद अंदर की तरफ आई थी, इसलिए अंपायर ने इस गेंद को वाइड करार नहीं दिया है। अब चाहिए सिर्फ आठ गेंदों में पच्चीस रन। क्या इस गेंद पर चौका बटोर सकते हैं? ये मच नीडेड बाउंड्री चाहिए होगी इस गेंद पर आपको। अगली गेंद दसुन शनाका को इस ओवर की, अब पांचवी गेंद नवीन उल हक के इस ओवर के सामने है दसुन शनाका। शनाका है तैयार, पांचवी गेंद एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद है, इस बार वाइड करार देंगे अंपायर। जी हाँ, एक एक्स्ट्रा रन जुड़ता हुआ दाम्बुला जायंट्स के स्कोर में और एक रन कम होता हुआ अब बनाने के स्कोर में। चौबीस रन चाहिए आठ गेंदों में, आठ गेंदे चौबीस रन। दसुन शनाका पे है निगाहें, एक बाउंड्री तो आपको लगानी होगी, कोशिश करना होगा कि आखिरी ओवर में आप सोलह या पंद्रह रन छोड़े तो ये दो बाउंड्रीज इसके इन गेंदों पे आना चाहिए। दसुन शनाका तैयार है यहाँ पर अगली गेंद खेलने के लिए। पांचवी गेंद है इस ओवर की, तैयारी कर लीजिएगा आप सब लोग भी। यहाँ पर नवीन उल हक ओवर द विकेट गेंदबाजी कर रहे हैं। दसुन शनाका अभी तक बल्लेबाजी उस तरीके से हुई नहीं है शनाका से। शनाका को यहाँ पर पांचवी गेंद इस ओवर के सामने है। शनाका एक बार फिर से ऑफ स्टंप के बाहर ये गेंद सीधे बल्ले से खेला जरूर है, गेंद हवा में गई है, मगर यहाँ पर लॉन्ग ऑन की तरफ फील्डर ने कैच पकड़ने की कोशिश की मगर कैच छूट गया और दो रन नहीं, एक ही रन मिलेगा, एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर। और मगर ये बात देखिएगा कि स्ट्राइक जो है वो चेंज हो गई है, स्ट्राइक आ गई है तिनंदू और रत्नायके के पास। अब चाहिए सात गेंदों में तेईस रन, तो यह मुकाबला ऑलमोस्ट हाथ से निकल चुका है दाम्बुला जायंट्स के, क्योंकि सात गेंदों में चाहिए तेईस रन जीतने के लिए। अगर यहाँ पर त्रिनंदू रत्नायके जो है वो छक्का भी लगाते हैं तभी कुछ काम बन पाएगा, क्योंकि आखिरी ओवर में आपको अगर यहाँ पर यहाँ पर तेईस या चौबीस, बाईस से तेईस रन चाहिए होंगे तो आसान नहीं होगा। मेरे हिसाब से दसुन शनाका को सिंगल लेना नहीं चाहिए, आखिरी ओवर में खुद बल्लेबाजी करनी चाहिए। आखिरी गेंद इस ओवर की, उन्नीसवें ओवर की, सामने मौजूद बल्लेबाज यहाँ पर रत्नायके क्या बड़ा प्रहार कर पाएंगे देखना होगा। रत्नायके हैं तैयार, नवीन की गेंदबाजी, शॉर्ट पिच गेंद पुल कर दिया गेंद को, गेंद जा रही है स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, एक ही रन मिलना चाहिए मेरे हिसाब से, एक रन क्यों लेंगे यहाँ पर, ले लिया क्या? जी हाँ ले लिया है, ले लिया है जी, नहीं लिया जी, नहीं लिया है, मना कर दिया दसुन शनाका ने सिंगल लेने के लिए। उन्नीस ओवर समाप्त हो चुके हैं, एक सौ तैंतालीस रन सात विकेट नुकसान पर, छह गेंदे तेईस रन, ध्यान रखिएगा छह गेंदे तेईस रन चाहिए जीतने के लिए इस मुकाबले को। दसुन शनाका ने आखिरी गेंद पर सिंगल लेने से मना कर दिया, शायद आखिरी ओवर खुद खेलना चाहते हैं, अच्छी सोच है, ये अच्छा टेम्परामेंट है कप्तान का कि कप्तान जानते हैं कि आपको तेईस रन चाहिए, चार बड़े शॉट चाहिए, चार छक्के मैच खत्म। तो क्या यहाँ पर चार छक्के लगा सकते हैं, क्योंकि हमने देखा है कई बार अमूमन ऐसे मुकाबलों में छह गेंदों में तेईस रन बनते हुए कई बनते हुए हमने देखे हैं, टी टेन के अंदर भी देखे हैं हमने, ओडीआई के अंदर, ओडीआई तो नहीं टी ट्वेंटी के अंदर देखे हैं ऐसे स्कोर को। आपको याद होगा आईपीएल का मुकाबला जहां पर राशिद खान और राहुल तेवतिया ने मिलकर एक ओवर में बाईस रन चाहिए थे, बना दिए थे। तो क्या यहाँ पर दसुन शनाका अकेले ये तेईस रन जो है वो जोड़ सकते हैं अपनी टीम के लिए? अगर तेईस रन बनाएंगे तो मुकाबले को जीत लेंगे। यहाँ पर काफ़ी अच्छी, काफ़ी ख़राब बल्लेबाजी हुई है आज, शुरुआत अच्छी हुई थी यहाँ पर जो है दसुन शनाका की टीम की, मगर मिडल ऑर्डर जो है उस तरीके से परफॉर्म कर नहीं पाया है। आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। पहली गेंद दसुन शनाका को शॉर्ट पिच गेंद करीम जन्नत की, पुल करने गए और पूरी तरीके से बीट हो गए, पूरी तरीके से बीट हो गए इस गेंद पर। पहली गेंद जो है वो डॉट गेंद है, पहली गेंद डॉट गेंद, प्रेशर सिचुएशन, प्रेशर सिचुएशन बनी हुई है यहाँ पर। आप सब लोग स्ट्रीम को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। दसुन शनाका तैयार है, पांच गेंदें बची हैं, तेईस रन चाहिए। पहली गेंद डॉट गेंद कर दिए, करीम जन्नत कर रहे हैं गेंदबाजी, आसान नहीं होता इनकी, इनकी गेंदबाजी पर रन बनाने के लिए। अगली गेंद करीम जन्नत की, दूसरी गेंद पटकी हुई गेंद पुल करने गए, एक बार फिर से बीट हो गए। यहाँ पर अंपायर ने कोई डिसीजन नहीं दिया है। चार गेंदे तेईस रन, मुकाबला बिल्कुल दाम्बुला के हाथ से क्या पूरी तरीके से निकल चुका है। चार गेंदे तेईस रन, दसुन शनाका क्रीज पे मौजूद है। यहाँ पर सोलह गेंदों बनाए अट्ठारह रन, यहाँ पर दो चौके लगाए थे करीम जन्नत। बढ़िया ओवर, लगातार दो शॉर्ट पिच गेंदे और कोई मौका नहीं दसुन शनाका के पास रन बनाने का। एक बार फिर से शॉर्ट पिच गेंद करने की कोशिश, यहाँ इस बार फुलन की गेंद थी, बल्ला घुमाया जरूर मगर गेंद गई स्क्वायर लेग की दिशा में, एक रन मिल जाएगा क्या इस गेंद पर? जी नहीं, रन लिया ही नहीं है, रन लिया ही नहीं दसुन शनाका ने यहाँ पर। तो और ये मुकाबला हाफिज के लिए मुकाबले को जीत चुकी है अब कोलंबो की टीम, क्योंकि तीन गेंदों में तेईस रन बनाना आसान नहीं है और मुश्किल, मतलब आसान क्या होगा कि रन बनाना है ही नहीं और जब तक अगर नो बॉल ना डाले तो। अगर नो बॉल डालेंगे करीम जन्नत तो शायद एक गेंद एक्स्ट्रा डालनी पड़ जाए। यहाँ पर आप स्ट्राइक पे है यहाँ पर दसुन शनाका, चौथी गेंद इस ओवर के सामने है। यहाँ पर शनाका, सीधी ये गेंद थी, फुल रन की गेंद थी, सीधे बल्ले से खेल दिया इस गेंद को छह रन के लिए। इस छह रन के साथ स्कोर पहुंचता हुआ दाम्बुला जायंट्स का एक सौ उनचास रन सात विकेट नुकसान पर। और स्ट्राइक पे है दसुन शनाका, बारह गेंद में चाहिए, हमको दो गेंद में चाहिए सत्रह रन।
दो गेंदों में चाहिए सत्रह रन जीतने के लिए और मुकाबला फिनिश हो चुका है, मुकाबला खत्म हो चुका है। यहाँ पर अब महज एक औपचारिकता बची है दो गेंदों की। जिन भाइयों ने स्ट्रीम को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दीजिएगा, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। जुड़ रही है हमारे साथ इस मुकाबले में, मुकाबला काफ़ी बढ़िया होगा। चलो चलते हैं जरा अगली गेंद की तरफ। एक बार फिर से पांचवी गेंद, पांचवी गेंद पर भी बड़ा प्रहार किया है, पांचवी गेंद पर भी बड़ा प्रहार किया है दसुन शनाका ने। एक और छक्का बटोरते हुए, दो बैक टू बैक छक्का बटोरते हुए यहाँ पर दसुन शनाका और स्कोर पहुंचाते हुए टीम का 155 रन सात विकेट नुकसान पर। उन्नीस दशमलव पाँच गेंद हो गई। इनकी बल्लेबाजी देख के मुझे टिम डेविड की याद आ गई है। टिम डेविड ने भी ऐसे ही टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आए, पूरा मैच निकल गया। छक्के जो है उनके लास्ट ओवर में ही निकले टिम डेविड के। वही काम दसुन शनाका का हो गया कि मुकाबले में पूरी तरीके से छक्के जो है उनके बल्ले से सिर्फ आखिर में ही निकले यहाँ पर। चलिए आखिरी गेंद है एक बार करीम जन्नत के इस ओवर की। एक बार फिर से गेंद को खेला है हवा में, स्लो वन गेंद सीधे बल्ले से खेला जरूर है। गेंद जाती हुई लॉन्ग ऑन की दिशा में एक रन मिल जाएगा इस गेंद पर। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो है कोलंबो स्टार की टीम जो है वो सात रन से, कोलंबो स्टार की टीम जो है वो यहाँ पर जो है चार से पाँच नौ रन से इस मुकाबले जीत गई है। नौ रन से अपने मुकाबला जो है वो नाम किया है कोलंबो स्टार की टीम ने। तो यहाँ से कोलंबो स्टार के फैंस को कॉन्ग्रेचुलेशन, वो मुका कोलंबो स्टार जो है इस मुकाबले जीत गई है और हमने भी कोलंबो स्टार दी थी, हमारी टीम भी पास हो गई है। Thank you for supporting us, इस तरह से सपोर्ट करते रहिए। मैच का सूरत हाल यह था कि टॉस जीता कोलंबो स्टार ने, पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया। एक सौ पैंसठ रन बनाए नौ विकेट नुकसान पर बीस ओवर के अंदर। टारगेट दिया था वन सिक्सटी सिक्स रन का और दाम्बुला जायंट्स की टीम जो है वो बीस ओवर में एक सौ छप्पन रन बना पाई सात विकेट नुकसान पर और नौ रन से, यूँ कहें कि नौ रन से इस मुकाबले को कोलंबो स्टार्स की टीम अपने नाम कर चुकी है। नौ रन से कोलंबो स्टार्स मुकाबला जीत चुकी है। आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए और Deltin 7 ऐप के साथ जुड़ जाइएगा। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लाइव चैनल मैंने पिन, लाइव चैनल मैंने पिन कर दिया है और जुड़ जाइए हमारे साथ लाइव हिंदी कमेंट्री में cricket live Hindi के साथ। मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा आज, मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। आप देखने वाली बात होगी किस तरीके से खेल यहाँ पर चलता है और किस तरीके से गेम आगे बढ़ेगा। यहाँ पर आप सब लोग जुड़ रहिए और आप लेंगे आप सबसे विदा, विदा लेंगे आप सबसे। सी एस यहाँ पर कोलंबो स्टार जो है मुकाबला जीत चुकी है, हमने कोलंबो स्टार बोली थी और मुबारक हो भाई, जैकपॉट भी हो गया, जैकपॉट भी हो गया। थैंक यू भाई, थैंक यू यासर भाई, बहुत बढ़िया मुकाबला, काफ़ी बढ़िया है। बैक टू बैक पास, कहाँ से भाई, कहाँ से अच्छा बैटिंग टीम बोले हैं तू जो तेरी तो चलते हैं जरा। चलिए सब भाई सब विदा लेते हैं भाई। आज शाम को कोई भी मुकाबला नहीं है, ध्यान रखिएगा, रात को कोई मुकाबला नहीं है। कल मिलेंगे आपसे वुमेन्स के मुकाबले में, इंडिया वर्सेज जो है ऑस्ट्रेलिया का पहला टी ट्वेंटी मुकाबला है। कल शाम को आप सबके साथ जुड़ेंगे, कल मिलेंगे आप सबको और आप सबसे अभी विदा लेते हैं, विदा लेंगे आप सब लोगों से, मिलेंगे आपसे अगली स्ट्रीम पे। तो जय हिंद, जय भारत, सभी भाई को गुड नाइट और मिलेंगे आपसे अगली स्ट्रीम में कल, क्योंकि आज श्रीलंका प्रीमियर लीग कल भी नहीं है और आज शाम को भी मुकाबला नहीं, सिर्फ एक ही मुकाबला था दिन का। तो आज एक दिन का मुकाबला जो है वो Colombo Stars की टीम नौ रन से जीत चुकी है। छोटा सा ब्रेक लेंगे, पाँच मिनट का ब्रेक लेंगे, उसके बाद स्ट्रीम करेंगे क्लोज। सभी भाई को गुड नाइट, शब्बा खैर, जय हिंद, जय भारत, मिलेंगे आपसे अगली स्ट्रीम में।